Hello students, welcome to NEETkakajee. ऊपर आका है और नीचे आपका काका है। तो फाइनली बायोलॉजी का पूरा कंप्लीट रिवीजन आज अपने स्टार्ट करने वाले हैं। इसके अंदर कंप्लीट यूनिट्स आपकी एनसीईआरटी की जो टोटल टेन यूनिट्स है आपके नीट एग्जाम के अंदर, फर्स्ट यूनिट से लेकर के लास्ट यूनिट तक अपने प्रोसीड करने वाले हैं। और हर एक चैप्टर के अंदर, हर एक चैप्टर के अंदर बिल्कुल स्क्रैच से लेकर के हर एक पॉइंट एनसीईआरटी की हर एक लाइन, हर एक टेबल, हर एक डायग्राम को एक्सप्लेन करते हुए अपने चलेंगे। ऐसा कोई भी पॉइंट नहीं होगा जो आपको सेशन के बाद में ऐसा लग रहा हो कि हमने टच नहीं किया या फिर हमें समझ में नहीं आया। एनसीईआरटी की हर एक लाइन को लेकर के अपने सेशन के अंदर चलने वाले हैं। और हाल फिलहाल आपको बता देता हूँ, हर एक चैप्टर जो अपने रहने वाला है around one hour, one hour fifteen minutes इतना ड्यूरेशन रहने वाला है। आपको पहले से ही मैं आपको बता देता हूँ ताकि आप मेंटली उस चीज़ के लिए प्रिपेयर रहें। जो चैप्टर छोटे हैं उनमें आपको थर्टी मिनट्स, थर्टी फाइव मिनट्स ऐसा लगने वाले हैं। थ्रू आउट ऑफ पूरे कंप्लीट सेशन में आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, अपनी एनसीईआरटी अपने पास में रखनी है। जो जो पॉइंट्स मैं बोलते जा रहा हूँ उन सभी पॉइंट्स को एनसीईआरटी के अंदर आपको हाईलाइट करना है, अच्छे से एनालाइज करना है कि एनसीईआरटी में कहाँ वो मेंशन है। स्ट्रेट फॉरवर्ड डायरेक्ट आपकी एनसीईआरटी की लाइन आपके एग्जाम के अंदर पूछी जाती हैं, सीधी लाइनें सीधी उठ करके आती हैं जो आपको अच्छे से समझनी है, अच्छे से फॉलो करनी है। एक बात बता देता हूँ मैं आपको, बायोलॉजी का पूरा कंप्लीट ये गन शॉट जिसके अंदर हर एक चैप्टर अपने पढ़ने वाले हैं, ये प्लस जो क्वेश्चंस आप लोगों को करवाए जा रहे हैं वो क्वेश्चंस अगर आप सभी कर लेते हैं तो 360 आउट ऑफ 360 की गारंटी मैं आपको देता हूँ। ये लास्ट में जितने भी सेशंस हुए हैं ये सभी सेशंस को आप अच्छे से देखें, कोई ऐसा स्टूडेंट नहीं होगा जो 360 स्कोर नहीं कर पाए। ज़्यादा समय नहीं लूँगा, पीछे आपको 10 के 10 साइंटिस्ट आपको देखने को मिल रहे होंगे, चाहे वो अर्नेस्ट मायर जी हों, कैथरीन इसा हो, जी एन रामाचंद्रन जी हों, Melvin Calvin, Alfonso Corti, Panchanan Maheshwari ji, James Watson या फिर स्वामीनाथन जी हों। बायोटेक्नोलॉजी के अंदर आपको हर्बर्ट बॉयर दिए हुए हैं और सबसे लास्ट के अंदर रामदेव मिश्रा जी दिए हुए हैं। इन सभी साइंटिस्ट के बारे में भी आपको इन डिटेल अच्छे से पढ़ना है, because of last two three years के पैटर्न अगर आप देखें तो साइंटिस्ट बेस्ड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं जो आपको हर एक यूनिट से पहले डिफाइन किए हुए हैं, जिनका कुछ ना कुछ उस पूरी कंप्लीट यूनिट के अंदर जो चैप्टर्स हैं उनमें कहीं ना कहीं कुछ योगदान रहा है। तो ये सारे पॉइंट्स अपने स्क्रैच से पढ़ते हुए चलेंगे। स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा मैं। सुनिए आप सभी, सबसे पहले जो अपने को प्रोसीड करना है, सबसे पहले जो अपने को प्रोसीड करना है आपका chapter number one. Chapter number one.
The Living World. First unit आपकी diversity in The Living World का first chapter The Living World. The Living World के अंदर बेसिक्स अपने को अच्छे समझने। इस चैप्टर के अंदर क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, इस चैप्टर से पहले एक साइंटिस्ट आपको दिए हुए हैं अर्नेस्ट मायर, और अर्नेस्ट मायर के बारे में जनरल पॉइंट्स, बीसवीं शताब्दी के डार्विन इनको बोला जाता है, Darwin of the twentieth century बोला जाता है। इनको ट्रिपल क्राउन प्राइज जो दिए गए थे वो प्राइज पता होने चाहिए, कौन-कौन से प्राइज थे, और प्लस उनके ईयर्स आपको अच्छे से याद होने चाहिए, चाहे वो 1983 हो, 1994 हो या फिर 1999 हो, जो भी हैं वो सारे अभी अपने डिस्कस करने वाले हैं one by one. After that इस चैप्टर के अंदर जो अपने डिस्कस करेंगे, इस चैप्टर के कोर कुछ पॉइंट्स, आप कहेंगे सर इस, जो चैप्टर नंबर वन है The Living World, इसके कुछ टॉपिक्स एंड सब टॉपिक्स। आप कहेंगे सर ये टॉपिक्स हमें क्यों बताए गए हैं, क्योंकि टैक्सोनॉमिकल एड अब न्यू अपडेटेड सिलेबस के अकॉर्डिंग आपके सिलेबस के अंदर नहीं है, इनको अपने नहीं पढ़ेंगे। इन सभी की वन वन लाइन आपको सिर्फ जो इंपॉर्टेंट लाइन है वो इंट्रोड्यूस करवाऊंगा आपको, उनसे एक बार वो लाइन आपको देखनी है। उसके अलावा अपने इनको इन डिटेल में लेकर के जाने वाले नहीं है। अपना मेन कोर चैप्टर जिसमें what is living, diversity in The Living World and taxonomical categories, इन सभी कैटेगरीज को अच्छे से पढ़ना है। स्टार्ट करते हैं, देखिए आप वन बाय वन अपने प्रोसीड करेंगे। इधर <clears throat> सबसे पहले अर्नेस्ट मायर जी, इस चैप्टर के अंदर सबसे पहले जो साइंटिस्ट आपको दिए हुए साइंटिस्ट के बारे में आप अच्छे से देखें, इन्होंने जो डिस्कवर किया था, जब जब भी अपने अर्नेस्ट मायर जी की बात करते हैं तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए ये किसको डिफाइन, इनको डिफाइन करने के लिए ये इनको जो एक टैग दिया गया था, the Darwins of the twentieth century. No doubt आप अच्छे से जानते होंगे, वैसे भी डार्विन नेचुरल सिलेक्शन आपने अच्छे से सुना होगा। 1859 के अंदर ओरिजिन ऑफ स्पीशीज़ के बारे में जिन्होंने डिफाइन किया था वो नाइनटीन्थ सेंचुरी थी। क्या थी? Nineteenth century. पेपर के अंदर अच्छे से देख लेना क्या डिफाइन किया जा रहा है। ट्वेंटियथ सेंचुरी के डार्विन किनको बोला गया है? अर्नेस्ट मायर। फर्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ से आपका बनता है, इन्होंने कैम्पटन जर्मनी से अपना पूरा कंप्लीट स्टडी किया, जनरल बताया हुआ है इनके बारे में। आफ्टर that जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इनके बारे में लिखा हुआ है, इनका इन्होंने जो मेन फोकस रहा था the origin of the species diversity, single handedly इन्होंने जो क्वेश्चन रेज किए थे इवोल्यूशनरी बायोलॉजी के लिए एक चैलेंजिंग टास्क था ये, the origin of the species diversity, important point है जिसपे मैंने स्टार लगाया है, ध्यान रखें। Third and major and most important point जो यहाँ पे आपको दिया हुआ है, इनको जो ट्रिपल क्राउन प्राइज क्या है, the triple crown of biology, the triple crown of biology. First one क्या है, the Balzan prize in in 1983, the Balzan Prize in 1983, the International Prize for Biology in 1994 and the, and the Crafoord Prize in 1999. ये तीनों आपको बहुत अच्छे से पता होने चाहिए इनके बारे में। जनरल पॉइंट मैंने बता दिए आपको, the Darwin of the twentieth century, the origin of the species diversity और triple crown, triple crown of biology जिसके अंदर तीन प्राइजेस बाल्जन प्राइजेस हैं, International Prize for Biology and last one Crafoord Prize in 1999। और 2004 के अंदर ही died at in at the age of the 100 year in 2004। General point आपको बताए हैं regarding to the Ernst Mayr. After that अब स्टार्ट करते हैं चैप्टर के अंदर मेन जो जर्नी। चैप्टर से पहले आपको एक ऐसा फर्स्ट यूनिट, यूनिट से जहां यूनिट स्टार्ट होती है चैप्टर के साइंटिस्ट से पहले आपको एक ऐसा पेज दिया हुआ जिसपे जनरल बताया कि what is biology. Biology is the science of the life forms and the living organisms जो आपको देखने को मिलते हैं, लिविंग प्रोसेसेस जिसके अंदर जो देखने को मिलती है उसके लिए डिफाइन किया हुआ है। इस पूरे पैराग्राफ के अंदर आपको बताया है कि इस फर्स्ट यूनिट के अंदर अपने क्या पढ़ने वाले हैं। हर एक जो भी ऑर्गेनिज्म इस नेचर के अंदर देखने को मिलता है, चाहे वो मोनेरा से बिलोंग करता हो, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी, एनिमेलिया, जो भी ऑर्गेनिज्म हो, प्लांट्स हो, एनिमल्स हो, बैक्टीरिया है, फंजाई है या फिर प्रोटिस्ट है, उन सभी को किस तरीके से क्लासीफाई किया गया है, किस बेसिस पे क्लासीफाई किया गया है, वो सारे पॉइंट्स इस पूरी कंप्लीट यूनिट के अंदर अपने पढ़ने वाले हैं। क्लियर? अब आ जाइए सबसे पहले जो अपने को समझना है the what is living. Important point बता रहा हूं और इससे याद रखने का तरीका आपको सारी चीज़ें समझ में आएगी। सबसे पहली बात, किसी भी living and non living thing को जब आप डिफाइन करते हो तो फाइव मेजर पॉइंट्स आप अच्छे से ध्यान में रखते हैं। फर्स्ट वन, फर्स्ट अपने ध्यान में रखते हैं ग्रोथ, कि ग्रोथ के रिगार्डिंग अपने उसको डिफाइन करते हैं। सेकंड डिफाइन करते हैं on the basis of reproduction. Important point है जो मैं बताता जा रहा हूं, उसको आप सुनते जाएं और अपनी एनसीईआरटी के अंदर एनालाइज, अभी एनसीईआरटी से भी एनालाइज करवाऊंगा मैं। ये ग्रोथ है, रिप्रोडक्शन है, after that metabolism, metabolism, after that consciousness, consciousness and last one cellular organization. अब इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है इसको समझने की कोशिश करें। इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये फाइव आपको कैरेक्टरिस्टिक्स दिए हैं एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के, एक लिविंग थिंग के, ठीक है। अब अपने बात करते हैं इनके अंदर ये फाइव जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं ये आपको लिविंग ऑर्गेनिज्म की अगर बात की जाए, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म की अगर बात की जाए तो ये फाइव उसके क्या हैं कैरेक्टरिस्टिक्स। ये फाइव कैरेक्टर्स आपको उनके अंदर देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। ये ग्रोथ है, रिप्रोडक्शन है, मेटाबॉलिज्म है, कॉन्शियसनेस है और सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन है। अब बात आती है कि ये डिफाइनिंग फीचर है या नहीं है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपसे पूछा जाता है वो क्या है, इधर देखिए आप कि ये जो लास्ट थ्री आपको देखने को मिलते हैं, ये लास्ट थ्री जिसके अंदर मेटाबॉलिज्म है, जिसमें कॉन्शियसनेस है और जिसमें सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन है, ये सिर्फ और सिर्फ लिविंग Only in, only in living organism. आपको लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर ही ये तीनों चीज़ें देखने को मिलती है, चाहे वो मेटाबॉलिज्म हो, चाहे वो, अ, कॉन्शियसनेस हो या फिर सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन हो। ह्यूमन बीइंग की बात करेंगे, सेल्फ कॉन्शियसनेस आ जाता है। मेटाबॉलिज्म आपको एक लाइन लिख करके दी हुई है कि जो, अ, ला-, अ, टेस्ट ट्यूब के अंदर आप रिएक्शंस करवाते हो, these reactions are living things not a living, uh, these reactions are living reactions not a living things, ये आपको डिफाइन किया हुआ है। सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन जितने भी ऑर्गेनिजम्स बने हैं वो पर्टिकुलर सेल से मिलकर के या सेल के ग्रुप से मिलकर के बने हुए हैं। सेल के अंदर आपको सेल ऑर्गेनल्स की इंटरेक्शन देखने को मिलती है और उसके अंदर आपको मोलिकुलर इंटरेक्शंस देखने को मिलती है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको अच्छे से समझना है इसके अंदर, ये सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। ओनली इन लिविंग ऑर्गेनिज्म आपको ये देखने को मिलते हैं और इन्हीं को ही क्या बोला जाते हैं, these are the defining, these are the defining feature, these are the defining features of living organism. बात करते हैं ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन की। ग्रोथ आपको नॉन लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर भी देखने को मिलेगी, नॉन लिविंग थिंग्स के अंदर भी देखने को मिलेगी, ठीक है। और रिप्रोडक्शन की अगर बात करें विद इन लिविंग ऑर्गेनिज्म, काफ़ी सारे, अ, ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं लाइक म्यूल या फिर इनफर्टाइल मेल कपल, इनके अंदर रिप्रोडक्शन देखने को नहीं मिलता। तो these all are the characters of the living organism, all are the character, characteristics of the living organism, but these three are the defining feature of the living organism. ध्यान रखना, characteristics and defining feature, characteristic और डिफाइनिंग फीचर्स आपसे अगर पूछे जाएं तो आपको किस तरीके से इसको एक्सप्लेन करने, किस तरीके से डिफाइन करने, ठीक है। आफ्टर that अब आ जाइए वन बाय वन इनको देखें। फर्स्ट वन आपकी एनसीईआरटी क्या लिख करके देती है, ये जो कंटेंट आपको बताया जा रहा है ये एनसीईआरटी निचोड़ से लिया गया है। एनसीईआरटी भी है, ऐसा नहीं है, एनसीईआरटी भी आपको देखने को मिलेगी, बट जहां अपने को जरूरत पड़ेगी, जहां अपने को एनसीईआरटी की जरूरत पड़ेगी वहां एनसीईआरटी के पॉइंट्स अपने लेकर के चलेंगे। और फाइनली अभी जो अपने को पढ़ना है, जो जनरल पॉइंट्स आपको एनालाइज करवा रहा हूँ वो एनालाइज करवा रहा हूँ एनसीईआरटी निचोड़ से। देखिए आप क्या है इधर, growth, it is the increase in the number and mass of the cells by cell division. In plants, growth is continuous throughout of the lifespan. But animals के अंदर क्या होता है? In animals, growth is only up to a certain age. However, cell division occurs to replace the lost cell. No doubt, cell division होता है जो, अ, सेल की रिपेयरिंग चलती है, rip-, loss, जो सेल लू-, अ, लॉस्ट हो जाती है या फिर चली जा-, अ, डाई हो जाती है, उनको रिप्लेस किया जा सकता है। Basically growth is a increase in mass and size, so non-living objects are also grow surface accumulation of the material. So growth is not a defining property of a living organism. In the living organism, growth is from inside. Living organism के ग्रोथ आपको अंदर से देखने को मिलती है। नेक्स्ट, रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन की अगर बात की जाए तो देख सकते हैं आप, it is, it is production of progeny having features similar to those of the parents. Organism reproduction asexual भी होता है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी देखने को मिलता है। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के लिए growth and reproduction both are same.
Both are same because of they reproduce by the cell division. और वही, अ, ये बोल सकते हैं growth and reproduction both are the synonyms of each other for the unicellular organism. Many organisms do not reproduce like mule, worker bees, infertile, uh, male couples, etc. Hence, reproduction is not a perfect defining property of living organism. Clear? Next, फिर उसके बाद आ जाइए मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म की अगर बात की जाए, आप कहेंगे सर कुछ एग्जांपल्स आपने छोड़ दिए जो फ्रेगमेंटेशन वाले हैं या फिर प्रोटोनीमा के बिहाफ पे हैं, वो जस्ट जनरल अपनी अभी रिमार्क करवाऊंगा जब आपको एनसीईआरटी पे लेकर के जाऊंगा। क्लियर? देखिए आप नेक्स्ट क्या है, the sum of the total of all biochemical reaction taking place inside a living system is known as metabolism. It is a defining feature of living organism. कैसा है? डिफाइनिंग फीचर है। Metabolic reaction can be demonstrated outside the body in cell free system. Isolated metabolic reaction in vitro is not a living thing but it, it a living reaction. इनको क्या बोला जाता है? लिविंग रिएक्शंस बोला जाता है। ध्यान रखिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एज इट इज लाइन आपसे पूछी जा सकती है डायरेक्ट। नेक्स्ट, अब आ जाइए इसके बाद, अ, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन। सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन की अगर बात की जाए and, uh, last and final, uh, consciousness. Organisms are made up of one and more cell. It is the defining feature of the living organism. ये भी defining feature है. And last and final consciousness, the, it is the ability of organism to sense the environment and respond to the environmental stimuli like light, water, temperature and other organism, chemicals, pol-, pollutants. इन सभी के अगेंस्ट जो स्टिमुलेशन आया उसके अगेंस्ट क्या दिखाएंगे? एक रिस्पॉन्स शो करेंगे। Clear? All organisms are aware to their surrounding, so it is the defining property of the living organism. Human is the only organism having a self consciousness. Important point है, ये अच्छे से आपको समझ में आना चाहिए कि ह्यूमन बींग्स के अंदर आपको सेल्फ कॉन्शियसनेस देखने को मिलती है। अब देखिए आप जो जनरल पॉइंट्स मैं बता रहा हूँ, ये फर्स्ट पॉइंट आपकी एनसीईआरटी ने डिफाइन किया हुआ है, अ, जिसके अंदर आपको ग्रोथ के बारे में बताया, reproduction, metabolism, uh, cellular organisation and consciousness के बारे में बताया। अब इसी के अंदर एक जनरल पॉइंट जो आपकी एनसीईआरटी में मेंशन है, क्या दिया हुआ है देखिए आप इधर, जो आपको मैं रिमार्क करवा रहा हूं आपकी NCERT eleventh NCERT chapter number 1 page number 2 second जो पैराग्राफ दिया हो, सेकंड पैराग्राफ के अंदर देखिए आप, अ, रिप्रोडक्शन के बारे में बताया, कैरेक्टरिस्टिक है, likewise it is a characteristic of living organism. Characteristics तो है बट ये डिफाइनिंग फीचर नहीं है। वाई? और कुछ एक ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर क्या-क्या रिप्रोडक्शन के मीन हो सकते हैं वो डिफाइन किए हुए देखिए आप क्या है। Organisms, organisms reproduce by asexual means also. Fungi multiply and spread easily due to the millions of the asexual spore they produce. The lower organism like yeast and hydra, we observe budding. In planaria flatworm, we observe True regeneration and fragmented organism regenerates to lost part of its body and becomes a new organism. The fungi, the filamentous algae and protonema of the mosses are easily multiplied by fragmentation. ये सारे पॉइंट्स अपने को अच्छे से देखने हैं जो रिमार्क करवा रहा हूं इस पे बेस मैच the column आपको 100% देखने को मिल सकता है। यहां से एक बहुत अच्छा मैच the column आपकी नीट एग्जाम के अंदर आ सकता है। इंपॉर्टेंट है, मैं फिर से रिमार्क कर रहा हूं, इसी वजह से मैंने आपको अलग से ये बताया है। When it comes to unicellular organism like bacteria, unicellular alga or amoeba, reproduction is synonym of synonym with growth, increase in number of the cell. यहां से क्या क्वेश्चन बनता है? फ्रॉम, uh, इनमें से कितने ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जिनके लिए reproduction and growth both are synonym, both are synonym. और आपको यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के साथ साथ कुछ मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म के नाम लिख करके देगा, आपको प्रिडिक्ट करने होंगे उनमें से उन सभी ऑर्गेनिजम्स के नेम। इंपॉर्टेंट है ये दोनों पॉइंट जो मैंने आपको यहाँ पे रिमार्क करवाए हैं, जो अभी तक अपनों ने पढ़ा है, उसके अलावा जो एनसीईआरटी के अंदर आपको देखना है। क्लियर? नेक्स्ट, अब आ जाइए सेकंड पॉइंट जो इसके अंदर अपने को प्रोसीड करना है, diversity in the Living World. और जो भी, अ, डाइवर्सिटी की अगर बात की जाए तो लगभग अभी नंबर ऑफ द स्पीशीज जो रिपोर्टेड हैं described around 1.7 to 1.8 million according to 11th NCERT and this chapter आपको यही मेंशन करना है, ध्यान रखना। क्या बोला है? The number and the type of the organism present on earth refer as an biodiversity. Refer as an biodiversity. Taxonomy is the study, study of identification, classification and the nomenclature of an organism. और सिस्टमेटिक्स कहाँ से उठाया? लैटिन वर्ड सिस्टमा, जिसका मीनिंग क्या होता है? Systematic arrangement. Uh, deals with the evolutionary relationship between, uh, organisms. Systema Naturae is the book of written by Carolus Linnaeus. General point आपको डिफाइन किए हुए हैं। अब आ जाइए इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें क्या है। ये चार मेजर, uh, किसी भी ऑर्गेनिज्म को अपने क्लासिफाई करते हैं, जब उसकी टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी के अकॉर्डिंग उसको जब अरेंज करते हैं तो क्या-क्या आपको ध्यान में रखना होता है, क्या-क्या फीचर्स हैं, अच्छे से देखें। फर्स्ट वन, फर्स्ट रिमार्क कर रहा हूं, first is characterization, identification, classification and nomenclature. याद रखने का तरीका, अच्छे अच्छे स्टूडेंट भूल जाते हैं, अच्छे अच्छे स्टूडेंट भूल जाते हैं और चार आईडी से क्लास लगाते हैं, चार आईडी से क्लास। आंसर is no. अच्छे बच्चे होंगे तो यही बोलेंगे, आंसर is no. और कई होते हैं मतलब भालू जैसे जो चार चार आईडी से क्लास लगाते हैं, चार आईडी से क्लास। अब चार आईडी समझ रहे होंगे, कैरेक्टराइजेशन, आइडेंटिफिकेशन, क्लासिफिकेशन और नोमेनक्लेचर। ध्यान रख लेना, आ, अच्छे अच्छे इसको भूलते हैं और कंफ्यूज हो जाते हैं कि कैसे इसको याद रखें। कितनी आईडी से? वन टू थ्री और फोर, चार आईडी से। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखो इसी तरीके से पूरे सेशन के अंदर ऐसे ऐसे पॉइंट्स जो हम याद नहीं रख पाते हैं सब आपको याद करवा दिए जाएंगे, पर शांति से आपको पूरा सेशन अच्छे से देखना है। सबसे पहले पता तो हो कि कैसे हमें इसको याद करना है। After that it is the understanding of the characters organism such as the external and internal structure, external and external and internal structure, the cell development processes, ecological information. ये जनरल जो पॉइंट्स आपको दिए हुए हैं एनसीईआरटी के अंदर, NCERT chapter number one page number eight, according to old NCERT page number जो एट आपको दिया हुआ है, उस पेज नंबर एट पर अगर आप जाएंगे, पेज नंबर एट पे सबसे ऊपर ऊपर और सेवन की लास्ट थ्री लाइन, सेवन की लास्ट थ्री लाइन और एट पे सबसे ऊपर ऊपर जब आप जाएंगे तो आपको लिखा हुआ मिल जाएगा ऐसा कुछ I think. तो वहां पर आप देखें जहां ये डिफाइन किए हुए हैं general characters. Identification, it is the correct description of the organism so that the naming is possible, आप इजीली डिफाइन कर सकते हैं। Classification, it is the grouping of the organism into convenient category, most important है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रख लेना, convenient category taxa based on the characters. And last one, it is the standardization of the names of the organism such that the organisms known by the same name all over the world. ये कैरेक्टराइजेशन और के बाद में सबसे लास्ट में जो मतलब क्लासिफिकेशन के बाद सबसे लास्ट में जो नॉमेनक्लेचर है ऑल ओवर द वर्ल्ड, एक सिंगल जो यूनिवर्सल सिस्टम चलता है वो आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए। क्लियर? इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये सारे पॉइंट्स मैंने आपको डिफाइन किए। उसके बाद दो मेजर जो क्वेश्चन बनते हैं, आईसीबीएन क्या है और आईसीजेडएन क्या है। आईसीबीएन और आईसीजेडएन फर्स्ट चैप्टर के अंदर इधर देखिए, the system of the naming with two component is called binomial nomenclature. क्या बोला जाता है इसको? Binomial nomenclature. And binomial nomenclature was given by, was proposed by Carolus Linnaeus. इनके थ्रू ये बाइनोमियल नोमेनक्लेचर दिया गया था। आफ्टर that देखिए आप, botanical names are based on the rule of international code for botanical nomenclature and zoological names are based on the international code for zoological nomenclature. ICB, ICBN और आईसीजेडएन दोनों इंपॉर्टेंट है, दोनों इंपॉर्टेंट है आपके नीट पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छे से देख लें। पेपर के अंदर जितने भी आपकी फुल फॉर्म्स आपकी एनसीईआरटी में एब्रीविएशन जितने भी दिए हों वो सारे आपको पता होने चाहिए जो आपकी बुक के अंदर है। Next and most important point, किस तरीके से आप पूरा एक नाम लिखते हैं, इस पे बेस्ड चार स्टेटमेंट आपको एक साथ दे दी जाएगी, एज इट इज स्टेटमेंट आपको दे दी जाएगी और पूछ लिया जाएगा how many statements are correct या फिर how many statements are incorrect. NCERT के अंदर डायरेक्ट दिया हुआ है, ये सेवन नंबर पेज होगा I think, जाकर के देखना आप। Universal universal rules of the binomial nomenclature सबसे ऊपर आपको मेंशन है। Scientific names are in Latin and और Latinise and written in italics, when hand written they are underline separately. Hand written होते हैं तब इसको अंडरलाइन किया जाता है अलग से।
फिर क्या डिफाइन किया है, the first word of genus generic name and the second word is species name specific epithet. Like Homo sapiens, Homo represents the genus name and the sapiens represents the species name. After that, the genus name starts with the capital letter and the species name starts with the small letter. As it is याद होने चाहिए। फर्स्ट कैरेक्टर कि कैसे लिखा जाता है स्पीशीज एंड जीनस को। सेकंड नंबर, जीनस का जो फर्स्ट लेटर वो कैसा होगा, कैपिटल होगा, और स्पीशीज का फर्स्ट लेटर कैसा होगा, स्मॉल लेटर से ये स्टार्ट होगा। आफ्टर that अगर ऑथर नेम मेंशन किया हुआ है, name of the name of the author in uh, abbreviated form appears at the end of the biological name, like Mangifera indica Linn, and it indicates the species was first described by Linnaeus. Most important है, ऑलरेडी आपके नीट एग्जाम के अंदर ये पूछा जा चुका है, ये पूछा जा चुका है और ये पूरे सीक्वेंस के अंदर आपसे पूछ सकते हैं कि कौन-कौन से हैं, अंडरलाइन कब किया जाता है, कब नहीं किया जाता, इटैलिक्स में कब लिखा जाता है। ये लिखा जाता है यहाँ पे Latinise and written in and, uh, and hand written, uh, underline by, uh, underline if it is hand written. अब ध्यान रखना, लैटिनाइज के अंदर इटैलिक्स में लिखेंगे, हैंड रिटन हो तो ही अपने अंडरलाइन करेंगे, दोनों को मिक्सअप करके भी लिख सकता है ये कि अगर लैटिन में लिखा हुआ है तो इटैलिक्स में लिखना पड़ेगा, अगर आप उसको प्रिंट करवाते हो इटैलिक्स में, अगर हैंड रिटन है तो आपको अंडरलाइन करके आप इसको डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो ये अभी मैंने आपको बताया कि क्या-क्या आप इसके अंदर, अ, देखते हैं, वो मैं आपको दोबारा से रिकॉल करवा रहा हूँ। External structure, ecological information, developmental process, structure of the cell and internal structure. Modern taxonomy इसको, अ, इन सभी को बेसिस मानती है। और क्या है, systematics arrangement of an organism, systema term systematics includes identification, identification ये जो जस्ट अभी आपको बताया, identification, nomenclature, classification and affinities. इसका सीक्वेंस आपको याद रखना है, वही चार आईडी से class, answer is no. And most important point, taxonomical categories. In taxonomical categories को डिफाइन करने के लिए वन एंड ओनली एक सिंगल एग्जांपल ले रहा हूं, जिससे सारी टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी आपकी कंप्लीट हो जाएगी और वहां पे आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। क्या बोल रहा हूं मैं, टैक्सोनॉमिकल कैटेगरीज कंप्लीट हुई और आपका चैप्टर कंप्लीट हुआ, क्योंकि उसके बाद टैक्सोनॉमिकल एड आपके सिलेबस से हटा दिए गए हैं, वो आपके सिलेबस से हटा दिए गए हैं। इधर देखिए आप, जब भी अपने बात करते हैं इन सभी टैक्सोनॉमिकल कैटेगरीज की, इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है देखिए, important point, classification involves hierarchy of the step of which step represents the taxonomical categories और रैंक। पहला पॉइंट, पहला एक पॉइंट आप अच्छे से एनालाइज करें, क्या, अ, डिफाइन किया हुआ है, इधर देखिए।
Classification involves a hierarchy of the step in which the each step represents a taxonomical category और रैंक। टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी, रैंक और इवन एक लेवल पे आप किसी भी रैंक के रैंक को आप टैक्सोन भी बोल सकते हैं। ध्यान रखना, rank, taxon, category all are same, all are same. Taxonomical category के लेवल अलग अलग हो सकते हैं, बट एक लेवल पे आप अगर बात करते हैं तो category, rank and taxon all are same. ये आपके सामने आ जाएगा धीरे धीरे। क्या है? All categories together constitute a taxonomical hierarchy. Each category represents a unit of classification. First question, a unit of classification क्या है? Taxonomical category. हर एक कैटेगरी एक यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन को डिफाइन करती है। A group of organism occupying a particular category is called taxon. क्या बोला जाता है? टैक्सोन। लाइक क्लास मैमेलिया, ये एक पर्टिकुलर क्लास मैमेलिया एक टैक्सोन को रिप्रेजेंट कर रहा है, एक कैटेगरी को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब आ जाइए इससे इंपॉर्टेंट चीज, सबसे इंपॉर्टेंट चीज जिसके बिहाफ पे आप सारी चीजें डिफाइन कर देंगे, जो ये आपके सामने है। इसको समझने से पहले, इसको समझने से पहले कुछ जनरल पॉइंट जिसपे हम हमेशा फंसते हैं और जिसके बिहाफ पे जितने भी क्वेश्चंस आते हैं और हम, हम हमेशा गलत करते हैं, समझना होगा बेटा आपको। यही पॉइंट है जो इस चैप्टर के अंदर समझना है, अच्छे से समझ लें। देखो भाई, जनरल पॉइंट है, पूरा हायरार्की पैटर्न आपको दिया हुआ है। सबसे पहले आपको दिया हुआ है किंगडम, आफ्टर that phylum और आफ्टर that phylum और division, first kingdom, second number phylum और डिवीजन आपको दिया हुआ है। Class, order, family, genus, class, order, family and genus, family, genus and last दिया हुआ आपको स्पीशीज। क्लियर? इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है ये देखिए आप, इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है समझिए, क्या है इंपॉर्टेंट पॉइंट। जब मैं यहां से स्पीशीज से स्पीशीज की से मूव करता हूं किंगडम की तरफ, स्पीशीज से मैं किंगडम की तरफ मूव करता हूं, इंपॉर्टेंट चीज देखिए, दो चीजें हैं भाई। जब मैं ऊपर की तरफ जा रहा हूं तो एक किंगडम को बताने के लिए, किंगडम को बताने के लिए कि एक किंगडम, किंगडम में आपके पास में क्या क्या आता है, किंगडम में आपके पास में मोनेरा है, प्रोटिस्टा है, फंजाई है, प्लांटी है और एनिमेलिया है। एक किंगडम को मैं दूसरे किंगडम से जब मैं आइडेंटिफाई करता हूं, मोनेरा की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स है, उसका सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन है, उसके अंदर सेल वॉल नॉन सेलुलोजिक होती है, उसका मोड ऑफ न्यूट्रिशन डिफरेंट होता है, हेटेरोट्रॉफिक है, ऑटोट्रॉफिक है, उसके अंदर मतलब नेचर ऑफ उसका न्यूट्रिशन कैसा है, हर एक पॉइंट आप डिफाइन करते हो मोनेरा में। सिमिलर काइंड ऑफ उसको क्लासीफाई करना है, जब आप उसको आइडेंटिफाई करना है या फिर डिफरेंशिएट करना है किससे, प्रोटिस्टा से, प्रोटिस्टा में सेम, फंजाई, प्लांटी और एनिमेलियम सेम। क्या उसके अलावा और कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जिससे आप किंगडम लेवल पे इन सभी को एक दूसरे से डिफरेंशिएट कर पाओ? है ही नहीं। पर जैसे ही किंगडम से आप कहां आ जाते हो, किंगडम से आप आ जाते हो फाइलम और डिवीजन में, तो फाइलम के अंदर आपके पास में कुछ एक्स्ट्रा कैरेक्टर्स होते हैं जिसके बिहाफ पे ईच एंड एवरी किंगडम के अंदर आने वाले आने वाले मेंबर को आप और अच्छे से क्लासिफाई कर पाते हो और अच्छे से डिफरेंशिएट कर पाते हो सेम लेवल पे दूसरे मेंबर से, ठीक है। फिर जैसे ही आप इसके अंदर क्लास के अंदर एंट्री लेते हो तो आपके पास कुछ कैरेक्टर्स और बढ़ जाते हैं उसको क्लासिफाई करने के, उसके सेम लेवल पे दूसरे मेंबर से। इस मेंबर एक, इसके सेम लेवल पे ए एंड बी, ये दोनों आपस में, यहां पर एक मेंबर है ए एंड बी, यहां पे दो मेंबर है A and B. A and B मतलब एक मोनेरा और प्रोटिस्टा। यहां पे अगर आपके पास में फाइव कैरेक्टर्स है डिफाइन करने के लिए तो नीचे आते ही टेन हो जाएंगे, और नीचे आते ही फिफ्टीन हो जाएंगे, और नीचे आते ही जैसे जैसे आप नीचे की तरफ आ रहे हैं स्पीशीज लेवल पे और जीनस लेवल पे, यहां पे दो मेंबर को सेम कैटेगरी के अंदर अगर आप कंपेयर कर रहे हो तो आपके पास में ज्यादा कैरेक्टर्स होते हैं उन सभी को क्लासीफाई और आइडेंटिफाई करने के, एक दूसरे से डिफरेंशिएट करने के, क्लासीफाई करने के, आइडेंटिफाई और एक दूसरे से डिफरेंशिएट करने के। बट वहीं अगर आप लेवल बढ़ाते जाते हो, let's see एक एग्जांपल लें आप, मैमेलिया में एक मैमल को दूसरे मैमल से जब मैं कंपेयर कर रहा हूं तो मैमेलिया लेवल तक मैं आपको सॉर्टिंग कर करके दे सकता हूं। बट जैसे ही मैं बोल रहा हूं फाइलम कोडेटा, मैंने बोला फाइलम कोडेटा, तो फाइलम कोडेटा के अंदर हाल फिलहाल मेरे पास फाइव टू सिक्स कैरेक्टर्स ही हैं कि फाइलम कोडेटा के अंदर पोस्ट एनल टेल होगा, कोडेटा के अंदर वेंट्रल हार्ट होगा, कोडेटा के अंदर डोर्सल होलो, नर्व कॉर्ड देखने को मिलेगी, सिंगल होगी, जनरल पॉइंट आपको आप बताते हो ना। तो ध्यान रखना जब कोडेटा के बारे में बोलोगे तो आपके उसमें फोर टू फाइव कैरेक्टर्स है, बट जैसे ही आप क्लास मेमेलिया पे आ जाते हो, क्लास मेमेलिया पे आ जाते हो तो आपके पास में कैरेक्टर्स बढ़ जाते हैं। क्लास के अंदर फिर उसके ऑर्डर, फिर उसके आ, क्लास के बाद ऑर्डर, फैमिली, जीनस और स्पीशीज पे आते हो तो आपके पास कैरेक्टर्स बढ़ते हुए जाते हैं। तो ध्यान रखना जब भी आप जब भी आप इसके स्पीशीज से ऊपर की तरफ जा रहे हो तो कॉमन कैरेक्टर्स क्या होते जाते हैं, common characters, common characters decrease होते जाते हैं। क्या होते जाते हैं? कॉमन कैरेक्टर्स डिक्रीज होते जाते हैं जिसको आप डिफाइन करते हो। समझ में आ रही है बात? और सेम कैटेगरी लेवल पे, सेम कैटेगरी लेवल पे एक दूसरे को डिफाइन करने का तरीका भी चेंज हो जाता है। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट। अब आ जाओ इधर, आप कहोगे सर इसके अंदर हमें क्या बता रहे हो, ये सारे ही आ गए हैं इसके अंदर। अगर आप देखें, मैं इसको स्टार्ट कर रहा हूं यहां से, यहां से स्टार्ट कर रहा हूं जीनस से और स्पीशीज से। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट अच्छे से देखें, सबसे लोअर कैटेगरी आपकी आपके पास में क्या है, स्पीशीज, उसके बाद क्या है, जीनस। दिख रहा है आपको? अगर मैं सिंगल जीनस की बात करता हूं, सोलेनम, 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 इसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज आपको देखने को मिल रही है। Nigrum, Solanum nigrum, Solanum tuberosum, Solanum melongena, Solanum melongena, ये सभी जो स्पीशीज आपको देखने को मिल रही हैं, ये तीनों स्पीशीज एक सिंगल, एक सिंगल, सिंगल जीनस के अंदर आपको देखने को मिलती है। क्लियर? ये एग्रीगेट ऑफ स्पीशीज, मतलब स्पीशीज जो इकट्ठी होकर के किसमें एक सिंगल जीनस को रिप्रेजेंट कर रही है। जीनस सोलेनम, जीनस पिटूनिया और जीनस धतूरा। पहले मैं प्लांट्स की बात कर रहा हूं, फिर एनिमल्स पे आएंगे, ठीक है। प्लांट्स में ये सभी बात की। इधर अगर आप देखें जीनस मेंजीफेरा, ये सभी किसमें आते हैं? ये तीनों की अगर बात करें तो सिंगल एक फैमिली सोलेनेसी फैमिली से ये बिलोंग करता है। कौन सी फैमिली से? सोलेनेसी फैमिली से। पिटूनिया, सोलेनम और धतूरा, इन सभी के जो जीनस सभी किसमें एक single family, number of family Solanaceae है या फिर कॉन्वोलेसी जो आपको देखने को मिलती है, ये दोनों, ये दोनों एक सिंगल, सिंगल ऑर्डर पॉलीमोनियल्स के अंदर लाई करते हैं। क्लियर? पॉलीमोनियल्स और स्पेंडियल्स, ये दोनों जो ऑर्डर आपको देखने को मिलते हैं एक सिंगल क्लास डाइकोटिल, डाइकोटिलिडॉन्स के अंदर लाई कर रहे हैं। इस स्पेंडियल्स का फैमिली आपको डिफरेंट देखने को मिल रहा है, एनाकैरिडिएसी, इसके अंदर आने वाला जीनस है मेंजीफेरा और इसके अंदर जो स्पीशीज आपको देखने को मिलती है मेंजीफेरा इंडिका। तो प्लांट्स की जब बात की जाए तो स्टार्टिंग के अंदर किंगडम आपके पास में क्या है, प्लांटी, कुछ लेवल है जिसपे आप कुछ कैरेक्टर्स बता सकते हो। उसके बाद division, bryophyta, pteridophyta, gymnosperm, angiosperm, ये सारे डिवीजन, और एंजियोस्पर्म के अंदर फिर आगे क्लास है एक मोनोकोटिलिडोन और एक डाइकोटिलिडोन, ठीक है। इन दोनों क्लासेस के अंदर स्पेसिफिक फीचर्स जिससे आप इन दोनों को डिफरेंशिएट कर सकते हो। आफ्टर that dicotyledons में on the basis of order, family, genus and species आप इन सभी को अलग-अलग डिफाइन कर सकते हैं। अब आप यहां पे देखें आपकी एनसीईआरटी की लाइंस, एनसीईआरटी की लाइंस ये, ये, ये क्लोजली रिलेटेड है, ये closely related species are, are placed in a same genus, closely related species are placed in same genus. अब जीनस के जो कैरेक्टर्स हैं जो दिख-, देखने को मिलते हैं ये सारे एग्रीगेट एक फैमिली के अंदर आते हैं। नंबर ऑफ फैमिलीज जो सिमिलर लेवल पे बिलोंग करती है वो एक ऑर्डर के अंदर आती हैं। नंबर ऑफ ऑर्डर सिंग, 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 सिंगल क्लास में देखने को मिल रहे हैं, और ये जो क्लासेस आपको देखने को मिल रही है सिंगल डिवीजन में आते हैं, और नंबर ऑफ डिवीजन एक सिंगल प्लांटी में आपको देखने को मिल रहे हैं। यहां डिफाइन करने के फीचर्स कम है, कॉमन कैरेक्टर्स कम है। जैसे जैसे आप आगे की तरफ जाएंगे आपके पास में कैरेक्टर्स बढ़ते जाएंगे, सिमिलर कैरेक्टर्स बढ़ते जाएंगे, डिफाइन करने के पॉइंट्स आपके पास बढ़ते जाएंगे। अब आ जाइए आप एनिमल्स पे। एनिम-, और ये सारे वो एग्जाम्पल हैं जो आपके टैक्सोनॉमिकल हायरार्की वाले हर एक पैराग्राफ में दिए हुए हैं। अभी एनालाइज करवा दूंगा एनसीईआरटी से भी। इधर देखिए क्या है, एनिमल्स की अगर बात की जाए तो Panthera leo, Panthera pardus, Panthera tigris, ये सारे क्या हैं आपकी स्पीशीज। ये सारी स्पीशीज एक सिंगल, सिंगल जीनस पैंथेरा के अंदर आ रही है। पैंथेरा और उसके सेम अगर, अ, टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी लेवल पे देखें, टैक्सोनॉमिकल सेम लेवल पे टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी में ये एक टैक्सोन है, ये अकेला एक टैक्सोन है। ये एक कैटेगरी का अंदर एक रैंक है, ये कैटेगरी के अंदर एक रैंक है। ये एक सिंगल कैटेगरी को डिफाइन कर रहा है, ये एक कैटेगरी को डिफाइन कर रहा है। ये taxonomical category represents taxon, represents category, represents rank. Clear? ध्यान रखना, इस ये डिफरेंट डिफरेंट जो जीनस हैं वो एक सिंगल, सिंगल फैमिली के अंदर आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। Different different families, Felidae and Canidae, Felidae and Canidae are lies in a single order that is Carnivora. Carnivora and Primata, Carnivora and Primata both orders are lies in a single class Mammalia.
मैमेलिया के अंदर number of classes, birds, reptiles, amphibian, fishes, Mammalia, ये सारे एक सिंगल फाइलम के अंदर कॉर्डेटा। और number of phyla, chordates and non chordates सभी लाई करते हैं एनिमेलिया के अंदर। दिख रहा है आपको? तो समझ में आना चाहिए, a group of species, a group of species lies या फिर closely related species lies in a single genus, number of genus lies in a single family, number of families lies in a single order, number of order lies in a single class, number of class lies in a single phyla. तो इस तरीके से आपको ये सारे पॉइंट्स अच्छे से टिप्स पे होंगे। देखिए आप फर्स्ट आपको डिफाइन किया, अब आ जाइए यहां पे आपका ये चैप्टर मेरी तरफ से तो कंप्लीट है, एनसीईआरटी की लाइंस एनालाइज करवाने बाकी है क्योंकि टैक्सोनॉमिकल एड आपके सिलेबस से हट चुका है, उसके बारे में एक एक वर्ड एक एक लाइन मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा, जनरल जनरल जो इंपॉर्टेंट है। अब आ जाइए वन बाय वन अपने इनको अच्छे से देख लेते हैं। स्पीशीज, स्पीशीज की कुछ लाइंस जो इंपॉर्टेंट है वो यहाँ से आपकी निकाल ली गई है एनसीईआरटी निचोड़ के अंदर जो आपको दी हुई है। देखिए आप, it is a group of closely related organism capable of the interbreeding to produce fertile offsprings. It is the lowest category. Example जो आपको वहां पे मेंशन किए हुए हैं, पैंथेरा लियो, पैंथेरा पार्डस, सब। Genus, it is the aggregates of the closely related species. इसके लिए लाइन क्या लिखी? And potato, tomato, brinjal are species of genus Solanum. Lion, leopard, tiger are species in genus Panthera. This genus differ from the genus Felis, genus of cats. ठीक है, नेक्स्ट अब आ जाइए फैमिली, ऑर्डर एंड क्लास, जिससे हम हमेशा डरते हैं, खौफ से आपको याद करवाया जाता है ये। इधर क्लास, ऑर्डर एंड फैमिली, ठीक है। इधर it is a group of closely related genera. Genus को आप इकट्ठा करोगे, एग्रीगेट उनके लगाओ, क्या बनेगा आपका फैमिली। एग्जाम्पल क्या है? Solanaceae include genus Solanum, genus, uh, Petunia और जीनस धतूरा। यही पॉइंट मैंने आपको सारे इसके अंदर एनालाइज करवाए हैं, कुछ नया नहीं बताया। दिख रहा है आपको? Solanum, Petunia, Datura Solanaceae family के अंदर आ रहे हैं। यही आपको एनालाइज करवाया है, कुछ नया नहीं बताया है। इधर देखिए आप, family Felidae and include genus Panthera and genus Felis, ये आपको देखने को मिलता है। Next, it is the assemblage of the related families. अगर बात की जाए ऑर्डर की, it is, it is the assemblage of the related families. Example, Polemoniales includes family Convolvulaceae and the family Solanaceae. Order of order Carnivora includes family Felidae and Canidae. Clear? Same आ जाइए क्लास के अंदर, assemblage of the related orders. Example Primata, Carnivora, it plays in the class Mammalia. Important point आपको बताए। Last and final phylum and kingdom, phylum and kingdom. उसके बाद एनसीईआरटी की लाइंस और टेबल नंबर 1.1 जो आपको डिफाइन करना है। Phylum, it is the assemblage of the related species, uh, sorry, lipid is related classes, classes Amphibia, Reptilia, Aves, Mammalia, etc. comes under the phylum Chordata. And kingdom, the assemblage of the related phyla, it is the highest category, kingdom Plantae, kingdom Animalia, etc.
अब आ जाइए फाइनली आपको समझ में आ जा आ जाना चाहिए कि इन सभी के अंदर सिंगल सिंगल की अगर बात की जाए, किंगडम में नंबर ऑफ डिवीजन हो सकते हैं, फाइला हो सकते हैं, एक सिंगल सिंगल डिवीजन के अंदर नंबर ऑफ क्लासेस आपको देखने को मिल सकती हैं, सिंगल क्लास के अंदर नंबर ऑफ ऑर्डर्स हो सकते हैं, सिंगल ऑर्डर में number of number of families, number of genus, एक सिंगल फैमिली के अंदर सिंगल जीनस में नंबर ऑफ स्पीशीज आपको देखने को मिल सकती है। यही सारे पॉइंट मैंने आपको डिफाइन किए हैं आपके पूरे कंप्लीट चैप्टर में। नेक्स्ट एंड इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, देखिए आप, number of the dissimilarity maximum, number of the dissimilarity maximum kingdom, higher the category taxonomical group की अगर बात करें, number of the common characters, अगर आप देखें जब ऊपर की तरफ जा रहे हैं तो कॉमन कैरेक्टर क्या होते जा रहे हैं, कम होते जा रहे हैं। और असेंडिंग ऑर्डर अगर देखा जाए, स्पीशीज की बात की जाए तो लोअर ग्रुप है taxonomical category, number of the similarity is maximum, क्योंकि जैसे जैसे आप नीचे की तरफ आते हैं, लोअर द कैटेगरी आते हैं, तो आपके पास डिफाइनिंग कैरेक्टर्स बढ़ जाते हैं, जिसके बिहाफ पे आप सारे पॉइंट्स एक्सप्लेन कर सकते हैं ईजिली। अब आ जाइए आगे अपने प्रोसीड करते हैं, जो आपकी टेबल आपकी एनसीईआरटी में दी हुई है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टेबल। देखिए chapter number one and important table, यहां से पिछले फोर फाइव इयर्स के अंदर लगातार क्वेश्चन आ रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप से। क्या है इधर, कॉमन नेम जनरल आपको डिफाइन किया हुआ है, एक human being, man, house fly, mango और लास्ट एंड फाइनल आपको दिया हुआ है वीट, ठीक है। अब इनके साइंटिफिक नेम की अगर बात की जाए, बायोलॉजिकल नेम की बात की जाए तो फर्स्ट के अंदर Homo sapiens, Musca domestica, Mangifera indica and Triticum aestivum. Genus, अब आ जाइए फाइलम एंड डिवीजन, ये सारे फर्स्ट अगर आप देखा जाए मैन है, हाउस फ्लाई है, ये mango and wheat, mango and wheat Plantae से बिलोंग करते हैं और ये दोनों एनिमेलिया से बिलोंग करते हैं, ये दोनों एनिमेलिया से और ये दोनों प्लांटी से बिलोंग करते हैं। किंगडम मैंने आपको बता दी है। Phylum, first one phylum Chordata है। सेकंड नंबर के अंदर जो आपको फाइलम, फाइलम देखने को मिलता है वो है आपका फाइलम जो इंसेक्ट हाउस फ्लाई का देखने को मिलता है वो है आर्थ्रोपोडा। कोडेटा के अंदर class Mammalia, order Primata, family Hominidae, genus Homo और स्पीशीज क्या है सेपियंस। तो बायोलॉजिकल नेम पूरा लिखा हुआ है। Second number class Insecta, Diptera, Muscidae, इसके अंदर फैमिली है मस्का डोमेस्टिका, इसका पूरा नाम है, ठीक है। इधर क्लास डाइकोटिलिडोन, वीट के लिए क्लास क्या है मोनोकोटिलिडोन्स। डाइकोटिलिडोन्स के अंदर Sapindales order for the mango, Anacardiaceae family है, मेंजीफेरा और इसका पूरा name Mangifera indica, indica is a species. इधर पोएल्स इसका ऑर्डर, मोनोकोटिलिडोन्स के अंदर ऑर्डर पोएल्स, उसके अंदर family Poaceae and Gramineae important family है। इस साल यहां से क्वेश्चन आ सकता है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा रहा हूं मैं इस पे। इस साल यहां से इस टेबल से अगर क्वेश्चन बनता है तो Triticum aestivum and Triticum is a genus, important है, फिर से रिपीट कर रहा हूं।
ध्यान रखना, ये पूरी टेबल से मैच द कॉलम आता है कि which one of the following is incorrect, which one of the following mismatched pair, which one of the following is correctly match except. इस तरीके से क्वेश्चंस बनते हैं। और मैचिंग फैमिली आपको ये पता होनी चाहिए, जीनस पता होनी चाहिए, और बहुत अच्छे अच्छे लेवल के क्वेश्चंस बनते हैं इस पूरी टेबल से। क्लियर? आपको सिंगल सिंगल एक कॉमन जो एग्जांपल देकर के उसी के अंदर पूछ सकता है, या फिर अलग-अलग, एक का फैमिली, दूसरे का ऑर्डर, तीसरे का जीनस और चौथे की स्पीशीज, अलग-अलग के अंदर भी आपसे पूछ सकता है। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, अब आ जाइए एनसीईआरटी पहले एनालाइज करवाने से पहले मैं आपको टेक्सोनॉमिकल एड के बारे में बता दूं जो अपना सिलेबस से हट चुका है। एक एक लाइन मैंने इसके अंदर लिखी है, ज़्यादा लाइन नहीं है, देख लें आप, दो मिनट हैं इसके लिए। Herbarium sheet, stored house of the dried, pressed and preserve plant specimen उस एक शीट के ऊपर रखे जाते हैं। Each sheet carries a label which have information about the specimen. ठीक है। नेक्स्ट, म्यूजियम के अंदर generally setup in school and educational institute, इसमें एनिमल्स एंड प्लांट्स दोनों को प्रिजर्व किया जाता है फॉर्मेलिन के घोल के अंदर, मतलब फॉर्मेलिन के सॉल्यूशन में। एंड जो बड़े एनिमल होते हैं उनको स्टफ कर करके रखते हैं उनकी कवरिंग को। Insect are preserved in the insect boxes. Zoological park, wild animal are kept in their natural environment, in situ conservation को आप देख सकते हैं। Botanical garden have collection of the living plants for reference, uh, reference. Each plants have uh, is labeled. Largest botanical garden Kew in England है। Indian Botanical Garden Howrah के अंदर, National Botanical Research Institute in Lucknow, India. Clear? और last and final keys and keys के बारे में एनालिटिकल होती हैं based on the contrasting character. दो कैरेक्टर होते हैं जिनमें से पेयर होता है जिनको कपलेट बोलते हैं। सिंगल सिमिलरिटी एंड डिसिमिलरिटी के बिहाफ पे आप बता सकते हो। इस स्टेटमेंट जो इसके अंदर दी जाती है उसको लेड बोला जाता है। ठीक है। फ्लोरा जो कंप्लीट आपको प्लांटेशन देखने को मिलता है, प्लांट स्पीशीज एक फिक्स एरिया के अंदर, उसको बोलते हैं फ्लोरा। फोना होता है जो एनिमल की स्पीशीज होती है। मोनोग्राफ कंप्लीट एक टेक्सोन की information, information of any taxon and manual जिसके अंदर उस any use, any useful in the providing information for the identification of the name of the species found in an area. General बताया है, ये आपको वैसे नहीं बताना चाहिए था, पर मैच द कॉलम या कहीं एक आधी लाइन आ गई तो आप फिर तंग होंगे, इस वजह से मैंने आपको बता दिया है। अब आ जाओ, अब आ जाओ इधर, आपकी एनसीईआरटी के अंदर कुछ एक जनरल पॉइंट लाइंस मुझे रिमार्क करवानी है। लाइक इधर आ जाइए, ऑर्डर। ऑर्डर की अगर बात की जाए, family, genus, class, species, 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 species के बाद में, स्पीशीज के बाद में आपको दिया हुआ है जीनस, और जीनस के बाद आपको दिया हुआ है एक क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज, ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं। जेनरा आर द एग्रीगेट्स, ये line genera are the aggregates of the closely related species, most important line है। उसके बाद में यहाँ।
हंड्रेड वन परसेंट आने के चांसेस है, इंपॉर्टेंट है। फैमिली के बारे में ध्यान रखना क्या है कि families are characterise on the basis of both vegetative and reproductive features of plant species. Vegetative and reproductive features of plant species. एक बच्चा जिसने ये क्वेश्चन कल परसों मुझसे पूछा भी था, उसको लग रहा था ये चैप्टर नंबर थ्री के अंदर दिया हुआ है, बट ये चैप्टर नंबर वन के अंदर डिफाइन किया हुआ। अच्छे से देख लें, इंपॉर्टेंट लाइन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है, किसके बिहाफ पे कैरेक्टराइज किया जा सकता है। इधर अमंग प्लांट्स एग्जांपल ये सारे मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूं आप लोगों को, बस इंपॉर्टेंट लाइन थी इसी वजह से मैंने आपको अंडरलाइन करवाई ये एनसीईआरटी की, ठीक है। ऑर्डर के अंदर, ऑर्डर किसको, ऑर्डर के अंदर एक इंपॉर्टेंट लाइन कि बेस्ड इधर अर्लियर कैटेगरी जो आपने देखी थी स्पीशीज, जीनस या families are based on the number of the similar character. किसके बिहाफ पे बताते थे आप? सिमिलर कैरेक्टर्स के बिहाफ पे बताते थे। बट अब इधर देखो, in order generally order and other higher taxonomical categories are identified based on the aggregates of the characters. Characters के एग्रीगेट्स नंबर ऑफ, अभी तो आप बताते थे कि स्पीशीज सारी इकट्ठी होकर जीनस बना लेगी, जीनस इकट्ठे होकर के, अ, फर्दर फैमिलीज को रिप्रेजेंट कर देंगे, बट अब आगे हायर कैटेगरी में देखोगे तो, अ, तो एग्रीगेट्स ऑफ कैरेक्टर्स के बिहाफ पे आप डिफाइन करेंगे। Order being a higher category is the assemblage of the family which exhibit a few similar characters, जिनके अंदर आपको सिमिलर कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, मैंने रिमार्क कर दिए हैं जो पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Lower the category similar characters के बिहाफ पे, higher the category aggregate characters के बिहाफ पे आप डिफाइन करते हैं, ठीक है। ये था आपका चैप्टर नंबर वन। अ, उसके अलावा आपकी एनसीईआरटी ने, अ, जनरल पॉइंट और एक लास्ट एंड फाइनल लाइन जो आपकी इस टेबल के ऊपर दी हुई है एनसीईआरटी में, और हम परेशान होते हैं इन लाइंस को लेकर के। ये जो लाइंस डिफाइन की हुई है टेबल के जस्ट ऊपर, टेबल के जस्ट ऊपर जो लाइंस आपको दी हैं उसको लेकर के हम परेशान होते हैं। इधर देख लीजिए आप, उन्हीं को डायरेक्ट रिमार्क कर रहा हूं कि in kingdom the number of the common characteristics goes on decreasing, कब? जब as we go higher from species to kingdom. Lower the taxa more are the characteristic that the member within the taxon share, ज्यादातर शेयरिंग देगा। Higher the category greater is the difficulty of determining of the relationship to the other taxa at the same level. Same level पे दूसरे टेक्सा से डिफाइन करना भी मुश्किल हो जाता है। Hence the problem of the classification becomes more complex. आप क्लासिफाई करना मुश्किल हो जाता है जैसे जैसे ऊपर आते हो, कुछ ही कैरेक्टर्स रह जाते हैं सेम लेवल पे। Clear? So this is your chapter number one, chapter number one The Living World. इसके बाद जो जनरल पॉइंट्स आपको डिफाइन किए हुए हैं, ये था आपका first chapter The Living World. इस चैप्टर के साथ आपको प्रोसीड करना है। दो मिनट के अंदर आपका चैप्टर नंबर टू स्टार्ट हो जाएगा, जस्ट टू मिनट्स।
ठीक है, करते हैं स्टार्ट। ये आपका बायोलॉजी गन शॉट का second chapter Biological Classification, unit first diversity in The Living World, Biological Classification, second chapter. NCERT आप लोगों के पास में होगी। अच्छे से इस चैप्टर के हर एक पॉइंट को आप अच्छे से देखें। इस चैप्टर से बहुत अच्छे क्वेश्चन आते हैं और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जो कंफ्यूज होते हैं इस चैप्टर के अंदर कि हम, हमें कैसे प्रोसीड करना है। बहुत ईजी है, सिस्टमेटिक ढंग से, ढंग से कैसे पढ़ना है अगर आपको ये पता है तो ये चैप्टर आपको रिटेन रहेगा, लंबे समय तक याद रहेगा। सारी चीजें समझनी है, उसके बाद चीजों को लंबे समय तक याद रखना है। सेकंड चैप्टर स्टार्ट कर रहा हूं, सुने आप, Biological Classification. सबसे पहले जितने भी ऑर्गेनिजम्स, अ, आपने इस, अ, नेचर के अंदर देखते हैं वो सारे इस चैप्टर के अंदर अच्छे से क्लासीफाई किए गए हैं on the basis of some, uh, characters. वो कैरेक्टर्स क्या हैं और क्लासिफिकेशन क्या था। जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन आया था मेजरली, जिसको अपने अभी मानते हैं 1969 के अंदर आर एच विटेकर जी ने किस बेसिस पे दिया था, जो मोड ऑफ उन्होंने डिफाइन किए थे, चाहे वो रिप्रोडक्शन हो, चाहे वो फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप हो या फिर, अ, थैलस ऑर्गेनाइजेशन हो, सारे पॉइंट्स अपने इसके अंदर डिस्कस करने वाले हैं वन बाय वन। अच्छे से समझें क्या है इस चैप्टर के अंदर, क्या-क्या पॉइंट पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले टॉपिक सब टॉपिक्स अगर आपको नहीं पता है तो आप प्रोसीड कर ही नहीं सकते। इधर किंगडम मोनेरा जिसमें archaebacteria and eubacteria. Archaebacteria पहले किंगडम मोनेरा के अंदर इनको रखा गया था, बट आर्की बैक्टीरिया और you bacteria, वैसे अगर डोमेन देखे जाएं तो आर्किया है, प्रोकैरिया है, यूकैरिया है, ठीक है। किंगडम अब सिक्स किंगडम, अ, आ चुका है कार्ल वोज के अकॉर्डिंग अगर अपने पढ़ें तो, बट आपको फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन तक ही याद रखना है। आर्की बैक्टीरिया पे हर साल एक क्वेश्चन आता है, इंपॉर्टेंट है, वो अच्छे से डिटेल में जाना है। You bacteria पढ़ना कैसे है, you bacteria लिखी चार लाइनें हैं पर याद ही नहीं रहती हैं, वो आपको एनालाइज करवाऊंगा। आफ्टर that protista के अंदर chrysophyte, dinoflagellate, euglenoid, slime mould and protozoans. Simple point, बहुत इजीली, बहुत जल्दी ही कंप्लीट कर जाएंगे अपने से।
नेक्स्ट, किंगडम फंजाई के अंदर phycomycetes, ascomycetes, basidiomycetes and deuteromycetes, जिसके अंदर स्पोर फॉर्मेशन कैसे होता है, एंडोजीनस, एक्सोजीनस क्या रहता है, सेप्टेट, एसेप्टेट माइसीलियम है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा नहीं होगा, किस बेसिस पे इन सभी को क्लासीफाई किया गया है आगे वो, और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है इस साल आने के चांसेस हैं। After that kingdom Plantae, kingdom Animalia और लास्ट वन जिनको विटेकर क्लासीफाई नहीं कर पाया था, virus, viroid, prion and lichens, जो ए सेलुलर की कैटेगरी के अंदर आते हैं, आपकी एनसीईआरटी के अंदर दिए हुए हैं। आपकी एनसीईआरटी के अंदर ओल्ड एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग पेज नंबर 25 पे सबसे लास्ट लास्ट पैराग्राफ ही है ये, जाकर के आप देख सकते हैं, एनालाइज कर लें अच्छे से, ठीक है। देखिए आप स्टार्ट कर रहा हूं मैं इस चैप्टर को। आ, सबसे पहले एरिस्टोटल का जो क्लासिफिकेशन है, अरस्तु का जो क्लासिफिकेशन है वो क्या था, अरस्तु का क्लासिफिकेशन ये देखिए, Aristotle was the earliest attempt to the more scientific basis for classification. सबसे पहले आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट पता, more scientific basis for classification किसने, एरिस्टोटल, अरस्तु, ठीक है। He classified plants like tree, shrub and herb, plants को ट्री, हर्ब, श्रब एंड एनिमल्स को दो ग्रुप के अंदर on the base of blood, red blood और विदाउट रेड ब्लड, एक इनेमा और एक एनीमा। दूसरा Linnaeus two kingdom classification, Carolus Linnaeus का two kingdom classification in 1758, organism in two kingdoms, kingdom Plantae और किंगडम एनिमेलिया, दो ही है सारे ऑर्गेनिज्म को या तो एनिमेलिया के अंदर या फिर प्लांटी के अंदर आपको देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट अब आ जाइए इसके बाद ड्रॉबैक्स क्या थे इस टू किंगडम क्लासिफिकेशन के, इस पे बेस्ड आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है और आधे से ज्यादा जनता परेशान रहती है कि सर हमें यहाँ पे समझ में नहीं आता है, क्या बोलना है क्या समझना है। इधर देखिए क्या सबसे पहले क्या किया था, प्रोकैरियोटिक जो बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया और यूकैरियोट, यूकैरियोट में fungi, mosses, fern, fungi, mosses, fern, gymnosperm, angiosperm, इन सभी को एक साथ रख दिया गया था। क्यों? क्योंकि प्लांटी के अंदर प्लांट्स के साथ ही रख दिया गया था on the basis of presence of cell wall. Important question क्या बनता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है कि ड्रॉबैक में ये आता है, इन सभी को एक साथ क्लासिफाई किया गया किस बिहाफ पे, प्रेजेंस ऑफ सेल वॉल के बिहाफ पे इनको एक साथ क्लासिफाई किया, किया गया। First point. Second, but they are widely differed in other characteristics. Second point, it included that the unicellular and the multicellular organism एक साथ रख दिया था in the same group, like Chlamydomonas and the Spirogyra were placed under alga, और एल्गा एक मल्टीसेलुलर प्लांटी की कैटेगरी थैलोफाइटा के अंदर आता है, उठा करके उनको यूनिसेलुलर के साथ, यूनिसेलुलर वालों को मल्टीसेलुलर के साथ उठा करके रख दिया गया था। Next, he did not differentiate between the heterotrophic fungi and the autotrophic green plants, इन दोनों को, क्योंकि दो ही थे ना, प्लांटी के अंदर ही उठा के रख दिया था, ग्रीन प्लांट हेटेरोट्रोफिक और ऑटोट्रोफिक को एक साथ रख दिया। Fungi have chitinous cell wall while the green plants have the cellulosic cell wall. तो ये बेसिस थे जिसके बिहाफ ये ड्रॉबैक्स थे और क्यों इनको ड्रॉबैक्स के अंदर हर एक पॉइंट डिफाइन किया हुआ है कि कैसे कैसे आपको इन सभी को बताना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने यहाँ पे रिमार्क कर दिया, यूनिसेलुलर मल्टीसेलुलर को एक साथ रख दिया था। सेल वॉल के बिहाफ पे फंजाई, वैसे भी अब देखें फंजाई सेप्रोफिटिक होता है, ये ऑटोट्रॉफिक है, इन दोनों को एक साथ रख दिया था। ये बेसिस आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। Next point, five kingdom classification and most widely accepted, आज के टाइम में सबसे इंपॉर्टेंट, और it is propose by the R H Whittaker. R H Whittaker के थ्रू इन 1969 ये दिया गया था। आर एच विटेकर के थ्रू 1969 के अंदर ये दिया गया था। It includes Monera, Protista, Fungi, Plantae and Animalia. This is based on the cell structure, first cell structure, second point thallus organisation, thallus organisation के बिहाफ पे mode of nutrition, reproduction and phylogenetic relationship, इन सभी के बिहाफ पे ये बेसिस से फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के आपसे पूछे जाएंगे। हर बार इस पे क्वेश्चन आता है, general thallus organisation, mode of nutrition, reproduction and phylogenetic relationship. NCERT chapter number, NCERT chapter number two biological classification के अंदर, Biological Classification के अंदर पेज नंबर 17 पे आपको ये मेंशन होंगे। पेज नंबर 17 पे जो टेबल दिया हुआ ना 2.1, उस टेबल के जस्ट नीचे आप जाकर के देखेंगे, उस टेबल के जस्ट नीचे आप जाकर के देखेंगे थ्री फोर लाइंस के अंदर ये मेंशन किए हुए हैं। ड्रॉबैक्स मैंने पहले बता दिए आपको, बट ये लाइंस आपको अच्छे समझ में आ जानी चाहिए फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के रिगार्डिंग। ठीक है, क्या क्या बेसिस थे भाई? फर्स्ट बेसिस अगर आपने देखें इसके अंदर मोड ऑफ न्यूट्रिशन समझ में आना चाहिए, रिप्रोडक्शन समझ आना चाहिए, थैलस ऑर्गेनाइजेशन आपको समझ में आना चाहिए, फाइलोजेनेटिक जो रिलेशनशिप आपको दिया हो वो समझ में आ जाना चाहिए, और सेल स्ट्रक्चर आपको समझ में आ जानी चाहिए। क्लियर? नेक्स्ट अब आ जाइए किंगडम मोनेरा के अंदर प्रोसीड करने से पहले मैं कुछ एनसीईआरटी के अंदर आपको ये पॉइंट्स, ये निचोड़ का सारा कंटेंट आप अच्छे से देख रहे हैं, एनसीईआरटी के अंदर मैं इसको रिमार्क करवाना चाह रहा हूं। एनसीईआरटी के अंदर आर एच विटेकर के रिस्पेक्ट में आपको ये पॉइंट्स लिखे हुए हैं आपकी एनसीईआरटी ने, देख लीजिए आप, जिसमें ये सारे पॉइंट्स अपने ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ये सारे पॉइंट्स अपने ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। एज इट इज आपकी एनसीईआरटी के अंदर ये दिए हुए हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द जो टेबल नंबर 2.1 के अंदर दिए हुए हैं। इसके अलावा इन सभी का क्राइटेरिया, चाहे वो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे वो सेल स्ट्रक्चर हो, या फिर मोड ऑफ न्यूट्रिशन हो, रिप्रोडक्शन हो, या फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप हो। अब आ जाइए टेबल नंबर 2.1, इस टेबल की मैं बात कर लेता हूँ। टेबल नंबर 2.1, टेबल के अंदर जो आपको पॉइंट दिए हुए हैं इसके बिहाफ पे बहुत अच्छे क्वेश्चन पूछते हैं। अभी होलोजोइक पे क्वेश्चन ऑलरेडी आपके नीट एग्जाम के अंदर आया था। होलोजोइक पे क्वेश्चन आया था कि होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन किसमें मिलता है बेटा, ये दिया हुआ दिख रहा है आपको 2.1 के अंदर नीट एग्जाम के ऑलरेडी पूछा हुआ है ये, अगर आप पेपर उठा के देखेंगे प्रीवियस ईयर आपको मिल जाएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है देखिए आप, cell type Monera, Protista, Fungi, Plantae and Animalia, इसको मैं एक बार एक्सप्लेन कर देता हूं। इधर देखिए आप, Monera, Monera, Protista, Protista, fungi, fungi, Plantae और एनिमेलिया। आप कहेंगे सर ये आपने क्यों लिखा हुआ है, लिखा तो हुआ है ना आपके पास में प्लांटी और एनिमेलिया। ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा और यहाँ पे सिर्फ मैं एक पॉइंट डिफाइन करने वाला हूं, सारे पॉइंट डिफाइन करने वाला नहीं हूं। सारे पॉइंट्स तो अभी आपको मैं टेबल से ही एनालाइज करवाऊंगा। अच्छे से देखें जो पॉइंट यहाँ पे मेंशन करने जा रहा हूं मैं आपके पास में। यहाँ पर भी इनके, इनमें भी क्या होती है, सेल वॉल होती है, ठीक है। सेल वॉल बैक्टीरिया की सेल वॉल, या तो सेल वॉल होगी या नहीं होगी। होगी तो बैक्टीरिया जिसमें you bacteria और आर्की बैक्टीरिया, इन दोनों की सेल वॉल के अंदर डिफरेंस आपको देखने को मिलता है, और नहीं होगी, या फिर अगर मैं बात करता हूं बैक्टीरिया के अंदर blue green algae general eubacteria और इधर आर्की बैक्टीरिया, या फिर सेल वॉल होगी नहीं, माइकोप्लाज्मा पीपीएलओ जो इसके अंदर आते हैं उनमें सेल वॉल होती ही नहीं है, ठीक है। इधर सेल वॉल की अगर बात करें तो स्टार्टिंग के जो मेंबर्स हैं उनके अंदर डिफरेंट सेल वॉल होती है और बाद वालों में सेल वॉल होती ही नहीं है। कुछ एक के अंदर सेल वॉल प्रेजेंट होती है, आपके क्राइसोफाइट्स है, डाइनोफ्लैजिलेट्स है, यूग्लिनोइड्स है। आफ्टर that जैसे ही आप आगे की तरफ जाते हो स्लाइम मोल्ड प्रोटोजोन्स के अंदर सेल वॉल क्या होती है, एब्सेंट होती है। फंजाई के अंदर सेल वॉल प्रेजेंट होती है। यहाँ पे मेंबर अगर आप लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं diatoms, diatoms, dinoflagellate, after that euglenoid, euglenoids and after that slime moulds, slime moulds and last one protozoans. क्यों बता रहा हूं मैं, क्योंकि आधे से ज्यादा स्टूडेंट सेल वॉल वर्ड आते ही परेशान होते हैं, तो वो सेल वॉल वर्ड के पीछे बता रहा हूं। इन तीनों के अंदर आपको कहीं ना कहीं मिलेगी, इन दोनों के अंदर नहीं है। यहाँ पे माइकोप्लाज्मा में नहीं है और माइकोप्लाज्मा के जैसा पीपीएलओ है उसमें भी आपको देखने को नहीं मिलती, पीपीएलओ इसके अंदर भी नहीं है, इसके अंदर भी नहीं है। फंजाई, फंजाई पे आ जाइए। फंजाई की अगर बात की जाए तो सेल वॉल है और किसकी बनी होती है, काइटिन की बनी होती है। यहाँ पे सेल वॉल एल्गी, एल्गी की सेल वॉल डिफरेंट है। रेस्ट ऑफ जो इसके मेंबर हैं ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म, इनकी सेल वॉल के अंदर galactans, mannans, some minerals like calcium carbonate, cellulose. Cell wall अगर चैप्टर नंबर आपने, चैप्टर नंबर आपने एट में पढ़ा हो, चैप्टर नंबर एट जो आपका है उसके अंदर अगर आपने देखा हो पेज नंबर वन थर्टी वन पे आपको मिल जाएगा, one thirty two, page number one thirty two, one thirty one, one thirty two, ठीक है। वहां पे आपको सेल वॉल नीचे से सेकंड पैराग्राफ जाकर के देखोगे मिल जाएगा सेल वॉल ना लिखा हुआ। वो सेल वॉल को आप अच्छे से अगर देखेंगे तो उसके अंदर मेंशन किया हुआ है मिड में एल्गी, एल्गी के अंदर आपको दिया हुआ है और एनिमेलिया के अंदर होती ही नहीं है। अब आप ये सोचो इन सभी की सेल वॉल और you bacteria के अंदर, यहाँ पे बैक्टीरिया में भी पॉजिटिव और नेगेटिव पेप्टिडोग्लाइकन, लाइपोपॉलीसैकेराइड आप अच्छे से पढ़ते हो, इनमें भी वेरिएशन है। तो सेल वॉल, सेल वॉल आपको देखने को, जब भी सेल वॉल आती है हम परेशान होते हैं। एल्गी के अंदर तीन तीन।
Chlorophyceae, Phaeophyceae, Rhodophyceae, cell wall composition समझ में आ रहा है? आप ईच एंड एवरी स्टेप पे जहां सेल वॉल है, सेल वॉल के कंपोजिशन में डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा, उसके केमिकल नेचर में डिफरेंस देखने को मिलेगा, उसके बिहाफ पे आप इस पूरे को क्लासीफाई कर सकते हो। ये बता रहा था मैं क्यों सेल वॉल को एक बेस माना है क्लासिफिकेशन का। एक एक्सप्लेन किया है मैंने, सिर्फ सिर्फ एक एक्सप्लेन किया है, बाकी तो बहुत दूर की बात है। समझ में आ रही है बात? ध्यान रख लेना, सेल वॉल के बिहाफ पे आप पूरा के पूरी कहानी, जितने भी किंगडम्स हैं उनके बाद आप, आप एक एक चीज डिफाइन कर सकते हो। ये तो एक बताया, बाकी तो बहुत कुछ है अभी। नेक्स्ट, अब आ जाओ इधर। अब समझ में आ गया होगा क्यों पढ़ने हैं ये। इधर देखिए, सेल टाइप प्रोकैरियोटिक है, यूनिसेलुलर, यूनिसेलुलर यूकैरियोट, ये मल्टी सेलुलर यूकैरियोट्स की कैटेगरी के अंदर आते हैं तीनों आपके protista, fungi, sorry fungi, plantae और animalia. Cell wall non cellulosic होती है, present in some, present in some, present with chitin, present cellulose, और यहाँ पे क्या होगी, एब्सेंट। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट होती है, बाकी सभी के अंदर क्या होगी, प्रेजेंट होगी। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन सेलुलर, सेलुलर, यहाँ पर सेलुलर और इसके बाद में multi cellular, tissue organ, tissue organ and organ system. ठीक है, यहाँ पे ऑर्गन सिस्टम, यहाँ पे ऑर्गन सिस्टम होता है क्या? यहाँ पे ऑर्गन सिस्टम आपको देखने को नहीं मिलेगा। टिश्यू एंड ऑर्गन मिलते हैं, ऑर्गन आपस में वर्क करते हैं मिलकर के। After that mode of nutrition, mode of nutrition की अगर बात की जाए, मोड ऑफ न्यूट्रिशन की अगर बात की जाए तो ध्यान रखना, फर्स्ट के अंदर ऑटोट्रॉफिक और हेटेरोट्रॉफिक दोनों आपको देखने को मिलते हैं। सेकंड के अंदर ऑटोट्रॉफिक और हेटेरोट्रॉफिक दोनों देखने को मिलते हैं। Pure heterotrophic condition saprophytic and parasitic होती है। इधर भी हेटेरोट्रॉफिक जिसमें सेप्रोफिटिक और होलोजोइक कंडीशन मिलती है, यहां पे आपको ऑटोट्रॉफिक कंडीशन देखने को मिलती है। तो दो फाइल ऐसे हैं जिसमें प्योर हेटेरोट्रॉफिक फंजाई एंड दो किंगडम ऐसे हैं जिसमें फंजाई और एनिमेलिया जिसमें हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, एक ऐसा है जिसमें ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, और दो ऐसे हैं जिसमें ऑटोट्रॉफिक और हेटेरोट्रॉफिक दोनों कंडीशन होती है। और इसी को बेस मानते हुए आपको पूरा you bacteria आना चाहिए। अब आ जाइए आपके you bacteria पे, और ये टेबल मैं इंपॉर्टेंट लगा रहा हूं, पूछ लेगा डायरेक्टली कैरेक्टर्स और मैच the columns बना करके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। टेबल नंबर 2.1। अब आ जाइए, ज्यादा टाइम नहीं वेस्ट करेंगे, प्रॉपर वापस अपने किंगडम मोनेरा पे। किंगडम मोनेरा के अंदर क्या क्या आपको पढ़ना है देखिए आप, क्विक जल्दी से एनालाइज करवा रहा हूँ। Bacteria are the most abundant micro organism, hundreds of the bacteria are present in a handful of the soil. एक मिट्टी, मुट्ठी भर मिट्टी के अंदर खूब आपको देखने को मिलेंगे। They also live in extreme habitats such as hot springs, desert, snow, deep oceans, uh, more uh, are parasites. Based on the shape, bacteria are four types. कौन कौन से हो सकते हैं? कोकस हो सकता है, बेसिलस हो सकता है, विब्रियो, वाइब्रम, विब्रियम हो सकता है, कोमा शेप जिसको बोलते हैं, और स्पाइरिलम आपको देखने को मिल सकता है। ठीक है, एनसीईआरटी, ओल्ड एनसीईआरटी के अंदर पेज नंबर 127 एंड न्यू एनसीईआरटी के अंदर पेज नंबर 89। अगर आप देखेंगे न्यू के अंदर 89 और ओल्ड के अंदर 127 पे नीचे से जो सेकंड पैराग्राफ आपको प्रोकैरियोटिक सेल का दिया वहां पर भी ये फोर शेप मेंशन्ड है, गड़बड़ मत करना। प्रोकैरियोटिक सेल का जो फर्स्ट पैराग्राफ दिया उसमें भी ये फोर शेप मेंशन है। न्यू एनसीईआरटी में 89 मिल जाएगा और ओल्ड एनसीईआरटी के अंदर 127। ये ओल्ड और ये न्यू, ध्यान रखना, गड़बड़ मत करना, वहां पर भी ये फोर शेप आपको मेंशन की हुई दी हुई है। इधर कोकाई आपको दिया हुआ, बेसिलस, स्पाइरिला दिया हुआ और विब्रियो आपको दिया हुआ है। Some bacteria are autotrophic, synthesize food from the inorganic inorganic substrate. Inorganic substrate. अच्छे अच्छे स्टूडेंट इन क्वेश्चन को गलत करते हैं, ठीक है, जिसमें जब एक कोई फिलिंग the blanks type सा एक क्वेश्चन आ जाता है जिसमें चार ऑप्शन होते हैं, इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक ऐसे दिया होता है, तो ध्यान रखें इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चन सिर्फ यही नहीं आएगा कि मोड ऑफ डाइवर्सिटी जो होती है वो मैक्सिमम न्यूट्रिशन की इनमें देखने को मिलती है, उसके अलावा भी autotrophic synthesize food inorganic substrate, majority of the heterotrophs they do not synthesize, they do not synthesize food food but depends on other organism और the dead organic matter. Dead organic matter पे वो यहाँ पे होंगे, इनऑर्गेनिक इसकी जगह लिखा हुआ मिलेगा और जनरल पॉइंट यहाँ पे इनऑर्गेनिक सबस्ट्रेट लिखे हुए हैं, इन दोनों को आपस में मतलब कंफ्यूज कर सकता है, ट्रू फॉल्स पूछ सकता है, आपसे स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन पूछ सकता है यहाँ से, इंपॉर्टेंट है, इस वजह से रिमार्क करवाया। नेक्स्ट, अब आ जाइए archaebacteria. Archaebacteria maximum nutritional diversity किसमें मिलती है? बैक्टीरिया के अंदर। आर्की बैक्टीरिया के अंदर चार point, they live in the कितने, कैसे, harshest habitats as extreme salty area, halophiles, hot springs, thermoacidophiles and marshy area के अंदर मतलब uh, जो आपको मेथेनोजेंस देखने को मिलते हैं। Archaebacteria have a different cell wall structure. आ गया, क्यों बैक्टीरिया से डिफरेंट क्यों होगा? Different cell wall structure for their survival in extreme conditions. Methanogens are present in the gut of the ruminant animals like cow, buffaloes. Uh, they produce methane biogas from the dung of these animal. Important है रूडिमेंट्री वाली लाइन जो सबसे लास्ट में आपकी एनसीईआरटी में लिखी हुई है। आप कहेंगे सर कहाँ दी हुई है? ये एनसीईआरटी के अंदर लास्ट के अंदर आपको एक लाइन दी हुई है, इस लाइन को आप अच्छे से ध्यान रख लेना। Methanogens are present in the gut of the several ruminant animals such as the cow and buffaloes, and they are responsible for the production of the methane biogas from the dung of these animals. Important है, ध्यान रखना, ठीक है। ये सारी लाइंस मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं। नेक्स्ट, इजी रहता है जब शॉर्ट में आप पढ़ते हैं, इस वजह से मैं आपको वहां पे वापस लेकर के जा रहा हूं। इधर देखिए क्या है, अब आ जाइए you bacteria. You bacteria का जो पैराग्राफ दिया हुआ है उसमें mode of nutrition autotrophic, autotrophic में दो हैं, कीमो ऑटोट्रॉफ और फोटो ऑटोट्रॉफ। उसके बाद में आपको दिया हुआ है हेट्रोट्रॉफिक। हेटेरोट्रॉफिक के अंदर आपको अच्छे से मतलब समझ में आना चाहिए कि जो ऑटोट्रॉफिक दिया उसमें दो पॉइंट आपको डिफाइन किए हुए हैं, mode of nutrition autotrophic, heterotrophic, और ऑटोट्रॉफिक में आगे कीमो ऑटोट्रॉफ है और फोटो ऑटोट्रॉफ जो आपको दिए हुए हैं। देखिए आप, they have rigid, क्या बोला हुआ है अच्छे से समझें इस चीज को। देखिए, Uh, they have rigid cell wall and flagellum if motile. They have include autotrophic, photosynthetic and chemosynthetic and heterotrophic. Autotrophic के अंदर photosynthetic and chemosynthetic.
कैसे कैसे हैं देखिए, photosynthetic autotroph cyanobacteria, they are chlorophyll A, have chlorophyll A similar to the green plant. Cyanobacteria blue green algae है, यूनिसेलुलर, कॉलोनियल और फिलामेंटस तीनों हो सकते हैं। मेराइन और terrestrial alga, marine and terrestrial alga, the colonies are generally surrounded by a gelatinous sheet. इनकी कॉलोनी एक शीट से कवर अप रहती है, जो म्यूसिलेजिनस शीट आपको यहाँ पे बताया हुआ है। आफ्टर that ये कॉलोनी, ये भाई जो यहाँ पे डायग्राम दिखाया हुआ है ना, अब filamentous blue green alga single single पूरी कॉलोनी बना करके ये रह रहा है, ध्यान रखना। सर मोनेरा जो होते हैं उसमें तो आपने बोला था यूनिसेलुलर प्रोकैरियोट्स आते हैं, ये तो एक मल्टी सेलुलर कंडीशन देखने को मिल रही है। इसने यहाँ पे लिखा हुआ है कैसे हो सकते हैं, यूनिसेलुलर हो सकते हैं, कॉलोनियल और फिलामेंटस हो सकते हैं एक साथ ग्रुप के अंदर, तो गड़बड़ मत करना। They often forms blooms in the polluted water. Some of them fix the atmospheric nitrogen in specialized cell called heterocyst. और ये हेटेरोसिस्ट पे ऑलरेडी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ये रही हेटेरोसिस्ट, दिख रही है आपको, जो नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करती है। और जहां हेटेरोसिस्ट सेल होती है ना, ये हेटेरोसिस्ट सेल इसके दोनों तरफ, मतलब इसमें हेटेरोसिस्ट के अंदर जो एंजाइम्स रहते हैं, जो एंजाइम्स रहते हैं वो एंजाइम्स एक ऑक्सीजन फ्री एनवायरनमेंट क्रिएट करते हैं, जैसा आपको वहां पे राइजोबियम वाला देखने को मिलता है ना, वैसा ही। अब आ जाइए कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ। कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ के अंदर क्या है अच्छे से समझें। कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफ के बारे में अच्छे से देख लीजिए, ज्यादा आपका टाइम नहीं लगेगा, अच्छे से देखें, एनालाइज करें। Chemosynthetic autotrophs, uh, they oxidize inorganic substances such as nitrates, nitrites and ammonia and use to release the ATP production. ये लाइन एज इट इज पूछी जाती है और हम भूल जाते हैं कि नाइट्राइट, नाइट्रेट्स इन सभी के रिगार्डिंग एक लाइन आपकी एनसीईआरटी में you bacteria के अंदर भी डिफाइन की हुई है। एनसीईआरटी के अंदर you bacteria I think आपको पेज नंबर 19 पे, ओल्ड एनसीईआरटी के अंदर 19 नंबर पेज पे लिखा हुआ मिल जाएगा। वहां पे आपको नीचे से सेकंड पैराग्राफ, हेटेरोट्रॉफ का जो पैराग्राफ है ना उसके जस्ट ऊपर ये मेंशन किया हुआ है, ये भी लिखा हुआ है they help in the recycling of the nutrients like nitrogen, phosphorus and iron and sulphur. और ये similar kind of recycling of minerals के लिए आपको डिफाइन की हुई है ड्यूटेरोमाइसीट्स के अंदर। कहां पर? ड्यूटेरोमाइसीट्स के अंदर भी मेंशन की हुई है। ड्यूटेरोमाइसीट्स के अंदर नीचे से तीसरी चौथी लाइन अगर आप जाकर के देखेंगे वहां पर मेंशन किया हुआ है एनसीईआरटी पेज नंबर 24, ओल्ड एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग पेज नंबर 24 पे नीचे से तीसरी चौथी लाइन अगर आप जाकर के देखेंगे ना ड्यूटेरोमाइसीट्स के अंदर, वहां पे मिनरल्स रिसाइकलिंग का लिखा हुआ है। तो गड़बड़ मत करना, पेपर के अंदर अच्छे से देख लेना क्या किया हुआ है कि ये they help in the recycling of nutrients, तो स्पेसिफिकली आपको लिख करके दे नाइट्रोजन, फास्फोरस, आयरन, सल्फर, और वो भी हेल्प करते हैं ड्यूटेरोमाइसीट्स वाले। अब क्वेश्चन आ जाएगा कि recycling of the minerals and nutrients, ये न्यूट्रिएंट्स हैं, recycling of minerals and nutrients, और उसमें लिखा होगा ड्यूटेरोमाइसीट्स का कोई मेंबर का नाम लिख दिया और यहां से आपको लिख करके दे दिया बैक्टीरिया के बारे में, तो समझ में आ जाना चाहिए। इंपॉर्टेंट है, फिर से बता रहा हूं, देखें आप क्या है। नेक्स्ट, हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन की अगर बात की जाए, heterotrophic bacteria they are the most abundant in nature, the majority of the important, important decomposer, decomposer और डीकम्पोजर से हम इजी नहीं हो पाते हैं, जबकि आपकी एनसीईआरटी इलेवेंथ में ही आपको समझा देती है कि हेटेरोट्रॉफिक टाइप के बैक्टीरिया के अंदर डीकम्पोजर्स आते हैं, ठीक है। इसके बाद इधर देखिए, impacts of the heterotrophic bacteria in human affair. They are used to make curd for, uh, uh, from mil-, milk, production of antibiotic, fixing the nitrogen in legume roots. Some of our pathogens causing disease, cholera, typhoid, tetanus and citrus canker. Xanthomonas citri इसका कॉजेटिव, कॉजेटिव एजेंट है, अच्छे से पता होना चाहिए। ये एक बैक्टीरियल डिजीज है, ये एक बैक्टीरियल डिजीज है, फंगल डिजीज नहीं है। सिट्रस कैंकर एक बैक्टीरियल डिजीज है, अच्छे से याद होना चाहिए आप सभी को ये। नेक्स्ट, अब आ जाइए function, reproduction in bacteria. Bacteria के अंदर रिप्रोडक्शन की बात की जाए तो समझ में आना चाहिए क्या है। देखिए NCERT chapter number 2 page number 20, page number 20 के अंदर आपको डिफाइन किया हुआ है bacteria reproduce mainly by fission under unfavourable condition they produce spore. Unfavourable में स्पोर बनाएगा। They also reproduce by the sort of sexual reproduction, DNA transfer from one bacterium to another. नीचे आपको डिफाइन किया हुआ डिवाइडिंग बैक्टीरिया एक, और आपको पता है बैक्टीरिया के अंदर प्रोकैरियोटिक सेल या फिर बैक्टीरिया की अगर बात की जाए तो उनके अंदर डिवाइडेशन में और डीएनए रेप्लिकेशन के अंदर मीजोसोम, सभी प्रोकैरियोट्स के अंदर कैरेक्टरिस्टिक्स है उनका, उनमें मीजोसोम मिलता है और मीजोसोम हेल्प करता है DNA duplication, DNA duplication, DNA replication में और distribution in the daughter cell. तो ये उसी मैनर के अंदर आपको एक बैक्टीरियम डिवाइड होता हुआ दिख रहा है, डीएनए आपको देखने को मिलता है, ठीक है। Next, Mycoplasma are the organism without cell wall and they are the smallest living organism and can survive without the oxygen. Many of the pathogen, uh, many of them is pathogenic in animals and plants. Mycoplasma का साइज अगर आपसे कोई पूछ ले, माइकोप्लाज्मा का साइज कितना होता है? 0.3 माइक्रोमीटर इन लेंथ, 0.3 माइक्रोमीटर इन लेंथ लिख रहा हूं बेटा, ध्यान रखना, 0.3 माइक्रोमीटर इन लेंथ। आपकी एनसीईआरटी के अंदर जो ओल्ड एनसीईआरटी उसमें पेज नंबर 126 की लास्ट लाइन, पेज नंबर 126 की लास्ट लाइन और न्यू एनसीईआरटी के अंदर पेज नंबर 88 की लास्ट लाइन अगर आप जाकर के देखें आपको लिखी हुई मिल जाएगी कि क्या दी हुई है। लास्ट लाइन के अंदर लिखा हुआ है माइकोप्लाज्मा का साइज, और वहीं पे उसके next to next page 90 number page पे न्यू एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग और ओल्ड एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग अगर आप प्रोसीड करते हैं, पेज नंबर आपका अकॉर्डिंग टू ओल्ड एनसीईआरटी 128 होगा आई थिंक। 128 पे अगर आप जा, सॉरी हाँ 128 ऊपर चार डायग्राम दिए हुए हैं आपको, टिपिकल यूकैरियोटिक सेल, वायरस दिया हुआ है uh, आपको वहाँ पर uh, पीपीएलओ के बारे में दिया हुआ है, दिया हुआ है। तो पीपीएलओ का वहां पे जो साइज दिया हुआ अबाउट पॉइंट वन माइक्रोमीटर, वो समझ में आना चाहिए। वायरस वायरोइड के बारे में जो डिफाइन किया हुआ वो मतलब एक टिपिकल बैक्टीरिया के बारे में बताया हुआ वहां पर one to two micrometer, typical eukaryotic cell बताया हुआ है, वायरस बताया हुआ है, और लास्ट आपको उसके अंदर वहां पे बताया हुआ है पीपीएलओ। पीपीएलओ का साइज मैंने माइकोप्लाज्मा आया तो पीपीएलओ बताया मैंने आपको ना, ध्यान रखना एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और यहां से हर बार माइकोप्लाज्मा का जब क्वेश्चन आता है तो हम गलत करते हैं। आधों को तो यही याद नहीं रहता सेल वॉल होती है नहीं होती है। दूसरा सेल वॉल अगर याद रह जाए, सेल वॉल नहीं होती ये याद रह जाए तो यहां फंस जाते हैं कि they survive, they can survive without oxygen. और अच्छे अच्छे जो पूरे साल बहुत अच्छे नंबर लाते हैं ना, वो ऐसे क्वेश्चन गलत करते हैं। महाशय गलती हो गई सर, गलती क्या हो गई, पांच नंबर मिले नहीं मिले। फिर किंगडम प्रोटिस्टा सुने आप अच्छे से अब, है ना। किंगडम प्रोटिस्टा देखो मैं आपको बता देता हूँ, आप सभी के साथ ऑफलाइन वाले स्टूडेंट्स भी यहाँ पर हैं, तो ये जो डोज दी जा रही है ना बीच बीच में, ये उन सभी को उनके कर्म याद करवाए जा रहे हैं जो पूरे साल उन्होंने किए हैं, जो धुपने को हैं इस लास्ट शॉट से। तो बने रहें आप, अच्छे से सुने। देखिए आप, It includes single-celled eukaryotes. The cell contains a well-defined nucleus and other membrane-bound organelles. Such, uh, some of have cilia and flagella. Protists are primarily aquatic. They are linked, uh, link with plants, animals and fungi. क्योंकि इसमें यूग्लिनोइड्स भी है, इसमें स्लाइम मोल्ड्स भी है, ठीक है। इसमें आपको प्रोटोजोन्स भी देखने को मिलते हैं। यूग्लिनोइड्स प्लांट से सिमिलरिटी रखता है, स्लाइम मोल्ड थोड़ा बहुत फंजाई से सिमिलरिटी रखता है, और आपका जो प्रोटोजोन्स है वो एनिमेलिया से थोड़ी बहुत सिमिलरिटी रखता है। तो they are link with plants, animals and fungi. Important है, ध्यान रखना, ठीक है। After that they produce asexually and sexually self fusion and zygote formation. Protista includes chrysophyte, dinoflagellate, euglenoid, slime moulds and protozoans. इतने से मैं सेटिस्फाई नहीं हूं, क्योंकि यहां से जो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन आपसे पूछी जा सकती है आपकी एनसीईआरटी से, तो प्रोटिस्टा की वो लाइन आपकी एनसीईआरटी की लाइन में मैं डिफाइन कर रहा हूं। इधर देखिए आप, क्या है कि a single cell eukaryote are placed under Protista but the boundaries of this kingdom are not well defined. Most important line है, क्योंकि इसमें फोटोसिंथेटिक भी आते हैं, सेप्रोफिटिक भी आते हैं, हर तरीके के मोड ऑफ न्यूट्रिशन वाले, ऑटोट्रोफिक भी इसमें देखने को मिलते हैं। In this book the in it includes chrysophyte, dinoflagellate, euglenoid, slime moulds and the protozoans. बाकी सारे जनरल पॉइंट्स आपको सेम देखने को मिलेंगे जो आपको बताए हैं, ठीक है। ये प्राइमरली कैसे होते हैं, एक्वेटिक कंडीशन वाले होते हैं। ये प्राइमरली आपको एक्वेटिक कंडीशन वाले देखने को मिलते हैं। जनरल पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं, जो सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। अब आ जाओ क्राइसोफाइट्स, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, यहां से क्वेश्चन, काफी सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, एक दो नहीं काफी सारे। अच्छे से देखें क्या डिफाइन किया हुआ है। Found in the fresh water and the marine environment, microscopic है and float passive in the water, passive, passively in the water current. Planktons, most of them are photosynthetic. अब आप देखो आपके सामने एक वर्ड आया प्लैंक्टन्स। हम कंफ्यूज होते हैं जब इकोलॉजी में जाते हैं, what is planktons, what is decomposers, वहां पहुंचे पहुंचे हम भूल जाते हैं। प्लैंक्टन्स किन से बिलोंग करते हैं? यूकैरियोटिक प्रोटिस्ट हैं आपके। डिकम्पोजर किससे बिलोंग करते हैं? बैक्टीरिया से बिलोंग करते हैं, वो भी हेटेरोट्रॉफिक के अंदर। ऑटोट्रॉफिक हेटेरोट्रॉफिक जब आते हैं, हेटेरोट्रॉफिक के अंदर डिकम्पोजर्स, तो हम कनेक्ट नहीं कर पाते हैं ना, तो भूलते हैं। यहाँ पे क्या है आपका water current planktons, it includes diatoms, golden algae, desmids. Diatoms, they have the siliceous cell walls forming two thin overlapping shell uh, which fit together at a soap box. The cell wall deposit diatoms over billion of year in the habitat is known as diatomaceous earth. This is used for polishing, filtration of oil and syrups. Diatoms are the chief producer of the oceans. अच्छे से देख लेना। और इनकी जो सेल वॉल होती है वो कैसी होती है? हाँ जी, जनरली डिस्ट्रक्टेबल या फिर इनडिस्ट्रक्टेबल? डिस्ट्रक्टेबल या फिर इनडिस्ट्रक्टेबल, अच्छे से पता होना चाहिए। मोस्ट ऑफ देम जो इनकी सेल वॉल आपको देखने को मिलती है वो the walls are embedded with silica and so the wall is indestructible. Important है जो लाइन मैंने आपको एनसी, बाकी सारी पॉइंट्स मैं आपको ऑलरेडी डिफाइन कर चुका हूं सॉर्टेड मटेरियल के अंदर। एनसीईआरटी के अंदर जो लाइन है वो मैंने आपको यहाँ एनालाइज करवाई है और लास्ट लाइन पे आपके क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, diatoms are chief producer of oceans. ठीक है, नेक्स्ट अब आ जाइए इसके बाद जब जो आपको प्रोसीड करना है डायटम्स के बाद में आपके डायनोफ्लैजिलेट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। डायनोफ्लैजिलेट क्या है? Dinoflagellate are marine, mostly marine in photosynthetic. अब they are appears yellow, green, brown, blue and red on the basis of the pigments present in their cells. They are their cell wall is stiff, cellulosic plates इनमें देखने को मिलती है आउटर सरफेस पे। Most of them have two flagella, one lies longitudinally and the other transversely in the furrow between the between the wall of wall plates. Red dinoflagellate most important क्या है? Gonyaulax uh, undergoes rapid multiplication so that sea appears red. It is called red tide. The release of toxin to kill uh, which kill uh, marine animals like fishes. Important है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि रेड टाइड क्या है। गोनियोलेक्स एक ये बोल सकते हैं कि टॉक्सिन रिलीज करते हैं और रेड टाइड जिसको बोलते हैं, गोनियोलेक्स की वजह से पूरा कंप्लीट एरिया आपको रेड देखने को मिलता है और ये कुछ टॉक्सिन्स रिलीज करते हैं जिनसे फिशेस डाई हो जाती हैं। आफ्टर that euglenoids की अगर बात करें, यूग्लिनोइड्स कैसे होते हैं, थोड़ा सा अपने इसको स्पीड अप लेके चलेंगे। अब देखिए आप, euglenoids mainly freshly water organism found in the stagnant water. Instead of the cell wall they have the protein rich layer. Instead of the cell wall, इनके अंदर सेल वॉल धीरे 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 धीरे, अब देखो आप सेल वॉल क्या हटना स्टार्ट हो गई है, प्रोटीन लेयर मिलती है जिनको अपने को क्या बोलते हैं, pellicle. It makes their body flexible. They are have two flagella, a short and a long. They are uh, photosynthetic and present of the in the presence of sunlight. In the absence of sunlight they behave like a heterotrophs by predating by smaller organism. अब आप सोच लें यूग्लिना जो है इसका मेंबर वो एनिमल्स को प्रीडेटिंग एनिमल्स, एनिमल्स को खा करके भी जिंदा रह सकता है जब सनलाइट नहीं है, और सनलाइट है तो, अ, फोटोसिंथेसिस भी कर सकता है, बिकॉज ऑफ इनके अंदर जो पिगमेंट्स होते हैं, the pigments are identical to the those in higher plants. Example Euglena, important है। After that slime moulds, and most important, जहां से आपके नीट एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा जा चुका है, पूरे हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट इसका क्या है, Uh, they are saprophytic protist. The body moves along decaying twigs and the leaf engulf organic material. Under suitable condition, they forms an aggregation called plasmodium. It may spread over several feet. Under unsuitable, unfavorable condition, plasmodium differentiates to form fruiting bodies bearing spores and their tips. Spores have two walls. They are highly resistant and survive many years. Spores are dispersed by air. And last and final, uh, protozoans. Protozoans में चार आपको देखने को मिलते हैं, amoeboidal, second number flagellated protozoans, third number ciliated protozoans and fourth number sporozoans. ये चार होते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है उसको समझें आप। देखिए, uh, they are heterotrophs. Heterotrophs है प्रीडेटर्स और parasite. They are primitive relatives of animals. Primitive relatives of animals पूछ लेगा which one of the followings are the primitive relatives of the animals. After that amoeboidal में on the basis of the locomotory structures इनको चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। ये फ्रेश वाटर में देखने को मिलते हैं, सी वाटर और मॉइस्ट सॉइल में देखने को मिलेंगे। They move and capture prey putting out of pseudopodia, false feet like amoeba. Marine form have silica uh, shell on their surface. Some of them are parasite like Entamoeba histolytica. ये आप अच्छे से पढ़ते हैं। फ्लैजिलेटेड में they are free living और parasitic, have flagella and parasite form causes disease like sleeping sickness, trypanosoma. ये अच्छे से uh, याद होना चाहिए ट्रेपेनोसोमा के बारे में, और काला आजार लेशमानिया के बारे में, दोनों के बारे में। Ciliated, they are aquatic actively moving organism using thousands of the cilia. They have a cavity gullet open to outside. Both, uh, sorry, by the movement of the cilia, water with food, uh, enters in the gullet. Example क्या है? Paramecium. And last one sporozoans, जिनके अंदर लोकोमोटरी ऑर्गन्स होते नहीं है, and infectious spore like, uh, stage of their life cycle. Plasmodium malarial parasite की तरह they have an infectious spore like stage in their life cycle. Example Plasmodium malarial parasite. ये जनरल पॉइंट आपको बताए हैं जो आपको सारे अच्छे से समझ में आ जाने चाहिए रिगार्डिंग टू द प्रोटोजोन्स। ठीक है, नेक्स्ट आ जाइए किंगडम फंजाई। फंजाई के बारे में सारे पॉइंट्स अच्छे से आपको क्लियर रहें। फंजाई के बारे में सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से क्लियर रहें। क्या है देखिए आप, सुनिए आप अच्छे से ना, हर एक पॉइंट जो मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं उसको ढंग से आप देखिए, वन बाय वन अपने आगे प्रोसीड करते हैं। फंजाई।
Kingdom fungi सुने आप, it is a unique kingdom of heterotrophic organism. Fungi are cosmo cosmopolitan. क्या बोला जाता है इनको? कॉस्मोपॉलिटन। हर जगह आपको देखने को मिलेगा, सर्वव्यापी जिसको बोलते हैं। They grow in warm and humid places, mould on the bread, rotten fruit, mushroom, toadstool, all are the examples of the fungi. General examples आपको बताए हुए हैं। Next, white spots on the mustard leaves are due to the parasitic fungus. Some fungi are source of antibiotic like penicillium. Some unicellular fungi, yeast are the used to make bread and beer. Important point क्या आपसे पूछ लेगा कि मस्टर्ड पे पैरासाइट कौन है, एंटीबायोटिक के लिए कौन सी यूज में आती है, ब्रेड बनाने में कौन सी यूज में आती है। ये मैच the column बनता है यहाँ से। अच्छा, after that other fungi causes disease in plants and animal. Example wheat rust causing Puccinia. Except yeast, fungi are filamentous. Their body consists of a thread like structure called hyphae. और ये हाइफी माइसीलियम, जिसको क्या बोला जाता है? माइसीलियम। इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखें। नेक्स्ट, अब आ जाइए the network. The network of hyphae is known as mycelium. Hyphae का जो नेटवर्क होता है उसको क्या बोला जाता है? The network of hyphae is known as mycelium. Some hyphae are continuous tube filled with the multinucleated cytoplasm. These are called coenocytic hypha. Other have the septate and the cross wall in hypha, जिनमें सेप्टेट कंडीशन देखने को मिलती है। Fungal cell wall made up of chitin and polysaccharide, जिसपे बेस्ड डायरेक्टली क्वेश्चन आता है। Most of fungi are saprophytic. Saprophytic absorb uh, soluble organic matter from the dead substrate, and some are parasite. Example, some are living symbiotic condition like lichen, fungi and algae, mycorrhiza in uh, fungi with the root of higher plants. आपसे क्वेश्चन क्या क्या पूछे जा सकते हैं, देखिए आप कि सिम्बायोटिक कंडीशन कहाँ शो करता है, दोनों कंडीशन आपसे पूछी जा सकती है। सेप्रोफिटिक हो सकती है, पैरासिटिक हो सकती है। सेल वॉल के अंदर क्या क्या कंपोजिशन देखने को मिल सकते हैं, जनरल पॉइंट्स हैं जो आपको मैच the columns के अंदर पूछे जा सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट मैच the column के अंदर आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। आपके कमेंट्स में देख रहा हूं बेटा, सामने मुझे थोड़े कम दिख रहे हैं यहाँ से। ओके, नेक्स्ट देखिए आप रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन के अंदर क्या क्या डिफाइन किया हुआ है इधर, vegetative propagation by fragmentation, fission and budding, asexual reproduction by spore, by conidia, sporangiospore and zoospore. Conidia spore, sporangiospore and zoospore. Sexual mode of reproduction by oospore, ascospore and basidiospore important है। They are the they are produced in the distinct structure called fruiting bodies. Fruiting bodies के अंदर इनको बनाया जाता है। NCERT chapter number two biological classification page number 23, सबसे नीचे नीचे आपको ये दिए हुए हैं, 22 के ऊपर सबसे नीचे नीचे और 23 पे आपको सबसे ऊपर ऊपर डिफाइन किए हुए हैं। ये स्पोर्स के बारे में, चाहे वो वेजिटेटिव प्रोपेगेशन के रिगार्डिंग हो 22 के लास्ट में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, इन सभी के बारे में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की तीन स्टेजेस, जिसमें प्लाज्मोगैमी, कैरियोगैमी और मियोसिस। प्लाज्मोगैमी जिसके अंदर सबसे पहले दो हाइफी आपस में मिलकर के इनका प्रोटोप्लाज्म कॉमन हो जाता है, fusion of the protoplasm between two motile और non motile gametes. Second number fusion of two nuclei and third number meiosis, जिसमें जाइगोट के अंदर मियोसिस के थ्रू हैप्लोइड स्पोर की फॉर्मेशन होती है। बट कुछ एक मेंबर इसके ऐसे हैं जिनमें कुछ टाइम तक डाइकैरियोटिक स्टेज देखने को मिलती है, जिसमें जैसे ही प्रोटोप्लाज्म फ्यूज होता है उसके बाद इमीडिएट मियोसिस नहीं होता है, एन एन कंडीशन देखने को मिलती है, जिस कंडीशन को क्या बोलते हैं, डाइकैरियन फेज। ये दो किस किस में मिलती है, एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज में। इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, अच्छे से ध्यान रखना इसके बारे में, ठीक है। व्हेन फंजाई प्रोड्यूस, व्हेन सुनिए आप सभी, when fungus reproduce sexually two haploid hyphae compatible mating type come together and fuse. Compatible मतलब सेम स्पीशीज होनी चाहिए, सेम मेंबर होने चाहिए, उसके लिए लिखा हुआ है। आगे क्या डिफाइन किया हुआ है, some of the fungi the fusion of the two haploid cells immediately results in the diploid cell. कुछ एक में नहीं होता जिसमें एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज है। The fungi forms fruiting bodies in which in which the reduction division occurs leading to the formation of the haploid spore. Haploid spore की फॉर्मेशन आपको इसके अंदर देखने को मिलेगी। Based on the morphology and mycelium, mode of spore formation, the fruiting bodies fung, uh, fungi are classified on different classes on the basis of morphology of mycelium, mode of spore formation and fruiting body. Most important है, इस पे बेस्ड अभी तक नीट एग्जाम में एक बार भी क्वेश्चन नहीं आया है, यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये चार आपको इसकी अलग-अलग क्लासेस डिफाइन की हुई हैं, ठीक है। हाँ, प्रोटिस्टा की सीमाएं डिफाइन नहीं है, ये ऑलरेडी आपको डिफाइन कर चुका हूं मैं। इन चारों को आप अच्छे से देख लें, कंपैरिजन मैंने इनका एक साथ इस तरीके से लिख दिया है यहाँ पर, मतलब आप सभी को एक साथ लिखा हुआ मिल रहा है ताकि आप जल्दी से इसको कंप्लीट कर पाएं। चार क्या क्या हैं देखिए, अगर बात की जाए फाइकोमाइसिस, फाइकोमाइसिस का, का जनरल कोई कॉमन नेम आपको वैसे दिया नहीं हुआ है, इसको एल्गल फंजाई बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एल्गल फंजाई। एनसीईआरटी के अंदर मेंशन नहीं है, इसको एल्गल फंजाई बोलते हैं। फाइको का मतलब होता है एल्गी, फाइकोलॉजी, फाइकोबायोंट अगर आपने सुना हो, ठीक है, या फिर algobiont, phyco algal fungi. Second number ascomycetes, ascus sac like structure होती है, सैक फंजाई इसको बोलते हैं। Basidiomycetes, basidium bracket fungi, puff ball या मशरूम इसको बोला जाता है। ड्यूटेरोमाइसिटीज को फंजाई इंपरफेक्टाई, इसके अंदर आपको Asexual mode of reproduction totally absent देखने को मिलता है। क्लियर? इधर इनके माइसीलियम एसेप्टेट होते हैं, सिनोसिटी कंडीशन मिलती है, branch and septate, branch and septate, branch and septate. Asexual mode of reproduction by zoospore, aplanospore, endogenously produce होते हैं एसेक्सुअल स्पोर, और सेक्सुअल स्पोर, ऊस्पोर जो होते हैं वो एक्सोजीनसली, ठीक है। इधर एंडोजीनसली आपको एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में बताया गया, कोनिडिया इसमें एंडोजीनसली रिप्रोड्यूस होते हैं और कोनिडिया इसके अंदर एक्सोजीनसली रिप्रोड्यूस होते हैं। सही करें बेटा इसको, इसके अंदर एक्सोजीनसली कोनिडिया रिप्रोड्यूस होंगे और यहाँ पर एस्कोस्पोर के अंदर एंडोजीनसली सेक्सुअल जो स्पोर्स होते हैं वो एस्कोस्पोर एंडोजीनसली प्रोड्यूस होते हैं और कोनिडिया एक्सोजीनसली रिप्रोड्यूस होते हैं, मतलब प्रोड्यूस होते हैं। ध्यान रखना, गड़बड़ मत करना। इधर बेसिडियोमाइसिटीज के अंदर यूजुअली क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं, होता ही नहीं है भाई एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन की आप बात लिखा हुआ है वहां पे डायरेक्टली। इधर बेसिडियोस्पोर जो बनते हैं वो कैसे बनते हैं, एक्सोजीनस, इंपॉर्टेंट है। कोनिडिया एक्सोजीनस प्रोड्यूस, आ गया ना दोबारा से इधर लिखा हुआ, मतलब ड्यूटेरोमाइसीज के अंदर सिमिलर काइंड ऑफ, अगर उसमें आ, अगर मोड ऑफ रिप्रोडक्शन देखने को मिले तो उसके अंदर कैसा, उसको एस्को के अंदर रखेंगे, होगा कैसा, आपकी एनसीईआरटी ने डिफाइन किया, होता ही नहीं है सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन, होगा तो कैसा होगा, एस्को के जैसा होगा, ठीक है। नेक्स्ट दोबारा से इसको एक्सप्लेन कर रहा हूं, कंफ्यूज नहीं हो। फाइकोमाइसिटीज में endogenously zoospore, asexual spore endogenous, asexual spore exogenous और एसेक्सुअल स्पोर एक्सोजीनस। यहाँ पे एसेक्सुअल स्पोर होते नहीं, यूजुअली एब्सेंट, मिड में लिखी हुई है ये लाइन। इधर sexual reproduction oospore, ascospore endogenous, basidiospore exogenous और यहाँ पर sexual mode of reproduction spore formation होता ही नहीं है। नेक्स्ट डाइकैरियन स्टेज एब्सेंट होती है, प्रेजेंट प्रेजेंट और यहाँ पे क्या होगी, एब्सेंट। प्रेजेंट कहाँ होते हैं, एक्वेटिक डिगेइंग डिकेइंग जो आपको लॉग्स देखने को मिलते हैं, obligate parasite on plants, saprophytic condition show करते हैं, डीकम्पोजर, सेप्रोफिटिक कंडीशन है डीकम्पोजर, कॉर्पोफिलस और डंग एंड पैरासाइट। ये सारी कंडीशन आपको किसके अंदर देखने को मिलती है, ये सारी कंडीशन आपको फर्स्ट नंबर के अंदर भी आपको देखने को मिलती है। अगर मैं बात करता हूँ dung parasite, dung parasite condition, sorry dung parasite condition अगर आप देखें, कॉर्पोफिलस आपकी एनसीईआरटी ने दिया हुआ है क्या, एनसीईआरटी के अंदर 23 नंबर पेज है, सबसे लास्ट लास्ट के अंदर नीचे के अंदर नीचे आपको डिफाइन किया हुआ है जब स्टार्टिंग के अंदर अपने एस्को को स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। और उसके बाद स्टार्टिंग में जब स्टार्ट कर रहे हैं उसके हैबिटेट के साथ में ही वहीं पे मेंशन किया हुआ है। उसके जस्ट ऊपर फाइको के अंदर आपको एल्बुगो के बारे में बताया हुआ है ना, जो एक पैरासिटिक फंजाई है, तो गड़बड़ मत करना, कंफ्यूज मत होना। सेप्रोफिटिक कंडीशन है, डिकम्पोजर है और कॉर्पोफिलस ऑन डंग और पैरासिटिक कंडीशन देखने को मिल रही है। डिकम्पोजर्स फंजाई जो डिकम्पोजर्स की तरह बिहेव करती हैं, ये आपको समझ में आया। इधर Rhizopus, bread mold, Albugo, parasitic fungi on the mustard and mucor. Neurospora extensively used in the genetics, uh, जिसको model organism, Claviceps purpurea, Aspergillus niger is Saccharomyces cerevisiae, Penicillium edible member इसके मोरिल एंड ट्रफल एनसीईआरटी के अंदर आपको दिए हुए हैं, जो सही होकर के आए थे, बाद में करेक्शन होकर के आए थे। पुरानी एनसीईआरटी में गलत दिया होता, लास्ट लास्ट लाइन है एस्कोमाइसिस की। ये पेंसिल मेरी तरफ से कल नर्स आशा लाएगी, उसके बिहाफ पे आप इसके सारे एग्जाम्पल्स याद रख सकते हो। ये फॉर ईस्ट, ये पेंसिल, पेंसिल फॉर पेनिसिलियम मेरी तरफ से morel and truffle edible part है। कल Claviceps, nurse Asha, nurse for Neurospora, Asha का मतलब एस्परजिलस, याद रख लेना। नेक्स्ट बेसिडियोमाइसिटीज के अंदर in soil decaying logs parasitic condition है, रस्ट एंड स्मट आपको देखने को मिलते हैं जो ये डिजीज कॉज करते हैं। Commonly reproduce by fragmentation and sexual organ इसके अंदर क्या होते हैं, absent. Agaricus, Puccinia, rust fungi, Ustilago, smut fungi. Agaricus, Puccinia और अस्टिलेगो ये तीनों पता होने चाहिए। कोलियोट्राइकम, अल्टरनेरिया और ट्राइकोडर्मा, और ट्राइकोडर्मा आप वहां पे माइक्रोब इन ह्यूमन वेलफेयर के अंदर भी पढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट है, अच्छे से ध्यान रखना। Next, only asexual vegetative stages are known, sexual stages are absent, saprophytic condition होती है और पैरासिटिक कंडीशन आपको देखने को मिलती है। सैप्रोफिटिक एंड पैरासिटिक कंडीशन आपको इसके अंदर देखने को मिलेगी, ठीक है। नेक्स्ट, अब आ जाइए इसके बाद, ये था पूरा फंजाई के रिगार्डिंग, जिसमें फाइकोमाइसिटीज के सारे पॉइंट्स मैं आपसे डिस्कस कर चुका हूं ऑलरेडी, ये सारे पॉइंट्स आपसे डिस्कस कर चुका हूं। Asexual, sexual mode of reproduction and example. Second number ascomycetes के सारे पॉइंट्स अपने डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन में कोनिडिया और कोनिडिया एक्सोजीनसली प्रोड्यूस होते हैं, एस्कोस्पोर जो प्रोड्यूस होते हैं वो एंडोजीनसली प्रोड्यूस होते हैं, ये मैंने रिमार्क करवा दिया है फिर से। आफ्टर that basidiomycetes जिनको पफ बॉल बोला जाता है, ब्रैकेट फंजाई आपको देखने को मिलते हैं, इनके मेंबर के अंदर डोलीपोर सेप्टा भी मिलते हैं, वो आपके सिलेबस में नहीं है। After that Deuteromycetes commonly known as fungi imperfecti, इनको फंजाई इम्परफेक्टाई बोलते हैं। जनरल एसेक्सुअल इनके अंदर स्टेज मिलती है, कोई सेक्सुअल स्टेज देखने को नहीं मिलती, ठीक है। ये लिखा हुआ इधर देखिए आप, some are saprophytes and parasite, majority of are decomposers or lit, only of litter and helps in the mineral cycling. ध्यान रख लेना, मिनरल्स की रिसाइकलिंग एंड न्यूट्रिएंट्स की रिसाइकलिंग के लिए रिगार्डिंग आपसे पूछे जाते हैं क्वेश्चंस। नेक्स्ट, अब आ जाइए प्लांटी पे अपने बात कर लेते हैं। किंगडम प्लांटी, प्लांट्स यूकैरियोटिक आपको क्लोरोफिल कंटेनिंग ऑर्गेनिज्म देखने को मिलते हैं विद सेलुलोजिक सेल वॉल। इनके अंदर आपको सेलुलोजिक सेल वॉल देखने को मिल, मिलती है। प्लांट्स की बात की जा रही है, पूरा चैप्टर चैप्टर नंबर थ्री आपके सामने होगा अभी। Some are partial heterotrophic, some are partial heterotrophic, कुछ पार्शियल हेटेरोट्रोफिक कंडीशन शो करते हैं। Insectivorous plant like bladderwort, Venus flytrap, parasitic condition Cuscuta, amarbel, ठीक है। Plantae includes algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm and angiosperm. Life cycle most important है, देखें आप। Life cycle of plant two phases, diplontic, diploid sporophytic and haploid gametophytic.
These phases alternate with the each and other. The alternation of generation इनके अंदर देखने को मिलती है, हैप्लोन्टिक, डिप्लोन्टिक, हैप्लोडिप्लोन्टिक, डिप्लो हैप्लोन्टिक, ये सारी stages. Among, uh, different plant groups, length of the haploid and the diploid phases are varied. Also, these phases is free living and dependent on others. Free living भी होती है और एक दूसरे पे डिपेंडेंट भी मिलेगी। एनिमेलिया में multicellular, multicellular heterotrophic and, uh, eukaryotic organism without cell wall, cell wall इनके अंदर नहीं होगा। डायरेक्टली और indirectly depend on the plant for food, food पे प्लांट पे डिपेंड करते हैं। They digest their food in internal cavity and store food, uh, as a reserve glycogen और fat. The mode of nutrition is holozoic by ingesting the food. Holozoic, holozoic पे क्वेश्चन मैंने आपको बताया था। They have the def-, uh, de-, definite growth pattern and grow into adult. They have a definite shape and size. Definite shape and size. Plants के अंदर ग्रोथ कैसी होती है? जनरली इनडिटर्मिनेट होती है, ग्रोथ कंटिन्यूशन के अंदर होती है। यहाँ पे फिक्स आपको देखने को मिलेगी। Higher form show sensory and neuro motor mechanism. Most of them are capable of locomotion. The sexual reproduction is by copulation in male and female followed by the embryological development. ये जनरल कुछ पॉइंट्स है जो एनिमेलिया के रिगार्डिंग आपको पता होने चाहिए। जनरल एनिमेलिया के कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। NCERT second number chapter, Biological Classification जो सेकंड चैप्टर आपका दिया हुआ है, Biological Classification जो सेकंड चैप्टर आपका दिया हुआ, सेकंड चैप्टर के अंदर पेज नंबर 25 पे लिखा हुआ आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट 25 पे ही सबसे लास्ट के अंदर पैराग्राफ में वायरस, वायरोइड, प्रेऑन्स जो आपको फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग, अ, उस क्लासिफिकेशन में विटेकर ने डिफाइन नहीं किए थे, ए सेलुलर ऑर्गेनिज्म की कैटेगरी के अंदर आते हैं। वायरसेस क्या होते हैं भाई? ऑर्गेनिज्म के अंदर एनसीईआरटी चैप्टर नंबर 8 के अंदर लिखा हुआ है, something is less than the complete structure of a cell, uh, does not ensure the cell. कुछ भी अगर नहीं होगा तो सेल, कुछ भी कम होगा तो सेल है ही नहीं। अब भाई इसमें वायरस में आपके पास में जीनोम हो जाएगा, प्रोटीन हो जाएगा, आउटर लेयर कहाँ है? वायरॉइड के अंदर सिर्फ और सिर्फ आरएनए होता है, ऊपर का प्रोटीन कोट भी नहीं है। प्रियोन के अंदर सिर्फ और सिर्फ प्रोटीन होता है, बाकी चीजें होती हैं। तो something is less than a complete structure does not ensure is a cell, वो सेल नहीं है, इसी वजह से इनको ए सेलुलर के अंदर रखा हुआ है। और लाइकेन और lichen, what about the lichen? उसमें एल्गी और फंजाई, एल्गी और फंजाई दोनों मिलकर के कोई कंप्लीट ऑर्गेनिज्म नहीं बना रहे हैं, दोनों अलग अलग हैं, दोनों एग्रीगेट हैं, इसी वजह से उनको भी ए सेलुलर की कैटेगरी में रखा हुआ है, कोई ऑर्गेनिज्म को डिफाइन नहीं करते हैं, ठीक है। So, uh, viroid, prion and the lichen are not mentioned. Uh, viruses are not truly living, so that they are not included in the five kingdom classification. Viruses are non-cellular organism having an inert crystalline structure outside the living cell, और it is obligatory parasite. क्या होते हैं ये? ऑब्लिगेट पैरासाइट होते हैं। When they are infect the cell, they take over the machinery of the host cell and replicate themselves by killing host. Host को, होस्ट की मशीनरी को जो है पूरा कंप्लीट कवर कर लेते हैं। हाँ जी, Louis Pasteur gave the name virus means venom or poisonous fluid. D J Ivanovsky discovered the virus. He recognized a certain microbe that causes mosaic disease in tobacco. Uh, they were smaller than the bacteria because they pass through the bacterial proof filter. अरे भाई बैक्टीरिया का साइज है three to five micrometer, typical bacteria का है वन टू टू माइक्रोमीटर, और वायरस का साइज कितना है? वायरस का point zero two micrometer to point two micrometer, micrometer. तो बैक्टीरियल फिल्टर से तो निकल ही जाएंगे ना ये, समझ में आ रही है बात? देखो आप, they were smaller than the back filter, उससे तो निकल ही जाएंगे। Next, M W Beijerinck demonstrated the extract infected from infected tobacco plant. किससे निकाला था इन्होंने? टोबैको प्लांट से। Causes the infection of healthy plants and called the fluid contagium vivum fluidum, infectious living fluid. W M Stanley in 1935 shows that the viruses could be crystallized and crystal consists of a largely protein. M W Beijerinck 18, देखो भाई 1892, 1898, 1935 एंड 1972, ये अच्छे से पता होने चाहिए चारों के चारों, ठीक है, किस किसने क्या क्या किया था, ठीक। अब ये 1935 के अंदर क्रिस्टलाइज किया था, 1988 के अंदर कंटेजियम वाइवम फ्लूइडम आया था, इसके बाद भी है अगर आप देखें। Next, nucleoprotein, a virus is a nucleoprotein, it is a protein that coat capsid and genetic material RNA and DNA. Genetic material is infectious. No viruses contain both RNA DNA, या तो RNA होगा या DNA होगा। Generally plant viruses have a single standard RNA and animal viruses have either the single or double standard RNA or DNA. Double standard RNA और DNA. Plant के अंदर आपको RNA देखने को मिलता है और जबकि एनिमल के अंदर RNA और DNA सिंगल और डबल कुछ भी हो सकता है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूं, सुनिए। बैक्टीरियोफेज जो होता है, जो वायरस को इन्फेक्ट कर देते हैं, वायरस जो इन्फेक्ट कर देते हैं बैक्टीरिया को, usually have double standard DNA, उनमें डबल स्टैंडर्ड डीएनए देखने को मिलता है। Capsid made up of small subunit capsomere protect nucleic acid. Capsomere are arranged in a helical, polyhedral, अलग-अलग शेप इसकी हो सकती है जिसके बिहाफ पे आप इनको डिफाइन कर सकते हैं। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए आप, जो प्लांट्स एंड एनिमल्स के अंदर आपको चेंजेस देखने को मिलते हैं, viruses cause disease like mumps, smallpox, herpes simplex virus, influenza virus, AIDS in plants. Symptoms पे क्वेश्चन आज तक आपकी नीट एग्जाम के अंदर नहीं आया है, रिमार्क कर लें अच्छे से। NCERT chapter number 2 page number 26 last 3 lines, page number 26 पे लास्ट 3-4 लाइंस के अंदर दिया हुआ है सिम्टम्स के बिहाफ पे क्वेश्चन।
प्लांट्स का देखिए, in plants the symptoms can be mosaic formation, leaf rolling and curling, yellowing and the vein clearing, dwarfing and the stunted growth. Most important है, नीट पॉइंट ऑफ व्यू से स्टार लगा रहा हूं, अभी तक नीट हिस्ट्री में यहां से क्वेश्चन नहीं है, ध्यान रख लेना। ये वो लाइन है एनसीईआरटी की जिससे क्वेश्चन बनता है अच्छा खासा और क्वेश्चन नहीं है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा रहा हूं इस पे, अच्छे से देख लें। नेक्स्ट लास्ट एंड फाइनल, इसके अंदर जो आपको डिफाइन किया हुआ है वायरोइड को, तीन लाइनें लिखी हुई है। वायरोइड इन्फेक्शियस एजेंट है विद द फ्री लो मॉलिक्यूलर, कितना लो मॉलिक्यूलर आरएनए होता है, प्रोटीन कोट इसके अंदर देखने को नहीं मिलता। The small, it is smaller than viruses, virus से भी छोटे होते हैं ये। It discovered by the Theo Diener और 1971 के अंदर इन्होंने डिस्कवर किया था। He found that the cause potato spindle tumour tumour disease, PSTV tumour virus जिसको बोलते हैं। नेक्स्ट प्रियॉन, प्रियॉन्स क्या होते हैं? एबनॉर्मली फोल्डेड प्रोटीन है that causes the some infectious neurological disease. They are similar in size of viruses, viruses के साइज के जैसे होते हैं। देखो भाई, ये वायरसेस के साइज के जैसा है, जबकि वायरॉइड का साइज छोटा है। पूछ लेगा ऑर्डर में लगा दो भाई, पूछ लेगा ऑर्डर में लगा दो, बहुत बढ़िया क्वेश्चन बनता है। ये लो भाई, देख रहे हैं आपको। Next, they causes bovine spongiform encephalopathy, BSE and mad cow disease आपको देखने को मिलती है इन कैटल्स, और which is analogous very uh, analogous various uh, very variant of CJD in human. Next last and final lichen, lichen symbiotic association आपको देखने को मिलता है between algae and fungi. Algal component phycobiont होता है, ऑटोट्रोफिक होता है, और जो माइकोबायोंट होता है वो heterotrophic mode of nutrition show करता है, जो मिनरल्स एंड वाटर को एब्जॉर्ब कर करके एल्गी को प्रोवाइड करता है। Algae prepare food for fungi and food provide uh, fungi provide shelter and uh, absorb mineral nutrient from mineral nutrient and water for for its partner. Most important है कौन किसको क्या प्रोवाइड कर रहा है, इस पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Lichen are very good pollution indicator, they do not grow in the polluted area. ये है आपका चैप्टर नंबर टू, जिसके अंदर हर एक पॉइंट अपने कवर अप कर चुके हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट इसका एल्गल एंड फंजाई के कंपोनेंट्स मैंने आपको दिखा दिए हैं क्या क्या है। Algae, phycobiont, fungi, mycobiont major part रहता है, ये मेजर पार्ट, ये minor part, green and green alga, chlorophyceae और ब्लू ग्रीन एल्गी इसके अंदर हो सकती है। एल्गल पार्ट में क्या क्या हो सकता है। फंजाई में एस्कोमाइसिस के मेंबर और बेसिडियोमाइसिस के मेंबर रहते हैं जब लाइकेन की फॉर्मेशन होती है। Algal fungi symbiotic association, lichen found on the rock cold arctic region on walls, dead and decaying wooden pieces, leaves. Lichen are not found in polluted.
areas, polluted area के अंदर देखने को नहीं मिलेगा। ये सारे general point. The algal part makes carbohydrate through photosynthesis and provide nutrition of fungus and itself. Symbiotic association क्या है वो एक्सप्लेन किया है। The fungi partner absorb water and mineral and provide them to algal partner also. ये था आपका चैप्टर नंबर टू, जिसके अंदर सारे पॉइंट्स अपने अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं। कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपको ये एनसीईआरटी के अंदर आपको डाइनोफ्लैजिलेट का डायग्राम दिया हो वो अच्छे से पता होना चाहिए। यूग्लीना एंड आपके स्लाइम मोल्ड, ये आपको पैरामीशियम का एक एग्जांपल डायग्राम दिया हुआ है। पैरामीशियम का ये डायग्राम अच्छे से देख लें। इसके अंदर ये जो आपको देखने को मिलता है इसको बोलते हैं गलेट। ये ये जो पार्ट है ये पार्ट होता है इसका गलेट। गलेट के पीछे आपको contractile vacuole in lower prote in some protist, contractile vacuole, vacuole के अंदर मेंशन किया हुआ है, ध्यान रख लेना। और ये यहाँ से अलग हो जाती है, अलग होने के बाद में फूड इसमें रहता है, वो वैक्यूल पूरे के अंदर सर्कुलेट होती है। Food vacuole and contractile vacuole, contractile vacuole amoeba का एग्जांपल दिया और फूड वैक्यूल के लिए इसका एग्जांपल दिया हुआ है, ध्यान रखना। तो ये सारे जनरल पॉइंट्स हैं regarding to regarding to paramecium आपको बताया। अब आपको ये दो मैंने बताया, टोबैको मोज़ेक वायरस की स्ट्रक्चर और ये एक बैक्टीरियोफाज को डिफाइन किया हुआ है। ये इसका पूरा कंप्लीट ऊपर का हेड, कॉलर, शीट को रिप्रेजेंट करता है और ये सारे टेल फाइबर्स इधर इसके ये मिड में जीनोम, आरएनए और बाहर कैप्सिड को रिप्रेजेंट कर रहा है। क्यों रिप्रेजेंट कर रहा हूँ? डायरेक्टली आपके इस पे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं डायग्राम बेस, इस वजह से डायग्राम रिप्रेजेंट किए हैं आपको, ध्यान रखना। तो ये था आपका एक छोटा सा chapter, chapter number two biological classification, इसके बारे में अपने सारे पॉइंट्स अच्छे से क्रिस्टल क्लियर कर चुके हैं। Next after two minutes start होगा आपका Plant Kingdom.
नेक्स्ट आपका चैप्टर है plant kingdom. Plant kingdom start करने से पहले जस्ट ट्वेंटी सेकेंड का एक ब्रेक, पानी। सुने आप सभी, ये आपका next chapter first unit diversity in living world का फर्स्ट चैप्टर, फर्स्ट जो यूनिट है आपकी diversity of the living world, first unit का थर्ड चैप्टर Plant Kingdom अब अपने स्टार्ट करने जा रहे हैं। वन बाय वन अच्छे से देखें। आप कहेंगे सर जल्दी क्यों मची हुई है, क्योंकि देखो आपको बताता हूँ, नंबर ऑफ ऑफलाइन स्टूडेंट सामने हैं और इनके डिनर का भी ध्यान रखना है कि ढंग से वो खा पी सकें घर पे जा कर के, तो थोड़ा सा अपने जल्दी इसको प्रोसीड करेंगे। देखिए आप NCERT first unit diversity in the living world का थर्ड चैप्टर Plant Kingdom अपने स्टार्ट करने जा रहे हैं। ये वो चैप्टर है जिससे आपके बहुत अच्छे खासे सिग्निफिकेंट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एल्गी क्या है, फंजाई एल्गी क्या है, एल्गी के बाद में आपको ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। एल्गी मतलब थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म, इन सभी को अच्छे से इन डिटेल लेते हुए चलेंगे। एक एक वर्ड अपने अच्छे से एनालाइज करेंगे। आपके भाई बंधु जो सो रहे हैं उनको आप जगा दीजिए, क्योंकि ये वो चैप्टर है जिसमें अच्छे अच्छे या तो एग्जाम्पल्स बोलते हैं या फिर गैमेटोफाइट स्पोरोफाइट के अंदर कंफ्यूज हो जाते हैं, तो वो सारे पॉइंट्स आपके क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे। अच्छे से देखें क्या है Plant Kingdom के अंदर जो जनरल अपने को पॉइंट्स पढ़ने हैं इस पूरे चैप्टर के अंदर क्या क्या रहेंगे। सबसे पहले अपने को पढ़ना है एल्गी के बारे में। एल्गी क्या है, एल्गी के general points, after that algae Chlorophyceae, Phaeophyceae, Rhodophyceae, bryophyte में liverworts and mosses, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm और कुछ plant life cycle. No doubt plant life cycle और आपका आ, कुछ स्टार्टिंग का पार्ट और इसके अंदर से एंजियोस्पर्म यहाँ से हटा दिया गया है, फिर बट फिर भी जनरल पॉइंट्स है, ये आपकी एनसीईआरटी में मेंशन नहीं है प्रॉपरली, बट आपको पढ़ने, क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट्स आपको ट्वेल्थ एनसीईआरटी में दिया, वहां पे सारे पॉइंट्स हैं ही। तो वन बाय वन अच्छे से देखें क्या डिफाइन किया हुआ है इसके रिगार्डिंग Plant Kingdom के। सबसे पहले आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन जो दिया गया था, artificial classification of the plant, अब भी अपने पढ़ रहे थे टोटल क्लासिफिकेशन, अब प्लांट्स के बारे में बात कर रहा हूं। आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन के बारे में जो डिफाइन क्लासिफिकेशन ने डिफाइन किया था, earlier system of the classification, they were based on the vegetative character and superficial morphological character such as habit, colour, number, shape and shape of leaves, इसके बिहाफ पे था। Linnaeus artificial system of the classification was based on the androecium structure, कुछ एंड्रोशियम स्ट्रक्चर्स भी इसके अंदर ली गई थी लीनियस के आर्टिफिशियल अगर सिस्टम की बात की जाए। आफ्टर that drawback क्या है इसके? They separated the closely related species since they were based on the few characteristics. Closely related species को अलग अलग रख दिया और equal weightage of the vegetative and the sexual characteristics, इन दोनों को इक्वल वेटेज दिया। This is not acceptable since the vegetative characters are more easily affected by the environment. Environment से मोर इजीली अफेक्ट हो जाते हैं, इस वजह से इनको बाद में नेग्लेक्ट कर दिया गया। एनसीईआरटी के अंदर ये आपको दिया हुआ है। एनसीईआरटी के अंदर जब आप प्रोसीड करेंगे तो एनसीईआरटी चैप्टर नंबर थ्री, चैप्टर नंबर थ्री के अंदर page number twenty nine, chapter number three page number twenty nine, old NCERT के अकॉर्डिंग पेज नंबर ट्वेंटी नाइन में सबसे लास्ट में नीचे से दूसरी तीसरी लाइन के अंदर लिखा हुआ आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट पेज पे जब आप प्रोसीड करेंगे तो आपको लिखा हुआ मिलेगा कि जो नेचुरल क्लासिफिकेशन है, नेचुरल क्लासिफिकेशन के अंदर क्या क्या पॉइंट है देखिए आप। They are based on the natural affinities among organisms. It consist external feature important है and internal feature as well as ultrastructure. Internal feature में एनाटॉमी, एम्ब्रियोलॉजी एंड फाइटोकेमिस्ट्री, ये इंटरनल फीचर्स के अंदर आते हैं। Classification of the flowering plants by by given by the George Bentham and Hooker. Bentham and Hooker ने इसको डिफाइन किया था, जो external feature and internal feature, जो नेचुरल क्लासिफिकेशन है, ये सारे पॉइंट, क्योंकि एक्सटर्नल फीचर तो पहले भी देख रहे थे, बट कुछ इंटरनल फीचर इस वजह से इंक्लूड किए गए जो नेचुरल एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट के चेंज होने पर आपको चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे। फाइटोकेमिस्ट्री जो अल्ट्रास्ट्रक्चर पढ़ते हो चैप्टर नंबर एट में पढ़ते हो, एनाटॉमी चैप्टर नंबर सिक्स में पढ़ते हो, एम्ब्रियोलॉजी डिवीजन आप चैप्टर नंबर टेन में पढ़ते हो, फाइटोकेमिस्ट्री जनरल कंपोनेंट्स क्या क्या हैं वो चैप्टर नंबर नाइन में पढ़ते हो। तो चैप्टर नंबर एट, चैप्टर नंबर आपका नाइन, चैप्टर नंबर टेन और चैप्टर नंबर सिक्स सारे आ गए हैं। याद रखने का तरीका बता रहा हूँ, ध्यान रख लेना। पेपर के अंदर चारों जब पूछा जाए तो अल्ट्रास्ट्रक्चर, एनाटॉमी, एम्ब्रियोलॉजी या फिर फाइटोकेमिस्ट्री, ठीक है। आफ्टर that क्लासिफ इसके बाद में बताया आपको phylogenetic classification, it is based on the evolutionary relationship among organisms. This assumes that the organism in the same taxa have a common ancestor. Same taxa के अंदर जो ऑर्गेनिज्म देखने को मिलते हैं उनके अंदर आपको कॉमन एंसेस्ट्री देखने को मिलेगी। Clear? Next and most important, तीनों other sources to resolve the problem of the classification. और एक बात बताऊं मैं, ये क्लासिफिकेशन कब आएगा, एक बात बताना मुझे, जनरल आपसे पूछता हूं, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की डिस्कवरी कब हुई थी? नाइनटीन फिफ्टीज में। तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की डिस्कवरी जब नाइनटीन फिफ्टीज में हुई तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपिक चीजें देख कैसे सकते हो बिना इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के? तो जब क्रोमोसोम की बात की जाती है, क्रोमोसोमल स्ट्रक्चर की, या फिर साइटोप्लाज्म में मिलने वाले प्रोटीन्स की, लिपिड्स की, या फिर ten raise power minus ten में चलने वाले जितने भी पैरामीटर है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी ऑंगस्ट्रॉम में चलती है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन की discovery without electron microscope possible ही नहीं थी, ten raise power minus ten. अरे भाई ten raise power minus ten क्या है? Ten raise power minus ten वो है जिसमें एक एटम और ये उसका न्यूक्लियस, न्यूक्लियस चलता है ten raise power minus fifteen, और ये एटम किसमें चलता है बेटा? Ten raise power minus ten. तो इसके लेवल की चीजें इसी में इलेक्ट्रॉन घूमते हैं ना शायद यहाँ पर कहीं पर, तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपिक। अब इसके लेवल की चीजें कैसे ढूंढ, कैसे देख लोगे आप? जब तक इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप डिस्कवरी नहीं हुआ तो राइबोसोम कैसे देख लोगे? नैनोमीटर में चलता है राइबोसोम। समझ में आ रहा है? जो बोल रहा हूं उसको ढंग से सुन लेना। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की डिस्कवरी के बाद में जितने छोटे थे, जितने ten raise power minus nine ten के आपको पैरामीटर्स देखने, उसके बाद ही डिस्कवर हुए, उससे पहले डिस्कवर हुए ही नहीं। तो उन सभी के ईयर्स ऑफ, ये बोल सकते हो कि डिस्कवरी हमेशा बाद के रहेंगे। थोड़ा सा दिमाग लगा लेना, समझ में आई बात? और माइक्रोमीटर तक नॉर्मल आप माइक्रोस्कोप से देख सकते हो, माइक्रोमीटर में, है ना, और जो नॉर्मल सेल आप देखते हो उसके अंदर के पैरामीटर देखने तो आपको इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप लगाना पड़ेगा, और वो उसकी डिस्कवरी के बाद ही पॉसिबल हो पाया। तो आपको सर क्यों बताइए ये सारी कहानियां, इधर देख लो, ये क्या लिखा हुआ है, साइटोटैक्सोनॉमी। क्या लिखा हुआ है? पहले क्यों नहीं आई भाई ये साइटोटैक्सोनॉमी, अभी क्यों आई? क्योंकि ये साइटोटैक्सोनॉमी किस पे बेस्ड है? It is based on the cytological information like chromosomal number, chromosomal chromosomal number, structure and behaviour etcetera. और chemotaxonomy it is used to chemical constituent of a plants, plant cell, जिनका केमिकल कॉन्स्टिट्यूट आपको पता चलेगा। तो ये दोनों तो बिना उसके पॉसिबल ही नहीं है ना, इसी वजह से एडवांस में है। न्यूमेरिकल बायोलॉजी की बात करते हैं, ये देखो न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी, न्यूमेरिकल बायोलॉजी का numerical taxonomy, it is based on the and all observable characteristics, it is easily carried out using computer, number and codes are assigned to all characters and are uh, and the datas are pro processed such the hundred of the characters can be equally considered. भाई सौ कैरेक्टर एक प्लांट के अंदर देखने को मिल सकते हैं, उनको आप इजीली कंसीडर कर सकते हो। अगर आप इसका कंप्यूटेटेड पूरा कंप्लीट डेटा सिक्योर कर लो तो न्यू जो प्लांट आएगा उसको आप देख सकते हो। तो ध्यान रखना यहाँ से मैच द कॉलम अच्छा बनता है, what is numerical taxonomy, what is cytotaxonomy और what is chemotaxonomy, important point है। इतना ही बताना, थोड़ा डिटेल इस वजह से बताया ताकि आपको थोड़ा सा पता रहे। एल्गी के बारे में आ जाइए। एल्गी जानते हो कैसी होती है? Algae are the simple thalloid autotrophic chlorophyll bearing and aquatic fresh water marine water हर जगह देखने को मिलेगी। ऑर्गेनिज्म है। They also occurs in the moist moist stone soil and wood. Some occurs on association with the fungi, lichen and animals on sloth bear. उसकी इतना मतलब आलसी होता है, स्लोथ बियर आलसी लेजी भालू जिसको बोलते हैं ना, तो इसके इसके ऊपर लिख देता हूँ ना मैं, कहाँ गया ये, ये रहा लेजी भालू। एल्गी उसके ऊपर उग जाती है पड़े पड़े पे।
सुना तो ऐसा ही था कि भैंसा पड़ा हुआ होता है, यहाँ भालू पड़ा रहता है। They form and the forms and the size of the algae highly variable. Microscopic unicellular हो सकता है क्लेमाइडोमोनास, कॉलोनियल फॉर्म हो सकती है वॉल्वॉक्स एंड फिलामेंटस फॉर्म हो सकती है Ulothrix and spirogyra. Filamentous form हो सकती है Ulothrix and spirogyra. Next types अगर देखे देखा जाए इनके अंदर रिप्रोडक्शन का, सेक्सुअल के अंदर आइसोगैमी, एनाइसोगैमी, गैमेट्स जो होते हैं एंड ऊगैमी। फ्लैजिलेटेड हो सकते हैं और नॉन फ्लैजिलेटेड हो सकते हैं, बट सिमिलर इन साइज। ये डिसिमिलर इन साइज, ये फीमेल गैमेट जो होगा वो लार्ज एंड नॉन मोटाइल होगा और जो मेल गैमेट होगा वो स्मॉलर एंड मोटाइल कंडीशन आपको देखने को मिलेगी। एग्जाम्पल क्या है इधर, क्लैमाइडोमोनास जो अब हटा दिया गया है फ्लैजिलेटेड, और spirogyra non flagellated. Few species of Chlamydomonas ये भी हटा दिया गया है, वोल्वॉक्स एंड फ्यूकस। आप कहेंगे सर रखा क्या है, वोल्वॉक्स एंड फ्यूकस है। ओडोराइन आपको देखने को मिलेगा, स्पाइरोगायरा आपको दिया हुआ है आपकी एनसीईआरटी, आप कहेंगे सर एनसीईआरटी में मेंशन है, यस एनसीईआरटी के अंदर मेंशन है, देखिए आप ये देखिए एनसीईआरटी के अंदर ये आपको अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए। अब These gametes can be flagellated and similar in size in Ulothrix, non-flagellated, non-motile, but similar in size in Spirogyra. समझ में आ रही है? Flagellated, non-flagellated. Such reproduction are called isogamous. Fusion of two gametes dissimilar in size species किसकी दी हुई है? Odorrhina term as an anisogamous. और लास्ट वन के अंदर आपको वोल्वस एंड फ्यूकस दोनों सेम ही देखने को मिल रहे हैं। ध्यान रखना, गड़बड़ मत करना, जो अपडेटेड एनसीईआरटी है उसके अंदर ये अपडेट होकर के आ गया है तो आपको बता दिया है। नेक्स्ट अब आ जाइए तीनों की तीनों जो एल्गीज हैं उन एल्गी के अंदर आपको जनरल उनके पॉइंट्स सारे यहाँ पे लिखे हुए हैं जो एनसीईआरटी के अंदर आपको दिए हुए हैं। First one common name, green alga, brown alga and red alga. Chlorophyceae, Phaeophyceae and Rhodophyceae, A B, chlorophyll A B, chlorophyll A C and fucoxanthin and carotenoids, chlorophyll A D and phycoerythrin के अंदर देखने को मिलता है। आर फाइकोएरिथ्रिन पे ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फ्यूकोजेंथिन पे ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा चुका पूछा जा चुका है, लेटेस्ट पूछा था फ्यूकोजेंथिन एरिथ्रिन वगैरह पे, ठीक है। Habitat fresh water, brackish water, salty water में मिलते हैं, mainly brackish and salty water, rarely in fresh water. Last one some in brackish and fresh water आपको देखने को मिलेंगे, मेनली मेरीन में आपको देखने को मिलती है। सेल वॉल अगर आपने देखें स्टोर्ड फूड, ये किसको डिफाइन करता है? ये डिफाइन करता है स्टोर्ड फूड को। किसको डिफाइन करता है इसके अंदर? स्टोर्ड फूड। स्टोर्ड फूड की अगर बात की जाए तो स्टोर्ड फूड के अंदर स्टार्च मिलेगा, मैनिटोल एंड लेमिनेरियन स्टार्च होता है, और इधर आपको फ्लोरिडियन स्टार्च देखने को मिलता है जो amylopectin, similar to amylopectin glycogen in structure. NCERT के अंदर ये आपको दिया हुआ है, स्पेसिफिकली मेंशन है रेड एल्गी के अंदर। NCERT chapter number three plant kingdom के अंदर page number thirty three, page number thirty three पे टेबल के जस्ट ऊपर आप दो लाइनें देखेंगे, वहां पे आपको मेंशन किया हुआ मिलेगा। जस्ट टेबल के जस्ट ऊपर दो तीन लाइनें जो दी हुई हैं उसमें फ्लोरिडियन स्टार्च, एमाइलोपेक्टिन, ग्लाइकोजन के बारे में लिखा हुआ है, ठीक है। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
Number of flagella, position of the insertion two to eight है, इनके अंदर इक्वल और एपिकल होता है, टू अनइक्वल एंड टू होते हैं, अनइक्वल होते हैं, लेटरल, और यहाँ पे आपको फ्लैजिला देखने को नहीं मिलते। देख लीजिए भाई, ब्लू ग्रीन एल्गी या और आपका ये जो रेड एल्गी, इनकी लाइफ में कोई भी मोटाइल स्ट्रक्चर देखने को नहीं मिलती है। नॉन इन यहाँ पर आपको नॉन मोटाइल गैमेट और नॉन मोटाइल आपको इसके अंदर स्पोर्स देखने को मिलते हैं। गैमेट भी इसके कैसे होते हैं, नॉन मोटाइल, और स्पोर भी कैसे होते हैं, non motile. Vegetative reproduction by fragmentation, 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 fragmentation and spore, important point है। After that asexual mode of reproduction, flagellated zoospore होते हैं, बाई फ्लैजिलेटेड जूस्पोर और नॉन मोटाइल स्पोर होंगे। Sexual mode of reproduction iso and iso oogamous, iso and iso oogamous, और मेनली यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलता है, ऊगैमस। एग्जाम्पल क्या है, Volvox, Spirogyra, Ulothrix, Chlamydomonas and Chara, Fucus, Dictyota, Ectocarpus, Sargassum and Laminaria. Kelp भी दिया हुआ है, पोलिसाइफोनिया, ग्रेसिलेरिया, जिलेडियम और पोरफायरा। जो इसमें ग्रेसिलेरिया और जिलेडियम दिया हुआ है, इनसे अगार अगार मिलता है। Next, chloroplast are various shape, discoid हो सकता है, कप शेप हो सकता है, क्लेमाइडोमोनास में रिबन शेप हो सकता है, प्लेट लाइक हो सकता है, और, और spiral and reticulate. One and more pyrenoid are found in the chloroplast. Pyrenoid क्या होती हैं, इनके अंदर स्टार्च स्टोरेज ग्रेन्यूल्स आपको ये देखने को मिलते हैं, प्रोटीन के बने होते हैं, ठीक है। Next, pyrenoid contains protein and starch, protein के बने होते हैं, स्टार्च को स्टोर करते हैं। सेल वॉल, इनर लेयर जो होती है वो सेलुलोज की होती है, आउटर लेयर कैसी होती है, पेक्टोज की। याद रखने का तरीका आई कोप, आई कोप से याद रख सकते हो, इनर सेलुलोज और आउटर पेक्टोज, इंपॉर्टेंट है। इधर देयर कलर ऑलिव ग्रीन हो सकते हैं, वेरियस शेड के होते हैं, brown depend on the amount of the fucoxanthin. Fucoxanthin की अमाउंट के अकॉर्डिंग ये ऑलिव ग्रीन एंड ब्राउन हो सकते हैं, important point. Cellulose cell wall के अंदर देखने को मिलता है, covered by algin, gelatinous coat होता है। एल्जिन आपको किससे मिलता है, फाइकोमाइस, सो आपकी फियोफाइसी ब्राउन एल्गी से मिलता है। नेक्स्ट, अब देखें आप इसके अंदर प्लांट बॉडी, इनके अंदर होल फास्ट होती है, attach to the substratum, stipe होता है जो स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर होती है, फ्रंट जो लीफ लाइक स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगी। फ्यूकस इसका एग्जांपल है, इसमें एयर ब्लैडर में मिलता है, एनसीईआरटी के अंदर दिया हुआ, अच्छे से देख लेना, अभी डायग्राम एनालाइज करवाऊंगा। Usually found in the warm areas के अंदर और डीप सी वाटर के अंदर आपको देखने को मिलती है रोडोफाइसी, लिखा हुआ आपकी एनसीईआरटी ने। डीप सी वाटर के अंदर आपको रोडोफाइसी के मेंबर देखने को मिलते हैं। गैडोकॉफ इफेक्ट इनके अंदर होता है, एक फ्लैजिलेटेड मेंबर बैट्रेकोस्पर्मम होता है, इसका डिटेल में नहीं जाएंगे, सुन लें बस आप, जो आपको लिखा हुआ है यहाँ पे लिखा हुआ दिया हुआ वही पढ़ना है। इधर आ जाओ, इसके मेंबर, ये फ्यूकस, ये फ्यूकस, इस फ्यूकस के अंदर आपको देखने को मिल रहा है एयर ब्लैडर, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आ, ये लेमिनेरिया आयोडीन और ब्रोमीन रिच होती है बेटा, iodine and bromine rich algae Laminaria. पूछा जाता है एक क्वेश्चन ऐसो रिलेटेड टू the, अगर किसी को गोइटर हो गया है तो गोइटर के लिए इनमें से कौन सा एल्गा उसके इलाज के लिए यूज कर सकते हैं, लेमिनेरिया खिला दो भाई, आयोडीन रिच होती है।
ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूं। नेक्स्ट, इसके बाद में आपको दिया हुआ है डिक्टियोटा के बारे में, ये आपको बताया हुआ है पोरफायरा और ये आपको बताया हुआ है पोलीसाइफोनिया आई थिंक। आपको सेकंड दिया हुआ है यूलोथ्रिक्स। पहले यहाँ पे यूलोथ्रिक्स की जगह कौन सा एक एल्गी दिया हुआ था? कारा। क्या दिया हुआ था? कारा, जिसको स्टोनवर्ट बोलते हैं, जिसमें मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर दोनों प्रेजेंट होती है। फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है, ये मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है। रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है jacketed reproductive organ, one and only green alga जिस कारा के अंदर मिलते हैं। इसको निक्यूल बोलते हैं अपर साइड के अंदर। क्या बोला जाता है इसको? निक्यूल। और इसको बोला जाता है ग्लोब्यूल। क्या बोला जाता है? ग्लोब्यूल। ये मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है एंथ्रीडियम, ये फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है ऊगोनियम, जिसके लिए वर्ड यूज करते हैं। ध्यान रखना, यहां से नीट एग्जाम के अंदर चार बार क्वेश्चन आ चुका है ये जो बताया है आपको। अब ये यहां से भी हटा दिया और ट्वेल्थ एनसीईआरटी के first chapter reproduction in organism वहां से भी हटा दिया है, ठीक है। नेक्स्ट, अब आ जाइए नेक्स्ट है आपके ब्रायोफाइट्स। ब्रायोफाइट्स के अंदर क्या क्या दिए हुए हैं? Bryophytes are known as amphibians of the plant kingdom. It is known as amphibian of the plant kingdom because they can live in soil but need of the water for sexual reproduction. Uh, uh, they occurs in the damp, humid and the shaded localities. Their body is more differentiated than the alga. It is the thallus-like structure, prostrate and erect and attached to the substratum by the unicellular and multicellular rhizoid. Unicellular आपको लिवरवर्ट में मिल जाएंगे, मल्टीसेलुलर आपको मॉसेस के अंदर देखने को मिल जाएंगे। क्लियर? अरे इधर पढ़ लें, ज्यादा बेटर है बेटा। देखिए आप next, they lack true root, stem and leaves. They may have root like, leaf like and shoot like structure. NCERT chapter number three page number thirty five पे सेकंड पैराग्राफ जो दिया हुआ उसमें पूरे जनरल पॉइंट्स डिफाइन किए हुए हैं। NCERT chapter number three sorry plant kingdom के अंदर page number thirty five, page number thirty five पे मेंशन किया हुआ है ब्रायोफाइट के जनरल कैरेक्टर्स। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट सक्सेशन के बारे में भी दिया हुआ है। ये पाइनियर स्पीशीज होती है सक्सेशन के अंदर, जो इनके थर्टी फाइव पे फर्स्ट पैराग्राफ की ला मतलब फर्स्ट पैराग्राफ के अंदर जो फर्स्ट थ्री लाइंस दी उसमें मेंशन किया हुआ है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कोई आपसे पूछ ले इनकी इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस सक्सेशन के अंदर पाइनियर स्पीशीज लाइकेन होते हैं और आपके ब्रायोफाइट, ब्रायोफाइट में भी अगर स्पेसिफिक देखें तो आपको समझ में आना चाहिए। नेक्स्ट, इनकी मेन प्लांट बॉडी कैसी होती है? गैमेटोफाइट। मेन प्लांट बॉडी कैसी होती है? Gametophyte. The main plant body haploid produce gamete, hence it is called gametophyte. अब गैमेटोफाइट आ ही गया है तो तीनों का अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन बता रहा हूं, जल्दी से देख लें, उसके बाद अपने अब आगे प्रोसीड करेंगे। अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन मुझे आपको अलग से बताना था, देख लें, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट समझ में आ गया, उसके बाद आपको सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। अच्छे से देख लें। अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन स्टार्टिंग के अंदर जो आपको डिफाइन किया हुआ है NCERT chapter number chapter number three के अंदर page number forty two, chapter number three, chapter number three page number forty two.
Chapter number three I think page number forty two पे आपको दिया हुआ है three point six topic according to old NCERT. समझ में आ रही है बात? ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं यहाँ पे डिफाइन कर रहा हूँ। इधर देखिए, इधर क्या है, इधर आपको एक स्ट्रक्चर देखने को मिलती है टू एन स्ट्रक्चर। ये क्या है, एन, इसमें क्या है टू एन और एन, कहीं पर भी आप लिख दें अपर लोअर साइड के अंदर कोई ऐसा इशू नहीं है। ये कैसा है, टू एन और एन। ये जो लाइफ साइकिल आपको देखने को मिलता है, ये जो लाइफ साइकिल आपको देखने को मिल रहा है, इधर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये आपको जो कंडीशन देखने को मिल रही है, ज्यादातर इसका, इसकी लाइफ हैप्लोइड टाइप, अगर आप देखें इसका लाइफ स्पैन ज्यादातर हैप्लोइड स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगी और नंबर ऑफ, अ, आपको टाइम ये देखने को मिल रहा है, it means haploid stage इसकी लंबे टाइम तक बनी रहेगी। हैप्लोइड जो स्टेज होगी वो लंबे टाइम तक बनी रहेगी और कैसी होगी, हैप्लोइड स्टेज है, multi main plant body haploid gametophyte से रिप्रेजेंट होती है, मल्टी सेलुलर होता है। देखो भाई एन टाइप जो आपको लंबे टाइम तक देखने को मिल रहा है, ये multi cellular condition, two N two N और एन, ये भी मल्टी सेलुलर, मल्टी सेलुलर और यहाँ पर भी टू एन दिख रहा है, काफी लंबे टाइम तक आपको स्पोरोफिटिक जनरेशन देखने को मिल रही है, ये भी मल्टी सेलुलर कंडीशन होती है और एन टाइप इसकी one to few cell represent होता है। अभी अपने बात करेंगे, इधर देखिए आप, ये किसको, ये, ये हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल को बताता है, किसको, हैप्लोन्टिक। ये किसको बताता है, हैप्लोडिप्लोन्टिक और डिप्लोहैप्लोन्टिक। और ये किसको बताता है, डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल को। किसको, डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल को। ये डिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल को बताता है, ठीक है। और फर्स्ट वन अगर यहाँ पे देखें, फर्स्ट वन यहाँ पे देखें, ये क्या है, टी, यहाँ पर B P G A, T B P G A, most important point है, इसी को ही मैं दोबारा आगे लेकर के जाऊंगा। यहाँ पे सिर्फ एक पॉइंट डिफाइन कर रहा हूं, बाकी सारे पॉइंट्स अपने इसके अंदर आगे पढ़ने वाले हैं। एक पॉइंट कौन सा कि, अ, हैप्लोन्टिक क्यों है, ये हैप्लोन्टिक क्यों है, ये हैप्लोन्टिक आपको क्यों देखने को मिल रहा है, हैप्लोडिप्लोन्टिक। हैप्लोन्टिक मतलब पूरा लाइफ स्पैन मेजरली आपको क्या मिलता है, एन टाइप इसके अंदर आपको देखने को मिलेगी। मेन प्लांट बॉडी कैसी होती है, गैमीटोफाइट, गैमीटोफाइट एन टाइप आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे मेन प्लांट बॉडी कैसी होती है, ये भी गैमीटोफाइट होती है, गैमीटोफाइट हैप्लोडिप्लोन्टिक जो ब्रायोफाइटा के अंदर देखने को मिलता है एन टाइप। यहाँ पे मेन प्लांट बॉडी कैसी होती है, स्पोरोफाइट होती है, और ये कैसी होती है, टू एन होती है बेटा। कैसी होती है, टू एन। चाहे आपका टेरिडोफाइट हो, चाहे आपका जिम्नोस्पर्म हो, और चाहे आपका एंजियोस्पर्म हो, sporophyte two N main plant body आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। इस, इसको यहां से स्टार्ट कर करके ब्रायोफाइट के लिए यहां से स्टार्ट करके यहां लेके जा सकते हो, टेरिडोफाइट के लिए टू एन से स्टार्ट करके यहां लेके आ जा सकते हो। एनसीईआरटी ने इसके, इसको हैप्लोडिप्लोन्टिक लिखा है, ठीक है।
अब याद रखने का तरीका, इसके अंदर जो जाइगोट बनता है वो इमीडिएट मियोसिस के थ्रू किसकी फॉर्मेशन कर लेता है, स्पोर की फॉर्मेशन कर लेता है, ठीक है। इसमें जो मियोसिस होता है वो कैसा होता है, जाइगोटिक मियोसिस। कैसा होता है, zygotic meiosis and, and zygote undergoes, uh, meiosis immediately after, after formation. इसी वजह से इसके अंदर एम्ब्रियो फॉर्मेशन कभी होता ही नहीं है। इसी वजह से इनको क्या बोलते हैं, non embryo, non embryophyte, non embryophyte. और बाकी सभी के अंदर आपको एम्ब्रियो बनता हुआ दिखता है, कहीं पर भी इमीडिएट मियोसिस नहीं होता। एनसीईआरटी के अंदर क्लियर कट मेंशन किया हुआ है, पेज नंबर 35 पे ही जाकर के देखें, सेकंड पैराग्राफ के अंदर नीचे से चौथी लाइन के अंदर आप जाकर के देखिए, चौथी पांचवी लाइन में क्या लिखा हुआ है, जाइगोट फॉर्मेशन होता है। Zygote does not go under immediate meiosis, zygote undergoes the mitosis and form the some, uh, number of cells, uh, uh, known as sporophyte, and sporophyte is represented by the foot seta in capsule. General points हैं। और कैप्सूल के अंदर कुछ सेल्स आपको देखने को मिलती है जो स्पोर मदर सेल की तरह बिहेव करती है, and this spore mother cells जिनके अंदर मियोसिस के थ्रू स्पोर फॉर्मेशन होता है, that's why it is considered as an sporic meiosis. NCERT chapter number 3 page number 35 second paragraph last four line जो आपको एनालाइज करवाई है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए इसी वजह से इनके लिए क्या वर्ड यूज करते हैं, sporic meiosis, sporic meiosis. Page number 35 पे तो स्पोरिक मियोसिस पढ़ लिया, 36 की तीसरी लाइन देखिए, page number 36 sporic meiosis, sporic meiosis, page number 36 की तीसरी लाइन जिसमें आपको लिखा हुआ मिलेगा तीसरी चौथी लाइन के अंदर, कैप्सूल के अंदर प्रेजेंट कुछ सेल्स होती हैं जिनको स्पोर मदर सेल्स बोलते हैं, मियोसिस के थ्रू स्पोर की फॉर्मेशन करती है, लिवर वर्ड्स की लास्ट 3-4 लाइंस। नेक्स्ट आपको जो पैराग्राफ दिया हुआ 36 पे सेकंड नंबर पैराग्राफ मोसिस का दिया हुआ है आपको। सर मोसिस के अंदर कहाँ, ये 36 पे आपको सेकंड नंबर 36 नंबर आपका जो पेज है उस पे सेकंड पैराग्राफ दिया हुआ है मोसिस का, ये आपको लाइन लिखी हुई मिल जाएगी, ये दिख रहा है आपको, spore is produce within the capsule, the spore is germinate to form free living gametophytes. और ये आफ्टर मियोसिस किससे होता है, आफ्टर मियोसिस। नेक्स्ट इसके मियोसिस की जो सेकंड पैराग्राफ, मोसिस का जो सेकंड पैराग्राफ है, इस मोसिस के सेकंड पैराग्राफ के अंदर देखें, the sporophyte in the mosses is more elaborate it, uh, than the liverwort, the capsule contains spores and the spore are formed after meiosis. ये भी मियोसिस के थ्रू बनते हैं और वो भी स्पोर मदर सेल के अंदर। इसी के बाद में टेरिडोफाइट के इसी पेज पे टेरिडोफाइट की लास्ट थ्री लाइंस, इसी पेज पे टेरिडोफाइट की लास्ट थ्री लाइन अगर आप जाकर के देखेंगे उसमें भी आपको लिखा हुआ है, वहां पर भी आपको लिख करके दिया हुआ है कि spore, sporangia produce spore after meiosis in the spore mother cell, इसी को स्पोरिक मियोसिस बोलते हैं। 36 नंबर पेज पे नीचे से दूसरी तीसरी नंबर लाइन पे टेरिडोफाइट में भी स्पोरिक मियोसिस मेंशन किया हुआ है, ध्यान रख लेना, ये नो न्यू एनसीईआरटी के अंदर नहीं, ये ओल्ड एनसीईआरटी के अंदर सारी चीजें डिफाइन की है जो मैं बोला, बोले जा रहा हूँ। न्यू एनसीईआरटी के अंदर भी आपको सेम जगह पे लिखा हुआ मिल जाएगा सारी चीजें। आई थिंक आपको ये समझ में आ गया होगा। अब अपने आगे प्रोसीड करते हैं, ठीक है। एक जनरल पॉइंट बताया मैंने आपको स्पोरिक मियोसिस। लास्ट वन के अंदर आपको देखने को मिलता है गैमेटिक।
meiosis. इसके अंदर जो स्पोर, अ, गैमेटोफाइट इसका होता है, gametophyte is represented by one to few cell. One to few cell क्यों बोला कि भाई मेल गैमेटोफाइट की बात करेंगे pollen grain, female gameto female gametophyte बात करेंगे तो एम्ब्रियोसैक, मेल गैमेटोफाइट की बात करेंगे तो पोलन ग्रेन। पोलन ग्रेन में दो, दो गैमेट होते हैं। उसके अलावा आपको एक वेजिटेटिव, अ, सेल देखने को मिलती है, एक, एक वेजिटेटिव सेल और एक जनरेटिव सेल, एन टाइप है। इधर, अ, एम्ब्रियोसैक के अंदर सेवन सेल एट न्यूक्लिएटेड कंडीशन देखने को मिलती है। होता तो वो एन टाइप ही है, गैमेटोफाइट ये है, गैमेटोफाइट ए है, one, one to few cell आपको देखने को मिलता है, ध्यान रख लेना, वन टू फ्यू सेल। और यहाँ पर इसका sporophyte is represented by a single cell, sporophyte single cell के थ्रू रिप्रेजेंट होता है, ये इसका स्पोरोफाइट है, ठीक है, clear. Sporophyte single cell, sporophyte multicellular, sporophyte multicellular, sporophyte multicellular, एक जगह ही सिंगल सेल होता है। और गैमेटोफाइट आपको सिंगल सेल कभी देखने को मिलता ही नहीं है, वन टू फ्यू सेल हो सकता है या फिर मल्टी सेलुलर कंडीशन के अंदर हो सकता है। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जनरल पॉइंट आपको बता दिए। अब आ जाओ इसके बाद अपने बात करते हैं, ब्रायोफाइट की बात कर रहे थे। ब्रायोफाइट के अंदर आपको बताया कि सेक्स ऑर्गन इनके अंदर मल्टी सेलुलर होते हैं, एंथ्रीडियम होगा, आर्च एंथीरोजोइड प्रोड्यूस करेंगे, आर्चिगोनियम होगा जो एक एग प्रोड्यूस करेंगे। Antherozoid and archegonium release to what, release, release to water and meet archegonium and antherozoid fuse with the egg to form zygote. Zygote do not undergo meiosis immediately. Uh, they produce a multicellular body called sporophyte. Sporophyte के अंदर तीन चीजें मिलती है, फ्री लिविंग नहीं होता है but attach to the, uh, photosynthetic gametophyte से ये अटैच रहता है। इसके, uh, for derive nourishment from it, some cells of the sporophyte undergoes meiosis to form the haploid spore, they germinate to form gametophyte. अब इसका मैं आपको लाइफ साइकिल बता रहा हूँ, ये लाइफ साइकिल अच्छे से देख लें। एक गैमेटोफाइट अगर इसकी मेन प्लांट बॉडी है, टेरिडो, इसका ब्रायोफाइट का मैं लाइफ साइकिल आपको बता रहा हूँ, अच्छे से देख लें। गैमेटोफाइट इसकी मेन प्लांट बॉडी अगर आपको देखने को मिलती है तो इसके अंदर एंथीरोजोइड्स और एन, आपका, अ, एग सेल बनता है। ये एंथ्रीडियम, एंथ्रीडियम बनेगा, एंथ्रीडियम, और यहाँ पे आपका बनेगा ऊगोनियम, एंथ्रीडियम और आर्चिगोनियम, सॉरी एंथ्रीडियम और आर्चिगोनियम, एंथ्रीडियम और आर्चिगोनियम। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसका लाइफ साइकिल बता रहा हूं, इसको आप अच्छे से सुन लें। क्या है इसका लाइफ साइकिल, सुने आप, सुने आप। <clears throat> नेक्स्ट इधर एंथ्रीडियम एन टाइप है, आर्चिगोनियम भी क्या है, एन टाइप है। गैमेटोफाइट एन टाइप, जो हैप्लोइड आपको कंडीशन देखने को मिलती है। ठीक है, वन बाय वन अपने प्रोसीड करेंगे। देखिए <clears throat> इधर एंथ्रीडियम से क्या बनता है, एंथ्रीडियम से बनता है एंथीरोजॉइड, एंथीरोजॉइड, और यहाँ से क्या बनता है, यहाँ से बनता है एग सेल। आप कहेंगे सर इस पे टाइम क्यों ले रहे हो, फटाफट इसको आप एक्सप्लेन कर दो, फटाफट इसको छोड़ दो। एक, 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 एक लाइफ साइकिल आपको बताऊंगा, इस लाइफ साइकिल को बताने के बाद में आपका मोसेस और लीवरवर्ट दोनों अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे। ये भी एन है, ये भी क्या है, एन है। ये दोनों फ्यूज होकर के एक स्पोरोफाइट जाइगोट की फॉर्मेशन करते हैं। First cell of the sporophyte, काफी सारे स्टूडेंट हैं जिनको प्रॉब्लम रहती है। First cell of the sporophyte generation is zygote. क्या होता है, zygote. And first cell of the gametophyte generation is a spore. ठीक है, जाइगोट हाथों हाथ मियोसिस के अंदर नहीं जाता, पहले किसकी फॉर्मेशन करता है, a multicellular sporophyte, a multicellular sporophyte. And sporophyte is represented by, sporophyte is represented by foot seta and capsule, foot seta and capsule. ठीक है, फुट सीटा एंड कैप्सूल। इस फुट सीटा कैप्सूल के अंदर, फुट सीटा कैप्सूल के अंदर आपको एक कैप्सूल की जो एक सेल है, ये कैप्सूल जो आपको देखने को मिला है, इसकी कैप्सूल के अंदर प्रेजेंट जो सेल्स होती हैं वो होती हैं स्पोर मदर सेल। इसके अंदर जो स्पोरेंजिया होगा उसमें क्या होगा, स्पोर मदर सेल आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, इस स्पोर मदर सेल के अंदर आपको रिडक्शन डिवीजन देखने को मिलेगा। रिडक्शन डिवीजन से फॉर्मेशन, रिडक्शन डिवीजन मतलब मियोसिस होगा और आपको मिलेंगे स्पोर। मियोसिस के थ्रू क्या मिलेंगे आपको, स्पोर फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। अब इंपॉर्टेंट चीज क्या है, अगर आपको लीवरवर्ट के बारे में जानना है तो लीवरवर्ट के अंदर डायरेक्ट स्पोर जर्मिनेट होकर के गैमेटोफाइट जनरेशन के अंदर आ जाता है। ये जो लाइफ साइकिल बना हुआ है ये लीवरवर्ट के रिगार्डिंग बना हुआ है पूरा, जो स्टार्टिंग के अंदर आपको देखने को मिलते हैं ये लीवरवर्ट, जिसमें मार्केंशिया आपका आता है। ठीक है, नेक्स्ट, फिर इसके बाद अगर बात की जाए इधर स्पोर अगर इनडायरेक्टली सबसे पहले क्या बनाए, प्रोटोनीमा। क्या बनाए, प्रोटोनीमा की फॉर्मेशन करें। प्रोटोनीमा के बाद में इसके बाद इसके अंदर, इसके अंदर क्या आए, लीफी स्टेज। क्या आए, लीफी स्टेज आए। प्रोटोनीमा के बाद क्या आए, लीफी स्टेज, और इस लीफी स्टेज से फिर फर्दर गैमेटोफाइट की फॉर्मेशन। अब जो लीफी स्टेज आया है, लीफी स्टेज के अंदर लीफ आपको देखने को मिलती है जो स्पाइरली अरेंज होंगी, अरेंज होकर के गैमेटोफाइट जनरेशन को रिप्रेजेंट। ये डायरेक्ट है और ये कैसा है, इनडायरेक्ट। इनडायरेक्ट जिनके अंदर स्पोर जर्मिनेशन देखने को मिलता है वो होते हैं आपके मोसेस। क्या होंगे, मोसेस, और ये आपको देखने को मिलता है इन लीवरवर्ट्स। ठीक है, अब प्रोटोनीमा कैसा होता है, प्रोटोनीमा जो होता है ये प्रोटोनीमा, ठीक है, ये प्रोटोनीमा ये जो आपको देखने को मिलता है ये कैसा होता है, ग्रीन होता है, क्रीपिंग होता है, ब्रांच्ड होता है एंड फिलामेंटस होता है।
फिलामेंटस आपको देखने को मिलता है, ठीक है। Creeping green branch and filamentous. फिर सेकेंडरी जो इसके अंदर स्टेज आपको देखो, ये प्राइमरी स्टेज है, ये सेकेंडरी स्टेज में लीफी स्टेज आती है, और ये जो स्पोर होगा, स्पोर इस तरीके से जर्मिनेट भी करेगा जो प्रोटोनीमा, और इसमें ब्रांच कंडीशन भी देखने को मिलेगी। फिर सेकंड आगे जाकर के इनके अंदर लीफी स्टेज देखने को मिलती है, लीफी स्टेज से इसकी फॉर्मेशन होती है, गैमीटोफाइट की फॉर्मेशन होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रख लेना, most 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 important point, ठीक है। नेक्स्ट अब आ जाओ इसके बाद, ये है ब्रायोफाइट का लाइफ साइकिल, ठीक है। सारे पॉइंट्स मैं आपसे डिस्कस कर चुका हूं। नेक्स्ट अब आ जाइए ब्रायोफाइट के लाइफ साइकिल के अंदर। मैंने आपको ब्रायोफाइट के बारे में जो बताया, they include the various mosses, liverworts and found in the commonly growing moist and shaded area. ये मार्केंशिया के बारे में बताया है। ये थैलस आर्चिगोनियोफोर को बियर करता है, मतलब फीमेल थैलस है। ये एंथीडियोफोर को बियर करता है, it means male thallus है। मार्केंशिया के अंदर मेल और फीमेल दोनों क्या होते हैं, थैलस अलग अलग होते हैं, और दोनों थैलस क्या होते हैं, अलग अलग। ये लिवरवर्ट के एग्जांपल हैं। नेक्स्ट जो आपको दिए हुए हैं, ये मोसेस का फ्यूनेरिया आपको डिफाइन किया हुआ है, मोसेस का फ्यूनेरिया डिफाइन किया हुआ है, और ये स्फेगनम डिफाइन किया हुआ है। ये क्या है, फ्यूनेरिया, और सेकंड नंबर आपको डिफाइन किया हुआ है स्फेगनम। ठीक, <clears throat> इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जहां तक मेरे को आपको डिफाइन करना, सारे पॉइंट मैंने आपको बता दिए। अब इसके अंदर आपको ये कप जो देखने को मिल रहे हैं, जिनको बोलते हैं गैमा कप। गैमा कप के बारे में भी सुन लो, हमेशा बताता हूं मैं। गैमा कप, गैमा कप को आपको लिखना ही ऐसा है बेटा, गैमा कप को आपको लिखना ही ऐसा है। ग्रीन होता है गैमा कप, मल्टी सेलुलर होता है, ग्रीन मल्टी सेलुलर होता है, सेलुलर और एसेक्सुअल बड, ग्रीन मल्टी सेलुलर और एसेक्सुअल बड, जो यहाँ से डिटैच होने के बाद में पूरा एज it is organism बना देगा। ये होता है gamma cup. Gamma cup most important है, इसके बारे में ये सारे तीनों पॉइंट और आ, आपके प्रोटोनीमा के बारे में जो पॉइंट्स हैं वहां से पूछे जाते हैं। जो सारे पॉइंट्स आपको बताएं अच्छे से समझ में आ जाने चाहिए। ग्रीन मल्टी सेलुलर फोटोसिंथेटिक होता है ये, और एसेक्सुअल बड आपको देखने को मिलती है। क्लियर? नेक्स्ट सुने आप, ब्रायोफाइट के अंदर जनरल इसके कुछ इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस है, वो इंपॉर्टेंस आप अच्छे से सुन लें। Some mosses provide food for herbaceous mammals and birds and animals, जिनमें फूड प्रोवाइड करते हैं। Species of the sphagnum mosses Provide peat. It is use as an fuel, fuel की तरह ये यूज में आते हैं। इट वाटर होल्डिंग कैपेसिटी इनके अंदर देखने को मिलती है। पैकेजिंग मटेरियल फॉर ट्रांसशिपमेंट में ये यूज में आते हैं। They are ecological important because of their role in the plant succession, um, on bare rock. Uh, mosses along with lichen decom-, uh, decomposes rock, making the substrate suitable for the growing of higher plants. And since mosses form a dense mat on the soil, they come, they can prevent soil erosion. ये मृदा के कटाव से भी बचाते हैं। The bryophyte are divided into two, uh, liverworts and the mosses. Liverwort and mosses के बारे में सारे पॉइंट्स यहाँ लिखे हुए हैं। दोनों की बॉडी कैसी होती है, थैलोइड होती है। इसके अंदर दो स्टेज होती है, एक प्रोटोनीमा स्टेज होती है जो कैसा होता है, इसको या प्रोटोनीमा को याद रखने का तरीका ग्रीन ब्रफी, ग्रीन ग्रीन ब्रफी, बर्फी से याद रख सकते हो, वैसे ब्रफी होता है, बर्फी से इसको याद, ग्रीन बर्फी इससे याद रख सकते हो। क्रीपिंग, ये क्रीपिंग ग्रीन ब्रांच्ड और फिलामेंटस, ये ब्रफी होता है, मैंने बर्फी लिख दिया इसको। क्रीपिंग ग्रीन ब्रांच और फिलामेंटस, इससे आप याद रख सकते हो प्रोटोनीमा के बारे में। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। स्टार याद रखने का तरीका बताया मैंने इसको, ठीक है। नेक्स्ट अब आ जाइए लीफी स्टेज। लीफी स्टेज की अगर बात की जाए तो leafy stage it develops from the secondary arrangement of the leaves, it develops from the secondary protonema attached to the soil by multicellular and branch rhizoids having the reproductive organs. Asexual fragmentation के थ्रू होता है। गैमी इसमें देखने को मिले, ग्रीन मल्टीसेलुलर एसेक्सुअल बड है और gemma cup detach from the parent body and directly give rise to the new plant. इधर फ्रेगमेंटेशन के थ्रू होगा, budding is the in the secondary protonema stage. Important point है asexual mode of reproduction, budding in the secondary protonema stage. यहां से asexual mode of reproduction mosses के अंदर देखने को मिलता है। फ्रेगमेंटेशन तो है ही, उसके अलावा सेकंड पॉइंट यहाँ पे मेंशन किया हुआ है जिसको आप अच्छे से देख लेना। फ्रेगमेंटेशन तो है ही, गैमा कप यहाँ पे फ्रेगमेंटेशन तो है, ये वाली चीज आज तक नहीं पूछी गई है और ना ही हमें याद रहती है और ना ही हमें पता है। एनसीईआरटी में साफ साफ मेंशन किया हुआ है budding in the secondary protonema stage. आप कहेंगे सर कहाँ दिया हुआ है, देख लेना जाकर के 36 नंबर पेज पे मेंशन किया हुआ है। सेकंड जो पैरा मतलब मोसेस के अंदर फर्स्ट और सेकंड पैराग्राफ, जहाँ पे सेकंड पैराग्राफ के शायद स्टार्ट होते ही आपको एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन के बारे में बताया है, राइजोइड्स और atoll. Sexual reproduction, male and female uh, produce either the on the same thallus or the different thallus. These uh, produce antherozoids and egg which fertilize to form a sporophyte. Sex organ are produced at uh, apex of the leafy shoot. Antherozoids are egg. Antherozoids and egg are produced from the sex organ which fertilize and to form sporophyte. Foot seta capsule इसके अंदर देखने को मिलेगा। कैप्सूल में स्पोर होते हैं, वो स्पोर मदर सेल से मियोसिस के थ्रू बनते हैं, जर्मिनेट होकर के न्यू प्लांट बॉडी बनाते हैं। मार्केंशिया एंड रिक्सिया आपको दिए हुए हैं, रिक्सिया के अंदर सिर्फ कैप्सूल ही मिलता है, ठीक है। इधर फुट सीटा कैप्सूल होता है, मोर इलेबोरेटेड होता है कैप्सूल। इसमें पूछेगा स्पोर डिस्पर्जल का इलेबोरेटेड मैकेनिज्म किसमें होता है, मोसेस के अंदर होता है।
Spore are produced uh, as a result of meiosis, they germinate and give rise to the gametophyte generation. Funaria, Polytrichum and Sphagnum. Colletotrichum और Polytrichum में कंफ्यूज मत होना। Colletotrichum, Colletotrichum is a member of Deuteromycetes, Polytrichum is a member of mosses. ठीक है, नेक्स्ट अब आ जाइए इसके बाद टेरिडोफाइट की बात कर लेते हैं। टेरिडोफाइट के अंदर <clears throat> जो जनरल पॉइंट आपको बताए हुए हैं, देखिए आप टेरिडोफाइट को जनरल इनमें क्या क्या आते हैं, generally horsetail and fern आते हैं। टेरिडोफाइट के अंदर होर्सटेल एंड फर्न आपको देखने को मिलेंगे। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, they are found in the cool damp and shady places and flourish in the sandy soil area. Evolutionary they first terrestrial plant having the vascular tissue, xylem and phloem इनके अंदर देखने को मिल जाएंगे। Bryophyte are the dominant phase in the life cycle of is life cycle in in the life cycle of is gametophyte. The pteridophyte is the uh, in pteridophyte the dominant stage is of plant body is sporophyte. भाई सीधी सी बात है, अभी आपको बताया था ब्रायोफाइट के अंदर डोमिनेंट स्टेज क्या होगा, टेरिडोफाइट में डोमिनेंट स्टेज क्या होगा, यहाँ पे एन होगा, यहाँ पे क्या होगा, टू एन देखने को मिलता है जो टेरिडोफाइट के अंदर होगा। ठीक है, डोमिनेंट स्टेज आपको अच्छे से समझ में आनी चाहिए। आफ्टर that <clears throat> क्या डिफाइन किया हुआ है, differentiated and two root stem and leaves, the organ having the well differentiated vascular tissue. The leaves in the pteridophyte are are small, जिसमें माइक्रोफिलस एंड बड़ी जो इनमें होती है उनको मैक्रोफिलस। माइक्रोफिलस का एग्जाम्पल सेलेजिनेला और बड़ी लीफ का एग्जांपल है fern. Important direct question. Economical importance में use as an medicinal purpose and as an soil binder and ornamental ये प्लांट्स की तरह कंसीडर होते हैं। फर्न बहुत अच्छे दिखते हैं, इसी वजह से इनको एज एन ऑर्नामेंटल प्लांट की तरह यूज करते हैं। स्पोर जर्मिनेट होकर के inconspicuous, most important, inconspicuous spore germinate होकर के inconspicuous spore multicellular free living mostly photosynthetic thalloid gametophyte की फॉर्मेशन करता है, जिसको बोलते हैं प्रोथैलस। मोस्ट इंपॉर्टेंट है बेटा, प्रोथैलस पे क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है एनसीईआरटी के अंदर। चैप्टर नंबर जो आपका थ्री है, पेज नंबर इसका थर्टी सेवन है, सबसे लास्ट लास्ट आपको लाइन जो लिखी हुई मिल रही है थर्टी सेवन पे, फिर थर्टी सेवन के बाद में थर्टी नाइन पे आप सीधे आ जाएं, थर्टी सेवन का थर्टी एट पे डायग्राम्स है, थर्टी नाइन पे जो लिख करके आपको दिया हुआ है, थर्टी सिक्स पे सबसे लास्ट लाइन जो आपको दी हुई है, सॉरी थर्टी सिक्स पे जो सबसे लास्ट लाइन आपको दी हुई है वहां से फिर थर्टी एट पे जब आप आते हैं तो ऊपर सेकंड थर्ड नंबर लाइन पे आपको प्रोथैलस लिखा हुआ मिल जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट अब आ जाइए इधर। Prothallus requires a cool damp shady places to grow, also needs to water fertilization, so spread of the pteridophytes is limited and restricted to a narrow geographical region. Important point है, अच्छे से समझ लें। <clears throat> ज्यादा इधर उधर फैल नहीं सकता क्योंकि अभी पानी पे डिपेंडेंसी है वही फर्टिलाइजेशन के लिए। ठीक है, नेक्स्ट।
The gametophyte prothallus bears the male and the female, uh, reproductive organ called antheridia and archegonia respectively. Water is needed to transfer of the antherozoid male gamete from the antheridia to archegonia. Antherozoid fuses with the egg of the archegonia to form zygote. Zygote develops to a multicellular well differentiated sporophyte. Multicellular well differentiated sporophyte की फॉर्मेशन करता है जाइगोट, डायरेक्टली मियोसिस के अंदर नहीं जाता। कुछ एग्जांपल्स आपको दिए हुए हैं, लाइक सेलेजिनेला आपको दिया हुआ है, ये सेलेजिनेला है। सेकंड नंबर जो आपको दिया हुआ है वो इक्विसिटम, सेलेजिनेला, इक्विसिटम, ये फर्न, ये और ये Salvinia. Salvinia is different from the Salvia, Salvinia is a aquatic fern. ये क्या है? एक्वेटिक फर्न है बेटा, ध्यान रखना, ठीक है। Rhizome also present in pteridophyte, root जो होते हैं वो राइजोम की फॉर्म, अ, फॉर्मेशन करते हैं, ध्यान से। Next, uh, megaspore and microspore germinate to give rise to the female, uh, gametophyte respectively, and the female gametophyte retain on the parent sporophyte for a variable period. इस लाइन पे क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा जा चुका है आपके नीट एग्जाम के अंदर, पेज नंबर 38 पे अच्छे से डिफाइन किया हुआ है मिड में। उसके बाद लिखा हुआ है within female gametophyte zygote develop into young embryo and the event is, this is the event of the seed habit and consider as an important step in evolution. Four classes कौन कौन सी हैं इसकी? साइलोप्सिडा, लाइकोप्सिडा, स्पीनोप्सिडा और टेरिडोप्सिडा। साइलोटम, सेलेजिनेला, लाइकोपोडियम, इक्विसिटम, ड्रायोप्टेरिस, टेरिस और एडिएंटम। एग्जाम्पल के साथ साथ होमोस्पोरस, हेटेरोस्पोरस, टेरिडोफाइट, इन पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। स्पोर सेम साइज के होंगे, डिफरेंट साइज के होंगे, micro and mega. Gametophyte spore develop into the bisexual gametophyte prothallus, इसके अंदर अलग अलग होगा, microspore and mega, uh, male gametophyte and megaspore female gametophyte. Example majority of pteridophytes including Equisetum and Dryopteris, इन सभी के अंदर आपको, uh, होमोस्पोरस कंडीशन मिलती है। Heterosporous condition Selaginella and Salvia, Selaginella and sorry Salvinia. एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देता हूं, ये दोनों जेनरा है, ये स्पीशीज नहीं है, बोथ आर जेनरा, दोनों के दोनों क्या हैं? जेनरा, ध्यान रखना, गड़बड़ मत करना। आफ्टर that gymnosperm, gymnosperm की अगर बात की जाए तो <clears throat> अच्छे से देखें, इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है। जिम्नोस्पर्म के अंदर जिम्नो जो वर्ड उठाया गया वो जिम्नोज से उठाया गया। जिम्नो जो वर्ड उठाया गया वो कहां से उठाया गया? जिम्नोज से ये वर्ड उठाया गया। जिम्नो जो वर्ड उठाया गया वो जिम्नोज से उठाया गया है। जिम्नोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म के अंदर, अ, जिम्नोज जो वर्ड है ये किसको डिफाइन करता है? जिम्नोज का मीनिंग है नेकेड, स्पर्मा का मीनिंग है seed. All plants in which the ovule, all plants in which the ovule are not enclosed, in which ovules are in which ovules are not enclosed by ovary wall, remain exposed before and after the fertilization. Seed develop post fertilization is not covered, it is naked. That's why it is considered as an gymnosperm, जिनके अंदर कवर्ड आपको सीड देखने को नहीं मिलते। They include medium size, uh, trees and tall trees and shrub, sequoia, giant redwood, and, uh, it is the tallest, uh, tree species. अगर जिम्नोस्पर्म के अंदर आप देखें तो सिकोया टॉलेस्ट ट्री स्पीशीज की कैटेगरी के अंदर आता है। रेड, इस पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, एक redwood tree, the root is generally tap root इनके अंदर देखने को मिलता है। Root are of some genera fungal association to form the mycorrhiza. अब थोड़ा शांति से ढंग से देख लें, यहां से हर एक लाइन से क्वेश्चन बनता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हर एक लाइन से यहां से क्वेश्चन बनता है। क्या है फर्स्ट क्वेश्चन कि ये जो माइकोराइजा हायर प्लांट्स के अंदर बनते हैं ना, जिम्नोस्पर्म के अंदर फंगस आ जाता है और पाइनस प्लांट के अंदर आपको ये देखने को मिलेगा। साइकस प्लांट के अंदर क्या मिलता है? कोरेलॉइड रूट। साइकस के अंदर some specialised root, coralloid root are present associated with the nitrogen fixing cyanobacteria. याद रखने का तरीका, साइकस, साइकस सी क्यूब से आप इसको याद रख सकते हो। C for Cycas, C for coralloid, coralloid root and C for cyanobacteria, cyanobacteria. ठीक है, ये सारे पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर हों। इसके अलावा एक छोटा सा पॉइंट और इधर देखिए, ये तीनों तो हैं ही, ये तीनों तो देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। इसके अलावा सी फॉर सिंगल बेचारा, मतलब मेल और फीमेल दोनों क्या होते हैं, अलग अलग, डायोशियस कंडीशन देखने को मिलती है। ठीक है, देखिए आप, स्टेम are unbranched, unbranched तो किसमें होंगे, साइकस के अंदर, और ब्रांच कंडीशन किसमें मिलेगी, पाइनस एंड सिड्रस। एक क्वेश्चन यहां से बना माइकोराइजा का, दूसरा question Cycas and coralloid root का, तीसरा क्वेश्चन ब्रांच्ड और अनब्रांच्ड का, इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट चौथा question, leaf simple and compound होती है, they well adapted to withstand of extreme temperature, humidity and wind. Direct question था, पूछा था किसमें होती है ऐसी लीफ, जिम्नोस्पर्म में। इसके बाद जो आया हुआ है नीट 2016 का क्वेश्चन देख लो, संकन स्टोमेटा के ऊपर कि in Cycas the pinnate leaves persist for few year. आगे in conifers Pinus Cedrus the needle like leaves reduce the surface area and the, the thick cuticle and the sunken stomata also helps to reduce water loss, transpiration loss को रोकते हैं। इंपॉर्टेंट जो ऑलरेडी नीट 16 के अंदर आपसे पूछा हुआ, नीट 16 छोड़िए कितनी बार मैं ईयर्स यहाँ पे लिखूं, ये सारे पॉइंट्स यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। माइकोराइजा सेकंड नंबर आपको देखने को मिल रहा है इसके अंदर, cyanobacteria coralloid root, after that branch and branch condition, फिर लीव्स जो, एक्सट्रीम कंडीशन में अडेप्ट हो जाती हैं, आफ्टर that cycas के अंदर लीफ परसिस्ट रहती है और कोनिफर्स के अंदर आपको ये कोनिफर्स की अगर बात की जाए तो नीडल लाइक लीफ देखने को मिलेगी। क्लियर? नेक्स्ट अब आ जाओ इसके बाद, रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन की अगर बात की जाए तो रिप्रोडक्शन में सर इसका अगर आप हमें लाइफ साइकिल लिखा पाए। देखो भाई इसके लाइफ साइकिल के अंदर microsporophyll, megasporophyll, microsporophyll, megasporophyll, microsporangia, megasporangia, microsporangia, megasporangia जो होंगे ये मेल कौन, ये फीमेल कौन, ठीक है। जनरली क्या होता है कि मेल कौन, फीमेल कौन, फीमेल कौन, अ, अगर बात की जाए, की जाए तो मेगास्पोरोफिल, अ, ही रिप्रेजेंट करती है उसको, मेगास्पोरोफिल, उसमें मेगास्पोरेंजिया, फिर वहाँ पे आगे आपको मेगास्पोर मिलेंगे। यहाँ पे आपको क्या मिलेंगे, माइक्रोस्पोर। मेगास्पोर जर्मिनेट होकर के फीमेल गैमेटोफाइट, माइक्रोस्पोर जर्मिनेट होकर के मेल गैमेटोफाइट, ठीक है। अब male gametophyte and female gametophyte further mitosis के थ्रू, अ, गैमेट प्रोड्यूस करते हैं, गैमेट फ्यूज होकर के जाइगोट की फॉर्मेशन करते हैं। बट जो फीमेल गैमेटोफाइट जिम्नोस्पर्म का होता है वो आर्चिगोनिया, फीमेल गैमेटोफाइट जो आपको देखने को मिलता है जो आर्चिगोनिया, क्योंकि देखो माइक्रोस्पोर तो यहाँ मेगास्पोर पहले क्या बनाएगा, आर्चिगोनिया। आर्चिगोनिया के अंदर जो कंडीशन होती है वो फीमेल गैमेटोफाइट को रिप्रेजेंट करेगा, उसके अंदर, अ, दो कंडीशन मिलेगी, एक से तो बनेगा आपका एंडोस्पर्म और एक से बनेंगे आपके एग एंड ओवम, ठीक है। जो एंडोस्पर्म बनेगा वो फर्टिलाइजेशन से पहले बना है और जो ओवम बनता है वो फर्दर, अ, फ्यूज हो जाता है, अ, अ, इसके, इसके अंदर आप पोलन ग्रेन वर्ड यूज करना स्टार्ट कर देते हैं, अ, माइक्रोस्पोर, माइक्रोस्पोर से पोलन ग्रेन, फिर फर्दर जाकर के, अ, ये फ्यूज होता है, फ्यूज होगा, पोलन ग्रेन मे-, मेल गैमेटोफाइट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये मान सकते हो। ये दो, दोनों फ्यूज होंगे, फ्यूज होकर के जाइगोट बनता है और जाइगोट के अंदर फिर आगे माइटोसिस के थ्रू स्पोरोफाइट बनता है। बट एक चीज ध्यान रख लेना यहाँ, unlike bryophyte and pteridophyte, female gametophyte या फिर gametophyte of the gymnosperm is not does not have the independent existence, because of यहां पर जो गैमेटोफाइट आपको देखने को मिलता है वो डिपेंडेंट होता है इसके स्पोरोफाइट पे। एक लाइन है आपकी एनसीईआरटी में क्लियर कट मेंशन की हुई है, पेज नंबर 39 पे लास्ट जो पैराग्राफ आपको दिया हुआ है उसकी फर्स्ट 2-3 लाइंस आप जाकर के देखेंगे। एनसीईआरटी चैप्टर नंबर 3 पेज नंबर 39 का जो लास्ट पैराग्राफ है उसकी first three, uh, two three lines, unlike bryophyte and pteridophyte, the gametophyte of the gymnosperm does not have independent existence. जो मैं लाइन बोल रहा हूं आपको समझ में आ रही होगी, मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन, क्योंकि वो तो ग्रीन फोटोसिंथेटिक थे भाई, ये कौन सा ग्रीन फोटोसिंथेटिक है, समझ में आया, ध्यान रख लेना। और ये रिटेन रहता है, मेन जो मेन प्लांट बॉडी है उस पर ये रिटेन रहेगा, वो वेरिएबल पीरियड के लिए रिटेन रह रहा था इन टेरिडोफाइट, ठीक है। अब आ जाओ आगे, सारी कहानियां ऑरली बता दी, इधर सुन लो अब। अ, gymnosperm, Gymnosperm, uh, have heterosporous condition. They produce haploids, microspore and megaspore. Some leaves are modified, uh, into sporophyll. They compactly and spirally arranged along the axis to form legs and strobili or cone. Sporophyll bearing sporangia which, uh, produce spore. ये भी आपको बताया, ये देख लो भाई, अच्छा दिख रहा है जिम्नोस्पर्म। ये है साइकस, दूसरा है पाइनस और थर्ड आपको दिया हुआ गिंको बाइलोबा, फॉसिल, uh, प्लांट है बेटा, ये ध्यान रखना।
Next, living fossil, fossil plant नहीं, living fossil, living fossil plant है तो सर कैसे इसको एनालाइज, लिविंग फॉसिल है वो, इसके कुछ एक मेंबर ही हैं। <coughs> और एक चीज और देखना इसमें, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, ड्वार्फ शूट और लॉन्ग शूट गड़बड़ मत करना। इधर स्पोरोफिल दो तरीके की होती है, अभी सारी कहानी बता के आया हूं। Microsporophyll, they are arrange in the male strobili, microsporangiate, microsporangia बनेगा, microspore develop in the male gametophyte, it is highly reduced and confined only a limited number of the cells. इन्हीं का तो वन टू फ्यू सेल होता है gametophyte. The gametophyte is called pollen grain and the pollen grain develop within the microsporangia. Megasporophyll, they are arranged in female strobili and bears microsporangia. Microsporangia equal to equal to ovule. Megasporangium mainly consists of a body called nucellus. Megasporangium mainly consists nucellus. इसमें न्यूसेलस मिलेगा ओव्यूल में। They protected by envelope. Megaspore mother cell differentiated to form a cell nucellus. Nucellus से बनती है। Megaspore mother cell undergoes meiosis to form four megaspore. One of the megaspore encloses within the megasporangium nucellus develops into a multicellular female gametophyte bears two and more archegonia. और ये multicellular female gametophyte also retain within the macrosporangium. उसके बाद में क्या बोला है, the male and female cone may be born on the same tree. Same tree पे होंगे पाइनस और सिंगल होगा तो साइकस, बताया था अभी। Unlike bryophyte and pteridophyte, gymnosperm male and female gametophyte do not have the independent existence, they remain within the sporangia retained on the sporophyte. Important point जो अभी आपको लाइन बताई थी। The pollen grain release on the microsporangium, एक ही एक तरीका है एयर के थ्रू। भाई कलरफुल फ्लावर तो है नहीं कि अट्रैक्ट होगा, पोलिनेटिंग एजेंट आएंगे, डायरेक्टली एयर के थ्रू इनके अंदर आपको देखने को मिलता है। Meet opening, opening of the ovule and the pollen tube carrying the gamete grow towards the archegonia. Archegonia word यहां तक आ रहा है। आर्चिगोनिया का लास्ट, एंथीडिया का लास्ट तो आपका टेरिडोफाइट था, आर्चिगोनिया का लास्ट क्या होता है आपका gymnosperm. Uh, discharging their content near the mouth of the archegonia. After fertilization, zygote develop into the embryo and the ovule into seed. ये था आपका gymnosperm. After that last and final इसके अंदर अपने पढ़ते हैं एंजियोस्पर्म के बारे में। एंथीडिया और आर्चिगोनिया का एक पॉइंट देख लें। गैमेटोफाइट वेरी रिड्यूस कंडीशन है वो किसमें मिलती है? एंजियोस्पर्म में। वेल डेवलप किसमें मिलता है? मॉसेस के अंदर। Very reduce condition in thallophy in thallophyta sporophyte और वेल डेवलप आपको मिलेगा एंजियोस्पर्म के अंदर। ये चारों पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आ जाने चाहिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन से क्लास के अंदर ये समझाई जाती हैं। इधर <clears throat> ये पूरी थैलोफाइटा थैलस बॉडी होती है, एम्ब्रियो अगर थैलस बॉडी होती है, thallus differentiated root stem and leaf, root stem and leaf, root stem and leaf, embryo absent, बाकी सभी में प्रेजेंट होता है। वेस्कुलर टिश्यू एब्सेंट एब्सेंट, बाकी सभी में present. Ovule absent absent absent, present and present. Ovary and fruit absent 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 and last one present. Male reproductive organ इनमें एंथ्रीडियम होता है, उधर माइक्रोस्पोरोफिल और उधर stamen. Female reproductive organ oogonium, archegonium और कैरपल। इधर जूडियोगैमी मतलब वाटर रिक्वायरमेंट है, है, है और नहीं है। साइफोनोगैमी एब्सेंट एब्सेंट एब्सेंट, बाकी दोनों में मिलेगी, ट्यूब बनती है। Next true flower absent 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 और लास्ट में प्रेजेंट होंगे। इससे बाहर आपका नीट का क्वेश्चन जाने वाला नहीं है, अगर कॉन्सेप्चुअल किसी पे पूछ लेता है तो क्वेश्चन। समझ में आ रही है बात? ये जो लास्ट टाइम के अंदर आपको डोज मिल रही है ना, इस डोज को संभाल के रख लेना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। साइटोटैक्सोनॉमी, कीमोटैक्सोनॉमी ऑलरेडी डिफाइन कर चुका हूं, पर कीमो के अंदर डिटेल में कुछ पूछ लिए। कॉन्स्टिट्यूट ऑफ द प्लांट ना, alkaloid, carotenoid, tannin, polysaccharide, nucleic acid, fatty acid, amino acid, aromatic compound, ये लिखा दिए ना मैंने आपको अलग से। इधर क्रोमोसोम का नंबर, स्ट्रक्चर एंड बिहेवियर, ये जनरल पॉइंट। जो seven to one point seven to one point eight million बोला था ना, उसमें वन पॉइंट टू मिलियन तो एनिमल्स की और वन पॉइंट फाइव मिलियन किन की है, सॉरी पॉइंट फाइव मिलियन किसकी है, प्लांट्स की। दो चीजें, मैक्सिमम डाइवर्सिटी फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर दिया हुआ है, पर इसको रिलेट कर दिया है ताकि आप समझ पाए। नेक्स्ट, अब ये तो आप अच्छे से जानते ही होंगे, ये मैंने अभी आपको बताया है, पर रफली आपको एक्सप्लेन किया था। ये सारे लाइफ साइकिल ऑलरेडी डिफाइन कर चुका हूँ। फर्स्ट वाले अगर मैं टीबीपीजीए लिखता हूँ, टीबीपीजीए के बारे में अब मुझे लिखने की जरूरत नहीं है, इसके बाद में ये सारे पॉइंट दिखा चुका हूँ आपको, है ना। नेक्स्ट, इसके बाद आ जाइए लास्ट एंड फाइनल अपना क्या था, एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म के अंदर मोनोकोटिलिडोन एंड डाइकोटिलिडोन्स को आप कैसे डिफरेंशिएट कर सकते हो? They are exceptionally large group of plant. ये माइक्रोस्कोपिक से uh, आपका माइक्रोस्कोपिक वोल्फिया से लेकर के यूकेलिप्टस तक हो सकता है, हंड्रेड मीटर तक फैल सक, लेंथ में हो सकता है। दे इंक्लूड टू क्लासेस, कौन कौन से, dicotyledon and monocotyledons. Dicotyledons have two cotyledon in seed, reticulate venation in leaves, tetramerous, pentamerous आपको फ्लावर्स देखने को मिलेंगे। ये इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स है। मोनोकोट के अंदर ओनली एक सिंगल कॉटिलिडोन होगा, पैरेलल वेनेशन होगा, ट्राइमीरस कंडीशन आपको देखने को मिलेगी फ्लोरल वर्ल के अंदर। सेकंड नंबर, फ्लावर जो आपको देखने को मिलेंगे वो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर की तरह कंसीडर होते हैं। मेल सेक्स ऑर्गन ऑफ फ्लावर क्या मिलता है आपको इसके अंदर, stamen. Each stamen consists of a filament and anther. Within the anther, pollen mother cells divide by meiosis and produce microspore which forms a pollen grain.
Male gametophyte. Female gametophyte, female sex organ, a flower is known as pistil. It consists of swollen ovary base and long slender style and stigma. Ovary contains ovule and ovule, uh, has a megaspore mother cell. They undergoes meiosis to form four haploid spore. Four haploid megaspore बनते हैं जिसमें से थ्री डिजनरेट हो जाते हैं और एक डिवाइड होकर के एम्ब्रियो सैक की फॉर्मेशन करता है। Female gametophyte seven cell eight nucleated condition. Each embryo sac has three cell egg apparatus जिसमें आपका एक एग और दो synergid, three antipodal cell, two polar nuclei. The polar nuclei eventually fuse to produce a diploid secondary nucleus. After that जैसे ही एक मेल गैमेट आता है उसके साथ अटैच होकर के three and and primary endosperm nucleus की फॉर्मेशन करता है। पोलन ग्रेन डिस्पर्स होते हैं, anther carried out by wind और other agencies of the to the stigma of the pistil, and uh, this is called pollination. The pollen grains germinate on the stigma, resulting in the pollen tube growing through the tissue of the stigma and style to the uh, and reach the ovule. Pollen grain, pollen tube entry in the embryo sac where two male gametes is discharged, one male gamete attached with the zygote and second attached with the second attached with the uh, the other male gamete uh, with the diploid secondary nucleus. और किसकी फॉर्मेशन करता है? एंडोस्पर्म की फॉर्मेशन करता है। Because of the involvement of the two fusion, the event is termed as an double fertilization. एक फ्यूजन होता है, एक आपको दो न्यूक्लियस का फ्यूजन मिलता है, एक ट्रिपल फ्यूजन मिलता है, सिनगैमी और ट्रिपल फ्यूजन, और दोनों को मिलाकर के बोलते हैं double fertilization. Clear? The zygote develop in embryo with one और टू कोटिलिडोन। जो प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस होता है वो एंडोस्पर्म की फॉर्मेशन करता है, provide nourishment to the developing embryo. Developing embryo, तीन वर्ड पहले भी बताए थे, दोबारा बोल रहा हूं। Development and maturation, development and maturation of the embryo takes place within the seed, and germination is a different phenomena, different event in in the life of a seed. दोबारा सुन ले, एक सीड बना है, उसके अंदर एम्ब्रियो है, उस एम्ब्रियो का डेवलपमेंट और उस एम्ब्रियो का मैच्योरेशन डिफरेंट है फ्रॉम सीड जर्मिनेशन। एम्ब्रियो का development and maturation both are both are regulated by the abscisic acid, and seed germination is inhibited by abscisic acid. Most important question है इस साल का। दोबारा से जब एम्ब्रियो की डेवलपमेंट, एम्ब्रियो डेवलपमेंट हम समझ ही नहीं पाते हैं, एक्चुअल के अंदर विद इन सीड डेवलपमेंट की बात की जा रही है, जो एब्सिसिक एसिड फेवर करता है, उसको मैच्योर करवाता है, पर जर्मिनेट नहीं होने देता, ये ध्यान रखना। Next, synergid and antipodal uh, degen, uh, degenerate after fertilization. During these event, the ovule develop into seed and the ovaries develop into fruit. The seed are enclosed by fruit. ये आपको देखने को मिलता है। Plant alternation of generation already मैं आपको बता चुका हूं, इंपॉर्टेंट पॉइंट।
NCERT chapter number 3, NCERT chapter number 3 page number 40, page number 40 पे आपको अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन 3.6 टॉपिक है ओल्ड एनसीईआरटी के अंदर। 3.6 टॉपिक, सॉरी 42 नंबर पेज होगा ना, हाँ 42 होगा। तो 3.6 टॉपिक है ओल्ड एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग। आपको सर, अ, एक, एकदम से कैसे याद आया बताऊंगा। 3.642 इधर देखिए आप, in plants and both haploid and diploid cells can divide by the mitosis. Haploid और डिप्लॉइड दोनों ही माइटोसिस के थ्रू डिवाइड हो सकती है। थैलोफाइटा में माइटोसिस और स्पोरोफाइट के अंदर माइटोसिस, जो, अ, जिम्नो और एंजियो में देखने को मिल रहा है, टेरिडो जिम्नो और एंजियो में। This forms of haploid and diploid plant bodies. Haploid plant body gametophyte produce gamete by mitosis, और after fertilization the zygote also divide by mitosis to produce diploid plant body sporophyte. They produce haploid spore by meiosis. भाई अगर स्पोरोफाइट कंडीशन है तो हैप्लोइड स्पोर बनाएगा मियोसिस के थ्रू, यहाँ पे, अ, गैमेट बनाएगा via mitosis. Haploid plant mitosis के थ्रू गैमेट बनाता। कोई पूछे गैमेट फॉर्मेशन क्या माइटोसिस से होता है, क्या होता है प्लांट्स के अंदर हैप्लोइड प्लांट बॉडी में। Next, spore divide by mitosis to form the haploid plant body. Spore mitosis के थ्रू डिवाइड होकर हैप्लोइड प्लांट बॉडी बनाएगा। During this life cycle, Do, so during the life cycle of any sexually reproducing plant, there is any alternation of generation between the gametophyte and the sporophyte. आपस में अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन देखने को मिलेगा। ये तीनों आपको समझ में आ जाने चाहिए, हैप्लोन्टिक क्या है, डिप्लोन्टिक क्या है और हैप्लो, अ, हैप्लोडिप्लोन्टिक क्या है। मेन प्लांट बॉडी गैमेटोफाइट मिलेगी, मल्टीसेलुलर इंडिपेंडेंट फोटोसिंथेटिक। एनसीईआरटी के अंदर जो आपको डिफाइन किए हुए हैं वो पॉइंट बता रहा हूं। फोटोसिंथेटिक डोमिनेंट होगी, it produces gamete. Sporophytic generation is represented by a diploid cell zygote only. Meiosis occurs in zygote and haploid spore are formed which, uh, divide mitotically to form gametophyte. और इसके बाद फिर आपको कोई किसी तरीके का कोई डिवीजन देखना हो, जाइगोट के अंदर सीधा एक ही डिवीजन होगा, meiosis. That's why there is no any kind of embryo formation takes place in the Thallophyta और, और, uh, plants which have haplontic life cycle. Clear? Diplontic life cycle main plant body कैसी होती है? Sporophyte, multicellular independent photosynthetic dominant, produces gamete as a result of meiosis. Gametophyte generation, uh, is represented by 1 to few cell, female gametophyte, male gametophyte, embryo sac and pollen grain. Gymnosperm, angiosperm और, uh, exceptionally Fucus. Most of alga, Volvox, Spirogyra and some species of Chlamydomonas. इधर हैप्लोडिप्लोन्टिक इंटरमीडिएट जिनमें, uh, uh, intermediate above 2, gametophyte and sporophyte generation are multicellular, only differ in dominancy. Dominant phase gametophyte, pteridophyte, uh, gametophyte मिलती है आपको ब्रायोफाइट में, और स्पोरोफाइट मिलती है टेरिडोफाइट में। Pteridophyte dominant phase is sporophyte, bryophyte के अंदर ये कंडीशन मिलेगी स्पोरो और स्पोरोफाइट मिलेगी टेरिडोफाइट में। Few alga genera like Ectocarpus, Polysiphonia और कैल्प जिनमें हैप्लोडिप्लोन्टिक एक्सेप्शनली लाइफ साइकिल आपको देखने को मिलता है। क्लियर? ये आपका थर्ड चैप्टर जिसके अंदर सारे पॉइंट्स मैं आपसे डिस्कस कर चुका हूं। कुछ important point, part of flower, egg cell जो आगे जाकर के post fertilization changes egg cell किसमें जाती हैं, फ्लावर के पार्ट हैं, और सेकेंडरी न्यूक्लियाई फ्लावर के अंदर ओव्यूल में जो ओव्यूल के अंदर एम्ब्रियो सैक में secondary nuclei primary endosperm nucleus में जाता है। एंटीपोडल सेल डिजनरेट होती है, सिनर्जिड डिजनरेट। ये एम्ब्रियो सैक के कंडीशन, एम्ब्रियो सैक की जो सारी पॉइंट बताएं, पार्ट ऑफ फ्लावर, और फ्लावर में भी लिख देता हूं किसकी बात कर रहा है ये, एम्ब्रियो सैक के अंदर जो सेल है उनकी। क्लियर? और ये सारे पॉइंट्स मैं आप लोगों से डिस्कस कर चुका हूँ। ये पुरानी एनसीईआरटी के अंदर दिया हुआ था, ऐसा पूरा ये डायग्राम समझ में आ जाना चाहिए। Stigma style and ovary, stigma style and ovary, यहाँ से एंथर, एंथर से पोलन ग्रेन, मतलब इससे क्या बनेंगे पोलन ग्रेन, इससे मेगास्पोर मदर सेल, ये पोलन ग्रेन जर्मिनेट होकर के एम्ब्रियो सेक को फर्टिलाइज करेगा, जाइगोट बनेगा, फिर जाइगोट के अंदर डिफरेंट डिफरेंट डेवलपमेंटल स्टेजेस आएंगी और सीड से वापस प्लांट की फॉर्मेशन कर देता है। तो ये था आपका एक छोटा सा चैप्टर जिसके अंदर अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन, ये सारे आपके साइकिल आपकी एनसीईआरटी ने डिफाइन किए हुए हैं। ठीक है, तो ये था आपका chapter number three plant kingdom. ठीक है, अब आपका एक पाँच मिनट का मैं ब्रेक दे रहा हूँ, आफ्टर दैट अपने इसके बाद प्रोसीड करेंगे। ये आपके five to seven minute maximum मान लीजिए, चलो ठीक है, eighteen fifty two, six fifty two हुए हैं, सेवन ओ क्लॉक पे अपने वापस मिलेंगे, सेवन ओ क्लॉक, ठीक है, सेवन ओ क्लॉक पे अपने वापस मिलेंगे विद चैप्टर नंबर फोर।
ठीक है, सुनिए आप सभी, आपकी फर्स्ट यूनिट का ये last chapter diversity in Living World का last chapter Animal Kingdom. Animal Kingdom के अंदर सारे जनरल पॉइंट्स आपको अच्छे से समझ में आने चाहिए। अब आपको और अच्छे से चीज़ें समझ में आने वाली है। थ्रू आउट ऑफ ईयर जो आपने पढ़ा था उन्हीं नोट्स को लेकर के आपको चीज़ें एक्सप्लेन की जाएगी। एनसीईआरटी की लाइंस जो रिमार्क करवाई गई थी वो आपको दोबारा से एनालाइज करवाई जाएंगी। देखें आप, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिससे आज के टाइम में अगर बात करें तो मैच द कॉलम्स अच्छे खासे आना स्टार्ट हो गए हैं, बीच में बंद हो गए थे। लास्ट टू थ्री ईयर से इस चैप्टर से minimum two to three, two to three question, maximum four question तक टच कर रहा है ये सिंगल चैप्टर। अच्छे से ध्यान से देख लें इस चैप्टर को। <clears throat> Animal Kingdom, Animal Kingdom के अंदर जनरल बेसिक्स अगर आप देखें तो सबसे पहले इस चैप्टर के अंदर कौन कौन से टॉपिक्स अपने को पढ़ने, इधर देखिए इन टॉपिक्स के अंदर सारे फाइला हैं, टोटल बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन और सारे जितने भी फाइलम हैं उन सभी के क्लासिफिकेशन के जो क्लासिफिकेशन के बेसिस पढ़ेंगे उन फाइला के अंदर अच्छे से एनालाइज करते हैं। आफ्टर दैट फाइलम कॉर्डेटा के अंदर classes Cyclostomata, Chondrichthyes, Osteichthyes, Amphibia, Reptilia, Aves और मेमेलिया, ये सारी कॉर्डेटा के अंदर जो क्लासेस दी हुई हैं उन सभी के बारे में अच्छे से अपने को इन डिटेल पढ़ना है। देखिए आप क्या है, क्लासिफिकेशन से स्टार्ट करते हैं। सारे फाइला याद होने चाहिए, Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata and Chordata. Chordata के अंदर आगे फिर आपको समझ में आना चाहिए यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा, साइक्लोस्टोमेटा उसके आगे, फिर कॉन्ड्रिक्थीज, ओस्टिक्थीज जो क्लासेस हैं, या फिर आपका उसका आगे, अ, एम्फीबियन, रेप्टाइल्स।
Aves and mammals. ये सारे आपको अच्छे समझ में आ जाने चाहिए। ये सारे पॉइंट्स आपको ऑलरेडी डिफाइन कर चुका हूं मैं, जो यहाँ पे लिखे हुए हैं kingdom, phylum, class, order, family, genus and species. Next, level of body organisation क्या है, बॉडी प्लान क्या है, सिमेट्री क्या है, इन सभी के बिहाफ पे पूरा चैप्टर पढ़ने वाले हैं। जर्मिनल लेयर क्या है, सिलोम क्या है, ये सारे पॉइंट शॉर्ट के अंदर यहाँ पे डिफाइन किया हुआ है। Level of body organisation, cellular one लिखा मतलब Porifera, tissue Coelenterata Ctenophora, organ Platyhelminthes, Ctenophora Platyhelminthes, organ system मतलब ये प्लेटीहेलमिन्थीज के लिए, ऑर्गन सिस्टम एस्केहेलमिन्थीज से टिल 19 सबसे लास्ट तक आपको देखने को मिलता है। आपको सर ये 19 नंबर क्या है, ये नंबर जो लगाए थे उसी के बिहाफ पे लगाए गए थे, ठीक है। Next, cell aggregate, cell aggregate Porifera, blind sac body plan pori Coelenterata Ctenophora Platyhelminthes, tube within tube Aschelminthes to till last, asymmetrical Porifera, कुछ एक पोरीफेरेंस है लाइक और स्नेल है जिनके अंदर एसिमेट्रिकल कंडीशन मिलती है। Radial symmetry, radial symmetry, radial symmetry आपको स्टार्टिंग के जो मेंबर है, कुछ एक मेंबर आपको पोरीफेरा के भी मिलेंगे। सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा रेडियल सिमेट्री होती है। फिर प्लेटीहेलमिन्थीज के अंदर ट्रिपलो बायलेटरल सिमेट्री आ जाती है जो लास्ट तक चलती है। एक्सेप्शनली इकाइनोडर्म के एडल्ट के अंदर रेडियल सिमेट्री मिलती है और जो लार्वा होते हैं उसमें बायलेटरल सिमेट्री मिलती है, ठीक है। सिलोम की बात करें, एसिलोमेट कंडीशन 1 2 3 एसिलोमेट ही बोलेंगे इनको। वैसे एसिलोमेट 4 नंबर प्लेटीहेलमिन्थीज को बोलते हैं, उससे पहले वालों के अंदर कैविटी होती ही नहीं है। Pseudocoelomate Aschelminthes most important. Coelomate condition के अंदर टू सिलोम में साइजोसिलोम आपका Annelida, Arthropoda and Mollusca, enterocoelom आपका इकाइनोडर्मेटा, हेमिकोडेटा और पूरे कोडेट्स में देखने को मिलेगा। अब आ जाइए one by one class note से अपने प्रोसीड करते हैं। लेवल ऑफ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन जिनमें मिलेगा, प्रोटोप्लाज्मिक मिलेगा आपका प्रोटो प्रोटोजोन्स में, सेलुलर बॉडी ऑर्गेनाइजेशन पोरीफेरा के अंदर, टिश्यू लेवल जो आपको देखने को मिलता है, टिश्यू लेवल जो आपको देखने को मिलता है वो टिश्यू लेवल जो आपको देखने को मिलता है वो मिल, मिलता है आपको Coelenterata and Ctenophora. Organ level जो आपको देखने को मिलेगा, ऑर्गन लेवल जो आपको देखने को मिलेगा वो प्लेटीहेलमिन्थीज में, और ऑर्गन सिस्टम देखने को मिलेगा एस्केहेलमिन्थीज टू कोडेटा। सुने आप अच्छे से सारे पॉइंट्स जो यहाँ पे दिए हुए हैं, मेंशन किए हुए हैं। Next, body plan. Body plan के अंदर सेल एग्रीगेट आपको मिलता है पोरीफेरा के अंदर, ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान अभी बताया सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा, प्लेटीहेलमिन्थीज, और ट्यूब विद इन ट्यूब जो बॉडी प्लान होगा वो एस्केहेलमिन्थीज से लेकर के टिल कोडेटा आपको देखने को मिलता है। आफ्टर that uh, समझ में आना चाहिए आपको बॉडी सिमेट्री, एसिमेट्रिकल कंडीशन मिलती है मोस्ट ऑफ जितने भी आपके मेंबर्स uh, हैं, मोस्ट मोस्ट ऑफ आपके पोरीफेरेंस के अंदर मिलेगी। कुछ एक पोरीफेरेंस है जिनमें रेडियल सिमेट्री होती है, लाइक साइकोन है, ल्यूकोसोलेनिया है, उन सभी के अंदर। उसके अलावा स्नेल, स्नेल के अंदर आपको एसिमेट्रिकल कंडीशन होती है, इनकी बॉडी जो होती है वो अनसेगमेंटेड होती है और टॉर्शंस होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, रेडियल सिमेट्री मिलेगी पोरीफेरा के कुछ मेंबर साइकोन, ल्यूकोसोलेनिया, टीन सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा और एडल्ट इकाइनोडर्म के अंदर आपको देखने को मिलता है, जिनको किसी भी एक्सिस से टू इक्वल हाफ के अंदर डिवाइड कर सकते हैं। बायलेटरल सिमेट्री मिलेगी आपको प्लेटीहेलमिन्थीज टू कोडेटा, और लार्वा इकाइनोडर्मेटा के लार्वा ज्यादा वेल डेवलप होते हैं। इकाइनोडर्मेटा के लार्वा के अंदर इकाइनोडर्म के अंदर आपको ये वाला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रख लेना। एक एडल्ट के अंदर सिमेट्री मिलती है रेडियल और लार्वा में मिलती है बाइलेटरल। रिट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस का एग्जांपल है आपका ये, ठीक है। Next after that germinal layer की अगर बात करें तो दो लेयर होती है, एक डिप्लोब्लास्टिक और एक ट्रिप्लोब्लास्टिक। डिप्लोब्लास्टिक के अंदर एक्टोडर्म और मीजोडर्म बी, सॉरी एक्टोडर्म और एंडोडर्म, और बीच में आपको मिलता है mesoglea, undifferentiated cellular mass, cavity नहीं होती, ठीक है। ये डिप्लोब्लास्टिक कंडीशन है जो पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा और टीनोफोरा में मिलेगी। ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन आपको मिलती है एनिलिडा से कोडेटा। बीच में जो आपका प्लेटी हेलमिन्थीज आता है और बीच में आपका एस्के हेलमिन्थीज आता है। प्लेटी हेलमिन्थीज के अंदर ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन होती है बट वहां पे कैविटी नहीं होती, और जो एस्के हेलमिन्थीज है उसमें स्यूडो सीलोमेट कंडीशन होती है। वहां पर अगर अपने बात करें ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन, उसमें ट्रिप्लोब्लास्टिक कंडीशन मिल जाएगी। पर एक बात ध्यान रखना, ट्रिप्लोब्लास्टिक के अंदर तीन कंडीशन बताई है मैंने। एक वो कंडीशन जो प्लेटी हेलमिन्थीज में होगी, एक वो कंडीशन जो एस्के हेलमिन्थीज में होगी, एक वो कंडीशन जो एनिलिडा से टिल कोडेटा तक मिलेगी। यहाँ ट्रू कैविटी है, यहाँ पे कैविटी नहीं होती। एसीलोमेट ट्रिप्लोब्लास्टिक, स्यूडोसीलोमेट ट्रिप्लोब्लास्टिक और सीलोमेट ट्रिप्लोब्लास्टिक है, तीनों ही ट्रिप्लोब्लास्टिक। ट्रिप्लोब्लास्टिक आपकी प्लेटी हेलमिन्थीज से टिल लास्ट तक मिल जाएगा, बट तीनों के अंदर डिफरेंस है जो आपको अच्छे समझ में आ जाना चाहिए। इनका ओरिजिन पहले एक्टो बनता है, ओरिजिन में पहले एक्टो बनता है, फिर एंडो बनता है, फिर मीजो बनता है। प्रेजेंस एक्टो सबसे बाहर, मिड में मीजो और सबसे अंदर की तरफ एंडोडर्मिस आपको देखने को मिलती है। एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म, मतलब एंडोडर्म सबसे अंदर की तरफ होगी। Clear. Next and most important point, coelom. Normal condition के अंदर एक्टो, एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म, जो इसकी एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म, यहाँ पे अगर ये कंडीशन देखने को मिलती है, इसको बोलते हैं एसिलोमेट, कोई कैविटी नहीं है। स्यूडोसिलोमेट आपको स्कैटर्ड फॉर्म के अंदर मीजोडर्म देखने को मिलती है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसमें आपको फॉल्स कैविटी देखने को मिलेगी। Clear. Pseudo coelomate condition Aschelminthes के अंदर देखने को मिलेगी। और साइजोसिलोम एंड एंटेरोसिलोम जिसमें ट्रू सिलोम देखने को मिलते हैं आपके Annelida, Arthropoda and Mollusca, schizocoelom, enterocoelom, Echinodermata, Hemichordata and Chordata के अंदर। कैविटी बनने का तरीका अलग होता है, इसमें स्प्लिटिंग के थ्रू बनता है, एंडोडर्म की स्प्लिटिंग के थ्रू। इसमें एंडोडर्म के अंदर पाउचेस बन जाते हैं जिसको एंटेरोसिलोम बोलते हैं। एक टर्म और आती है Deuterostomia and Protostomia. First opening and second opening जो tube within tube body plan वाले होते हैं, उनमें फर्स्ट ओपनिंग से अगर माउथ की फॉर्मेशन होती है तो प्रोटोस्टोमिया, एनस की फॉर्मेशन होती है तो ड्यूटेरोस्टोमिया, ड्यूटेरोस्टोमिएट्स। प्रोटोस्टोमिएट्स जो होते हैं Annelida, Arthropoda and Mollusca, Echinodermata, Hemichordata and Chordata deuterostomiates के अंदर आते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एनसीईआरटी के अंदर डायरेक्ट मेंशन नहीं किया हुआ बट एग्जाम के अंदर पूछा जाता है, ये जनरल पॉइंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट अब आ जाइए इसके बाद।
Segmentation, pseudo segmentation, metameric segmentation. Pseudomeric segmentation आपको मिलता है किसमें? सेगमेंटेड बॉडी दिखती है पर होती नहीं है। प्लेटीहेलमिन्थीस का टीना टीनिया सोलियम, जिसको अपने फ्लैट, ये जो आपको फ्लैट फॉर्म देखने को मिलता है इसमें टीनिया सोलियम आपको देखने को मिलेगा। Body segmented, externally internally segmented नहीं है। न्यू जो सेगमेंट ऐड होते हैं वो एंटीरियर साइड से ऐड होते हैं, जिनको ग्लोटिड बोला जाता है। जबकि मेटामेरिकली सेगमेंटेड बॉडी आपको रिपीटिशन देखने को मिलेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपकी एनसीईआरटी के अंदर मेटामेरिकली सेगमेंटेड बॉडी के बारे में जो पॉइंट डिफाइन किए हुए अच्छे से देख लें, जिसमें पोस्टीरियर एंड से न्यू रिंग्स ऐड होते हैं, बॉडी एक्सटर्नली और इंटरनली दोनों फुल्ली आपको डिवाइडेड देखने को मिलेगी। एग्जाम्पल है एनिलिडा के मेंबर्स में, आर्थ्रोपोडा में और कोर्डेटा में आपको देखने को मिलते हैं। क्लियर? नेक्स्ट, अब आ जाइए इसके अलावा जनरल पॉइंट जो आपको अच्छे से समझ में आने चाहिए। सेगमेंटेशन के बाद में आपको एक पॉइंट बताया हुआ है, इधर देखिए आप, इसमें segments with a serial repetition और at least of some organ, इसके लिए अपने वर्ड यूज करते हैं सेगमेंटेशन, जो ट्रू मेटामेरिक सेगमेंटेशन आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट, नोटोकॉर्ड। नोटोकॉर्ड कैसी होती है? मीजोडर्मल ओरिजिन की होती है, मीजोडर्मल ओरिजिन की होती है, रोड लाइक स्ट्रक्चर है। नोटोकॉर्ड की अगर बात की जाए तो नोटोकॉर्ड नर्व कॉर्ड के नीचे एम्ब्रियोनिक स्टेज में, और उसके अंदर ये आपको nerve cord ectodermal, mesodermal nerve cord, और फिर अंदर एंडोडर्मल आपको tube within tube body plan होता है तो एलिमेंट्री कैनाल देखने को मिलती है। अगर ये टेल में प्रेजेंट हो तो यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा में हेड टू टेल तक परसिस्ट आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे present only in the larval stage और इसमें persist throughout of life. Chordata के अंदर दो condition, chordate and vertebrate. Chordate जिनमें नोटोकॉर्ड होती है, प्रोटोकॉर्डेट, यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा, और ये इनमें वर्टी वर्टिब्रेट वर्टिब्रल कॉलम में कन्वर्ट हो जाएगी, चाहे वो कार्टिलेजिनस हो या बोनी हो। वर्टिब्रल कॉलम कार्टिलेजिनस होगा तो cyclostomates and chondrichthyes, vertebral column bony होगा तो ऑस्ट्रिक्थीज से मेमेलिया तक सभी के अंदर बोनी देखने को मिलेगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इस वर्टिब्रेटा को हम पहचान नहीं पाते और इनके अंदर कार्टिलेजिनस वर्टिब्रल कॉलम की वजह से हम सोचते हैं वर्टिब्रल कॉलम है ही नहीं। Vertebral column is present, notochord converts in the vertebral column and uh, vertebral column is cartilaginous, चाहे वो साइक्लोस्टोमेटा हो या फिर uh, आपकी uh, उपासिल मछलियां हो, कॉन्ड्रिकथीज जिसको अपने बोलते हैं, ठीक है। Next and most important point देखिए आप, फर्टिलाइजेशन याद रखने का तरीका, वन टू का four and three, one Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Echinodermata, Hemichordata और कॉर्डेटा। इसके अंदर इकाइनोडर्मेटा, हेमिकोर्डेटा, अब first one Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata. Mollusca भूल गए थे अपने बीच में। इधर टू एंड थ्री मतलब आपका सिलेंट्रेटा और टीनोफोरा, और यहां पर आपका मोलस्का, इकाइनोडर्मेटा, हेमिकोर्डेटा के अंदर external fertilization, rest of one and four internal fertilization. उसके अलावा Chondrichthyes, Reptilia, birds and mammals, इनके अंदर internal fertilization, Osteichthyes and amphibians के अंदर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट मिलती है, इन दोनों के अंदर एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन देखने को मिलेगा। क्लियर? नेक्स्ट, ये ट्रिक है वन टू का फोर, गाना तो सुना ही होगा आप सभी ने, वन टू का फोर, आफ्टर that three लगा करके सीक्वेंस में अगर आपको सब कुछ याद है तो आप इजीली फर्टिलाइजेशन जो हर एक एक पैराग्राफ के बाद में लिखा हुआ है। डाइजेशन कैसा हो सकता है, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट और digestion, digestive tract complete incomplete, one two four आपके प्लेटीहेलमिन्थीस तक इनकम्प्लीट, आफ्टर that एस्केहेलमिन्थीस से लेकर के लास्ट तक आपको कंप्लीट देखने को मिलता है। डाइजेशन इंट्रासेलुलर पोरीफेरा में intra extra, Coelenterata Ctenophora Platyhelminthes mainly extra होता है, एक्स्ट्रा सेलुलर एस्केहेलमिन्थीस से टिल लास्ट तक, ठीक है। रेस्पिरेशन की बात की जाए तो बॉडी सरफेस के थ्रू वाटर कैनाल सिस्टम होता है, one two three four five six आपके मॉइस्ट स्किन तक, एनिलिडा से बीच तक ये सभी के सभी आपको मॉइस्ट स्किन के थ्रू इनमें रेस्पिरेशन देखने को मिलेगा। फोर और फाइव में एन एन एरोबिक कंडीशन भी है एस्केहेलमिन्थीस और प्लेटीहेलमिन्थीस, प्लेटीहेलमिन्थीस और एस्केहेलमिन्थीस के अंदर। रेस्पिरेशन के अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट जहां से क्वेश्चन बन सकता है, स्टार लगा रहा हूं मैं इस पे, अच्छे से देख लें। गिल्स प्रोन के अंदर, बुक गिल्स किंग क्रैब में, बुक लंग स्कॉर्पियन में और ट्रैकियल सिस्टम इंसेक्ट के अंदर देखने को मिलेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है आर्थ्रोपोडा के मेंबर्स के रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स, ये कंडीशन आपको बताई। उसके बाद गिल्स, एनिलिडा के अंदर गिल्स स्टार्ट हो जाते हैं, आर्थ्रोपोडा में बुक गिल्स गिल्स, मोलस्का के अंदर feather like gills, important point. Echinodermata में कुछ नहीं होता, Hemichordata, Cephalochordata gills, well developed gills, six to fifteen pairs of gills gill clefts आपको देखने को मिलते हैं किसमें, साइक्लोस्टोमेटा में। कॉन्ट्रिकथीज के अंदर कम हो जाते हैं फाइव टू सेवन, ऑस्टिकथीज में फोर पेयर, ये फाइव टू सेवन नहीं दिए हुए, फोर दिए हुए हैं। आफ्टर that amphibian के अंदर सिर्फ लार्वा में, लार्वा में आपको टेडपोल के अंदर गिल्स देखने को मिलते हैं। उसके बाद में फेरेंजियल गिल स्लिट्स होते हैं, रेप्टाइल बर्ड्स एंड मैमल्स के अंदर प्रॉपर गिल्स देखने को नहीं मिलेंगे। गिल्स का मैक्सिमा और गिल्स से वापस दिख रहा है आपको मैक्सिमम वेल डेवलप आपको six to fifteen pairs of gill clefts कहां पे देखने को मिलेंगे, साइक्लोस्टोमेट्स में। कहां से स्टार्ट हो गई ये सारी एनसीईआरटी के अंदर गिल्स की लाइनें लिखी हुई, इससे बेस्ट आपको याद नहीं रह सकता गिल्स के बारे में, एनिलिडा से लेकर के टिल मेमेलिया तक। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सारे याद हो जाने चाहिए जो यहां पे आपको सॉर्ट आउट कर करके सब कुछ दिया हुआ है ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन से। नेक्स्ट सर्कुलेशन, पोरीफेरा, पोरीफेरा से लेकर के एस्केहेलमिन्थीस तक एब्सेंट होता है, प्रेजेंट होगा, ओपन टाइप होगा, आर्थ्रोपोडा मोलस्का इकाइनोडर्मेटा में नहीं होता, हेमिकोडेटा में ओपन, यूरोकोडेटा में open, cephalo C for close, Cephalochordata या फिर आपका साइक्लोस्टोमेटा, सिफेलोकोडेटा, सिफेलोकोडेटा और सिफेलोपोडा जो मोलस्का की एक क्लास है, ऑक्टोपस सिपिया लोलिगो, इनमें क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। एनिलिडा में क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम मिलेगा, साइक्लोस्टोमेटा से टिल मेमेलिया सभी के अंदर क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। क्लियर? सिफेलोकोडेटा और सिफेलोपोडा, सिफेलोपोडा याद है, सिफेलोपोडा लास्ट क्लास है आपकी मोलस्का की, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बिल्कुल सॉर्टेड किया हुआ है सब कुछ। अब आ जाइए इसके बाद में excretory matter and excretory structure. Excretory matter के अंदर ammonia, Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Osteichthyes and aquatic amphibians, Platyhelminthes, Aschelminthes, aquatic annelids, aquatic arthropods, aquatic mollusc और इकाइनोडर्मेटा।
एंड साइक्लोस्टोमेटा, इनके अंदर आपको अमोनिया देखने को मिलता है। यूरिया आपको किन में देखने को मिलेगा? Urea terrestrial annelids, chondrichthyes, terrestrial amphibian और mammals. Uric acid insect, mollusc, reptile, birds and Pteropus, जो एक फ्लाइंग फॉक्स मैमल, ये एक ऐसा मैमल है जो यूरिक एसिड एक्सक्रीट आउट करता है। क्लियर? उसके बाद आ जाइए टॉक्सिसिटी का लेवल देखें, अमोनिया सबसे ज्यादा टॉक्सिक है, उससे कम यूरिया, उससे कम यूरिक एसिड। वाटर की अगर बात की जाए तो इसके रिमूवल के लिए सबसे ज्यादा चाहिए, उससे कम इसमें चाहिए और उससे कम इसमें चाहिए। Next, excretory structure body surface के थ्रू पोरीफेरा से लेकर के Porifera, Coelenterata, Ctenophora, flame cells, Platyhelminthes, NCERT chapter number 19 के अंदर भी दिया हुआ है, chapter number 19 excretory product and their elimination, page number 291, page number 291, page number 291 के अंदर जो फर्स्ट पैराग्राफ आपको दिया हुआ है उस फर्स्ट पैराग्राफ को आप जाकर देख सकते हो। According to old NCERT page number 291 पे excretory product and their elimination chapter number 19 291 number page पे जो आपको फर्स्ट पैराग्राफ दिया उसके लास्ट में काफी सारे मेंबर्स दिए हुए हैं, वो यहाँ पे देख रहे हैं। रेनेट सेल ये नहीं दिया हुआ, एस्केलमेथिस, नेफ्रीडिया, एनिलिडा इसी चैप्टर में दिया हुआ है, पैरापोडिया नेरिस के अंदर, आर्थ्रोपोडा के अंदर मैल्पीजियन ट्यूब्यूल इंसेक्ट में, green gland, antennal gland prawn में, कोक्सल ग्लैंड स्कॉर्पियन में। बहुत बार पूछा है इन दोनों के बारे में, ग्रीन ग्लैंड और इसके बारे में। मोलस्का में ऑर्गन ऑफ बोजेनस केबनस केबस ऑर्गन इसको बोला जाता है। किडनी भी कंसीडर करते हैं क्योंकि किडनी लाइक स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगी। वहीं इकाइनोडर्मेटा में water canal system, water vascular system होता है, आ, इसके अंदर एक्सक्रीटरी ऑर्गन प्रेजेंट नहीं होते। हेमिकोडेटा के अंदर प्रोबोसिस ग्लैंड के थ्रू एक्सक्रीटरी एक्सक्रीशन होता है। यूरोकोडेटा सुप्रान्यूरल ग्लैंड नहीं पढ़ना, स्पेलोकोडेटा सोलेनोसाइट या फ्लेम सेल्स, या फ्लेम सेल्स ये भी आपको नहीं पढ़ना, ठीक है। साइक्लोसोमेटा से मैमेलिया तक किडनी, प्रोटोनेफ्रिक, मीजोनेफ्रिक, मेटानेफ्रिक होती है, बट किडनी होती है। क्लियर? ये आपको दिए हुए हैं आपकी एनसीईआरटी के अंदर सारे पॉइंट्स। ये सर्कल्स, ये सारे सर्कल्स मैं ऑलरेडी आपको डिफाइन कर चुका हूं। बॉडी सिमेट्री अपने अच्छे से पढ़ चुके हैं, सारे पॉइंट्स अपने देख चुके हैं। बॉडी सिमेट्री आप देख चुके हैं अच्छे से। Second, second number body plan and level of body organisation, level of body organisation आप देख चुके हैं अच्छे से। जर्म लेयर आप देख चुके हैं अच्छे से। Digestion, digestive tract, respiratory organs, circulation आप अच्छे से देख चुके हैं। एक्सक्रीटरी ऑर्गन आप अच्छे से देख चुके हैं। एक्सक्रीटरी मैटर आप अच्छे से देख चुके हैं। अब आ जाइए इसके बाद।
डेवलपमेंट आप अच्छे से देख चुके हैं, फर्टिलाइजेशन एंड डेवलपमेंट के बारे में जनरल बात की हुई। डेवलपमेंट डायरेक्ट होगा, इनडायरेक्ट, जितने भी इनवर्टिब्रेट है सभी के अंदर इनडायरेक्ट ही मिलेगा क्योंकि लार्वा सभी में होते हैं। अब आ जाइए पोरीफेरा। पोरीफेरा के जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स आपको डिफाइन किए हैं। All are aquatic, generally marine, fresh water में मिलेंगे। Water canal system, transport system मिलता है इनके अंदर। नंबर सिंगल जिनसे एंट्री लेंगे वो ओस्टियम और जिनसे बाहर एग्जिट करेंगे वो क्या होते हैं, ऑस्कुलम। फूड गैदरिंग मिलती है, removal of the waste and gaseous exchange, ये वाटर कैनाल सिस्टम का वर्क है। इधर सेलुलर ऑर्गेनाइज, ये सारे पॉइंट आपको डिफाइन कर चुका हूं मैं ऑलरेडी, है ना। ये सारे बेसिक हैं जनरल जो इनके क्लासिफिकेशन के बेसिस हैं। फिर उसके बाद में वाटर कैनाल सिस्टम को आप अच्छे से देख लें कि यहाँ से ओस्टियम से एंट्री लेता है और जो सिंगल ओस्कुलम से बाहर आपको ओस्कुलम से बाहर वाटर जाता हुआ दिखाई देता है। इसके बीच में ये इंटरनल बडिंग आपको देखने को मिलेंगी दोनों। इनके बीच में यहाँ पे कोएनोसाइट्स होती हैं जिन पे क्वेश्चन बन सकता है। फ्लैजिलर मूवमेंट देखने को मिलती है जिसकी वजह से वाटर एक डायरेक्शन के अंदर मूव करता है। कोएनोसाइट कीप लाइक स्ट्रक्चर के कप यहाँ पे आपको स्ट्रक्चर देखने को मिलती है। कॉलर सेल जिसको बोला जाता है जो अंदर की तरफ आपको देखने को मिलेगी। क्लियर? पोरीफेरा के अंदर रिमार्क करवा रहा हूं जनरल पॉइंट। हर्माफ्रोडाइट कंडीशन होती है इसके अंदर, मेल और फीमेल दोनों अलग अलग नहीं होते हैं, हर्माफ्रोडाइट है। इसके जो मेंबर्स हैं इनके आ, इनके अंदर indirect having a larval stage which is morphological distinct from the adult. Leucosolenia अगर देखा जाए या फिर साइकॉन जो स्टार्टिंग के अंदर आपको मेंबर देखने को मिलते हैं उनके अंदर लार्वल स्टेज आपको कहीं ना कहीं देखने को मिलती है। नेक्स्ट, इसके अंदर ऑस्कुलम प्रेजेंट होगा, यूस्पोंजिया, यूस्पोंजिया और स्पोंजिला। स्पोंजिला जो होता है फ्रेश वाटर स्पंज होता है, यूस्पोंजिया बाथ स्पंज होता है, साइकॉन स्काइफा जिसको अपने बोलते हैं। नेक्स्ट सेकंड, इसकी क्लासेस आपको नहीं पढ़नी है, जनरल रिप्रेजेंट कर दिया है मैंने। कैलकेरिया, हेक्सानेलिडा, डेमोस्पोंजिया किस किस में कौन कौन से मेंबर आते हैं नहीं पढ़नी है। आगे सिलेंट्रेटा के अंदर एक्वेटिक है, मोस्टली मेराइन है, फ्रेश वाटर हाइड्रा आपको देखने को मिलता है, नीडोब्लास्ट मिलती है, नीडोसाइट और निमेटोसिस। निमेटोसिस उसके अंदर होती है, नीडोब्लास्ट और नीडोसाइट इनको बोला जाता है। Cnidoblast and cnidocyte, nematocyte word use नहीं होगा, ध्यान रखना। इसकी अंदर टेंटिकल्स प्रेजेंट होते हैं जो फूड गैदरिंग के अंदर हेल्प करते हैं, दूसरा एनक्रेज में हेल्प करते हैं और डिफेंस में हेल्प करते हैं। अच्छे से ध्यान रखना टेंटिकल्स का वर्क। हाइड्रा ये इसका पॉलिप स्टेज बताया हुआ है। ये सारे पॉइंट्स अपने पढ़ चुके हैं, जनरल पॉइंट्स, ठीक है। उसके अलावा आप देखें नीडोब्लास्ट सेल की, नीडोब्लास्ट सेल को ये आपसे डिस्कस हुआ था। नीडोब्लास्ट सेल्स के अंदर ये बाहर की तरफ शाफ्ट, ये वर्टेड आपको देखने को मिलेगा। नीडोब्लास्ट सेल्स इसके टेंटिकल्स पे भी होती है और बॉडी बॉडी सरफेस पे भी होती है, ध्यान रखना, दोनों आपको अच्छे समझ में आ जानी चाहिए। उसके बाद आ, Life forms, polyp and medusa most important. Polyp asexual reproduction के थ्रू मेड्यूसा में, मेड्यूसा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू पॉलिप में कन्वर्ट होती है। पॉलिप जो होती है सेसाइल होती है, सिलेंड्रिकल। मेड्यूसा जो होती है फ्री स्विमिंग और एम्ब्रेला शेप आपको देखने को मिलेगी। ये आपको ओरेलिया का एग्जांपल दिया हुआ है, एडमसिया, एडमसिया का एग्जांपल दिया हुआ है। ओरेलिया का जो लार्वा होता है वो ई फायरा लार्वा होता है, ये जेली फिश आपको बताई हुई है। पॉलिप एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू मेड्यूसा में, मेड्यूसा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू पॉलिप के अंदर कन्वर्ट होता है। एग्जांपल है ओबेलिया, इस कंडीशन को बोलते हैं मेटाजेनेसिस। नेक्स्ट, इसके बाद में जनरल आपकी एनसीईआरटी के अंदर ये सारे पॉइंट्स डिफाइन किए हुए हैं। यहाँ पर ये जितने भी पॉइंट्स आपको बताए हैं सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से समझ में आ जाने चाहिए। एग्जाम्पल इसका फाइसीलिया है, पुर्तगाली युद्ध पोत जिसको बोलते हैं Portuguese man of war, Adamsia sea anemone, Pennatula, Gorgonia और मेंड्रीना ब्रेन कोरल। इनके जनरल नेम के साथ में ये सारे आपको अच्छे से याद हो जाने चाहिए। टीनोफोरा के अंदर tissue level of body organisation, blind sac body plan, acoelomate segmentation, ये सारे पॉइंट बता चुका हूँ ऑलरेडी। मेन चीज क्या है इसके अंदर मेन चीज रिप्रोडक्शन हर्माफ्रोडाइट कंडीशन है, सीडीपीड लार्वा मिलता है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, एक्सक्लूसिवली मेराइन है, सी वॉलनट, कॉम जेलिज, ए निडेरिया के अंदर इनको रखा है, निडोब्लास्ट एब्सेंट होता है, लेजोसेल्स के अंदर प्रेजेंट होती है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट इसके बारे में देखें, इसके अंदर एसेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन आपको देखने को मिलता है, सॉरी टोटली एब्सेंट होता है, सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन के अंदर देखने को मिलता है। इसमें जो ये आपको बाहर की तरफ स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है, प्लूरोब्रैंकिया एक एग्जांपल बताया, एल सिलेटेड कॉम्प्लेट इसकी बॉडी पे आपको देखने को मिलती है जो लोकोमोशन में हेल्प करती है। उसके अलावा इनके अंदर बायोल्यूमिनेसेंस देखने को मिलती है जिसकी वजह से ये चमकते हुए दिखाई देते हैं। वन एंड ओनली एक सिंगल ऐसा आपके पास में फाइला जिसके अंदर जैव संदीप्ति देखने को मिलती है। आप कहेंगे सर कहाँ पर? एनसीईआरटी के अंदर ये पॉइंट सी वॉलनट इसको बोला जाता है, कॉम जेलिज इनको बोला जाता है, और इनके अंदर eight external rows of ciliated comb plate which helps in locomotion. Digestion both extracellular and intracellular आपको देखने को मिलेगा। Bioluminescence property of the living organism to emit light इनके अंदर आपको देखने को मिलती है। एग्जाम्पल प्लूरोब्रैंकिया है और टीनोप्लाना, ठीक है। नेक्स्ट अब आ जाइए इसके बाद में <clears throat> आप कहोगे सर इतना डिटेल क्यों एक्सप्लेन कर रहे हो। प्लेटी हेलमिन्थीज की अगर बात की जाए तो डोर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड होते हैं, ऑर्गन ये सारे आपसे डिस्कस कर चुका हूँ। डोर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड होते हैं, हर्माफ्रोडाइट कंडीशन है, indirect development, number of larval stages आपको इसके अंदर देखने को मिलती है। मोस्ट ऑफ मेंबर्स एंडोपैरासाइट होते हैं, एनारोबिक कंडीशन रेस्पिरेशन देखने को मिलेगा, हुक एंड सकर्स इनके अंदर देखने को मिलते हैं फॉर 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 न्यूट्रिशन को सक करने के लिए, और क्यूटिकल इनके अंदर प्रेजेंट होती है, होस्ट के एंजाइम से इनको बचाती है।
ठीक है। तीन इनकी अलग अलग classes, Turbellaria, Trematoda and Cestoda, ये आपको नहीं पढ़ना, बट मेंबर पता होना चाहिए। टर्बिलेरिया में प्लेनेरिया आता है, Fasciola hepatica, liver fluke Trematoda में आता है, सिस्टोडा में आता है आपका टीनिया सोलियम। और इसके जनरल एग्जाम्पल लार्वा अगर आपसे कोई पूछ ले, वैसे लार्वा आपसे पूछेंगे नहीं, इसी वजह से मैंने आपको ये रिप्रेजेंट नहीं किए हैं। अगर आप देखें ये पूरी लार्वल स्टेजेस के बारे में डिफाइन किया हुआ है। अब आ जाओ मेंबर टू मेंबर वर्क करते हैं। प्लेनेरिया के अंदर रीजनरेशन पावर होती है, ये आपका लीवर फ्लूक दिया हुआ है जिसके दो होस्ट होते हैं, ये आपका टीनिया सोलियम दिया हुआ है जिसके अंदर ग्लोटिड आपको देखने को मिलते हैं। ये सिंगल सिंगल सेगमेंट अलग होकर के पूरा ऑर्गेनिज्म की फॉर्मेशन कर सकता है। इतना ही आपको इनके बारे में पढ़ना है। नेक्स्ट अब आ जाइए एसके हेलमिन्थीज के अंदर। एसके हेलमिन्थीज के अंदर राउंड वॉर्म इनको बोलते हैं। Male and female are distinguish, sexual dimorphism होता है। मे जो फीमेल होती है वो कैसी होती है, सीधी होती है, और मेल के अंदर इनका जो टेल होता है वो कैसा होता है, कर्व टेल आपको देखने को मिलता है। क्लियर। मेल एंड फीमेल को आप इजीली डिस्टिंग्विश कर सकते हो। Ascaris round worm, Enterobius pin worm, Wuchereria filaria worm, Ancylostoma hook worm. Small intestine parasite, large intestine, lower lymph node and small intestine parasite आपको देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट अगर देखा जाए एसके हेलमिन्थीज के बारे में, तो एसके हेलमिन्थीज के मेंबर प्लांट्स और एनिमल्स दोनों के अंदर as an parasitic condition show करते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है, ध्यान रखना, ठीक है। इनके अंदर <clears throat> इनके अंदर डेवलपमेंट डायरेक्ट भी हो सकता है और इनडायरेक्ट भी। या एसके एस्केरिस, वुचेरेरिया और एनसाइलोस्टोमा, ये तीनों एग्जांपल है। यंग वंस को डायरेक्ट बर्थ करने वाले वुचेरेरिया। क्लियर। रेब्डिटिफॉर्म लार्वा, अगर आपसे कोई पूछे लार्वा कैसा है, रेब्डिटिफॉर्म लार्वा इनके कुछ मेंबर्स में देखने को मिलता है। ये जनरल पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए। आपको सर इतना रफली इनको क्यों बता रहे हो, क्योंकि इनके बारे में जनरल इंफॉर्मेशन, एनिलिडा की अगर बात की जाए तो एनिलिडा का इंपॉर्टेंट पॉइंट सारे अच्छे से पढ़ लें, ये सब बताए हुए हैं, मतलब जनरल पॉइंट्स बताए हुए हैं। एनुलस लिटिल रिंग इनके अंदर होते हैं, इसी वजह से इनको एनिलिडा बोलते हैं। एक्वेटिक, टेरेस्ट्रियल, पैरासिटिक और free living. Organ system, level of body organisation, tube within tube, body plan, ये सब डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। सेगमेंटेशन मेटामेरिक होता है, डाइजेशन एक्स्ट्रासेलुलर होगा with complete digestive tract, respiration moist skin के थ्रू, गिल्स इसमें नेरीज में मिलते हैं, circulation close type of circulatory system मिलता है। Seven number, nine number, twelve number और थर्टीन नंबर हार्ट, थर्टीन नंबर सेगमेंट में हार्ट आपको अर्थवॉर्म में देखने को मिलेगा। Excretion aquatic ammonia, aquatic member ammonia excrete out करते हैं, टेरेस्ट्रियल मेंबर यूरिया जिनमें नेफ्रीडिया मिलते हैं फॉर एक्सक्रीशन। और इनके मेंबर में इस तरीके से रिंग मिलेंगे। सीटी फॉर लोकोमोशन आपको देखने को मिलते हैं, मेटामेरिक सेगमेंटेशन होता है, internal as well as external segments आपको देखने को मिलते हैं। इनमें इंटरसेगमेंटल जो लाइन होती है वहां पर शूक आपको देखने को मिलती है, सीटी जिनको बोलते हैं, जो लोकोमोशन में हेल्प करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट।
अब आप देखें लोकोमोशन के लिए पैरापोडिया मिलते हैं नेरीज में और सीटी मिलते हैं अर्थवॉर्म में और लीच में। ब्लड पीने वाला जोंक मतलब ब्लड सकिंग जोंक जो होती है, रिप्रोडक्शन एक्सटर्नल इंटरनल होता है, डेवलपमेंट डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट देखने को मिलेगा। नर्वस सिस्टम में नर्व रिंग आगे की तरफ बनता हुआ दिखाई देता है जो ब्रेन को रिप्रेजेंट करता है। अगर ग्लैंड देखें तो कैल्सीफेरस ग्लैंड आपको देखने को मिलती है जो ह्यूमिक एसिड को न्यूट्रलाइज करती है अर्थवॉर्म के अंदर, ठीक है। फर्स्ट टाइम डाइजेस्टिव ग्लैंड यहीं पे आपको देखने को मिलता है। उसके बाद आ जाइए आपका <clears throat> इसके क्लासेस वैसे बताई हुई है, पॉलीकीटा में क्या आता है, ओलिगोकीटा में आपका अर्थवॉर्म आता है, हीरूडिनेरिया लीच आता है हीरूडीनिया में, और पॉलीकीटा के अंदर नेरीज आपको देखने को मिलेगा। आर्क एनिलिडा जो इसकी एक एक्सेप्शन क्लास जो बताई हुई है जिसके अंदर पॉलीगोडियस आता है, लिविंग फॉसिल कनेक्टिंग लिंक होता है, लिविंग फॉसिल की कैटेगरी के अंदर आता है। कनेक्टिंग लिंक वहां पे लिखा हुआ है एनिलिडा और मोलस्का के बीच में, नहीं पढ़ना आपको, रफली आपको डिफाइन कर दिया है। अब आप कहोगे सर नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है आपका आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा के अंदर जॉइंटेड अपेंडेजेस, इसी वजह से इसको आर्थ्रोपोडा बोलते हैं। एक्सोस्केलेटन काइटिन का बना होता है, मेटामेरिक सेगमेंटेशन है। टू बाई थ्री नॉन स्पीशीज में से पूरे वर्ल्ड में जितने भी आपको डाइवर्सिटी देखने को मिलती है उनमें से टू बाई थ्री स्पीशीज किसकी है, आर्थ्रोपोडा की। फर्स्ट लार्जेस्ट फाइलम है। Organ system tube within tube, bilateral symmetry, triploblastic, coelomate, metameric segmentation, notochord absent होती है, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट कंप्लीट और एक्स्ट्रा सेलुलर आपको देखने को मिलता है। ये पूरा हेड थोरेक्स एंड एब्डोमेन के अंदर पूरी बॉडी सेगमेंटेडली डिवाइडेड रहती है। क्लियर? जनरल पॉइंट आपको बताए हैं जो आपको अच्छे से समझ में आ जाने चाहिए, देखिए आप इसको अच्छे से। नेक्स्ट, रेस्पिरेशन, सर्कुलेशन और एक्सक्रीटरी मैटर। रेस्पिरेशन के लिए ये अभी आपको सारे बताएं, gills, book gills, book lungs और ट्रैकियल ट्यूब। 101% यहाँ से क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। Open type of circulatory system होता है, अमोनिया एक्सक्रीट आउट होती है एक्वेटिक मेंबर्स के थ्रू, यूरिक एसिड इंसेक्ट के थ्रू और गुआनिन स्पाइडर के थ्रू। ये आपको नहीं पढ़ना। एंटीनल ग्लैंड, ग्रीन ग्लैंड देखने को मिलती है। ऑर्गन जो एक्सक्रीटरी मैटर को एक्सक्रीट आउट करेंगे, कोक्सल ग्लैंड इन स्कॉर्पियन और मेल पिजन टिब्यूल इंसेक्ट के अंदर और मोस्ट ऑफ आर्थ्रोपोड्स के अंदर, ठीक है। रिप्रोडक्शन, फर्टिलाइजेशन इंटरनल <clears throat> देखने को मिलेगा। डायोसियस कंडीशन होती है, मेल एंड फीमेल दोनों अलग अलग होते हैं। डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है और डायरेक्ट होता है स्कॉर्पियन के अंदर। आफ्टर दैट बात करते हैं मोलस्का की। तो मोलस्का के अंदर सारे members aquatic, marine and fresh water, terrestrial environment में भी मिलेंगे। सॉफ्ट बॉडीड ऑर्गेनिज्म होते हैं। एक्सोस्केलेटन कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, उसके जस्ट नीचे मेंटल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर मिलती है। Body head, visceral hump and muscular foot में डिवाइडेड रहती है। मेंटल कैविटी मिलेगी, फेदर लाइक गिल्स मिलेंगे, रेडुला मिलेंगे। ये मेन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं इस आपके चैप्टर के, मतलब इस चैप्टर के मेन कैरेक्टरिस्टिक्स। आपके कमेंट्स में देखता हूं, पढ़ लीजिए बेटा थोड़ा सा।
क्विक अच्छे से एनालाइज करें क्या क्या लिखा हुआ है मोलस्का के बारे में। देखें आप, सुने, मोलस्का के अंदर ये सारे पॉइंट आपको मैंने बताए। ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, tube with in tube body plan है, बायलेटरल सिमेट्री है, एक्सेप्शनली स्नेल के अंदर क्या मिलता है, एसिमेट्रिकल होता है, इस पर डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ट्रिप्लोब्लास्टिक, अनसेगमेंटेड बॉडी, डाइजेशन, ये सारे पॉइंट आपसे डिस्कस कर चुका हूँ। मेन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है वो देखें आप। इसकी जो बॉडी होती है उसके अंदर आपको मस्कुलर फुट मिलता है, विसल हम्प आपको देखने को मिलता है, और हेड, एक हेड, हेड पे टेंटिकल्स होते हैं, ये माउथ, ये रेडुला जो रेस्पाइंग ऑर्गन की तरह वर्क करता है, ये पूरा आपको डिफाइन किया हुआ है। ये इसकी कवरिंग जो होती है ओपरकुलम से ये ढका रहता है, बाहर की तरफ आता है तो वाटर एंट्री लेता है। इनकरंट एक्सकरंट, ये गिल्स मिलते हैं जिनको फेदर लाइक गिल्स आपको देखने को मिलते हैं। जो जनरल पॉइंट आपको समझ में आने चाहिए regarding to the, regarding to the Mollusca. Radula पे डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, <clears throat> रेस्पिंग ऑर्गन की तरह ये वर्क करता है। एक्सक्रीशन, रेस्पिरेशन आपको बता दिया। लोकोमोशन मस्कुलर फुट के थ्रू, नर्व रिंग इसके अंदर देखने को मिलेगा। रिप्रोडक्शन डायोशियस है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन और ओविपेरस कंडीशन देखने को मिलती है। मेंबर कौन कौन से हैं इसके, ये लो भाई मेंबर्स। पाइला एप्पल स्नेल जिसको बोलते हैं, Pinctada, pearl oyster, Sepia cuttlefish, Loligo squid, octopus, devilfish, Aplysia, sea sea hare, Dentalium, tusk shell और कीटोप्लूरा काइटन। और सी हेयर तो यहाँ पे आपको दिया हुआ है। सी एफ्रोडाइट, एफ्रोडाइट क्या होता है? सी माउस। किसमें आता है एफ्रोडाइट? एफ्रोडाइट आता है एनिलिडा के अंदर। गड़बड़ मत करना, एफ्रोडाइट ध्यान रख लेना। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, जो मैं बोल रहा हूँ एफ्रोडाइट के बारे में, ये ऑलरेडी पूछा जा चुका है एफ्रोडाइट, जिसको समुद्री चूहा बोला जाता है। गुड, नेक्स्ट अच्छे से देखें क्या किया हुआ है मेंशन। इसके बाद में आपको अच्छे से समझना है। ये देखो इसकी सारी क्लासेस अगर आप याद रख पाएँ, बहुत तेज है एनसीईआरटी, जिसने आपको chiton, Dentalium, Pila, Unio, Pinctada, octopus, Sepia, Loligo, जिसमें क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, सिफेलोपोडा, सिर पे है पैर जिसके, सिफेलोपोडा, बाइवेल्विया, इसका लार्वा जो होता है ग्लोचिडियम लार्वा यूनियो का देखने को मिलता है। गैस्ट्रोपोडा के अंदर आता है आपका पाइला, डेंटेलियम, टस्क शेल, कीटोप्लूरा, ऐसे आपको पोलीप्लेकोफोरा जिसमें काइटिन की बाहर के ऊपर मतलब कवरिंग देखने को मिलती है। सॉरी, <clears throat> इनके अंदर जो एक्सटर्नल शेल होता है वो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। <clears throat> मोलस्का के बाद में आ जाइए इकाइनोडर्मेटा। इकाइनोडर्मेटा के अंदर जनरल पॉइंट अगर आप देखें, <clears throat> organ system level of body organisation exclusively marine है, स्पाइनी बॉडी होती है, एंडोस्केलेटन के अंदर कैलकेरियस, इधर देखिए कैलकेरियस ओसिकल्स होती है, वाटर वेस्कुलर सिस्टम जो फूड कैप्चर में हेल्प करेगा, रेस्पिरेशन में हेल्प करेगा, लोकोमोशन में हेल्प करेगा। एम्बुलेक्रल सिस्टम इसको बोलते हैं, tube within tube feet system इसकी कोई बोला जाता है। Excretory system absent, reproduction dioecious condition होती है, external fertilization with indirect development. Bipinnaria larva है, ओफियोप्लूटिस लार्वा है, एकाइनोप्लूटिस लार्वा है, नंबर ऑफ लार्वा इसके अंदर देखने को मिलते हैं। स्टार फिश का लार्वा है बाइपिनेरिया। डाइजेशन कैसा होता है, कंप्लीट ट्रैक मिलता है, एक्स्ट्रा सेलुलर होता है, respiration, water vascular system, circulation open type, excretion absent है, लोकोमोशन ट्यूब फिट आपको देखने को मिलेगा। ये पूरा एक स्टारफिश के बारे में बताया हुआ है। और ये बाहर की तरफ ये मैड्रीपोराइट होता है। सिमेट्री आपको बताई हुई है, लार्वा के अंदर बायलेटरल सिमेट्री मोस्ट इंपॉर्टेंट, और एडल्ट के अंदर रेडियल सिमेट्री मिलती है। Triploblastic coelomate, enterocoelomate, segmentation absent होता है, नोटोकॉर्ड एब्सेंट होती है। क्लियर? नेक्स्ट, अब इसके अगर क्लासेस अगर आप देखें, क्लासेस वैसे आपको पढ़नी नहीं है। मेंबर एक एस्टेरियास अलग क्लास में आता है, ओफ्यूरा अलग क्लास में आता है, इकाइनस, कुकुमेरिया और Antedon. Starfish, brittle star, sea urchin, Echinus most important है, सी कुकुम्बर, कुकुमेरिया, ओरिकुलेरिया इसका लार्वा होता है, एंटीडोन, डोलियोलेरिया इसका लार्वा होता है, इकाइनोप्लूटिस इकाइनस का, ओफियोप्लूटिस ओफ्यूरा का और एस्टेरियास का बाइपिनेरिया लार्वा। याद नहीं करवाने से पर चलो आपको बता दिए। नेक्स्ट फाइनली अपने पहुंचे हैं Hemichordata, last invertebrate phyla. Open system of circulate, open circulatory system होता है। कुछ एनसीईआरटी के अंदर गलत लिखा हुआ है, बंद एंड क्लोज जो लिखा हुआ है वो सही कर लेना। इसके अंदर इसका जो लार्वा दिया हुआ है वो लार्वा आपकी एनसीईआरटी मेंशन करती है। कहाँ गया भाई larva, larva larva larva, Tornaria larva, ये रहा। अब वो सर कहाँ गया, ये रहा। एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है, एनसीईआरटी में भी मेंशन किया हुआ है। हिंदी इंग्लिश की एनसीईआरटी अच्छे से देख लें। Tornaria larva new updated NCERT के अंदर दिया हुआ है, मेंशन है। यहाँ पे कहीं पे मेंशन है, इधर देखिए, phylum consist of a small group of worm like marine animals, organ system level of body organisation, bilaterally symmetrical, triploblastic, coelomate animals होते हैं। Body cylindrical and compose of anterior proboscis, collar and trunk. ठीक है, सर्कुलेटरी सिस्टम ओपन टाइप होता है, बिल्कुल सही है। Respiration takes place through gills, बिल्कुल सही है। एक्सक्रीटरी सिस्टम प्रोबोसिस ग्लैंड होती है, sexes are separate, fertilization external, development indirect, और via tornaria larva updated NCERT में लिखा हुआ मिल जाएगा, टोनेरिया लार्वा दिया हुआ है। हिंदी मीडियम एनसीईआरटी के अंदर अच्छे से जाकर के देख लेना, आपको लिखा हुआ मिल जाएगा।
फिर से बोल रहा हूं, एनसीईआरटी में मेंशन है ये, गड़बड़ मत करना, और पूछा हुआ है नीट एग्जाम के अंदर। अब आ जाओ बात करते हैं इस पैराग्राफ की, जहां से इस साल 101% क्वेश्चन आने के चांसेस है। स्टोमोकॉर्ड पे क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा। Buccal diverticulum, hemichordate have a rudimentary structure को in the collar region called stomochord, a structure similar to notochord, that's why इनको उठा करके रखा गया था कॉर्डेट्स के अंदर। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है ये लाइन, यहां से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन, ध्यान रखना। नेक्स्ट, <clears throat> इसके बाद आ जाइए जी, जनरल पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। इसका मेंबर अगर देखें, इसके अंदर प्रोबोसिस होता है, कॉलर जिसमें स्टोमोकॉर्ड मैंने यहाँ पे रिप्रेजेंट किया है, ये पूरे इसके ट्रंक को रिप्रेजेंट कर रहा है। मिड में आपको गिल्स देखने को मिलते हैं, ये जेनाइटल विंग्स इसके अंदर होते हैं, हेपेटिक सीकी, और ये पूरा कंप्लीट बैलेनोग्लोसस आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। नेक्स्ट, अब आ जाइए, इसके बाद अपने आते हैं कोडेटा पे। <clears throat> कोडेटा की अगर बात की जाए तो कोडेटा के जो मेंबर्स हैं, कोडेटा, कोडेटा के अंदर अगर स्कल प्रेजेंट है, क्रेनी एक एब्सेंट है, एक्रेनिएटा प्रेजेंट है, क्रेनिएटा। इसमें प्रोटोकोडेट आते हैं जिनमें यूरोकोडेटा एंड सिफेलोकोडेटा। टेल में आपको नोटोकॉर्ड मिलती है, यहाँ पर नोटोकॉर्ड परसिस्ट रहती है, हेड टू टेल सिफेलोकोडेटा। इधर क्रेनिएटा के अंदर आगे अगर आप देखें तो इनकी इन क्रेनिएटा में यूकोडेटा, यूकोडेटा, वर्टिब्रेटा, वर्टिब्रेटा में ग्नेथोस्टोमेटा और एग्नेथा, ग्नेथोस्टोमेटा जिनके अंदर एग्नेथा जिसके अंदर आपको जो है जॉज देखने को नहीं मिलते हैं, एग्नेथा जोलेस जो आपको देखने को मिलते हैं वो साइक्लोस्टोमेटा के अंदर आते हैं। एग्नेथा और ग्नेथोस्टोमेटा जिनके अंदर आपको ग्नेथोस्टोमेटा के अंदर bears fins and bears limbs. देखो भाई सीधी सी बात है, ऐसे जो जोलेस स्पीशीज होती हैं, जोलेस जो होते हैं वो किस में आते हैं, एग्नेथा के अंदर आते हैं, और ग्नेथोस्टोमेटा जिनके अंदर जॉज प्रेजेंट होते हैं। अब ग्नेथोस्टोमेटा को आगे फिर फर्दर आगे डिवाइड किया गया दो क्लासेस के, दो अलग अलग क्लासेस में, on the basis of fins और ऑन द बेसिस ऑफ मतलब four limbs modified in the fins and four limbs modified in the limbs. Limbs में अगर मॉडिफाइड हो गए तो आपको टेट्रापोडा कंडीशन देखने को मिलेगी, और फिन्स में मॉडिफाइड हो गए जिनमें जो लिम्स होते हैं वो फिन्स में अगर मॉडिफाइड हो गए तो पाइसिस के अंदर कॉन्डिकथीज एंड ऑस्टिकथीज। इसमें टेट्रापोडा में amphibian, reptiles, birds and mammals आपको देखने को मिलते हैं, जो टेट्रापोडा के अंदर आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट अब आ जाइए इसके बाद <clears throat> जो कंडीशन आपको अच्छे से समझनी है क्या है कोडेटा के अंदर। देखो मैं इसको थोड़ा सा आपका और ज़्यादा स्पेसिफिक जल्दी कंप्लीट हो इस वजह से ये है आपका फाइलम कोडेटा। अब आ जाते हैं अपने निचोड़ पे, ठीक है। कोडेटा के अंदर जनरल जो टेबल आपको दिया उस टेबल के according chordates and non chordates के इन दोनों में आपस में डिफरेंसेस क्या हैं। नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होती है सिर्फ और सिर्फ एम्ब्रियोनिक स्टेज में आपको देखने को मिलेगी। कुछ मेंबर्स जो होते हैं जिनमें परसिस्ट रहती है, बाद में मॉडिफाइड हो जाती है, मतलब वर्टिब्रल कॉलम में कन्वर्ट हो जाती है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम यहाँ पे डोर्सल साइड में प्रेजेंट होता है, होलो होता है और सिंगल होता है। वहाँ वेंट्रल साइड में होगा डबल वेंट्रल और सॉलिड नर्व कॉर्ड देखने को मिलती है। फेरिंजियल गिल स्लिट प्रेजेंट होती है या एब्सेंट होते हैं। वेंट्रलाइज हार्ट है, dorsal heart if present. Post anal tail present होती है, यहाँ पे क्या होती है, एब्सेंट होती है। इसमें notochord converts in the vertebral column, vertebral column. कुछ एक मेंबर्स ऐसे होते हैं जिनमें वर्टिब्रल कॉलम के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। That's why all vertebrate are chordate but all chordate are not vertebrate, क्योंकि कुछ इसके मेंबर ऐसे होते हैं जिसमें नोटोकॉर्ड स्टिल परसिस्ट रहती है throughout of life, like in, uh, cephalochordata, ठीक है। नेक्स्ट प्रोटोकॉर्डेट में क्या क्या आते हैं आपके, यूरोकॉर्डेटा, यूरोकॉर्डेटा ट्यूनिकेटा जिसको बोलते हैं, सिफेलोकॉर्डेटा और वर्टिब्रेटा। इसमें notochord persist only in the larval tail, इसमें परसिस्ट थ्रू आउट ऑफ लाइफ। ये इनकी body covered by a test, test जिसको सेलुलोज का बना हुआ एक कवरिंग होती है जिसको ट्यूनिसिन बोलते हैं, इसी वजह से इसको ट्यूनिकेटा बोला था। एक्सक्लूसिवली मेराइन होते हैं, ये भी एक्सक्लूसिवली मेराइन होते हैं। Open type of circulatory system, close type of circulatory system, fish like body, sexes are separate. Branchiostoma, amphioxus, lancelet, hermaphrodite condition होती है, एसिडिया, सेल्पा और डोलियोलम। उर्वशी डोसा, उर Salpa, Doliolum, Ascidia, Urochordata. C amla branch, C amla branch, lancelet, Cephalochordata, amphioxus, lancelet, Branchiostoma, C amla branch, ठीक है। नेक्स्ट वर्टिब्रेटा के अंदर नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होती है एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर, notochord replace by the vertebral column, ventral muscular heart इनमें मिलता है, किडनीज फॉर एक्सक्रीशन और पेयर अपेंडिजेस इनके अंदर देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट अब आ जाइए इसके बाद जो अपने डिस्कस करते हैं साइक्लोस्टोमेटा, जो इसका मेंबर साइक्लोस्टोमेटा के अंदर ये जो क्लास आपको देखने को मिल रही है इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देख लें। साइक्लोस्टोमेटा को अच्छे से देख लें।
हर साल यहाँ से क्वेश्चन आता ही है। एक्टोपैरासाइट होते हैं, elongated body without scales and pairs fin, six to fifteen pair gill slits मिलते हैं। Sucking sucking and circular mouth होता है बिना जॉज के, कार्टिलेजिनस क्रेनियम होता है और वर्टिब्रल कॉलम भी इनका कार्टिलेजिनस होता है। क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम मिलेगा। Marine but migrate to for spawning in the fresh water. After spawning they die and the larva after metamorphosis return to the ocean. दोबारा ओशन के अंदर आते हैं। इनके अंदर एनाड्रोमस कंडीशन होती है। कैसा, कैसी कंडीशन? एनाड्रोमस। ये सॉरी फ्रेश वाटर में जाते हैं ना, फ्रेश वाटर में जाएंगे तो एनाड्रोमस होगा, फ्रेश वाटर में जाएंगे तो एनाड्रोमस। और अगर मेराइन में हो और फ्रेश में जाए तो एनाड्रोमस, फ्रेश में हो और मेरीन हैबिटेट में जाते हैं तो उसको बोलते हैं कैटाड्रोमस। कैटाड्रोमस मतलब कटने के लिए चला गया, पानी अगर सॉल्टी होगा मतलब कटने के लिए चला गया, ठीक है। पेट्रोमाइजोन जॉलेस फिश आपको सबसे पहले जो ऑर्डोविशन ईरा, ऑर्डोविशन के अंदर पीरियड के अंदर देखने को मिली थी। Cambrian, Ordovician, Silurian, Devonian, Carboniferous and Permian, ये जो आपको देखने को मिलता है। कार्बोनिफेरस के अंदर पेंसिल्वेनियन एंड मिसिसिपियन दो आते हैं, मिसिसिपियंस एंड पेंसिल्वेनियन। मेरा कंसर्न ऑर्डोविशन है जिसमें फर्स्ट जोलेस फिश देखने को मिली थी। डेवोनियन के अंदर फिर कॉन्ड्रिकथिस आया था और आपका जो सॉरी सिलूरियन के अंदर कॉन्ड्रिकथिस और डेवोनियन के अंदर फिश फ्लरिश हुई थी, वो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। आपसे कोई पूछे age of fish is Devonian, आप आंसर देते हैं। तो cartilaginous fish first jawless fish Ordovician, cartilaginous fish Silurian और बोनी फिश डेवोनियन। और डेवोनियन के अंदर डाइवर्सिफाइड हुई थी, एज ऑफ फिशेस डेवोनियन को बोला जाता है। मिक्साइन क्या आ जाएगा? हैगफिश। आपने बोला कि ये क्यों बताया, क्योंकि पेट्रोमाइजोन याद रखना है आपको। नेक्स्ट इधर अब आपको समझ में आना चाहिए कॉन्ड्रिकथिस एंड ऑस्टिकथिस, इन दोनों के डिफरेंसेस क्विक बता रहा हूं। कॉन्ड्रिकथिस के अंदर in marine and streamline body predaceous होती है, कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन होता है, यहाँ बोनी एंडोस्केलेटन देखने को मिलेगा। Marine and fresh water streamline इनकी बॉडी होती है। Notochord persistent throughout of life, इनके अंदर वेंट्रल माउथ होता है, इनमें टर्मिनल माउथ आपको देखने को मिलेगा। वेंट्रल माउथ मतलब नीचे की तरफ आपको माउथ देखने को मिलेगा, फिश के अंदर माउथ यहाँ पर इधर नीचे की तरफ आपको देखने को मिलता है वेंट्रल साइड के अंदर। और टर्मिनल माउथ जो आप छोटी क्लासेस के अंदर फिश बनाते थे ना, यहाँ पर ये टर्मिनल माउथ वाली फिश होती है, यहाँ पे चांद बनाते थे जिसको ओपरकुलम बोलते हैं, ये इसकी आई होती है, ठीक है। और इधर अगर आप देखेंगे इधर डायरेक्टली आपको गिल्स देखने को मिलते हैं, ओपरकुलम से कवर्ड नहीं रहते हैं। और इनमें जो टीथ होते हैं बैकवर्डली डायरेक्टेड होती है। Gill slits without operculum, gill slits without operculum, powerful jaws होते हैं। इनमें फोर पेयर ऑफ गिल्स मिलती है कवर्ड विद ओपरकुलम, ओपरकुलम से कवर रहते हैं। इनमें प्लेकोइड स्केल्स होते हैं, इनमें साइक्लोइड और टीनोइड स्केल्स आपको देखने को मिलेंगे। Placoid scale प्लेकॉइड स्केल्स बैकवर्डली डायरेक्ट हो, डायरेक्टेड होकर के टिथ की फॉर्मेशन करते हैं। एयर ब्लैडर नहीं होता, इस वजह से कॉन्टिन्यूशन के अंदर इनको स्विम करना पड़ता है, तैरना पड़ता है, और ये स्टैक कर सकती है क्योंकि इनके अंदर एयर ब्लैडर प्रेजेंट होता है, बायोन्सी इनके पास में ऑलरेडी मिलती है, कॉन्टिन्यूशन के अंदर तैरना नहीं पड़ता। पोइकिलोथर्म कोल्ड ब्लड, ये भी कोल्ड ब्लडेड है। टू चैम्बर हार्ट आपको देखने को मिलता है और इधर भी two chamber heart venous heart आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। सेक्सेस आर सेपरेट, मेल और फीमेल दोनों अलग-अलग होते हैं। मेल के अंदर पेल्विक, अ, फिन्स पे आपको क्लेस्पर देखने को मिलता है जो कॉपुलेटरी स्ट्रक्चर होती है, और फर्टिलाइजेशन इंटरनल होगा और विविपेरस कंडीशन होगी। यहाँ पे जो कंडीशन आपको देखने को मिलेगी ओविपेरस कंडीशन होगी, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन ओविपेरस कंडीशन देखने को मिलेगी। डेवलपमेंट डायरेक्ट होता है, इधर, अ, डेवलपमेंट डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, वैसे डायरेक्ट आपको डेवलपमेंट दोनों में डेवलपमेंट डायरेक्ट मिलेगा, इसमें विविपेरस कंडीशन मिलती है। एग्जाम्पल क्या क्या है? डॉग फिश, स्कोलियोडॉन, प्रिस्टिस, आरा मछली, कार्केंड्रोन, कार्केंड्रोन, शार्क, ट्राइगोन, स्टिंगरे और टॉर्पीडो आपको देखने को मिलती है, इलेक्ट्रिक रे फिश जिसको बोलते हैं, जिसमें इलेक्ट्रिक ऑर्गन मिलते हैं। मैरीन हैबिटेट के अंदर Exocoetus, flying fox, hippocampus, sea horse, fresh water में लेबियो रोहू और कतला कतला, क्लेरियस, और एक्वेरियम के अंदर बेटा फाइ-, फाइटिंग फिश और टेराफिलम एंजल फिश जिसको अपने बोलते हैं, ठीक है। ध्यान रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से हर एक पॉइंट आपको क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए regarding to the Chondrichthyes and Osteichthyes. अब आ जाइए Tetrapoda, Amphibia, Reptilia, birds and Mammalia. Amphibia के अंदर, अ, जनरल एम्फीबिया की अगर बात की जाए तो आपको, अ, they live in the, they live in the aquatic, aquatic habitat, terrestrial and aquatic habitat में मिलते हैं। और, अ, body had, had a trunk, some have tail, moist skin without scale with two pair of limbs. Tympanum present होते हैं, वो ईयर को रिप्रेजेंट करते हैं। थ्री चैम्बर्ड हार्ट देखने को मिलता है। रेप्टिलिया के अंदर भी थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है, एक्सेप्शनली क्रोकोडाइल में फोर चैम्बर हार्ट होता है, एलिगेटर में फोर चैम्बर हार्ट होता है। टिम्पेनम यहीं यहाँ पे ईयर को रिप्रेजेंट करते हैं, यहाँ पे टिम्पेनम रिप्रेजेंट्स ईयर, यहाँ पे एक्सटर्नल पिन्ना आपको देखने को मिलेगा। इनके अंदर ड्राई एंड कॉर्निफाइड स्किल होती है, एपिडर्मल स्केल्स एंड स्क्यूट्स की फॉर्मेशन हो जाती है। स्नेक एंड लिजर्ड अपनी स्किन कास्ट, स्किन को, अ, निकालते हैं as an skin cast. Limb two pairs होते हैं, क्राउलिंग, अ, मोड ऑफ लोकोमोशन इनके अंदर देखने को मिलता है। अगर लिम्ब प्रेजेंट है तो दो पेयर होंगे। इधर बर्ड्स में फेदर्स एंड बीक आपको देखने को मिलती है। Four limbs are modified into wings. Dry skin without glands, oil gland इनके अंदर base of the tail present होती है जिसको प्रिन ग्लैंड बोलते हैं। Hind limb scales, uh, have scales and modified into walking, swimming, clasping and branches. Long and hollow and pneumatic bones मिलती हैं जिनकी वजह से इजीली एयर के अंदर अपने को हल्का कर करके उड़ पाते हैं। Next, presence of mammary gland is a characteristics of Mammalia. Milk producing gland होती है, स्किन पे हेयर प्रेजेंट होते हैं, two pair of limb running, climbing, burrowing, swimming, walking and flying के लिए इंपॉर्टेंट है, मतलब वर्क में हेल्प करते हैं। फोर चैम्बर हार्ट यहाँ देखने को मिलेगा, फोर चैम्बर हार्ट देखने को मिलेगा।
होम्योथर्मस कंडीशन में देखने को मिलती है और इससे पहले वालों में आपको पोइकिलोथर्म कंडीशन देखने को मिल रही थी। एम्फीबिया की अगर बात की जाए, पोइकिलोथर्म में, पोइकिलोथर्म में homeothermous, homeothermous, alimentary canal present होती है, यूरिनरी एंड रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट तीनों एक साथ ओपन होते हैं कोलोइका के अंदर, जो बाहर की तरफ ओपन होता है। रेस्पिरेटरी ऑर्गन गिल्स के थ्रू, लंग्स एंड स्किन के through, sexes are separate, external fertilization, oviparous condition with indirect development, tadpole larva आप पढ़ते हैं। Well develop alimentary canal, respiration by lungs होता है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन, ओवीपेरस और डेवलपमेंट डायरेक्ट इनके अंदर देखने को मिलता है। यूरिक एसिड सिक्रीट करते हैं ये as an excretory matter. Digestive tract additional chamber होते हैं जिसको क्रॉप एंड गिजर्ड इंपॉर्टेंट है। Double respiration air sac present होते हैं लंग्स के अंदर, इंपॉर्टेंट है, जो इनको एडेप्टेशन है इनके उड़ने के लिए। नेक्स्ट इंटरनल फर्टिलाइजेशन मिलता है, ओविपेरस कंडीशन डेवलपमेंट डायरेक्ट होता है। Homeothermous condition well adapt to and alimentary canal, dentition heterodont, thecodont and diphyodont. Types of teeth देखने को मिलते हैं, ह्यूमन बीइंग के ही बता दिए हैं आपको। Respiration in by lungs, sexes are separate, internal fertilization, viviparous condition, Echidna and platypus, ये दोनों आपको जिनके अंदर ओविपेरस एंड ओविपेरस कंडीशन देखने को मिलती है। क्लियर? नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये ध्यान रख लेना, विविपेरस कंडीशन है सभी में except Echidna, Echidna spiny ant eater और डकबिल प्लेटिपस, इन दोनों के अंदर। ऑर्निथोरिंकस आपकी एनसीईआरटी ने एग्जांपल दिया हुआ है, फर्स्ट फर्स्ट एग्जांपल ही दिया हुआ है। नेक्स्ट, अब इन मेंबर्स के एग्जाम्पल आप अच्छे से देख लें। यहां से लास्ट थ्री नीट एग्जाम के अंदर क्वेश्चन है, ये ध्यान रख लेना। ये दिख रहा है आपको, पहले उसी को रिमार्क करता हूं। Aptenodytes penguin, Struthio ostrich, Columba pigeon, Corvus crow, Psittacula तोता, Pavo peacock, Gallus fowl, Bubo owl, Neophron, इस पे वल्चर पे क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा जा चुका है। अब इधर आ जाइए, ये Chelone turtle, testudo tortoise, chameleon tree lizard, Calotes garden lizard, crocodile Crocodylus crocodile, alligator, Hemidactylus wall lizard. Poisonous snake है Naja naja cobra, Bungarus krait, Vipera viper और पाइथन नॉन पॉइजनस स्नैक की कैटेगरी के अंदर आता है। एम्फीबिया के example Bufo toad, Rana frog, Hyla tree frog, Salamandra salamander, इसका लार्वा एक्सोलोटल लार्वा होता है। इक्थियोफिश अगर आप देखें, इक्थियोफिश जो फिश नहीं है, लिम्बलेस एम्फीबिया होता है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। इधर आ जाइए, एक्सोलोटल लार्वा आपको देखने को मिलता है, इंपॉर्टेंट है। एक्सोलोटल लार्वा अगर आप सिफेलोकोर्डेटा के अंदर जाते हैं तो उसकी साइक्लोसोमेटा सिफेलोकोर्डेटा में अब जब जा, आप जाते हैं तो लेंसलेट और इधर आपका पेट्रोमाइजोन। मेनली क्या होता है, जो एक्सोलोटल लार्वा वो सैलामेंडर के जैसा दिखता है एक्चुअल में।
पढ़ लें बेटा, ज़्यादा बेटर है। इधर Ornithorhynchus, Macropus, Pteropus, Camelus, Macaca, Macaca monkey, Rattus rat, Canis, Canis dog, Felis cat, Elephas elephant, Equus horse, Delphinus common dolphin, Balaenoptera blue whale और Panthera tigris, Panthera tiger and Panthera leo lion. Clear? ये सारे एग्जाम्पल आपकी एनसीईआरटी देती है और उसके बाद लिखती है पोइकिलोथर्म और होम्योथर्म क्या है। ये तो मैंने जनरल बता दिया। एनिमल जो अपनी कैपेसिटी नहीं होती है रेगुलेट करने का बॉडी टेम्परेचर, और जिनमें कैपेसिटी होती है वो वार्म ब्लडेड एनिमल की कैटेगरी के अंदर आते हैं और पहले वाले कोल्ड ब्लडेड एनिमल की कैटेगरी के अंदर आते हैं। तो ये था आपका चैप्टर नंबर फोर, जिसको बहुत शॉर्ट के अंदर मैंने इसको कंप्लीट करने की कोशिश की है। कुछ एक पॉइंट एनसीईआरटी के अंदर मैं रिमार्क करवा रहा हूँ, अच्छे से आप देख लें जो आपकी एनसीईआरटी में मेंशन किए हुए हैं, ठीक है। और पेट्रोमाइजोन का जो लार्वा होता है वो एमोसिट लार्वा होता है, इसका एक्सोलोटल लार्वा होता है सैलामेंडर का। कार्टिलेजिनस फिश एंड बोनी फिशेस के बीच में मैंने आपको ये डिफरेंसेस ऑलरेडी बता दिए हैं। जनरल पॉइंट मैं आपको हमसे ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ ये सारे। फ्रॉग के बारे में भी अपने जनरल पॉइंट सारे डिस्कस कर चुके हैं। टिम्पेनम प्रेजेंट होता है, डोर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड होता है, कोलोइका किससे रिप्रेजेंट होता है, वेबपेट प्रेजेंट होते हैं, स्किन पे स्केल एब्सेंट होते हैं। ये सारे पॉइंट अपने डिस्कस कर चुके हैं ना। और यहाँ पे आपको क्रॉप एंड गिजर देखने को मिलेगा, एडिशनल चैम्बर होते हैं, इस पे बेस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, न्यूमेटिक बोन इनके अंदर देखने को मिलते हैं जो इनको हल्का रखती है। तो ये था आपका चैप्टर नंबर फोर, जो अपनों ने पूरा अच्छे से एक एक चीज़ देखी है, Animal Kingdom, ठीक है। और अब इसके बाद में नेक्स्ट चैप्टर आपका सेकंड यूनिट जो इसकी है structural organisation in plants and animals, वो अपने स्टार्ट करेंगे आफ्टर थ्री टू फोर मिनट्स। अभी कितने हुए हैं, सेवन फिफ्टी टू हुए हैं। उसके बाद में फिफ्थ नंबर चैप्टर अपने स्टार्ट करेंगे आफ्टर थ्री टू फोर मिनट्स। तो बने रहें आप।
सुने आप सभी। आपका नेक्स्ट यूनिट है structural organisation in plants and animals. इसके अंदर थ्री चैप्टर्स हैं। फर्स्ट आपको दिया हुआ है morphology in flowering plants, second आपको दिया हुआ है anatomy in flowering plants and third दिया हुआ है structural organisation in animals chapter number seven. Most important है, इस यूनिट से अच्छे खासे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मॉर्फोलॉजी के अंदर कुछ फैमिलीज ऐड हुई हैं जिनमें मालवेसी है, कंपोजिटी फैमिली है, आपका क्रूसीफेरी ब्रेसिकेसी फैमिली है, पोएसी ग्रेमिनी फैमिली है और एक फैबेसी जो ऑलरेडी पहले आपके सिलेबस में थी वो दी है। उन सभी फैमिलीज़ को अपने इन डिटेल अच्छे से लेकर के चलेंगे, एक एक पॉइंट अपने एक्सप्लेन करते हुए चलेंगे, आपको समझना है इन सभी को। और मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है आपको बता देता हूँ कि इस यूनिट के अंदर जनरल पॉइंट पढ़ते पढ़ते सारे क्वेश्चंस इस यूनिट से एग्जाम्पल बेस्ड क्वेश्चन बहुत अच्छे से पूछे जाते हैं। कहोगे आपको सर कौन से चैप्टर से, मॉर्फोलॉजी इन फ्लावरिंग प्लांट से। जो मॉर्फोलॉजी इन फ्लावरिंग प्लांट्स के अंदर जितने भी आपने देखा होगा क्लासिफिकेशन के बेसिस से, जिसमें कुछ रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स को देख करके आप क्लासीफाई कर रहे थे, उन रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स को जब देखा गया और उनमें जो चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं उनको साइंटिफिक टर्म और साइंटिफिक डेफिनेशंस के थ्रू एक्सप्लेन किया जाता है। वही पूरा मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स, मतलब जो भी मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स है उनको साइंटिफिक टर्म और साइंटिफिक डेफिनेशन के थ्रू एक्सप्लेन किया जाता है। वो सारे पॉइंट्स अपने वन बाय वन अच्छे से समझने वाले हैं, ठीक है।
तो ध्यान रखना, आ, सारी चीज़ें आपको अच्छे से पढ़नी है। मॉर्फोलॉजी इन फ्लावरिंग प्लांट्स के अंदर ये थ्री चैप्टर्स के बाद में सबसे पहले आपको एक लेडी साइंटिस्ट दी हुई है और उन लेडी साइंटिस्ट के बारे में आप अच्छे से पढ़ें। जो लेडी साइंटिस्ट हैं वो क्या है आपकी कैथरीन इसाव। कैथरीन इसाव के बारे में जनरल पॉइंट्स आपको सारे पढ़ने हैं, बट इस, ये कैथरीन इसाव जो आपको दी हुई है ये देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो इस साल क्वेश्चन आ सकता है, साइंटिस्ट बेस्ड अगर क्वेश्चन पूछा गया और यहाँ से क्वेश्चन आने के चांसेस है कर्ली टॉप वायरस पे। ध्यान से देखें, the curly top virus spread through the plant via a food conducting phloem tissue. और कैथरीन इसाव जो है इन्होंने दो जो अपनी बुक लिखी थी the anatomy of the seed plant, the anatomy of the seed plant by Catherine Esau in 1960, most important है, ध्यान रखना। इनको बोला जाता है encyclopedia, Webster of the plant biology encyclopedia इनको बोला जाता था कैथरीन इसाव को, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कर्ली टॉप वायरस, आधे से ज्यादा जनता को तो पता ही नहीं है कि यहाँ पे कर्ली टॉप वायरस दिया हुआ है एनसीईआरटी के अंदर, जो स्प्रेड होता है थ्रू फ्लोएम टिश्यू, जिसका इन्होंने खास एक्सप्लेन किया था और टिश्यूज की डिस्कवरी की थी। प्लांट एनाटॉमी फर्स्ट जो इनकी बुक आई थी वो पब्लिश हुई थी इन 1954। सेकंड जो आई थी the anatomy of the seed plant, जिनके लिए जानी जाती हैं इन 1960, Webster of the plant biology encyclopedia से इनको बोला जाता था। ठीक है, Catherine Esau died in the year of 1995। Peter Raven, director of the anatomy and morphology, Missouri Botanical Garden, remember that the she absolutely dominated in the field of the plant biology even in age of 99. निन्यानवे साल की उम्र में भी ये बायोलॉजी के फील्ड में बहुत एक्टिव थी, ये बताया गया है। अच्छे से देख लें कैथरीन इसाव के बारे में, तो लेडी साइंटिस्ट 1898 से 1997 तक ये रही थी और इनको बोला जाता है Webster of the plant biology. Important है, यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, सारे पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए हैं। नेक्स्ट, ये वही यूनिट है जिस यूनिट के पहले आपको बिल्कुल मिड में जो हम पढ़ते ही नहीं है, बार बार सबसे फर्स्ट डे मैं आपको बताता हूं कि रिडक्शनिस्ट बायोलॉजी पढ़ लो भाई, रिडक्शनिस्ट बायोलॉजी पढ़ लो। रिडक्शनिस्ट बायोलॉजी यहाँ पर आपको दिया हुआ है पर हम अच्छे से पढ़ते नहीं हैं। Physiochemical approach to understand the living things is known as reductionist biology, जो टर्म यूज की जाती है, जो यहाँ पे आपको दी हुई है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस यूनिट के फर्स्ट पेज पे आपको मेंशन किया हुआ है। अब आ जाइए morphology in flowering plant chapter के बारे में जनरल इंट्रोडक्शन मैं आपको दे देता हूं। मॉर्फोलॉजी इन फ्लावरिंग प्लांट्स के अंदर जो आपको पढ़ना है, देखो भाई किंगडम प्लांटी आप पढ़ चुके हो, ठीक है, उसके डिफरेंट डिफरेंट डिवीजन आप पढ़ चुके हो, Thallophyta, Bryophyta, Pteridophyta, Gymnosperm and angiosperm आप पढ़ चुके हो। एंजियोस्पर्म के अंदर अलग अलग क्लासेस मोनोकोटिलिडोन एंड डाइकोटिलिडोन, इनके बारे में जनरल पॉइंट अपने पढ़ चुके हैं, जनरल इंफॉर्मेशन। फिर उसके बाद उसके अंदर जो फैमिलीज दी हुई हैं, ये फैमिलीज आपके सिलेबस में हैं और इन फैमिलीज के बिहाफ पे आप क्या फ्लोरल फॉर्मूला देख करके फैमिली बता सकते हो क्या मोनोकोट है या डाइकोट है? यस, फ्लोरल फॉर्मूला देख करके एक सेकंड में आप बता सकते हो कि मोनोकोट है डाइकोट है। Why? Because of the member in a floral whorl. चार या पांच है तो डाइकोट होगा भाई, और अगर तीन के, अ, मल्टीप्लिकेशन में है या तीन से कम है, तीन से कम है, तीन के मल्टीप्लिकेशन मतलब तीन है या तीन से कम है तो ये क्या होगा, मोनोकोट। और चार या पांच आपको देखने को मिल रहे हैं इसके मेंबर, कोई भी एक मेंबर, तो क्या होगा ये डाइकोट। फ्लोरल फॉर्मूला देख करके आप बता सकते हो कि ये डाइकोट प्लांट है या फिर मोनोकोट प्लांट है। बहुत बढ़िया, इधर अच्छे से पढ़ लें बेटा, मैं फिर से बोल रहा हूं, दोबारा मुझे आपस में आप बात करते हुए नहीं दिखेंगे बेटा सभी स्टूडेंट्स, ठीक है। इधर नेक्स्ट, उसके अलावा आप देखें ये फ्लावर, ये फ्लावर आपको एक दिखाया हुआ है, ये फ्लावर जिस फ्लोरल एक्सेस पे प्रेजेंट, देखो फ्लावर इसका ये जो स्टॉक होता है उसको बोलते हैं पेडिसल। ये फ्लावर जिस फ्लोरल एक्सेस पे आपको देखने को मिलेगा, अगर इस फ्लावर की मैं बात करता हूँ, ये फ्लावर अगर यहाँ से निकालते हैं बाहर, ये फ्लावर आपको देखने को मिल रहा है, इस फ्लावर को अगर मैं खींचता हूँ ऐसे दिख रहा है आपको, ये वही है जो यहाँ पे बनाया हुआ है, ये एक आपको वही देखने को मिल रहा है जो वहां बनाया हुआ है, समझ में आई बात। तो ये फ्लावर जो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, इस फ्लावर को आप अच्छे से देखें, ये फ्लावर की जो स्टॉक होती है उसको पेडिसल, और नंबर ऑफ फ्लावर जिसपे प्रेजेंट होते हैं जिसको इन्फ्लोरेसेंस आप बोलते हैं उसको बोलते हैं पेडेंकल। तो what is pedicel, what is peduncle अच्छे से पता होना चाहिए। Stalk of flower is known as a pedicel and inflorescence जिस फ्लोरल एक्सिस पे आपके फ्लावर लगे होते हैं उसको बोलते हैं पेडेंकल, ठीक है। इसको बोलते हैं पुष्पवृंत, इसको बोलते हैं पुष्पावली वृंत। ये क्या बोलते हैं, पुष्पवृंत, इसको बोलते हैं पुष्पावली वृंत, ध्यान रख लेना अच्छे से, इंपॉर्टेंट पॉइंट ये सारे मैंने आपको बता दिए हैं। ये फीमेल एंड मेल दोनों बाइसेक्सुअल कंडीशन, ये किसको डिफाइन करता है, बाइसेक्सुअल कंडीशन। ये आपको देखने को मिलता है एक्टिनोमॉर्फिक, काली चरण आ गया, calyx, corolla, androecium and gynoecium. अगर इन दोनों को डिफरेंशिएट नहीं कर पाओ तो पेरियंथ बोलेंगे, एंड्रोशियम एंड गाइनोशियम, पेरियंथ जिसको अपने बोलते हैं परिदल पुंज, टेपल बोला जाता है, परिदल पुंज जिसको बोला जाता है। क्लियर। नेक्स्ट, अब आ जाओ इसके बाद वन बाय वन अपने आगे प्रोसीड करते हैं पूरी मॉर्फोलॉजी के अंदर। मॉर्फोलॉजी के अंदर अपने को क्या-क्या पढ़ना है, पढ़ना है, अ, the root, regions of root, modification of root, stem, modification of stem, venation in leaf, types of leaf, phyllotaxy and modification of leaf, inflorescence, flower के बारे में पढ़ना है, पार्ट ऑफ फ्लावर जिसमें calyx, corolla, androecium and gynoecium और इन सभी के मॉडिफिकेशन, फ्रूट पढ़ना है, सीड पढ़ना है, कुछ टेक्निकल टर्म पढ़नी है एंड फैमिलीज जिसमें पुरानी एनसीईआरटी के अंदर फैबेसी, सोलेनेसी एंड लिलिएसी दी है, जिसमें से फैबेसी आपके सिलेबस में है, रेस्ट ऑफ अपने एक साथ पढ़ने वाले हैं अभी। क्लियर, अच्छे से देख लें, फिर से मैं बोल रहा हूं सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाने चाहिए इसके बारे में। अब आ जाइए क्या डिफाइन किया हुआ है प्लांट्स के अंदर रूट एंड शूट सिस्टम। जो एक सीड होता है, सीड जब जर्मिनेट होता है तो अपर साइड में रूट शूट सिस्टम और लोअर साइड में रूट सिस्टम को रिप्रेजेंट करता है। रूट एंड शूट के अंदर आपको क्या क्या देखने को मिलेगा? अगर मैं बात करता हूं रूट की, तो रूट के अंदर रूट जो होती है वो positively geotropic, positively gravitropic, hydrotropic and negatively phototropic होती है। Arise from the radicle part of the embryo, embryo के रेडिकल से अराइज होती है, जिसमें दो कंडीशन मिलेगी, एक टैप रूट मिलेगी और एक आपको एक आपको फाइब्रस रूट मिलेगी। Tap root and fibrous root ये दोनों टाइप हैं रूट के। टैप रूट डाइकोटिलिडोन्स का कैरेक्टरिस्टिक्स होता है और फाइब्रस रूट मोनोकोटिलिडोन्स का कैरेक्टरिस्टिक्स होता है। फाइब्रस रूट में प्राइमरी रूट होती है जो रिड्यूस हो जाती है, after that base of stem से, बेस ऑफ स्टेम से नंबर ऑफ रूट्स एक साथ अराइज होती है। Primary root is short lived and reduce, और after that the number of roots, number of fibrous are arise from the base of the stem. ये आपको एग्जांपल देखने को मिलता है wheat, grasses, maize, sugar cane, most of monocots. Dicot के अंदर आपका अगर कंडीशन देखें तो मस्टर्ड आपको दिया हुआ है, अदर डाइकोटिलिडोन्स भी सारे इसी के अंदर आएंगे। क्लियर? नेक्स्ट, एडवेंटिशियस रूट जो रेडिकल से ना बनकर किसी अदर पार्ट से बनती हैं, अदर देन रेडिकल, चाहे स्टेम हो, रूट हो, लीफ हो, इंटरनोड हो। डाइकोट एंड डाइकोट का एग्जांपल जैसे बनियन ट्री के अंदर आपको देखने को मिलती है पिलर रूट, शर्व्स, मॉन्स्टेरा, और इधर मोनोकोट के अंदर ग्रासेस आपको देखने को मिलती है। क्लियर? जिनमें एडवेंटिशियस रूट आपको देखने को मिलेगा इंटरनोड से। रूट के फंक्शन क्या क्या है? रूट के फंक्शन है absorption of water and mineral, proper anchorage of the different part of the plant, store store reserve food material and photosynthesis, photosynthesis and synthesis of the plant growth regulator. Most important है जो प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स है उनको सिंथेसाइज करता है और फोटोसिंथेट जो ग्लूकोज बनता है उसको स्टार्च की फॉर्म में स्टोर करता है। ठीक है, next root system and shoot system आपकी एनसीईआरटी ने डिफाइन किया, ये पूरा शूट सिस्टम को डिफाइन करता है। रूट सिस्टम में प्राइमरी सेकेंडरी रूट आपको देखने को मिल रही है। इसके बाद आ जाइए phases of sorry growth of sorry regions of root. Regions of root के अंदर तीन रीजन आपको देखने को मिलते हैं। एक होता है आपका मेरिस्टेमेटिक जोन, ये इलोंगेशन जोन और ये मैच्योरेशन जोन। मैच्योरेशन जो मेरिस्टेमेटिक जोन होती है उसमें डेंस प्रोटोप्लाज्म होता है सेल में, इंटरसेलुलर स्पेस एब्सेंट होते हैं, प्लाज्मोडेस्मेटल कनेक्शन होते हैं, थिन सेलुलोजिक प्राइमरी वॉल होती है, लार्ज न्यूक्लियस आपको देखने को मिलेगा। इलोंगेटेड सेल्स आपको इलोंगेशन जोन में देखने को मिलती है, वैक्यूलाइजेशन इनमें स्टार्ट हो जाता है, सेल इलोंगेट्स, न्यूक्लियस पेरिफेरल हो जाता है इस कंडीशन में। यहाँ रूट हेयर प्रेजेंट होते हैं, सेकेंडरी सेल वॉल बन जाती है, मैच्योर सेल हो जाती है, वैक्यूलाइजेशन कंप्लीट हो जाता है जो मैच्योरेशन जोन में मिलती है। मेरिस्टेमेटिक जोन के प्रोक्सिमल में इलोंगेशन जोन और इलोंगेशन जोन के प्रोक्सिमल में होता है मैच्योरेशन जोन आपको देखने को मिलता है। ये रूट टिप को बताया हुआ है, इसकी किनारे पे आपको रूट टिप पे रूट कैप मिलता है जो थिन जो इसका एपेक्स है उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है regarding to the Regions of root. Modification of root के अंदर आ जाइए, रीजन्स ऑफ रूट आपको दिए हुए हैं ये सारे। मॉडिफिकेशन ऑफ रूट के अंदर आ जाइए, फॉर फूड स्टोरेज आपको देखने को मिलती है टैप रूट। टैप रूट के अंदर कॉनिकल होगा कैरेट, नेपिफॉर्म टर्निप, फ्यूजिफॉर्म होगा रेडिश। एडवेंटेशियस में स्वीट पोटैटो, पुलकित जड़ें आपको देखने को मिलती है एस्पेरेगस के अंदर, फैसिकुलेटेड रूट। सपोर्ट के लिए स्टिल्ट रूट, अवस्तंभ मूल आपको देखने को मिलती है मेज एंड शुगर केन के अंदर। प्रॉप रूट मिलेगी जिसको स्तंभ मूल बोलते हैं बनियन ट्री के अंदर, पिल्लर रूट जिनको बोला जाता है। इधर रेस्पिरेशन के लिए मॉडिफाइड रूट होती है, न्यूमेटोफोर जिनके अंदर प्रेजेंट होते हैं, मार्शी एरिया के अंदर मिलने वाले राइजोफोरा। उसके अलावा और भी एग्जाम्पल हैं लाइक एविशीनिया है, सोनेरेशिया है, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिनके अंदर आपको राइजोफोरा के, राइजोफोरा के जैसे ही मेंबर जो मार्शी एरिया में मिलते हैं। मेन एग्जाम्पल है राइजोफोरा जो आपकी एनसीईआरटी ने दिया हुआ है। इसके बाद आ जाइए स्टेम। स्टेम क्या होता है? पॉजिटिवली फोटोट्रॉपिक होता है, नेगेटिवली जियोट्रॉपिक होता है। इसमें नोड इंटरनोड मिलेंगे, एक्सिलरी बड और टर्मिनल बड प्रेजेंट होती है, प्यूम्यूल से ये बनता है। यंग स्टेम ग्रीन होता है, मैच्योर स्टेम ब्राउन होता है। It bears flowers, leaf, branches, ये सभी आपको इसके ऊपर देखने को मिलेगी। एक्सिलरी बड जगह जगह देखने को मिल रही है, टर्मिनल बड भी है, इनके अंदर नोड इंटरनोड मिलेंगे। और बेस लोअर नोड से, lower node of the stem, base of the stem से निकलती है तो fibrous root, lower node of the stem से निकलती है और इनको एक तरीके से मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है stilt root, maize and sugar cane के अंदर। और इसके नीचे फाइबर बनाई क्योंकि ये मैंने शुगर केन को रिप्रेजेंट किया है ना, तो स्टिल्ट रूट भी होगी और फाइब्रस रूट भी होगी। क्लियर। नेक्स्ट, ये एक डाइकोट प्लांट और मोनोकोट प्लांट दो मैंने आपको बताए हैं। मॉडिफिकेशन ऑफ स्टेम के अंदर चार आपको कंडीशन देखने को मिलती है, मतलब तीन कंडीशन होती है, एरियल, सब एरियल और अंडरग्राउंड। एरियल में स्टेम टेंड्रिल, ग्रेप वाइन, ग्रेप है, वाटरमेलन है, पंपकिन है, कुकरबिटेसी फैमिली के मेंबर्स में आपको मिलता है। स्टेम थोन होते हैं बोगेनविलिया सिट्रस में। फिल्लोक्लेड मोस्ट इंपॉर्टेंट, प्रणाम हम जिसको बोलते हैं, जो फ्लैटेंट होगा वो मिलेगा आपको ओपेंशिया में और सिलेंड्रिकल होगा यूफोर्बिया में। Runner, stolon and sucker and offset, ये चारों रनर दूब ग्रास एंड स्ट्रॉबेरी में, stolon peppermint, wild strawberry and jasmine में, sucker mint, banana and chrysanthemum pineapple, offset pistia और आइकोनिया के अंदर देखने को मिलता है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें। अंडरग्राउंड स्टेम ट्यूमर पोटैटो में, rhizome ginger, turmeric, banana, water lily और कैना में, कोम कोलोकेशिया, एलोकेशिया, बल्ब मिलता है अनियन और गार्लिक के अंदर। आप कहेंगे सर इसके अंदर जो modification aerial, sub aerial modification के अंदर ये स्टोलन को डिफाइन करता है, एरियली आफ्टर that touch करता है ये जमीन को, जहां से फिर रूट बनना स्टार्ट हो जाती है, जहां पे नोड प्रेजेंट होती है। ये अंडरग्राउंड, अंडरग्राउंड पहले मूव करता है और फिर हॉरिजॉन्टल ऑब्लिकली अंडरग्राउंड मूव करता है, हॉरिजॉन्टल, फिर ऑब्लिकली बाहर की तरफ निकलता है सकर। इसमें रनर ओवर the soil ये मूव करता है क्रीपिंग टाइप से और नोड से रूट निकलना स्टार्ट हो जाती है। और ऑफसेट वाटर के अंदर मिलता है जिसमें इंटरनोड जो होते हैं ये, ये नोड मिलेंगे, इंटरनोड छोटा हो जाता है, फ्लैशी हो जाता है, इनके अंदर <clears throat> टफ्ट ऑफ रूट आपको देखने को मिलेगा, बंच ऊपर इकट्ठा एक साथ लीफ का बंच देखने को मिलता है। क्लियर। पिस्टिया और आइकोनिया उसके एग्जाम्पल हैं।
नेक्स्ट, अब आ जाइए लीफ पे। लीफ की अगर जनरल बात की जाए तो ऑस्ट्रेलियन अकेशिया के अंदर फिलोड मिलता है, जिसमें पीटीओल तो फैल जाता है और लीफ रिड्यूस हो जाती है, ठीक है। लीफ के अंदर जो लीफ होती है और नोड होता है, जहाँ पे लीफ राइज होती है वहाँ पे एक्सिलरी बड मिलती है। अब ये लीफ को दिखाया हुआ है, ये इसका हाइपोपोडियम, हाइपोपोडियम, मीजोपोडियम और ये एपीपोडियम, ये पूरा एपीपोडियम को रिप्रेजेंट करता है। मीजोपोडियम, पीटीओल, हाइपोपोडियम होता है इसका leaf base. Leaf base swollen हो जाता है आपके लेग्यूम प्लांट के अंदर, जिसको पल्विनस बोलते हैं। लीफ बेस चद्दर नुमा फैल जाता है जैसे बनाना के अंदर, इसको एक शीट लाइक स्ट्रक्चर बना लेता है sugar cane, wheat, maize, monocots के अंदर, ठीक है। और ये आपको पूरा फैला हुआ लैमिना देखने को मिल रहा है, जिसके ये लीफ मार्जिन है, ये एपेक्स होता है इसका, ये लीफ मार्जिन, लीफ मार्जिन का इंसीजन अंदर तक नहीं है। ये मिड रिब देखने को मिलती है, साइन साइड के अंदर वेन एंड वेनलेट्स आपको देखने को मिलेगी। पीटीओल इसको हवा के अंदर ऐसे इस तरीके से फैलाए रखता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फोटोसिंथेसिस कर सके और स्टोमेटाज को एयर जो है वो मिल सके। ये जनरल पॉइंट आप लोगों को डिफाइन किए जाते हैं। और अब आ जाइए लीफ के अंदर, ये इन सभी के बेस में एक्सिलरी बड मिल रही है, इसमें it means ये कंपाउंड लीफ है। और ये क्या है, लीफलेट्स हैं। Pedicel stalk of a flower को बोला जाता है। और जो इसका जो स्टॉक होता है, लीफ का जो स्टॉक होता है उसको पीटीओल बोला जाता है। फ्लावर के बेस में ब्रैक्ट एंड ब्रैक्टियोल आपको देखने को मिलेगा, इसके बेस में स्टिप्यूल आपको देखने को मिलते हैं। ये डिफरेंस बता रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पर आपको लीफ के बेस में स्टिप्यूल मिलेंगे, एक्सिलरी बड मिलेगी, लीफ के बेस में आपको एक्सिलरी बड यहाँ पे देखने को मिल रही है, जबकि फ्लावर के बेस में ब्रैक्ट मिलते हैं और उसके ऊपर इन बिटवीन कहीं पर भी आपको ब्रैक्टियोल देखने को मिल सकता है, जो लीफ लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलती है, ठीक है। उसके बाद में वेनेशन की अगर बात करें, लीफ में जो वेनेशन हो सकते हैं वो पैरेलल हो सकते हैं मोस्ट ऑफ मोनोकोट, और रेटिकुलेट हो सकते हैं। डाइकोट के अंदर आपको इस टाइप के वेनेशन देखने को मिलते हैं। अब बात की जाती है टाइप्स ऑफ लीव्स। सिंपल हो सकती है और कंपाउंड हो सकती है। सिंपल के अंदर इंसीजन मिड रिब तक नहीं होता है, सिंगल लीफ देखने को मिलेगी, लीफलेट इसके अंदर प्रेजेंट नहीं होती हैं और एक्सिल में एक्सिलरी बड होती है, मैंगो, गुआवा एक्सेट्रा। इधर इंसीजन मिड रिब तक देखने को मिलेगा, डिपेंड करता है कि मिड रिब को टच कर रहा है या सिंगल पॉइंट पे आकर के पीटीओल के जो इंसीजन है वो पीटीओल की टिप पे आता है। अगर पीटीओल की टिप पे आता है तो पामेट हो जाएगा, पीटीओल की टिप पे नहीं आता है और इंसीजन मिड रिब को टच कर रहा है तो पिन्नेट हो जाएगा। लीफलेट इसके अंदर, लीफलेट इसमें देखने को मिलेंगे। एक्सिलरी बड लीफलेट की एक्सिल में नहीं होती है, लीफ की एक्सिल में देखने को मिलती है। ये लाइन एनसीईआरटी में लिखी हुई है और इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इधर कंपाउंड लीफ दो तरीके की होती है, एक पामेटली और एक पिन्नेटली। पिन्नेटली कंपाउंड में लीफलेट्स देखने को मिल रहे हैं और एक्सिलरी बड यहाँ मिलेगी नीम, और उसका एग्जांपल है सिल्क कॉटन, मालवेसी फैमिली का ये मेंबर रहता है, ठीक है, ध्यान रखना। और इसके अंदर जो इंसीजन मिलते हैं, इंसीजन इंसीजन मिड रिब तक नहीं आते, इंसीजन के अंदर इंडिविजुअल पीटीओल की टिप पे सिंगल, यहाँ पे पूरा इंसीजन पीटीओल की टिप पर आपको देखने को मिलता है, क्लियर। और यहाँ पे इंसीजन जो होता है वो मिड रिब तक होता है और ये पूरा कंप्लीट आपको एक ये पीटीओल, पीटीओल के बाद में ये वेन्स आपको देखने को मिलती है, पर वेन्स के अंदर जो वेनलेट्स आके देखने को मिलती है वहां से, मतलब जो प्रिंसिपल वेन है और साइड वेन्स जो होती है ये सिंगल सिंगल लीफलेट की फॉर्मेशन कर, कर लेती है। इंसीजन मिड रिब तक आपको देखने को मिलता है। क्लियर? नेक्स्ट आपके पास में अब आता है phyllotaxy. Phyllotaxy arrangement of leaf, जिसमें अल्टरनेट है, अपोजिट और वर्ल है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा ही जाता है। अल्टरनेट के अंदर अगर बात की जाए तो अल्टरनेट कंडीशन देखने को मिलती है, जिसमें चाइना रोज है, सनफ्लावर है और मस्टर्ड है। चाइना रोज गुड़हल मालवेसी फैमिली, सूरजमुखी कंपोजिटी फैमिली और बेसिकेसी फैमिली का मेंबर है मस्टर्ड, सरसों। इधर सम्मुख अपोजिट कंडीशन गुआवा और कैलोट्रोपिस में मिलती है। जी सी, यहाँ पे सी एस एम से याद करवाया था, सी एस एम मॉल यहाँ प्रेजेंट है, C S M city square mall, तो वहां से China rose, sunflower and mustard इससे याद रख सकते हो। जी सी ए गवर्नमेंट कॉलेज है यहाँ पर एक, ठीक है, गवर्नमेंट कॉलेज जो गुआवा, कैलोट्रोपिस और ए फॉर एल्स्टोनिया, एल्स्टोनिया नीरियम के अंदर आपको चक्करदार एक ही पॉइंट में नंबर ऑफ लीव्स देखने को मिलती है। इसको डेविल ट्री भी बोला जाता है। इन सभी पे ऑलरेडी क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं, अच्छे से देख लें। इसके बाद आप लोगों को डिफाइन किए जाते हैं कि फ्लावर कैसे प्रेजेंट होगा और इन्फ्लोरेसेंस क्या होगा। फ्लावर कैसे प्रेजेंट होता है, ये फ्लावर, फ्लावर को अगर आप कंडेंस कर, ये flower is a modified condense shoot, इसको कंडेंस करोगे तो मॉडिफाइड होकर के कंडेंस शूट दिख रहा है आपको। Each node bears a sporophyll पहले था, अब ये चेंज हो गए हैं। कैलिक्स कोरोला, वर्ल को बोलते हैं कैलिक्स, वर्ल को बोलते हैं कोरोला। सेपल्स, पेटल्स, एंड्रोशियम और गाइनोशियम, इसके पूरे वर्ल को बोलेंगे, वर्ल को गाइनोशियम, वर्ल को एंड्रोशियम, वर्ल को बोलते हैं कोरोला और वर्ल को बोलते हैं कैलिक्स। ये सारे इकट्ठे होकर के इस डिफरेंट डिफरेंट टाइप से फ्लावर फ्लोरल एक्सिस पे लगे हो सकते हैं। पेडिसल नहीं है तो सेसाइल है, पेडिसल होता है तो पेडिसिलेट होते हैं। क्लियर? ये जनरल कंडीशन आपको अच्छे से समझ में आ जानी चाहिए। हाँ बेटा, यहाँ पे आपके कमेंट्स मैं देख पा रहा हूँ, वहाँ पे बेटा कमेंट्स नहीं देख पा रहा हूँ ना, ठीक है। इधर नेक्स्ट, अब आपको जो समझना है इन्फ्लोरेसेंस। इन्फ्लोरेसेंस के अंदर दो तरीके के, साइमोस और रेसिमोस, दोनों आपकी एनसीईआरटी में दिए हुए हैं। साइमोस जिसके अंदर टिप पे फ्लावर नहीं होता है, सॉरी रेसिमोस जिसमें टिप पे फ्लावर नहीं होता है, टिप फ्लावर एब्सेंट होता है, अनलिमिटेड ग्रोथ होती है और एक्रोपिटल मैनर में न्यू फ्लावर लगते हैं, अपर साइड में नए और नीचे पुराने, ठीक है। यहाँ पर आपको अपर साइड में जो है मैच्योर फ्लावर मिलते हैं और नीचे आपको यंग फ्लावर मिलते हैं। बेसिपिटल मैनर में ग्रोथ होती है, टिप पे फ्लावर होता है, लिमिटेड ग्रोथ मिलती है, टिप पे फ्लावर प्रेजेंट होता है। साइमोस टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस आपको इजी देखने को मिलता है। क्लियर? इसके बाद आपकी एनसीईआरटी के अंदर जो फ्लावर के बारे में लिखा हुआ है, कुछ जनरल टर्म्स हैं।
पेडेंकल होता है, main axis bearing all flowers, pedicel stalk of the flower, bract जो इसकी लीफ लाइक स्ट्रक्चर मिलती है, अटैच होती है, पेडिसल जहां से अटैच होता है वहां पर आपको देखने को मिलेगी, ब्रैक्टियोल इन बिटवीन आपको देखने को मिलेगा, सोलिटरी सिंगल फ्लावर प्रेजेंट हो, पेडिसिलेट पेडिसल जिसमें प्रेजेंट हो, सेसाइल जिसमें पेडिसल क्या हो, एब्सेंट हो। रेसिमोस के अंदर जो टाइप देखने को मिलते हैं, raceme, spike, catkin, spadix, corymb, umbel and capitulum. Raceme Brassicaceae family का स्पेसिफिक आपको मिलेगा, स्पाइक स्पाइकलेट आपको ग्रेमिनी फैमिली में, कैटकिन मलबरी शहतूत के अंदर आपके सिलेबस में नहीं है, स्पेडिक्स मेज एंड बनाना में आपके सिलेबस में है, कोरियम कैंडीटेफ्ट आईबेरिस अम्बारा चांदनी में मिलता है, अम्बल क्यूमिन कोरिंडर और फिनिकुलम, और अम्बल अम्बलेट क्लस्टर आपको लिलियसी फैमिली जो पहले आपके एनसीईआरटी में दी थी उसमें मिलता है। कैपिटुलम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, 101% मैं लिख कर दे रहा हूं, इस साल इससे क्वेश्चन आएगा ही आएगा, कोई if but नहीं है। स्टार लगा रहा हूं, 100% ध्यान रख लेना। Capitulum type of inflorescence Compositae family का स्पेसिफिक और most advance type of inflorescence की कैटेगरी के अंदर ये आता है, जिसमें रे फ्लोरेट और डिस्क फ्लोरेट दो तरह के फ्लोरेट्स आपको देखने को मिलते हैं। हर तरह के फ्लावर होते हैं, सेसाइल भी होते हैं, मेल फ्लावर भी होता है, फीमेल फ्लावर भी होता है, यूनिसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल और सेसाइल फ्लावर भी होते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फ्लोरेसेंस है, ध्यान रख लेना। Compositae family, ray floret, disc floret, disc floret जो बीच में प्रेजेंट होते हैं, पूरा शूट कंडेंस हो जाता है, कॉन्केव एंड कन्वेक्स आपको देखने को मिलता है। आपको सर कैसे गेंदे का फूल होता है ना, उसके सारे वो पेटल आप जो हटाते हो आपको लगता है कि वो उसके पेटल है, पेटल नहीं होते, वो सारे सारे सिंगल सिंगल फ्लावर को रिप्रेजेंट करते हैं। उसके सबको हटाने के बाद में नीचे एक राउंडेड स्ट्रक्चर आपको मिलती है, गेंदे का फूल अगर कभी आपने देखा हो तो, या फिर सनफ्लावर के अंदर भी उसके सारे साइड के वो रे फ्लोरेट्स हटा दो, बीच में एक डिस्क लाइक स्ट्रक्चर मिलती है। डिस्क पे भी जो ब्राउन पार्ट होता है ना, वो ब्राउन पार्ट में जो ब्राउन ब्राउन आपको देखने को मिलता है वो भी इंडिविजुअल फ्लावर्स होते हैं। ये पूरा इन्फ्लोरेसेंस होता है, सिंगल फ्लावर नहीं होता है, ध्यान रखना, ठीक है। नंबर ऑफ फ्लावर्स होते हैं इसके अंदर, सिंगल फ्लावर नहीं होता। कैपिटुलम पे 101% आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही मिलेगा इस साल। रेसिमोस के सारे टाइप पढ़ते हैं। रेसीम के अंदर simple raceme, compound raceme, simple raceme के अंदर टिप पे फ्लावर नहीं है, नॉर्मल अरेंजमेंट है। सेम के अंदर ब्रांच कंडीशन अगर देखने को मिल जाए, ये किसमें मिलते हैं? रेडिश में, मस्टर्ड में, कैशिया गुलमोहर, radish mustard Brassicaceae family, cassia gulmohar Fabaceae family, ध्यान रख लेना। क्लियर। स्पाइक आपको मिलेगा, spike and spike and spikelets आपको वीट प्लांट के अंदर, मेरा मेन कंसर्न इससे है, स्पाइक ऑफ स्पाइकलेट्स, ये भी पूछा जा सकता है और कैपिटुलम तो पूछेगा ही पूछेगा भाई, डायरेक्ट इनडायरेक्ट कैसे भी पूछे कैपिटुलम पूछेगा। Spike of spikelet wheat plant के अंदर होता है, ग्रामिनी फैमिली जो नई ऐड हुई है उसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। क्लियर। नेक्स्ट अब आ जाओ कैटकिन जो मलबरी आपसे नहीं पूछेगा, जिसमें थिन हो जाता है पेडेंकल और सेसाइल, इसके अंदर फ्लावर देखने को मिलते हैं, शैतूत ये क्या होता है? शहतूत, अगर आपने, आप जानते हो तो सेसाइल या पेडेंकल थिन हो जाता है। ये देखिए, ये है स्पेडिक्स, जिसमें मक्का प्लांट के अंदर पूरा का पूरा जो कवर बन जाता है, ब्रैक्ट कवर कर लेता है, जिसमें male flower, female flower, sessile flower, sessile unisexual, इसके अंदर फ्लावर आपको ऊपर साइड में देखने को मिलते हैं, नीचे आपको फीमेल फ्लावर देखने को मिलेंगे। पेडेंकल जो होता है वो लॉन्ग हो जाता है, थिक हो जाता है और फ्लैशी हो जाता है। इसके चार दोनों तरफ आपको फ्लावर मिलेंगे। ब्रैक्ट जो होता है वो स्पेथ के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, पूरा कवर अप कर लेता है। मक्के के भुट्टे के ऊपर जो कवरिंग मिलती है ना, वो स्पेथ ब्रैक्ट होता है, ठीक है, ध्यान रखना। इसके बाद आगे अपने डिस्कस करते हैं corymb and umbel. Corymb, corymb type जिसमें एक लेवल पे सारे फ्लावर आ जाएंगे, अम्बल के अंदर एक पॉइंट से सारे फ्लावर सेम लेवल पे पहुंचे, एक पॉइंट से सारे फ्लावर बाहर की तरफ निकलते हैं। ये मिलता है धनिया, सौंफ, जीरा के अंदर, फिनिकुलम में, क्यूमिन में और धनिया कोरिएंडर के अंदर देखने को मिलता है। ये आपको कॉलीफ्लावर, फूल गोभी, कभी कट करना है ऐसे फूल गोभी को, सारे ऐसे, इसके अंदर पेडिसेल की लेंथ वेरी करती है बट फ्लावर एक लेवल पे होगी। इसमें पेडिसेल की लेंथ इक्वल रहेगी, फ्लावर एक लेवल पे रहेंगे, एक पॉइंट से निकलेंगे। यहाँ पे पेडिसेल की लेंथ वेरी कर रही है, दिख रहा है आपको, इन सभी की पेडिसेल की लेंथ वेरी करती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, दोनों ही सिलेबस में है। ये ब्रेसिकेसी फैमिली का है और इसके अंदर कोरिएंडर, क्यूमिन और सौंफ। आपको सर इसको क्यों बताया, अम्बलेट लिलियसी फैमिली के अंदर पहले दिया हुआ था और नीट एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है कि umbellate cluster in found in NCERT chapter number जो आपका फाइव है उसमें सबसे लास्ट लास्ट में इन्फ्लोरेसेंस देखोगे ना लिलियसी में, पुरानी वाली एनसीईआरटी में। ये आ गया आपका capitulum, disc floret, ray floret, ray floret and disc floret अच्छे से समझ में आ जाने चाहिए सनफ्लावर के अंदर। और आपको पता है ये रे फ्लोरेट लिगुलेट टाइप के होते हैं, एक सारे के सारे जो पेटल्स होते हैं वो आपस में इकट्ठे होकर लिग्यूल जीभ जैसी स्ट्रक्चर बना लेते हैं, ठीक है, लिगुलेट टाइप से होते हैं। और जिसमें कोरोला। नेक्स्ट ये आपको कैपिटुलम कंपोजिटी फैमिली में मिलेगा, जिसको एस्ट्रेसी फैमिली बोलते हैं, sunflower family, most advance type of inflorescence है ये। नेक्स्ट, अगर ब्रैक्ट पूरा फैल करके एक कवर बना ले जिसको बोलते हैं इन्वोल्यूकर, ब्रैक्ट जो है पूरा फैल करके कवर बना लेता है जिसको बोलते हैं इन्वोल्यूकर। अच्छे से देख लें, कई बार हो जाता है कि ब्रैक्ट फैल करके इन्वोल्यूकर की फॉर्मेशन कर लेता है। साइमोस टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस जिसमें यूनिपेरस, बाईपेरस, मल्टीपेरस कंडीशन होती है। ज्यादा बड़ा नहीं रहेगा चैप्टर, बहुत ईजी है क्योंकि सारे पॉइंट्स बता चुका हूं। यूनिपेरस कंडीशन में टिप पे फ्लावर होगा, एक साइड में जाएंगे, हेलिकॉइड स्कॉर्पोइड काम के नहीं है। बाईपेरस कंडीशन बोगेनविलिया इंपॉर्टेंट है, ध्यान रख लेना। इधर मल्टीपेरस कंडीशन कैलोट्रोपिस, कैलोट्रोपिस प्रोसेरा के अंदर मल्टीपेरस कंडीशन देखने को मिलती है। साइमोस में आपको इतना याद रखना है, टिप पे फ्लावर होता है। बेसीपिटल के अंदर कंडीशन के अंदर इसके अंदर न्यू फ्लावर अराइज होते हैं। साइमोस सोलेनम के अंदर सोलेनेसी फैमिली के इन्फ्लोरेसेंस में अलग से डिफाइन किया हुआ है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि देखो भाई ये मुझे इस वजह से बताना पड़ रहा है, सोलेनम ऑलरेडी आपके नीट एग्जाम में पूछा हुआ है, सोलेनेसी फैमिली के इन्फ्लोरेसेंस में जाकर के देखो एग्जाम्पल लिखा हुआ है साइमोस सोलेनम, मतलब जेनरा लिखा हुआ है, वहां से क्वेश्चन पूछा था कि cymose type of inflorescence are found in, तो मुझे साइमोस को आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, इस वजह से आपको बताया। अब आ जाओ फ्लावर, फ्लावर ऑलरेडी मतलब आपको बता चुका हूं, कंप्लीट हो सकता है चारों वल मिले, इनकम्प्लीट हो सकता है कोई भी एक वल एब्सेंट हो, परफेक्ट फ्लावर जिस जो बाइसेक्सुअल होता है, इम्परफेक्ट फ्लावर जो इसके अंदर मेल या फीमेल दोनों में से कोई एक मिले। इधर कैलिक्स एंड कोरोला, ये फ्लावर के फोर वल क्या होते हैं, कैलिक्स एंड कैलिक्स सबसे बाहर क्या होगा, कैलिक्स एंड कोरोला, फिर अंदर क्या होगा, androecium gynoecium, reproductive whorl, accessory whorl. Clear. Condense shoot होता है, always solitary, sessile and pedicellate हो सकता है। सॉलिटरी का मतलब अकेला ही होगा, ठीक है। इसके बाद में स्पेशल टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस के अंदर आपको एक इन्फ्लोरेसेंस और पढ़ना है, उसको मैं पहले आपको बता देता हूं, फिर अपने आगे प्रोसीड करेंगे। स्पेशल टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस के अंदर एक जनरल पॉइंट आपको एक और देखना है। इधर देखिए आप, स्पेशल टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस के अंदर हाइपेंथोडियम, साइथियम और वर्टिसिलास्टर। हाइपेंथोडियम आपको फिग के अंदर देखने को मिलता है, फिग के अंदर हाइपेंथोडियम कंडीशन आपको देखने को मिलेगी। ये पूरा आ, ऐसी कंडीशन होती है, ऐसा कंडीशन जिसमें यहाँ पे आपको नंबर ऑफ फ्लावर देखने को मिलते हैं। फिग अंजीर के अंदर ऐसी कंडीशन आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। और इसमें नंबर ऑफ फ्लावर है पूरे इन्फ्लोरेसेंस, यूनिसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल, सेसाइल, सारी तरह के फ्लावर्स इसके अंदर आपको देखने को मिलते हैं। डाइकस एंड फिग के अंदर होगा। साइथियम यूफोर्बिया में, जिसमें फीमेल फ्लावर एक अकेला होता है, मेल फ्लावर मैनी होते हैं, बीच वाले मेल फ्लावर बड़े होते हैं, साइड वाले छोटे होते हैं, और ये पूरा फीमेल फ्लावर का पेडिसल बाहर की तरफ निकल कर स्टिग्मा, और इसका मतलब फीमेल फ्लावर के अंदर जो स्टिग्मा है वो बाहर की तरफ प्रोट्रूडेड इस तरीके से रहता है। इधर वर्टिसिलास्टर के अंदर ओसिमम सेंकटम और साल्विया लेबिटी फैमिली के अंदर देखने को मिलता है। बाईपेरस और यूनिफेरस का मिक्सअप रहता है, ये हमेशा याद रखना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फिर से बता रहा हूं, जनरल पॉइंट जो आपको बताए हुए हैं। नेक्स्ट, अब इसके बाद आ जाइए जो आपको अच्छे से समझना है वो है आपका, अब आपको सारे पॉइंट्स मैं क्लियर कर चुका हूं, कुछ जनरल पॉइंट्स पे अपने अब बात करेंगे जो आपकी एनसीईआरटी देती है। एनसीईआरटी बेस्ड सारे पॉइंट्स अपने को अच्छे से पढ़ने। इन्फ्लोरेसेंस ही था जिसके अंदर इतनी वेरिएशन है। उसके बाद आ जाइए, अब आपको दिया हुआ है फ्लावर। फ्लावर कैसा हो सकता है, ब्रैक्टेट ई ब्रैक्टेट हो सकता है, यूनिसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल और यूनिसेक्सुअल हो सकता है, एक्टिनोमॉर्फिक जाइगोमॉर्फिक हो सकता है, और बाइसेक्सुअल एंड यूनिसेक्सुअल हो सकता है। ये तीन कंडीशन आपकी एनसीईआरटी डिफाइन करती है, ठीक है। टेपल के बारे में ऑलरेडी बता चुका हूं, जिसको पेरिंथ बोलते हैं। Symmetry, symmetry, actinomorphic, zygomorphic, asymmetrical. Asymmetric का एग्जांपल है कैना। इधर जाइगोमॉर्फिक में आपको ये मैंने आ, मटकी में बिगुल, मटर, केशिया, बीन एंड गुलमोहर, इससे याद रख सकते हो इसको। इसको एक ही एक्सिस से टू इक्वल हाफ में डिवाइड कर सकते हो। ऊपर स्टैंडर्ड है पोस्टीरियर साइड में, और इसका उसके बाद में दो आपको विंग्स देखने को मिलते हैं जिनको एली बोलते हैं। इनर साइड के अंदर दो आपस में फ्यूज कंडीशन देखने को मिलती है जिसको कील एंड कैरिना बोलते हैं। कैरिना पे ऑलरेडी क्वेश्चन नीट एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। एक्टिनोमॉर्फिक।
किसी भी एक्सिस से टू इक्वल हाफ के अंदर इसको कट कर सकते हैं। Chilli, datura, China rose and mustard most important है, सारे पॉइंट समझ में आने चाहिए। इधे चीडागुस, चिली, चिली, धतूरा, गुड़हल, सरसों, याद रखने का तरीका है, कैसे भी याद रखो भाई। रिप्रेजेंट करने का तरीका, इसको रिप्रेजेंट करते हैं फ्लोरल एक्सिस में ऐसे, इसको रिप्रेजेंट करते हैं परसेंटेज के साइन से या फिर एक सिंगल लाइन से इसको रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको पता होना चाहिए जनरल पॉइंट कि उसके बाद अच्छे से आपको पता होना चाहिए जनरल पॉइंट कि trimerous, tetramerous and pentamerous condition क्या होती है। Trimerous monocarpellary, tetramerous, pentamerous dicotyledons में देखने को मिलती है। ब्रैक्ट प्रेजेंट है तो ब्रैक्टिएट, ब्रैक्ट एब्सेंट है तो ई ब्रैक्टिएट कंडीशन आपको देखने को मिलेगी। क्लियर। नेक्स्ट, इसके बाद आ जाइए most important point, types of flower on the basis with respect to the floral appendages. Most important point, question आने के चांसेस हैं, अच्छे से देख लें। क्या है हाइपोगाइनस कंडीशन, जितने भी फ्लोरल अपेंडेज है ओवरी से नीचे, ओवरी सुपीरियर साइड में ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे। ब्रिंजल है, मस्टर्ड है, चाइना रोज है, कोकोनट है, मैंगो है। मोनोकार्पेलरी सुपीरियर ओवरी, मोनो को मैंगो एंड कोकोनट में। इधर पेरीगाइनस फ्लोरल वर्ल जो अदर अपेंडेजेस होते हैं जो ओवरी के चारों तरफ देखने को मिलेंगे, दोनों कंडीशन देखने को मिल सकती है, ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं। हाफ सुपीरियर या half inferior condition, plum, peach and rose, और इसके ये ओवरी इसके अंदर हाफ सुपीरियर और हाफ इंफीरियर मिलेगी। एपिगाइनस के अंदर ओवरी के ऊपर सारे फ्लोरल अपेंडेजेस होंगे। रिप्रेजेंट करने का तरीका ओवरी इंफीरियर, पोमीग्रेनेट अनार, गुआवा, बनाना, कुकुम्बर, ray floret of sunflower, ये आपको इसके अंदर देखने को मिलते हैं। क्लियर। नेक्स्ट, इसके बाद आ जाइए <clears throat> आपको रिप्रेजेंट किया है ए ब्रैक्टिएट, बैक्टीरिएट कंडीशन, ये बता सकते हो आप, actinomorphic, zygomorphic, unisexual, bisexual condition. Kalicharan आ गया, calyx, corolla, androecium and gynoecium. अब one by one calyx and corolla के बारे में अपने अच्छे से देख लेते हैं। पहले कैलिक्स एंड कोरोला है क्या, कैलिक्स एंड कोरोला है क्या, फिर उसके एंड्रोशियम और गाइनोशियम के बारे में अपने अच्छे से पढ़ेंगे। इधर कैलिक्स एंड कोरोला, पहले कैलिक्स के बारे में बता देता हूँ। कैलिक्स, कैलिक्स के अंदर सिंगल को सेपल बोलते हैं, कंबाइंड फॉर्म में कैलिक्स बोलेंगे वर्ल को। सेपल्स अगर फ्यूज है तो गैमोसेपलस, फ्री है तो पॉलीसेपलस, ग्रीन होते हैं और प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं बर्ड स्टेज के अंदर। कैलिक्स एडवर्टाइजमेंट फ्लैग म्यूसेंडा के अंदर पेपस की फॉर्मेशन करता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछे जाने वाला question, pappus is found in the sunflower family. Capitulum बताया था वो भी इसी फैमिली के अंदर है, और दूसरा पेपस बता रहा हूं वो भी इसी फैमिली के अंदर है। दोनों में से एक क्वेश्चन छपेगा ही छपेगा, लिख लो आप, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्टार लगा रहा हूं मॉर्फोलॉजी इन फ्लावरिंग प्लांट्स के अंदर, ध्यान रख लेना। नेक्स्ट, स्पाइन ट्रापा के अंदर, सिंघाड़े में, परसिस्टेंट कैलिक्स ब्रिंजल इंपॉर्टेंट है, दिया हुआ आपकी एनसीईआरटी में, ब्रिंजल, चिली, टोमेटो, धतूरा, जितनी भी आपकी जो सोलनेसी फैमिली के मेंबर है, इवन कॉटन के अंदर भी देखने को मिलता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट नेक्स्ट, अब आ जाइए इसके बाद में कोरोला। कोरोला के अंदर उसके मॉडिफिकेशन अपने को पढ़ने, कोरोला सिंगल होगा तो पेटल, और कंबाइंड फॉर्म में वर्ल होता है उसको कोरोला अपने बोलते हैं। फ्यूज फॉर्म के अंदर गैमो पेटलस कंडीशन और फ्री फॉर्म के अंदर पॉलीपेटलस कंडीशन आपको देखने को मिलती है। क्लियर? क्लियर। नेक्स्ट, अब आ जाइए, इसमें अगर फ्यूज कंडीशन है तो ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे, और अगर इसके अंदर फ्री फॉर्म आपको देखने को मिलेगी, फ्यूज कंडीशन होगी तो इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे, और फ्री फॉर्म होगी तो ये फ्री आपको देखने को मिल रहे हैं, आपस में फ्यूज कंडीशन देखने को नहीं मिलती। गैमो एंड पोली के अंदर फिर फर्दर सिमेट्री के बिहाफ पे एक्टिनो के अंदर पोली, एक्टिनो के अंदर गैमो, जाइगोमॉर्फिक बाइलेटरल सिमेट्री के अंदर polysepalous, polypetalous and gamopetalous condition देखने को मिलती है। इसी को ही थोड़ा सा इलेबोरेट कर करके यहाँ पे बता रहा हूं, देख लो क्या है कैलिक्स एंड कोरोला। कोरोला के अंदर जो पेटल्स होते हैं एक्टिनोमॉर्फिक सिमेट्री वाले पॉलीपेटलस, जिसमें सभी कैसे होंगे, अलग अलग होंगे, मस्टर्ड एंड रेडिश में मिलता है। क्रूसीफॉर्म इंपॉर्टेंट है आपके सिलेबस में, ये फैमिली है अब ब्रेसिकेसी। गैमोपेटलस कंडीशन जिसमें सारे के सारे पेटल्स आपस में अटैच होंगे, सिमेट्री एक्टिनोमॉर्फिक होगी, bell shape, funnel shape, tubular shape और रोटेट आपकी एनसीईआरटी में दिया हुआ है। एस्टिवेशन के जस्ट ऊपर ये line, bell shape tobacco type tobacco में मिलता है, फनल शेप धतूरा में मिलता है, tubular type disc floret of sunflower और रोटेट फॉर्म आपको ब्रिंजल में देखने को मिलती है। धतूरा एंड ब्रिंजल सोलनेसी फैमिली के मेंबर है, कंपोजिटी फैमिली का मेंबर है, ये सोलनेसी फैमिली का मेंबर है। सोलनेसी फैमिली में वेरिएशन दिख रही है आपको, ठीक है, जो आपके सिलेबस से हटा दी गई है, पर यहां पर आपको ये चारों वर्ड लिख करके दिए हुए हैं तो ये चारों आपको पढ़ने ही है। नेक्स्ट, पॉलीपेटलस कंडीशन के अंदर जाइगोमॉर्फिक सिमेट्री में पॉलीपेटलस कंडीशन में मोस्ट इंपॉर्टेंट वैक्सिलरी एस्टिवेशन वाला स्टैंडर्ड, ये दोनों आपको इसके विंग्स और ये आपको कील देखने को मिलती हैं, और आ, आ, जो पी एंड बीन के अंदर देखने को मिलेगा। गैमोपेटलस कंडीशन जिसमें फ्यूज है, फिर जाइगोमॉर्फिक कंडीशन है, बाइलेबिएट तुलसी ओसिमम साल्विया के अंदर, साल्विया एग्जांपल आपकी एनसीईआरटी में दिया, और ligulate ray floret of sunflower. क्यों पढ़ना जरूरी है ये? लिग्यूलेट आपकी सिलेबस में है, रे फ्लोरेट कैपिटोलम के अंदर आपके सिलेबस में है, डिस्क फ्लोरेट आपके सिलेबस में है, ट्यूबुलर फॉर्म मतलब कंपोजिटी फैमिली में हो सकती है, लिगुलेट फॉर्म मतलब कंपोजिटी फैमिली में हो सकती है, इस वजह से पढ़ना जरूरी है। नेक्स्ट, अब इन सभी का अरेंजमेंट, एस्टिवेशन जिसको बोलते हैं, वेलवेट है, ट्विस्टेड है, इम्ब्रिकेट है और वैक्सिलरी है। वेलवेट के अंदर सारे के सारे कॉर्नर्स आपस में ओवरलैप नहीं करते हैं, और अगर फ्यूज फॉर्म होगी तो ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे, फ्री होगी तो ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे, पर ओवरलैपिंग नहीं होती। यहाँ पे ओवरलैपिंग होती है, एक तरफ से ओवरलैप दूसरी तरफ से ओवरलैपिंग देखने को मिलती है, ट्विस्टेड टाइप है। इम्ब्रिकेट फिक्स पैटर्न के अंदर कंप्लीटली अंदर है, कंप्लीटली बाहर है, फिक्स पैटर्न के अंदर यहाँ पे अरेंजमेंट देखने को नहीं मिलता। और वैक्सिलरी के अंदर एक स्टैंडर्ड होता है, दो इसके विंग्स होते हैं और दो आपको कील देखने को मिलते हैं जो फ्यूज होते हैं, one plus two plus in bracket two लिखा हुआ होता है वैक्सिलरी के अंदर। पी प्लांट में मिल जाएगा आपको, बीन में मिल जाएगा, ये केशिया गुलमोहर में मिल जाएगा।
ये भी फैबेसी फैमिली, वो भी फैबेसी फैमिली, और फैबेसी फैमिली के इन्फ्लोरेसेंस में सेम लिखा हुआ। ट्विस्टेड मिलेगा आपको मालवेसी फैमिली के अंदर, मोस्ट इंपॉर्टेंट है China rose, lady finger, cotton, इन सभी के अंदर। एबलमोस्कस एस्कुलेंटम आपका लेडी फिंगर है। कॉटन के अंदर गोसिपियम स्पीशीज, गोसिपियम स्पीशीज आपको देखने को मिलता है कॉटन के अंदर, मतलब कॉटन का जो बॉटनिकल नेम है गोसिपियम स्पीशीज, स्पीशीज आगे आप बोल रहा हूं मैं। ओवरलैपिंग एब्सेंट होती है, कैलोट्रोपिस के अंदर मिलेगा, मस्टर्ड रेडिश के अंदर आपको देखने को मिलेगा। ब्रेसिकेसी फैमिली आपके सिलेबस में है, मालवेसी फैमिली आपके सिलेबस में है और फैबेसी फैमिली आपके सिलेबस में है, ठीक है। ये फैब, फैबेसी के अंदर लेग्यूमिनेसी होती है, पेपेलिनोइडी लेग्यूमिनेसी, उसके अलावा सिसेल्पिनोइडी, सिसेल्पिनोइडी के अंदर केशिया और गुलमोहर आते हैं। माइमोसोइडी एक और होती है जिसमें Mimosa pudica touch me not plant आता है, ये आपको अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है। After that after that androecium, androecium के अंदर जो इसका proximal region of the stalk of the filament is attach with the thalamus. Question था नीट एग्जाम का, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट्स के अंदर जहां ये स्टार्ट होता है उसकी दूसरी तीसरी लाइन में लिखा हुआ है, या तो थैलेमस से अटैच होगा या पेटल से अटैच हो जाएगा, एपिपेटलस कंडीशन। फिलामेंट और एंथर दो चीजें होते हैं। एंथर के अंदर अगर कट लगाओगे तो आपको बाई दो लोब बाई लोब मिलेगा, टेट्रास्पोरेंजिएट कंडीशन होगी, डाइथिकस कंडीशन देखने को मिलती है। फ्यूज भी हो सकते हैं ये सभी आपस में, और ये भी फ्यूज हो सकते हैं, दोनों भी फ्यूज हो सकते हैं। सिनेंड्रस कंडीशंस पूरा कंप्लीट फ्यूज हो जाए, ओनली एंथर फ्यूज हो, syngenesis condition, only filament fusion हो, एडल्फी, एडल्फी आपके सिलेबस में दी हुई है, मोनो एडल्फस, डाइएडल्फस, पॉलीएडल्फस, एक संगी, द्विसंगी, बहुसंगी। एक संगी का एग्जांपल चाइना रोज, द्विसंगी का एग्जांपल पी प्लांट होगा, बहुसंगी का एग्जांपल है सिट्रस प्लांट। इसके अंदर चाइना रोज लेग्यूमिनेसी फैमिली का पी आ जाएगा और सिट्रस प्लांट आपको देखने को मिलता है। इसमें नाइन प्लस वन अरेंजमेंट देखने को मिलेगी। उधर सिनेजेनेसिस कंडीशन पढ़नी बहुत ज्यादा जरूरी है, जिसमें एंथर आपस में फ्यूज हो जाते हैं। डिस्क फ्लोरेट ऑफ सनफ्लावर जो नई फैमिली ऐड हुई है आपकी कंपोजिटी, उसका मेंबर है। डिस्क पे जो फ्लोरेट्स होते हैं उनके एंथर आपस में फ्यूज हो जाते हैं, उसको सिनजेनेसिस कंडीशन कहते हैं। एनसीईआरटी के अंदर एंडोशियम में नहीं दिया। ये आपस में अटैच हो रहे हैं ना, आपस में अटैच हो रहे हैं तो इनको बोलते हैं कोहेजन। क्या बोलते हैं? कोहेजन। किसी दूसरे फ्लोरल वर्ल्ड से अटैच होंगे उसको बोलते हैं एडिशन। तो कोहेजन ऑफ the stamen मैंने यहाँ पे डिफाइन किया है। क्लियर? नेक्स्ट, ये इनकी अटैचमेंट, फिलामेंट के अटैचमेंट के बिहाफ पे adnate type throughout of length मिलेगा, बेस पे बेसिफिक्स होगा, साइड में होगा डोर्सीफिक्स होगा, किडनी शेप होते हैं, मालवेसी फैमिली में मिलेंगे। वर्सेटाइल ग्रेमिनी फैमिली, क्यों बताएं? ग्रेमिनी फैमिली के अंदर पोएसी फैमिली, वीट के अंदर ऐसा वर्सेटाइल कंडीशन मिलता है। मालवेसी फैमिली के अंदर डोर्सीफिक्स मिलते हैं, किडनी शेप होते हैं ये, इस वजह से बताए हैं। दोनों ही आपकी सिलेबस में न्यू ऐड हुई है इन डिटेल जो आपको पढ़नी है।
कोहेजन ऑलरेडी बता चुका हूं, एडेशन के अंदर आ जाओ, किसी दूसरे वल से अटैच हो, एपिपेटलस कंडीशन हो सकती है, एपिफिलस कंडीशन हो सकती है। एपिफिलस का एग्जांपल लिली, लिली ऐसी फैमिली हटा दी, पर लिली आपको देखने को मिल रहा है इस तरीके से वल दिख रहा है, पेटल से डायरेक्टली आपके सेपल और पेटल तो इसमें बता नहीं सकते, पेरियंथ होता है, तो एपिफिलस कंडीशन डायरेक्टली अटैच है तो एपिफिलस कंडीशन को शो करता है लिली में, टेपल से अटैच है। रिप्रेजेंट करने का तरीका three plus three, three plus three. इधर एपिपेटलस कंडीशन ब्रिंजल के अंदर सोलेनेसी फैमिली, पेटल से डायरेक्ट अटैच है, एपिपेटलस कंडीशन दिख रहा है, ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं। इवन अगर आप जाकर के देखें तो डिस्क फ्लोरेट वाले का जो आपको डिस्क फ्लोरेट जो होते हैं उसके अंदर मेंबर भी एंड्रोशियम और पेटल्स आपस में अटैच होते हैं। अभी पता चल जाएगा जब अपने देखेंगे। सिनेंड्रस कंडीशन इंपॉर्टेंट है, कैलोट्रोपिस में मिलती है, androecium attach with the gynoecium, androecium Calotropis आंकड़ा, जनरल लैंग्वेज के अंदर इसको बोलते हैं आंकड़ा, ऑक, जिसमें हार्ट ग्लाइकोसाइड, ग्रेजिंग एनिमल्स इसको खाते नहीं है, इसमें एल्केलॉइड होता है, जाकर के पढ़ना। प्रीडेशन अच्छे से याद होना चाहिए, प्रीडेशन में दिया हुआ है ना आई थिंक आपको मोनार्क तितली वाला एग्जाम्पल एक दिया हुआ है, चलो ठीक है वो ठीक है। कैलोट्रोपिस की फैमिली लिख दो जल्दी से। कैलोट्रोपिस की फैमिली, इसमें पोलिनेटर पाया जाता है, कैलोट्रोपिस की फैमिली है एस्क्लेपिडिएसी, लिखोगे आप, मैंने बता दिया, लिख लो आप, एस्क्लेपिडिएसी फैमिली का मेंबर है ये। चलो ठीक है। लेंथ ऑफ स्टेमन, स्टेमन का लेंथ वेरी करता है, डाईडाइनमस कंडीशन होती है जिसमें मिड वाले दो छोटे होते हैं, साइड वाले बड़े होते हैं। साल्विया लेबिटी फैमिली का मेंबर है। डाईडाइनमस कंडीशन वर्टिसिलास्टर बाइलेबिएट कंडीशन मिलती है साल्विया के अंदर। इधर चतुर्दीर्घी जिसको टेट्राडाइनमस कंडीशन बोलते हैं, मस्टर्ड फैमिली के अंदर ब्रेसिकेसी में आपको देखने को मिलेगा, साइड वाले दो छोटे, बीच वाले चार बड़े, टू प्लस फोर अरेंजमेंट इसमें देखने को मिलता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, लेंथ में डिफरेंस होता है, मस्टर्ड एंड साल्विया दिया हुआ है, पर होता क्या है डाईडाइनमस और टेट्राडाइनमस। टेट्राडाइनमस इस वजह से बताया, न्यू फैमिली इंट्रोड्यूस हुई है, इन डिटेल आपको पढ़ना है। नेक्स्ट, ये आपका सनफ्लावर दिया हुआ है, सनफ्लावर के अंदर ये ये डिस्क ये रे फ्लोरेट है, ये डिस्क फ्लोरेट है। रे फ्लोरेट के अंदर एक लिग्यूल साइड में दिख रहा है, रे फ्लोरेट, ये रे फ्लोरेट को रिप्रेजेंट कर रहा है, रे फ्लोरेट, रे फ्लोरेट। ये बीच में यहाँ पे नंबर ऑफ फ्लावर मिलते हैं। अरे भाई जब आप लीफ से लीफलेट बना सकते हो तो फ्लावर फ्लो, फ्लावर से फ्लोरेट्स क्यों नहीं बना सकते? लीफ से लीफलेट्स बना सकते हो, फ्लावर से फ्लोरेट्स क्यों नहीं बना सकते? और फ्रूट में फ्रूटलेट्स क्यों नहीं बोल सकते? पाइनएप्पल फ्रूटलेट होता है, थोड़ा सोचो, दिमाग लगाओ। इधर फ्लोरेट जो वर्ड यूज किया हुआ, each and every single single, ये एक फ्लावर है जो इसमें होता है, ये बंच ऑफ फ्लावर, ये पूरा इन्फ्लोरेसेंस है कैपिटुलम टाइप।
ठीक है, ये सिंगल फ्लावर नहीं है, नंबर ऑफ फ्लावर इसके अंदर है। ये कैपिटुलम टाइप इनफ्लोरेसेंस का एग्जांपल है। इसके अंदर जो दिख रहा है आपको, ये जो एंथर है, एंथर आपको देखने को मिल रहे होंगे, ये एंथर थ्रू आउट ऑफ लेंथ आपको देखने को मिल रहा है। ये एंथर और बाहर की तरफ सिग्मा आपको देखने को मिलती है। अगर मैं बात करता हूं इसके मेंबर की, ये सिंगल ओव्यूल बेसल प्लेसेंटेशन होता है, सिंगल ओव्यूल इसके अंदर देखने को मिलता है। इसको कट कर करके जब आप देखोगे आपको मिलेगा। और ये दिख रहा है आपको, ये जो कंडीशन आपको देखने को मिले, इसी के साथ में अंदर एंथर अटैच रहते हैं। मैंने आपको बोला डिस्क फ्लोरेट पे ट्यूबुलर टाइप, ट्यूबुलर टाइप आपने पढ़ा था, और ट्यूबुलर टाइप कोरोला के अंदर ये आपस में अटैच रहते हैं। ये monoadelphous condition China rose, diadelphous pea plant के अंदर, पॉलीएडल्फस सिट्रस के अंदर, सिनजेनेसिस कंडीशन दिख रहा है आपको, सिनजेनेसिस कंडीशन, सारे एंथर अटैच हो गए, सिनेंडस कंडीशन वो आपको देखने को मिल रही है। नेक्स्ट, टोमेटो के अंदर परसिस्टेंट पेटल देखने को मिलते हैं, सॉरी परसिस्टेंट कैलिक्स देखने को मिल रहे हैं, परसिस्टेंट कैलिक्स आपको देखने को मिल रहे हैं ब्रिंजल के अंदर। ये पेपस देख लो भाई, सूखा हुआ सूरजमुखी का फूल, ठीक है। ये डिस्क फ्लोरेट और री रे फ्लोरेट, ये डिस्क फ्लोरेट और रे फ्लोरेट, डिस्क फ्लोरेट, ये पेपस है, ये जो तागे निकले हुए किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, पेपस। ये लिग्यूल लाइफ टाइप की पत्तियां, ये रे फ्लोरेट है, और ये क्या है इसका डिस्क फ्लोरेट, ये पूरा कैपिटुलम इनफ्लोरेसेंस है बेटा, ठीक है। तो ये जनरल पॉइंट आपको सारे डिफाइन किए। अब आ जाते हैं इसके अपने seed and fruit and seed पे, ठीक है। जनरल जो आपको डिफाइन किया है, सबसे पहले अब गाइनोशियम को देख लेते हैं। गाइनोशियम के बाद अपने आगे प्रोसीड करेंगे। गाइनोशियम के अंदर सिग्मा स्टाइल एंड ओवरी देखने को मिलती है। Sigma style and ovary, ovary में ओव्यूल होगा जो सीड में कन्वर्ट हो जाएगा फ्यूचर में। पूरी ओवरी की ओवरी वॉल फ्रूट वॉल बनाएगी, ओवरी बनाएगी फ्रूट को। सिनकार्पस कंडीशन भी हो सकती है, इकट्ठी भी हो सकती है और अलग अलग भी हो सकती है। और अगर सिनकार्पस कंडीशन है तो सभी फ्यूज होगी, और अगर सिनकार्पस कंडीशन नहीं है, मल्टीकार्पलरी के अंदर सिनकार्पस एपोकार्पस कंडीशन मिलती है, फ्यूज भी हो सकती है, फ्री भी हो सकती है। मोनोकार्पलरी कोकोनट एंड मैंगो के अंदर, मल्टीकार्पलरी में फ्री और फ्यूज, सिनकार्पस एपोकार्पस। एपोकार्पस का example lotus, rose and Michelia, mustard, tomato, China rose and papaver for syncarpous, जिसके अंदर कार्पल्स आपस में अटैच हो जाती है। प्लेसेंटेशन ओव्यूल कैसे लगते हैं, arrangement of the ovule marginal हो सकता है, एक वेंट्रल सूचर्स मिलेगी जिसमें पी पोड ओपन होती है। ये एक्साइल प्लेसेंटेशन मिड एक्सिस के अंदर किनारे पे आपको सीड देखने को मिलती है। ओव्यूल जो होते हैं वो फर्दर अरेंजमेंट अरेंजमेंट उनका ऐसा देखने को मिलेगा, tomato, lemon, China rose. Peripheral side पे आपको देखने को मिलेगा जिसमें फॉल सेप्टा होता है, जिसको रेप्लम बोला जाता है। पैराइटल प्लेसेंटेशन भीतीय बीजांडन्यास होता है मस्टर्ड एंड आर्जीमोन के अंदर। फ्री सेंट्रल जिसमें फ्रीली मिड एक्सिस पे अटैच होते हैं, primrose and dianthus. And most important basal placentation found in the marigold, sunflower. और मोस्ट इंपॉर्टेंट लिख रहा हूं मैं अलग से, इसके अंदर इन दोनों के अलावा अलग से ग्रेमिनी फैमिली।
पोएसी जो फैमिली है, पोएसी फैमिली जिसमें वीट आता है, जिसमें बाजरा आता है, जिसमें मेज आता है, उन सभी के अंदर भी बेसल प्लेसेंटेशन देखने को मिलता है। इंपॉर्टेंट है, फिर से बोल रहा हूं, ग्रेमिनी फैमिली के मेंबर के अंदर बेसल प्लेसेंटेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो आपको अच्छे से याद होना चाहिए एनी हाउ। नेक्स्ट, इसके बाद आ जाइए, ये सारे पॉइंट डिस्कस होने के बाद में फ्रूट, ये फ्रूट, फ्रूट के बारे में आपको पता, पता होना चाहिए। Fruit ovary wall, fruit wall को रिप्रेजेंट करती है। ओवरी वॉल को अगर आप ढंग से देखें उसको, ये ओवरी वॉल पेरिकार्प जिसमें epicarp and mesocarp and endocarp, according to your NCERT epicarp mango के अंदर स्टोनी हो जा, सॉरी मैंगो के अंदर एपिकार्प आपको शाइनी देखने को मिलती है, मोनोकार्पली सुपीरियर ओवरी इनमें मिलती है। मीजोकार्प यहाँ की फ्लैशी होती है, उसकी फाइब्रस होती है, एंडोकार्प इसकी स्टोनी हो जाती है, उधर भी आपको एंडोकार्प स्टोनी देखने को मिलती है। गुठली के ऊपर का भाग और अंदर जो लकड़ी जैसा खोल देखने को मिलता है। एंडोस्पर्म इसके अंदर एडिबल पार्ट होता है, सेलुलर एंडोस्पर्म, और डिंकिंग पार्ट इसके अंदर न्यूक्लियर एंडोस्पर्म होता है। ड्रूप फ्रूट के अंदर आते हैं, अस्थिल फलों के अंदर ये आते हैं ना, अस्थिल फलों में, अस्थिल, अस्थिल फलों के और एग्जांपल है आपका वॉलनट है, आलमंड है, या फिर जो आड़ू होता है उसके अंदर जो गुठली देखने को मिलती है, ये भी, ये सारे अस्थिल फलों के अंदर, अस्थिल फलों की कैटेगरी के अंदर आते हैं, ठीक है। तो फ्रूट आपको बताए। अब बात कर लेते हैं अपने सीड की। Monocot seed and dicot seed, दो तरह के सीड आपको देखने को मिलते हैं। मोनोकोट के जो सीड होते हैं वो एंडोस्पर्मिक होते हैं, एक्सेप्शन है ऑर्किड। डाइकोट के नॉन एंडोस्पर्मिक, दो वर्ड, डाई मतलब दो वर्ड, नॉन एंडोस्पर्मिक, मोनो मतलब एक वर्ड एंडोस्पर्मिक। डाइकोट एक्सेप्शन क्या है इसका, कैस्टर, जो नॉन एंडोस्पर्मिक के बजाय एंडोस्पर्मिक होता है, ठीक है। डाइकोट सीड के अंदर embryonal axis, plumule, radicle, hilum एक स्कार देखने को मिलता है, दिख रहा है। और जनरल अगर अपने बात करते हैं इसके अंदर ओव्यूल के जो टेस्टा एंड टेगमेन की फॉर्मेशन करते हैं सीड के अंदर, ओव्यूल के जो इंटेग्यूमेंट्स होते हैं वो टेस्टा आउटर होता है, टेगमेन अंदर की तरफ आपको देखने को मिलेगा। क्लियर। नेक्स्ट, वहीं मोनोकोट सीड की अगर बात की जाए तो मोनोकोट सीड के अंदर ये सारे पॉइंट्स अच्छे से देख लें। एक shield type scutellum, shield type आपको ढालाकार स्ट्रक्चर देखने को मिलती है, इसमें एंडोस्पर्म, बीच में एल्यूरोन लेयर जो थ्री एन होती है, जर्मिनेशन के लिए इसके अंदर जिब्रेलिक एसिड आता है जो इसके अल्फा एमाइलेज के थ्रू इसको फूड स्टोरेज जो होता है उसको डिसोल्व कर करके जर्मिनेटिंग एम्ब्रियो को देता है। प्लूम्यूल ऊपर कोलियोपटाइल होगा, रेडिकल को कवर अप करने वाला कोलियोराइजा जो मोनोकोट सीड आपको डिफाइन किया हुआ है। क्लियर। इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आप अच्छे से देख लें, सारे पॉइंट्स आपको डिफाइन कर दिए मैंने। कमेंट्स देख रहा हूं बेटा मैं आप लोगों के क्या है। गुड।
वेरी गुड। नेक्स्ट अच्छे से देखें इंपॉर्टेंट पॉइंट। इसके बाद कुछ सेमी टेक्निकल टर्म्स, ये आपके फ्रूट एंड सीड मैंने आपको डिफाइन किया। कुछ सेमी टेक्निकल टर्म मैं आप लोगों से डिस्कस कर रहा हूँ, टेक्निकल टर्म्स आप देखें, उसके बाद अपने आगे प्रोसीड करेंगे ना, ठीक है। कैसे अपने रिप्रेजेंट करते हैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। ब्रैक्टिएट कंडीशन को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, ई ब्रैक्टिएट कंडीशन को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, एक्टिनोमॉर्फिक जाइगोमॉर्फिक कंडीशन कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए। ये आपको डिफाइन किया हुआ है बाइसेक्सुअल यूनिसेक्सुअल में मेल यूनिसेक्सुअल के अंदर फीमेल को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, एपिकैलिक्स if present तो एपिकैलिक्स को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, कैलिक्स के बाहर भी एक एक्स्ट्रा वल मिल जाए तो उसको एपिकैलिक्स बोलते हैं। चाइना रोज के अंदर आपको मालवेसी फैमिली के अंदर एपिकैलिक्स होता है। Epicalyx is the characteristics of Malvaceae family, Malvaceae family के अंदर आपको देखने को मिलेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अच्छे से देखें आप सभी ना। गुड, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट, अब कैलिक्स एंड कोरोला, अब गैम, अगर गैमो कंडीशन होगी तो ब्रैकेट में लिखेंगे, फ्री कंडीशन होगी तो फ्री लिखेंगे। गैमोसेपलस गैमोपेटलस कंडीशन देखेंगे तो इन ब्रैकेट आप मेंशन करेंगे कैलिक्स एंड कोरोला को। पेरियंथ होगा, पेरियंथ जिसमें कैलिक्स एंड कोरोला को डिफरेंशिएट नहीं कर सकते, टेपल मिलेगा। एंड्रोशियम के अंदर ये दोनों कंडीशन आपको देखने को मिल सकती है और गाइनोशियम के अंदर भी सेम कंडीशन देखने को मिल सकती है। फ्यूज फॉर्म होगी तो इन ब्रैकेट मेंशन करेंगे, फ्यूज नहीं होगी तो ब्रैकेट मेंशन नहीं करेंगे। सुपीरियर ओवरी है, इंफीरियर ओवरी है, या फिर आपको हाफ इंफीरियर कंडीशन देखने को मिलेगी, उसको रिप्रेजेंट करने का तरीका ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं। After that epiphyllous condition, epiphyllous condition है, एपिगाइनस कंडीशन है, या फिर सॉरी एपीफिलस कंडीशन है, एपीपेटलस कंडीशन है या गाइनेंड्रस है, इन तीनों को रिप्रेजेंट करने का तरीका ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं। जो एंड्रोशियम है एपी एपीफिलस कंडीशन में, एंड्रोशियम एपीपेटलस कंडीशन के अंदर, और एंड्रोशियम अगर गाइनोशियम से अटैच है गाइनेंड्रस कंडीशन के अंदर। क्लियर? इसका एग्जांपल कैलोट्रोपिस आपको बताया था। अब आ जाइए वन बाय वन अपने फैमिलीज के अंदर प्रोसीड करते हैं, और इन फैमिलीज के अंदर जनरल पॉइंट आपको पता होने चाहिए। क्या जनरल पॉइंट्स हैं, सारे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स मैं आपको बता चुका हूं। अब फैमिलीज के अंदर वो पॉइंट मैं आपको एनालाइज करवाऊंगा जो आपको अच्छे से समझ में आने चाहिए। मतलब जनरल हर एक के floral formula and floral diagram और कुछ एक जनरल पॉइंट्स जो आपको इन सभी फैमिलीज के बारे में पता होना चाहिए। फिर मैं फ्रूट्स की भी बात करूंगा, जनरल जो फ्रूट्स के बारे में। अब आ जाइए सबसे पहली फैमिली आपकी क्रूसीफेरी। क्रूसीफेरी के अंदर क्रूसीफेरी ब्रेसिकेसी मस्टर्ड फैमिली जिसको बोलते हैं, बी ब्रैक्टेट ब्रैक्टेट एब्सेंट होते हैं, actinomorphic bisexual calyx and corolla two plus two की अरेंजमेंट। एनसीईआरटी के अंदर डायग्राम दिया हुआ है इसका, बहुत बढ़िया। कैलिक्स आपको टू प्लस टू, कोरोला आपको फोर देखने को मिलते हैं, two plus two arrangement imbricate होगी, फोर इसमें वेलवेट आपको देखने को मिलेगा, two plus four arrangement tetradynamous condition अभी आपको बताया। गाइनोशियम के अंदर डबल और आपस में फ्यूज कंडीशन होती है।
सब क्लास डाइकोटिलिडॉन, पॉलीपेटलस कंडीशन है, पंजेंट ऑर्डर, स्मेल इनका पंजेंट आपको देखने को मिलेगा। रेपलम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, replum is the characteristic. Mustard example अगर आपने देखा हो तो जाकर के पेराइटल प्लेसेंटेशन का एग्जांपल था मस्टर्ड, वहां पे आपको आर्जीमोन भी बताया हुआ था और मस्टर्ड भी बताया हुआ था, ठीक है। आफ्टर that cruciform Corolla आपसे डिस्कस हुआ था, जिसके अंदर एक्टिनोमॉर्फिक के अंदर आपको बताया था क्रूसीफॉर्म, जिसमें पॉली सेपलस पॉलीपेटलस कंडीशन थी। टेट्राडाइनमस कंडीशन आपसे डिस्कस हुई, लेंथ वाली, पेराइटल प्लेसेंटेशन होता है और फ्रूट इसका सिलिकुआ टाइप ऑफ फ्रूट आपको देखने को मिलता है, जिसके अंदर पोड बनती है, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट एग्जाम्पल क्या है, सरसों, टर्निप, शलजम, रेडिश, मूली, कॉलीफ्लावर, फूल गोभी, पत्ता गोभी, ये जनरल इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स आपको बताए हैं जो इस फैमिली के आपको पता होने चाहिए। सेकंड फैमिली एंड इंपॉर्टेंट आपको जो पढ़नी है वो है आपकी मालवेसी फैमिली, जिसके अंदर आपको एपिकैल बाहर की तरफ एक एक्स्ट्रा लेयर एपिकैलिक्स की, फिर कैलिक्स, फिर कोरोला, फिर एंड्रोशियम और फिर गाइनोशियम। ब्रैकेट ब्रैक्टिएट कंडीशन होती है, ब्रैक्ट एक एक्स्ट्रा के अंदर व्हाइट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एक्टिनोमॉर्फिक, बाइसेक्सुअल, एपिकैलिक्स दिख रहा है, एपिकैलिक्स, फिर calyx, corolla, androecium and gynoecium. Androecium and calyx आपस में अटैच आपको, कोरोला आपस में अटैच कंडीशन देखने को मिलती है, जिसमें एंड्रोशियम इसके कोरोला से अटैच हो जाता है, एंड्रो एंड्रोशियम कोरोला से अटैच हो जाता है, बाहर की तरफ कोरोला से आपको अटैच देखने को कंडीशन देखने को मिलेगी। और गाइनोशियम फाइव टू इनफाइनाइट आपको देखने को मिलते हैं। अगर आप ढंग से देखें इसमें twisted twisted type of aestivation in corolla आपको देखने को मिलता है, जो, जो वहां पर भी आपको बताया था। इसके जो मेंबर हैं, इसके मेंबर कौन कौन से मेंबर हैं इसके अंदर, इसके अंदर जो मेंबर आपको देखने को मिले cotton, Gossypium, lady finger, Abelmoschus esculentum, China rose, hibiscus rosea sinensis. इस पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, हंड्रेड वन परसेंट इंपॉर्टेंट है, बार बार ये एग्जांपल आपके सामने आता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या क्या है, dicotyledon family, polypetalous condition, epicalyx present होता है, मोनो एडल्फस बताया था, स्टेमिनल स्टेमिनल ट्यूब, सारे स्टेमन की के फिलामेंट आपस में फ्यूज होकर के एक सिंगल ट्यूब की फॉर्मेशन कर लेते हैं। किडनी शेप एंथर बताए थे, ट्विस्टेड एस्टिवेशन बताया था, स्टेमन इनफाइनाइट होते हैं, एपीपेटलस कंडीशन होती है, axile placentation, fruit capsule type आपको इसके अंदर फ्रूट देखने को मिलता है। एक्साइल प्लेसेंटेशन दिख रहा है मिड में, पेंटाकार्पलरी कंडीशन है या फिर उससे ज्यादा भी हो सकती है, और एक्साइल प्लेसेंटेशन देखने को मिलता है। टमाटो आपको लेमन और चाइना रोज इसके एग्जांपल बताए थे एक्साइल प्लेसेंटेशन के, अगर आपको याद हो तो। दो फैमिली हुई, तीसरी आपकी फैबेसी फैमिली में आप आ जाइए। फैबेसी एनसीईआरटी के अंदर इन डिटेल भी डिफाइन किया हुआ है। फ्लोरल फॉर्मूला ब्रैक्टिएट, आपको zygomorphic condition, bisexual, calyx corolla के अंदर one plus two plus two arrangement, calyx के अंदर वेलवेट आपको कंडीशन देखने को मिलेगी और आपस में फ्यूज होते हैं। एंड्रोशियम वन प्लस नाइन या nine plus one, nine fuse diadelphous condition मिलती है और गाइनोशियम सिंगल बेसल प्लेसेंटेशन के साथ में आपको देखने को मिलता है। क्लियर, सॉरी मार्जिनल प्लेसेंटेशन के साथ में आपको सीड इसके अंदर देखने को मिलते हैं। ये इसका फ्लोरल डायग्राम।
पेपिलिनोटिक कोरोला होता है, डाइडल्फस कंडीशन होता है, पल्विनस कंडीशन इसमें मिलती है, फ्लो फ्लावर जाइगोमॉर्फिक है, वैक्सिलरी एस्टिवेशन और imbricate aestivation in corolla, marginal placentation, fruit legume होता है, सम टाइम लोमेंटम, जो इसके अंदर लोमेंटम टाइप ऑफ फ्रूट देखने को मिलता है वो देखो भाई सिंपल फ्रूट के अंदर दो आते हैं, एक ड्राई आते हैं और एक फ्लैशी आते हैं। जो ड्राई वाले होते हैं, ड्राई के अंदर ड्राई फ्रूट की बात करूं, ड्राई में तीन कंडीशन होती है, एक होता है डेहिसेंस, एक होता है इनडेहिसेंस और एक होता है क्रीमोकार्प। क्रीमोकार्प लोमेंटम, जिसमें बाहर से गिन करके बता दो कितने सीड है, मूंगफली, इमली, इन सभी के अंदर क्या आता है, टेमेराइन जो होती है या फिर मूंगफली जो एराकिस हाइपोजिया है, उसमें बाहर से जिसमें सीड गिन करके बता देते हो वो होते हैं lomentum type of fruit. Lomentum type of fruit आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। लेग्यूम तो होता ही है, आप नॉर्मल अगर पी प्लांट वगैरह सभी के अंदर देखें, पर लोमेंटम टाइप ऑफ फ्रूट आपको अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है। एनसीईआरटी के अंदर ब्रैक्टिएट कंडीशन नहीं दी हुई है, अपडेटेड एनसीईआरटी के अंदर भी मेंशन नहीं है, पर आपको समझ में आ जाना चाहिए ये इससे ब्रैक्टिएट के बाद की जो पॉइंट्स लिखे हुए हैं वो तो आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं, जो एक्स्ट्रा आपको बताया जा रहा है वो इस वजह से बताया जा रहा है क्योंकि फैमिली ऐड हुई है, ऐड होने के बाद में कितना मैटर ऐड हुआ है ये कहीं पर भी फिक्स नहीं किया हुआ है, ये ध्यान रख लेना। इन सभी के अंदर जो दिया हुआ है सारे पॉइंट्स, लीव स्टिपुलेटेड होती है, लीव बेस में पल्विनस आपको देखने को मिलेगा, नोडुलेटेड आपको रूट देखने को मिलेगी। सारे एग्जाम्पल एनसीईआरटी के याद कर लेना, पल्सेस, फॉडर सब ए टू जेड इसके अंदर जो दिए हुए हैं। अब आ जाइए आपकी कंपोजिटी फैमिली, एस्ट्रेसी फैमिली के अंदर तीन, रे फ्लोरेट, डिस्क फ्लोरेट। मैंने आपको बताया था डिस्क फ्लोरेट पे आपस में क्या रहेंगे, मतलब रे फ्लोरेट और डिस्क फ्लोरेट, डिस्क फ्लोरेट में आपस में अटैच होते हैं, एपीपेटलस कंडीशन देखने को मिलती है, याद है। ब्रैक्टिएट कंडीशन होगी, ब्रैक्टिएट और ब्रैक्टिएट, ये ये जो रे फ्लोरेट होते हैं zygomorphic, disc floret actinomorphic, sterile flower कैसे होते हैं जाइगोमॉर्फिक, यूनिसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल, और इसमें सेक्स जो होते हैं अनस्पेसिफाइड होता है, स्टेराइल होते हैं ना इसमें, तो ये भी जीरो, ये भी जीरो। कैलिक्स जो होता है वो पेपस की फॉर्मेशन कर लेता है, कोरोला फाइव होकर के फ्यूज हो जाते हैं। इधर कैलिक्स पेपस फॉर्मेशन कर लेता है, पी फॉर पेपस इंपॉर्टेंट है, P for pappus, calyx five sorry corolla इसके अंदर फाइव और फ्यूज है, एंड्रोशियम जीरो क्योंकि मेल फ्लावर हो, इसमें फीमेल फ्लावर होते हैं, और ये दोनों आप मेल एंड फीमेल दोनों चीजें आपको इसके अंदर देखने को मिलती हैं, मतलब दोनों रिप्रोडक्टिव वर्ल्ड देखने को मिलते हैं। Corolla five and fuse, androecium five and fuse और गाइनोशियम टू और फ्यूज। और इसमें अब अगर आप देखें अपर साइड के अंदर ये ये दिख रहा है आपको लाइन एपीगाइनस कंडीशन, वहां पे मेंशन किया होता ray floret of ray floret of sunflower. अगर एपीगाइनस कंडीशन आपको याद हो, वहां पे एक एग्जांपल दिया होता ये ray floret of sunflower, disc floret में भी सेम कंडीशन होती है। ये पूरा आपको डिफाइन किया हुआ है। और ये दिख रहा है आपको, ये पूरा जो फैला हुआ है ये पेपस को, ये dot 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 line जो आपको देखने, ब्रैक्टिएट कंडीशन आपको देखने को मिल रही है। मिड के अंदर सिंगल, मिड के अंदर सिंगल बेसल प्लेसेंटेशन होता है ना, तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। सेकंड जो कंडीशन आपको कोरोला इसके आपस में अटैच देखने को मिल रहे हैं, कोरोला से फ्यूज आपको एंथर्स देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। मिड में आपको गाइनोशियम देखने को मिलेगा, गाइनोशियम को ऐसे दिखाया हुआ है ना, गाइनोशियम टू है तो ऐसी कंडीशन दिख रहा है आपको टू, और मिड में आपको ऐसा सीड दिखाया हुआ है। क्लियर? इंपॉर्टेंट है, लार्जेस्ट जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन है इनका, मोस्ट एडवांस फैमिली है, परसिस्टेंट कैलिक्स होता है, पेपस इसके अंदर बनता है, सिंजेनेसिस स्टेमन होता है, आपको बताया था syngenesis stamen, capitulum and racemose head type of inflorescence होता है, बेसल प्लेसेंटेशन है, सिप्सेला टाइप ऑफ फ्रूट आपको इसके अंदर देखने को मिलता है। गैमोपेटलस कंडीशन होती है इसमें। लास्ट एंड फाइनल फैमिली आपकी पोएसी फैमिली। पोएसी फैमिली के अंदर ब्रैक्टिएट कंडीशन होती है, जाइगोमॉर्फिक है, बाइसेक्सुअल कंडीशन है, पेरियंथ होता है, एंड्रोशियम थ्री और six, three plus three and three और सिक्स या फिर थ्री प्लस थ्री कंडीशन मिलेगी। गाइनोशियम वन और थ्री कुछ भी हो सकता है। जो ये ब्रैक्ट आपको देखने को मिल रहा है, ये दोनों आपको लोडिक्यूल देखने को मिलते हैं, ये एक एली अपर साइड के अंदर देखने को मिलता है, ये होता है एली, क्या होता है एली। लास्ट फैमिली इसके बारे में अच्छे से बता देता हूं, सुन लो अभी। इसका जो फ्लावर होता है उसको अपने देखते हैं, पहले ये कंडीशन देखो, trimerous condition, inflorescence spike and spikelet बताया था, जाइगोमॉर्फिक फ्लावर है, फेदरी स्टिग्मा है, वर्सेटाइल स्टेमन याद है, versatile wheat family, placentation basal अभी बता के आया हूं, important point. Fruit caryopsis type of fruit होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पैरेलल वेनेशन है, मोनोकोट फैमिली है, पेरियंथ टेपल होता है जिनमें टेपल्स लोडिक्यूल में कन्वर्ट हो जाता है। इसका एक डायग्राम दिखा रहा हूं बेटा, उस डायग्राम के दिखाने के साथ साथ आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट डायग्राम देख लो, जो आपको पहले मैंने एक्सप्लेन नहीं किया था क्योंकि इस फैमिली के साथ ही उसको एक्सप्लेन किया जाता है हमेशा। ये देख लीजिए, ऐसे लगे होते हैं पोएसी फैमिली के अंदर फ्लावर, जो आप अभी होलिका दहन पे वो लेके जाते हैं ना वीट के सिट्टे पूरे, उसमें कैसे एक पूरा होता क्या है, ये पेडेंकल मेन एक्सिस होती है, इस पेडेंकल मेन एक्सिस पे आपको ग्लूम्स ब्रैक्ट जो होते हैं वो ग्लूम्स में कन्वर्ट, इस ग्लूम्स में फ्लावर नहीं है, इस ग्लूम के अंदर फ्लावर देखने को मिलेगा। इस ग्लूम के अंदर जो ये आपको डंडी देखने को मिल रही है, इसके बाहर ब्रैक्टियोल कन्वर्ट हो जाता है प्ली के अंदर, और इसमें टेपल कन्वर्ट हो जाते हैं लोडिक्यूल में। लोडिक्यूल पूरे दो आपको देखने को मिलते हैं इस तरीके से, और ये एक आपको प्ली देखने को मिलता है। इसके ऊपर वर्सेटाइल आपको स्टेमन देखने को मिल रहे हैं। स्टिग्मी, स्टिग्मा कैसी होती है, फेदरी। ये कंडीशन मिलती है आपको पोएसी फैमिली के अंदर पूरी। समझ में आई बात? ध्यान से देखें इसको। देखिए ये अपर साइड के अंदर ब्रैक्ट, लोडिक्यूल और एली, समझ में आ रही बात? ब्रैक्ट, लोडिक्यूल, दो टेपल और ये एली, और ये फेदरी स्टिग्मा और तीन इसके अंदर एंथर आपको देखने को मिल रहे हैं। आप कहेंगे सर नहीं समझ में आया, नहीं समझ में आया तो ये लो भाई, जो मैं एली यहाँ पे लिख रहा हूं वो प्ली है, उसके बारे में रिप्रेजेंट किया हुआ है।
सॉरी, अरे भाई, तो ये था आपका चैप्टर नंबर फाइव, जिसके अंदर मैंने आपको सारे पॉइंट्स अच्छे से एक्सप्लेन कर दिए हैं। हर एक फैमिली को अपन ने टच कर लिया है। फैमिली के एग्जाम्पल सारे आपको बता दिए। मालवेसी फैमिली के main example China rose, cotton, lady finger, यही याद रखने हैं। ब्रेसिकेसी फैमिली के एग्जाम्पल आपको mustard, turnip, radish, cauliflower, cabbage, यही याद रखने हैं। वीट, मेज, बाजरा, सोरगम, ये सारे आपको, शुगर केन, ये सारे मोनोकोट फैमिली आपके ग्रेमिनी फैमिली के मेंबर हैं, पोइसी फैमिली के मेंबर है, वो याद रखने हैं। पल्सेस हैं, फोडर है, ट्राइफोलियम है, या फिर मुलेठी है। ऑर्नामेंटल प्लांट्स के अंदर जो आपको वहाँ पे देखने को मिलता है, सारे एग्जांपल्स आपके फैबेसी के जो ऑलरेडी आप पढ़ते हैं वो आपको याद रखने हैं। कंपोजिटी फैमिली के अंदर आपको सनफ्लावर याद रखना है, मैरीगोल्ड याद रखना है। हेलियंथस एनुलस सनफ्लावर का बॉटेनिकल नेम है और टेजिटस बॉटेनिकल नेम है आपके मैरीगोल्ड का, इंपॉर्टेंट है। ये था आपका चैप्टर नंबर फाइव जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और अब न्यू इसके अंदर फैम, अ, अ, जो फैमिलीज ऐड हुई हैं वो सारी फैमिलीज भी अपने पढ़ ली हैं। आफ्टर टू टू थ्री मिनट्स मैं चैप्टर नंबर सिक्स आपका स्टार्ट करने वाला हूँ, उसके बाद अपने आगे प्रोसीड करेंगे one by one chapter number seven के साथ में। तो ये था आपका चैप्टर नंबर फाइव, अच्छे से आप रिवाइज कर लें। मिलते हैं टू टू थ्री मिनट्स के बाद में।
ठीक है। Structural organisation in animals and plants, second unit. Second unit का ये second chapter anatomy in flowering plants, simple सा चैप्टर है। और अगर अपडेटेड एनसीईआरटी की बात करें, अपडेटेड सिलेबस की अगर बात करें, तो इनमें से सेकेंडरी ग्रोथ का पार्ट हटा दिया। थोड़ा सा आइडिया दूंगा, ज़्यादा उसके बारे में इन डिटेल अपने पढ़ने वाले नहीं हैं। और कुछ काफ़ी सारे पॉइंट्स ऐसे भी हैं जो स्टार्टिंग के अंदर टिश्यू के बिहाफ पे लिखे हुए हैं, वहाँ से भी मैटर हटाया गया है। आपके पैरेन्काइमा, कोलनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा, जिनको डिटेल के अंदर डिफाइन किया हुआ था, कुछ मैटर वहाँ से भी हटाया है जो अपडेटेड एनसीईआरटी के अंदर है। एनएमसी के सिलेबस से नहीं हटाया, एनएमसी के सिलेबस से सिर्फ आपका सेकेंडरी ग्रोथ वाला जो टॉपिक है जो सबसे लास्ट में दिया हुआ है वो इस चैप्टर से हटा है। वन बाय वन अपने इस चैप्टर के अंदर प्रोसीड करेंगे, इंपॉर्टेंट है। एनसीईआरटी को बेस मानते हुए कंपैरिजन है इस चैप्टर के अंदर। पहले आप टिश्यूज पढ़ लें, बेसिक्स पढ़ लें, what is ATS, what is VTS and what is GTS, तीन वर्ड बोले मैंने।
ETS electron transport system नहीं, epidermal tissue system, VTS vascular tissue system, GTS ground tissue system, ये तीनों आपको समझ में आ गए। जो कॉम्प्लेक्स टिश्यू सिस्टम के, मतलब टिश्यू सिस्टम के पार्ट हैं, उससे पहले आपको दिया हुआ है complex tissue, complex permanent tissue और कॉम्प्लेक्स में सिंपल टिश्यूज दिए हुए हैं। तो जो सिंपल टिश्यूज में पैनकाइमा, कॉलेनकाइमा एंड स्क्लेरेन्काइमा आएंगे, और जो परमानेंट टिश्यू है उनके अंदर आपके जाइलम एंड फ्लोएम आते हैं कॉम्प्लेक्स टिश्यू की कैटेगरी में, जिसमें number of different different kind of cells मिलकर के एक टिश्यू की फॉर्मेशन करी है और उसमें सिमिलर काइंड ऑफ सेल्स का रिपीटेशन होता है, वो सिंपल टिश्यू की कैटेगरी के अंदर आते हैं। खैर वन बाय वन इस पे प्रोसीड करते हैं अपने। देखिए आप एनाटॉमी इन फ्लावरिंग प्लांट्स के अंदर सबसे पहले इस चैप्टर में अपने क्या-क्या पढ़ने वाले हैं वो मैं आपको रिमार्क करवा रहा हूँ, उसके बाद अपने आगे प्रोसीड करेंगे। देखिए आप क्या है इधर, इनको तो आप जानते हैं जो अभी मैंने आपको बताया था कैथरीन इसाव, क्योंकि हर इस यूनिट के हर एक चैप्टर से पहले मैं इनकी बात करूंगा। मेनली यहाँ दो चैप्टर्स में मुझे बात करनी थी, मॉर्फोलॉजी एंड एनाटॉमी, क्योंकि प्लांट रिलेटेड स्टडी इन्होंने की थी कैथरीन इसाव, जो अभी अपने पढ़ चुके हैं और इनके बारे में आपको अच्छे से बताया था अभी। Next anatomy in flowering plants के अंदर सबसे पहले आपको बताए गए हैं tissue, meristematic tissue and permanent tissue. Meristematic tissue जो मेरिस्टेमेटिक सेल्स जिनके अंदर प्रेजेंट होती है, परमानेंट टिश्यू जिनके अंदर सिंपल और कॉम्प्लेक्स दो कैटेगरी मिलेगी। सिंपल के अंदर पैरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा और कॉम्प्लेक्स के अंदर जाइलम एंड फ्लोएम। जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू इसमें प्राइमरी मेरिस्टेम और सेकेंडरी मेरिस्टेम दो आपको देखने को मिलते हैं, मेरिस्टेमेटिक सेल्स होती हैं। और जो इनके अंदर जो प्राइमरी टिश्यू आपको देखने को मिलेगा, उन प्राइमरी टिश्यू को फर्दर मैं आगे क्लासीफाई कर रहा हूं। देखिए आप meristematic tissue and permanent tissue के ये दोनों पार्ट मैंने आपको बताए कि मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के अंदर क्या मिलने वाला है। परमानेंट टिश्यू डिफरेंशिएटेड सेल्स होती है, डिवाइडिंग कैपेसिटी इसमें लूज हो जाती है, ये डिवाइडिंग कैपेसिटी इनके अंदर प्रेजेंट होती है और आइडेंटिटी इनके अंदर होती नहीं है। ये होते हैं मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, वो होते हैं परमानेंट टिश्यू, ठीक है। कार्ल लैंगनी ने इनको डिफाइन किया था। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के अंदर जो मेरिस्टेमेटिक सेल्स होती हैं उनके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। मेरिस्टेमेटिक सेल्स के अंदर इंटरसेलुलर स्पेस एब्सेंट होता है, fast growing cell and fast dividing cells होती हैं। हाईली अगर बात की जाए vacuole vacuole highly reduce and absent होता है, डेंस प्रोटोप्लाज्म होता है, लार्ज न्यूक्लियस मेटाबॉलिकली एक्टिव आपको देखने को मिलेगी। मेरिस्टेमेटिक सेल जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू बनाएगी। अब मेरिस्टेमेटिक टिश्यू क्या है वो देखें। मेरिस्टेमेटिक टिश्यू को दो पार्ट में डिवाइड कर रहा हूं, एक प्रो मेरिस्टेम जो प्राइमरी मेरिस्टेम की फॉर्मेशन करेगा और सेकेंडरी मेरिस्टेम। ये आपकी एनसीईआरटी में डायरेक्ट दिए हुए, primary meristem and secondary meristem. Primary meristem differentiation के बाद में प्राइमरी परमानेंट टिश्यू बनाएगा, सेकेंडरी सेकेंडरी परमानेंट टिश्यू बनाएगा। प्राइमरी मेरिस्टेम के अंदर एपिकल मेरिस्टेम, इंटरकैलरी मेरिस्टेम और जो पहले से ही फेसिकल्स प्रेजेंट होती है, कैम्बियम प्रेजेंट होती है, इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम की फॉर्मेशन होती है प्राइमरी लेटरल मेरिस्टेम से।
और इधर सेकेंडरी जो मेरिस्टेम होता है, सेकेंडरी मेरिस्टेम से जो सेकेंडरी लेटरल मेरिस्टेम बनता है, secondary permanent tissue secondary lateral meristem बनेगा, वहां से इंट्रा इंटरफेसिकुलर कैम्बियम फॉर्मेशन होता है in dicot stem and gymnosperm and vascular cambium और cork cambium in the dicot root. Because of cambium formation in root is totally secondary, that's why secondary lateral meristem आपको डाइकोट रूट में, चाहे वो वेस्कुलर कैम्बियम हो कोर कैम्बियम हो, पूरी सेकेंडरी सेकेंडरी लेटरल मेरिस्टेम से बनती है। बट जो इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम है वो प्राइमरी लेटरल मेरिस्टेम से बनती है, जो प्राइमरी मेरिस्टेम का पार्ट है। अच्छे से देख लेना, आपकी एनसीईआरटी के अंदर 83, 84 नंबर 84 नंबर पेज पे primary meristem and secondary meristem के बारे में डिफाइन किया हुआ है। प्राइमरी के एग्जांपल एपिकल मेरिस्टेम और इंटरकैलरी मेरिस्टेम है। क्लियर? उसके बाद फेसिकल्स के अंदर इंट्राफेसिकुलर अंदर जो प्रेजेंट होगी ये इंटरफेसिकुलर है, इनको मैं क्लासीफाई कर देता हूँ, मैं अच्छे से आपको पता चल जाए। और इसके बाद आ जाइए next, all secondary meristems are the lateral meristem, but all lateral meristem are not secondary in nature, secondary meristem, because of जो primary lateral meristem भी आपको देखने को मिलता है। All secondary meristem are lateral meristem, but all lateral meristem are not secondary nature because of secondary meristem नहीं, primary meristem के अंदर भी आपको देखने को मिलता है। यहाँ से ये टर्म आपको मतलब समझ में आ जानी चाहिए अच्छी से। Primary meristem and secondary meristem के अंदर जो डिफरेंसेस हैं वो समझ में आए। ये जल्दी बनता है, ये लेट बनता है, ये ये डेवलप प्रोमेरिस्टेम से होता है, प्राइमरी परमानेंट टिश्यू बनाता है, ये सेकेंडरी परमानेंट टिश्यू बनाता है। इसकी सेल्स आइसोडायमेट्रिक होती है, इसकी सेल्स कॉमनली इलोंगेटेड होती है। एपिकल मेरिस्टेम, इंटरकैलरी मेरिस्टेम और ये lateral meristem. Lateral meristem is a part of secondary meristematic tissue meristem and apical and intercalary is a part of primary meristem. Permanent tissue के अंदर सिंपल और कॉम्प्लेक्स आते हैं। सिंपल के अंदर सिमिलर फंक्शन वाली पेनकाइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा और कॉम्प्लेक्स के अंदर जाइलम एंड फ्लोएम, जिनके अंदर different different kind of cell मिलकर के इनकी फॉर्मेशन करती है। On the basis of meristematic tissue, intercalary meristem primary meristem से बनता है, लेंथ में इंक्रीज करवाएगा, सॉरी एपिकल मेरिस्टेम लेंथ में इंक्रीज करवाएगा, इंटरकैलरी मेरिस्टेम लेंथ में इंक्रीज करवाता है और पीछे जो इसकी सेल्स रह जाती हैं वो ब्रांचेस फॉर्मेशन में भी हेल्प करेगा। ग्रेजिंग एनिमल जो ग्रासेस वो खा जाते हैं, जो अपर साइड पे जो जितने भी ग्रेजिंग एनिमल्स हैं जो ग्रासेस को खाते हैं उनके अंदर दोबारा से रीजनरेशन होती है, मतलब दोबारा से जो सेल बनती है वो किस मेरिस्टेम की वजह से बनती है, इंटरकैलरी मेरिस्टेम के एक्शन से बनती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एनसीईआरटी के अंदर दिया हुआ है पेज नंबर 84 पे, पेज नंबर 84 पे सेकंड थर्ड जो पैराग्राफ दिया हुआ है, जो लाइंस लिखी हुई वहां पे लिखा हुआ है ग्रेजिंग एनिमल के खाने पर उनका दोबारा से रीजनरेशन किस वजह से होता है। After that lateral meristem, lateral meristem की अगर बात की जाए तो इसमें प्राइमरी मेरिस्टेम और सेकेंडरी मेरिस्टेम आपको देखने को मिलता है। लेटरल के अंदर प्राइमरी जो है इंटरफेसिकुलर और सेकेंडरी बनाएगा dicot shoot and dicot root की फॉर्मेशन करेगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अच्छे से समझ लें जो आपको समझ में आना चाहिए। इसके बाद आपको डिफाइन किया था कि जो E T S, V T S and T T S, भाई सीधी सी बात है, ये आपको शूट रूट एपिकल देखने को मिल रहा है, रूट कैप होता है, इसके जस्ट पीछे आपको इनिशिएशन जो रूट की सेल्स, रूट कैप की सेल्स होती हैं, इसके जस्ट अपर साइड में बिल्कुल मिड में वेस्कुलर ट्रांस, वेस्कुलर टिश्यू सिस्टम मिलेगा, इसके जस्ट बाहर आपको ग्राउंड टिश्यू मिलेगा, सबसे बाहर की लेयर जो होगी वो एपिडर्मल सेल्स की होती है, इसको एपिक, एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम का जो पार्ट होता है, एपिकल मेरिस्टेम का आपको पॉइंट बताया, जो रूट एपिकल और ये शूट एपिकल को रिप्रेजेंट करता है। इसमें सबसे ऊपर साइड में लीफ प्राइमोडिया, इसके मिड में यहाँ पे शूट एपिकल, ये मेरिस्टेमेटिक जोन होता है, इसके जस्ट नीचे आपको एक्सिलरी बड देखने को मिलेगी, ये वेस, ये बाहर की तरफ जो टिश्यू वेस्कुलर टिश्यू देखने को मिलते हैं। तीनों के तीनों सिस्टम आपको अच्छे से समझ में आ जाने चाहिए। ई टी एस, वी टी एस और टी टी एस होता क्या है, ये आपको एपिकल के बारे में बताया, इंटरकैलरी और लेटरल मेरिस्टेम जो अभी आपको डिफाइन किया है, तीनों के तीनों पॉइंट्स। नेक्स्ट, ये एनसीईआरटी के डायग्राम आप अच्छे से एनालाइज कर लें क्या दिए हुए हैं। परमानेंट टिश्यू की अगर बात करें तो simple permanent, complex permanent. Simple permanent parenchyma, collenchyma, sclerenchyma. Complex permanent के अंदर जाइलम एंड फ्लोएम, जिनके size, shape and function different different होते हैं, different different kind of cells के बने होते हैं। इसके बाद अच्छे से देखें पैरेन्काइमा, पैरेन्काइमा आपको प्रिमिटिव टिश्यू है, यूनिवर्सल टिश्यू है, सेल वॉल्स में पेक्टोसेलुलोज की बनी होती है, मेनली सेलुलोज होगा, इंटरसेलुलर स्पेस प्रेजेंट होते हैं, प्रेजेंट और बहुत रेयर होते हैं, प्रेजेंट होंगे। Shape spherical, oval, polygonal, elongated, round हो, हो सकती है, आइसोडायमेट्रिक बोलते हैं। क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है, फोटोसिंथेसिस करता है, फोटोसिंथेसिस इसके अंदर देखने को मिलता है। Cortex, pericycle, pith, pith rays etcetera, ये सारे पैरेन्काइमेटस सेल्स ही हैं। स्टोरेज कंसर्निंग होती है, फोटोसिंथेसिस आपको देखने को मिलेगा, सिक्रेशन कंसर्निंग होती है। कोलन काइमा एक तरीके से मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। पीटीओल में आपको देखने को मिलेगा, यंग स्टेम में देखने को मिलेगा, just below the epidermis of dicot की हाइपोडर्मिस में मिलेगा, फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है। कॉर्नर्स में सेलुलोज, हेमिसेलुलोज, पेक्टिन का डिपोजिशन होता है। Young stem, petiole of the leaves, leaf margin पे मिलेगा, मोनोकोट में नहीं होता, ओल्डर स्टेम में नहीं होता। होमोजीनस लेयर मिलती है इनकी सनफ्लावर में और पैचेस की फॉर्म में होता है कुकर बिट्स। फर्स्ट लाइन में लिखा हुआ है it may be in patches और in may be a homogeneous layer. Spherical, oval and polygonal shape होता है, मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, क्लोरोप्लास्ट इसमें भी प्रेजेंट होते हैं। <clears throat> स्क्लेरिड जो होती है इनमें लिग्निन का डिपोजिशन होता है, ये फाइबर की फॉर्म में हो सकती है और ये स्क्लेरिड सेल की फॉर्म में देखने को मिल सकता है। On the base of origin and structure and development, ठीक है, on the base of origin, structure and development इनको दो पार्ट में डिवाइड किया है। डेड टिश्यू है, लिग्निन डिपोजिशन मिलेगा। मोनोकोट के अंदर हाइपोडर्मिस में स्क्लेरेन्काइमा मिलती है। इंट्राजाइलरी जो फाइबर्स होते हैं उनमें वुड स्टेम के अंदर जो मेंजीफेरा इंडिक सॉरी सेकेरम मुंजा, जो मुंजा फाइबर्स होते हैं नॉन फ्लेक्सिबल, वो इसी की डिपोजिशन की वजह से बनते हैं। आफ्टर दैट Hypodermis is formed by the sclerenchyma, phloem fibers, jute, hemp and flax आपको देखने को मिलेगा। फ्लेक्सिबल एक्स्ट्रा जो एक्स्ट्रा जाइलरी फाइबर्स इसके अंदर आपको देखने को मिलते हैं। क्लियर। नेक्स्ट एंड जो होंगे इनके पॉइंटेड एंड आपको देखने को मिलेंगे, स्क्लेरेन्काइमेटस फाइबर आपको देखने को मिलता है। इधर जो ये स्क्लेरिड्स होती हैं पेल्प ऑफ फ्रूट्स के अंदर, टी लीव्स के अंदर, वॉल ऑफ लेग्यूम इनके अंदर आपको देखने को मिलेगा। सपोटा जो चीकू होता है उसके अंदर ये आपको देखने को मिलता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अच्छे से देख लें। क्लियर। नेक्स्ट आफ्टर दैट इन सभी के तीनों के बारे में पढ़ने के बाद कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू के अंदर आपके आते हैं जाइलम एंड फ्लोएम। जाइलम के अंदर स्टार्टिंग के अंदर primary xylem and secondary xylem. Primary xylem में प्रोटोजाइलम और metaxylem, protoxylem and metaxylem. Protoxylem बाहर की तरफ, मेटाजाइलम अंदर की तरफ रूट में होता है। शूट के अंदर प्रोटोजाइलम अंदर होता है और मेटाजाइलम बाहर की तरफ आपको देखने को मिलता है। एग्जैक्ट कंडीशन होती है रूट में और एंडार्क कंडीशन होती है शूट में। इधर अगर सेकेंडरी जाइलम की बात करें तो tracheids, vessels, xylem parenchyma and xylem fibres. Vessels are the characteristics of the angiospermic plant. इनमें से ये तीनों कैसे होते हैं? डेड होते हैं, बस सिर्फ जाइलम पैरेन्काइमा लाइव आपको देखने को मिलता है। Primary phloem and secondary phloem, protophloem and metaphloem. Secondary phloem के अंदर sieve tube elements and sieve tube, companion cell, albuminous cell, phloem parenchyma and phloem fibre. Phloem parenchyma is totally absent in the monocot stem. Monocot stem के अंदर आपको फ्लोएम पैरेन्काइमा टोटली एब्सेंट देखने को मिलता है। क्लियर। एनसीईआरटी के बाहर नहीं पढ़ाना, नहीं पढ़ा रहा हूं बेटा, ये जनरल पॉइंट है जो आपको अच्छे समझ में आना चाहिए, सीक्वेंस से लिखे हुए हैं ये। एनसीईआरटी के अंदर प्रोटोजाइलम एंड मेटाजाइलम दोनों आपको दिए हुए हैं। अर्ली स्टेज के अंदर बनता है प्रोटोजाइलम, आपको बाहर की तरफ किसमें, प्रोटोजाइलम अंदर की तरफ देखने को मिलता है शूट में और बाहर की तरफ देखने को मिलता है रूट में। एंडार्क कंडीशन होती है शूट में और एक्सार्क कंडीशन होती है रूट में। ये पॉइंट आपको एनसीईआरटी के अंदर पेज नंबर 86, पेज नंबर 86 पे लास्ट पैराग्राफ जाकर के आप देखें, आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। NCERT chapter number six anatomy in flowering plant, old NCERT के अंदर पेज नंबर 86 पे आप जाकर के देखेंगे, 86 पे लास्ट पैराग्राफ जो दिया हुआ है फ्लोएम के जस्ट पहले, वहां पे primary phloem and primary xylem के बारे में डिफाइन किया हुआ है, अच्छे से देख लें, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सेकेंडरी जाइलम के अंदर tracheids, vessels, xylem fibre and xylem parenchyma, ये डेड एलिमेंट्स होते हैं, ये मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं और ये लिविंग एलिमेंट्स है जो स्टोरेज कंसर्निंग होता है। रे पैरेन्काइमा जिसमें लेटरल कंडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। फिर आ जाइए ट्रैकिड्स और वेसल्स आपको कैसे देखने को मिलते हैं, ये एनसीईआरटी के डायग्राम देखें। ये ट्रैकिड्स को रिप्रेजेंट करता है, वेसल्स के अंदर वाइडर ल्यूमन होती है और परफोरेटेड एंड प्लेट आपको देखने को मिलती है। सिनोसिटी कंडीशन होती है, लॉन्ग सिलेंड्रिकल ट्यूब होती है, wide lumen, perforated end plate, advance type of conducting element होते हैं, thick wall due to the deposition of the lignin. यहाँ पे भी लिग्निन का डिपोजिशन पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप से हो सकता है, स्पाइरल uh, हो सकता है, अलग अलग टाइप होते हैं, वो आपको नहीं पढ़ने। सिर्फ long elongated tube like structure, structure with tapering end, narrow end आपको इनके अंदर देखने को मिलेंगे और इम्परफोरेटेड एंड होते हैं, primitive type of conducting element की कैटेगरी के अंदर ये आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट।
Xylem fibre and xylem parenchyma. Xylem fibre sclerenchymatous होते हैं, नॉन फ्लेक्सिबल होते हैं, लिग्निन इनके अंदर डिपोजिशन मिलता है। Xylem parenchyma, ray parenchyma lateral conduction of water के लिए रिस्पॉन्सिबल है और स्टोरेज कंसर्निंग भी आपको देखने को मिलते हैं। क्लियर? नेक्स्ट, इसके अलावा ये जाइलम एंड फ्लोएम के बारे में जनरल पॉइंट्स आपसे डिस्कस हुए। फ्लोएम के अंदर आपको क्या क्या देखने को मिलेगा? फ्लोएम के अंदर primary phloem and secondary phloem, primary phloem, protophloem and metaphloem. Secondary phloem के अंदर sieve tube element, sieve cells मिलती है जिम्नोस्पर्म में, एल्यूमिनस सेल मिलेगी जिम्नोस्पर्म में, इनमें न्यूक्लियस एब्सेंट होता है। सीव ट्यूब एलिमेंट एंजियोस्पर्म में मिलती है, कंपेनियन सेल एंजियोस्पर्म में, एल्यूमिनस सेल जिम्नोस्पर्म में। Phloem fibres and phloem parenchyma, phloem fibres dead elements होते हैं और फ्लोएम पैरेन्काइमा इसके अंदर लाइव। इसके अंदर सीव सेल्स, कंपेनियन सेल्स और फ्लोएम पैरेन्काइमा ये तीनों लाइव कंडीशन के अंदर आपको देखने को मिलते हैं। ये एनसीईआरटी के अंदर एक डायग्राम आपको दिया हुआ है, उसमें ये परफोरेटेड सीव आपको प्लेट देखने को मिलती है, सीव ट्यूब एलिमेंट है, ये कंपेनियन सेल्स हैं जो सीव ट्यूब एलिमेंट्स का ध्यान रखती हैं। इसके बाहर बाहर आपको फ्लोएम पैरेन्काइमेटस सेल देखने को मिलती है। ठीक है, जनरल ये सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से समझ में आ जाने चाहिए। आफ्टर that अच्छे से देखें, sieve tube elements already define कर चुका हूं, ये सारे पॉइंट्स आपको इसके बारे में। नेक्स्ट जो इसके अंदर आपको समझ में आना चाहिए, फ्लोएम पैरेन्काइमा जो मोनोकोट के अंदर एब्सेंट होता है और फ्लोएम फाइबर्स स्क्लेरेन्काइमेटस होते हैं, जूट, फ्लेक्स, हेम्प इन सभी की फॉर्मेशन करते हैं, मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। Absent in primary phloem, primary phloem के अंदर प्रेजेंट नहीं होगा। अब आ जाइए tissue system. Tissue system most important, endodermal, epidermal, ground tissue और वेस्कुलर सिस्टम। एपिडर्मल के अंदर एपिडर्मिस आती है, स्टोमेटा आता है, stomata dicot and monocot. Dicot के अंदर बीन शेप होते हैं, मोनोकोट के अंदर डम्बल शेप गार्ड सेल वाले होते हैं। और एपिडर्मल अपेंडेज रूट हेयर्स होते हैं जो यूनिसेलुलर होते हैं, ट्राइकोम्स जो होते हैं वो मल्टी सेलुलर होते हैं। ठीक है, रूट हेयर्स जो यूनिसेलुलर होते हैं, ट्राइकोम्स जो होते हैं वो मल्टी सेलुलर कंडीशन आपको देखने को मिलती है। जल्दी से देखें इसे, सुने आप सभी। एक काफ़ी सारे ऑफलाइन स्टूडेंट्स जो बैठे हैं उनमें से स्टूडेंट्स के पेरेंट्स का कॉल था, घर पहुँचे नहीं है महाशय यहाँ से निकलने के बाद भी।
तो देखें आप यहाँ पे पढ़ें आप अच्छे से ना। देखिए क्या है, ग्राउंड टिश्यू सिस्टम के अंदर cortex, endodermis, pericycle, medullary rays, pith, ये सारे ग्राउंड टिश्यू का पार्ट है। एपिडर्मिस को छोड़ दीजिए और इसके वेस्कुलर टिश्यू को छोड़ दीजिए, उसके अलावा जो भी मिलेगा वो सारे ग्राउंड टिश्यू का पार्ट होगा, ठीक है। सेल्स कैसी होंगी, पैरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा, कुछ भी आप भर सकते हो, बट मेन चीज है ग्राउंड टिश्यू के पार्ट के अंदर एपिडर्मिस छोड़ दीजिए और वेस्कुलर टिश्यू छोड़ दीजिए, उसके अलावा सारे ग्राउंड टिश्यू का पार्ट है। वेस्कुलर टिश्यू सिस्टम के अंदर complex permanent tissue, xylem and phloem present होते हैं, वेस्कुलर बंडल इनके अंदर आपको देखने को मिलेंगे। Clear. Next one by one इनको अच्छे से देखते हैं, ये आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, पर एनसीईआरटी से बाहर आप बोल रहे हैं, इधर आ जाइए आप सीधा। अब आपको मैं ये एपिडर्मिस, एपिडर्मिस के बाहर एपिडर्मल रूट हेयर्स यूनिसेलुलर और वो शूट हेयर ट्राइकोम जो होते हैं मल्टीसेलुलर ब्रांच होते हैं, सॉफ्ट एंड स्टिफ हो सकते हैं, वाटर एंड मिनरल्स एब्जॉर्प्शन के लिए यूनिसेलुलर रूट हेयर्स आपको देखने को मिलते हैं। स्टोमेटा आपको देखने को मिलेंगे, ये आपको इसमें फाइब्रिल्स मिलते हैं, माइक्रोफाइब्रिल्स जो रेडली अरेंज होते हैं। स्टोमेटा ओपनिंग के लिए कैसे हो जाते हैं, लॉन्गिट्यूडनल अरेंज हो जाते हैं। स्टोमेटा इससे ओपन हो जाएगा। ये गार्ड सेल है, गार्ड सेल बीन शेप है, इसके बाहर आपको सब्सिडरी सेल्स देखने को मिलती है जो हेल्प करती है इसकी ओपनिंग एंड क्लोजिंग के अंदर। आफ्टर that ये आपको डम्बल शेप देखने को मिल रही है गार्ड सेल इन मोनोकोट जो प्लांट्स होते हैं उनके स्टोमेटाज के अंदर। फिर अपने डिस्कस करते हैं ground tissue. Ground tissue system की अगर बात की जाए तो डाइकोट के अंदर जो हाइपोडर्मिस होती है कोलेनकाइमेटस होती है, मोनोकोट के अंदर स्क्लेरेन्काइमेटस। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है बेटा यहाँ से, ठीक है। एपिडर्मिस एंड वेस्कुलर बंडल को छोड़ दीजिए, बाकी सारे ग्राउंड टिश्यू का पार्ट है। कोर्टेक्स मल्टी लेयर्ड होता है, पैरेन्काइमेटस सेल्स में देखने को मिलती है। एंडोडर्मिस रूट के अंदर आपको एंडोडर्मिस स्टेम में डाइकोट एंड मोनोकोट के अंदर, डाइकोट के अंदर स्टार्च का डिपोजिशन हो जाएगा और मोनोकोट के अंदर रूट के अंदर पैरेन्काइमेटस कंडीशन देखने को मिलती है। पेरिसाइकल रूट के पैरेन्काइमा सेल अब होती है, स्टेम के अंदर डाइकोट में स्क्लेरेन्काइमेटस मिलती है और मोनोकोट के अंदर पेरिसाइकल होता ही नहीं है, ठीक है। और रूट के अंदर रूट के अंदर एब्सेंट मिलता है स्क्लेरेन्काइमा। अगर अपने बात करते हैं ग्राउंड टिश्यू सिस्टम के अंदर absent in roots, after that pericycle root के अंदर पैरेन्काइमा और स्टेम के अंदर डाइकोट में स्क्लेरेन्काइमा होता है और मोनोकोट के अंदर पेरिसाइकल होता ही नहीं है। पिथ रेज जो होती हैं वो पैरेन्काइमेटस होती हैं, पिथ सेल्स और मेडुलरी रेज, ये सारी पैरेन्काइमेटस सेल्स आपको देखने को मिलती है। After that vascular tissue system के अंदर रेडियली आपको देखने को मिलेगा कॉन्जॉइंट कोलेटरल ओपन टाइप और कॉन्जॉइंट कोलेटरल क्लोज टाइप, ये आपको पढ़ने इधर इधर जो लिखे हुए हैं। रेडियल टिश्यू सिस्टम के अंदर आपको रूट के अंदर देखने को मिलता है और कॉन्जॉइंट कोलेटरल ओपन आपको डाई, डाइकोट के अंदर और कॉन्जॉइंट कोलेटरल एंड क्लोज आपको मोनोकोट प्लांट्स के अंदर देखने को मिलता है। मोनोकोट स्टेम, डाइकोट स्टेम, ये मोनोकोट मतलब स्टेम की अगर बात की जाए मोनोकोट के स्टेम की तो क्लोज टाइप होगा और रूट के अंदर रेडियल मिलेगा। डाइकोट स्टेम की बात की जाए तो ओपन टाइप होगा और रूट के अंदर रूट के अंदर कैसा मिलेगा, रेडियल। और इसी वजह से रूट के अंदर पूरा कैसा मिलता है, सेकेंडरी कंडीशन आपको देखने को मिलती है डाइकोट के अंदर।
ये आपको conjoint collateral and close type, conjoint collateral and open type, क्योंकि कैम्बियम उसमें प्रेजेंट है। सेकेंडरी ग्रोथ इसमें होती नहीं, इसमें सेकेंडरी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। ये रूट के अंदर आपको डिफरेंट डिफरेंट एक्सेस में देखने को मिलते हैं। ये रूट के अंदर रेडियल अरेंजमेंट है वेस्कुलर बंडल्स का। क्लियर? नेक्स्ट, अब आ जाइए रूट, स्टेम एंड लीफ, इन तीनों के अंदर डिफरेंसेस मैं आपको डिफाइन कर देता हूँ। एनसीईआरटी का ये डायग्राम आप अच्छे से देख लें। और रूट के अंदर जो जनरल आपको पॉइंट देखने को मिलते हैं, एंडोडर्मिस जो होती है उस एंडोडर्मिस के अंदर इस तरीके से जो सेल्स आपको देखने, एंडोडर्मिस के अंदर ढोलकाकार कोशिकाएं आपको देखने को मिलती हैं, नालाकार कोशिकाएं जिनको बोलते हैं, जिनके टेंजेंशियल एक्सिस पे और लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस पे आपको डिपोजिशन देखने को मिलता है सुबेरिन का, जो वाटर को अंदर की तरफ जाने के जाने नहीं देती है। एंडोडर्मिस जो होती है उनकी चेक पॉइंट होता है, क्या एंट्री होगा क्या नहीं होगा। बीच बीच में सेल मिसिंग होती है जिनको मतलब डिपोजिशन मिसिंग होता है, जिसको अपने बोलते हैं पैसेज सेल, जहां से वाटर एंड मिनरल्स के एंट्री आपको देखने को मिलती है। क्लियर? रूट की अगर बात की जाए तो रूट के अंदर जो डिफरेंसेस हैं उन डिफरेंसेस को आप अच्छे से एनालाइज कर सकते हैं। क्या क्या डिफरेंसेस है dicot root and monocot root के अंदर। देखिए डाइकोट रूट जो होता है उसमें सिंगल लेयर्ड आपको यूनिसेलुलर रूट हेयर मिलते हैं इन दोनों के अंदर, पैरेन्काइमेटस सेल्स कॉर्टेक्स मिलेगा, एंडोडर्मिस सिंगल लेयर होता है, बैरल शेप होता है, without in the cellular spaces, इनमें सुबेरिन डिपोजिशन मिलता है जिसको कैस्पेरियन स्ट्रिप बोलते हैं, सिंगल लेयर होती है। पेरिसाइकल फ्यू लेयर्स आपको इसके अंदर देखने को मिलती है, और पेरिसाइकल पैरेन्काइमेटस होता है, give rise to the lateral root and vascular cambium during the secondary growth. Lateral root और वेस्कुलर कैम्बियम की फॉर्मेशन करता है, give rise to the lateral roots only, इसमें सिर्फ लेटरल रूट बनती है मोनोकोट के अंदर, डाइकोट में वेस्कुलर कैम्बियम भी बनता है। ठीक है, next cambium appears in the second secondary growth के टाइम में देखने को मिलती है, यहाँ पे एब्सेंट होती है। uh, जब बात करते हैं सेकेंडरी ग्रोथ यहाँ पे होती है, सेकेंडरी ग्रोथ यहाँ नहीं होती है। Vascular bundle are readily arrange, parenchymatous tissue और कंजक्टिव टिश्यू इन दोनों के वेस्कुलर बंडल में जाइलम एंड फ्लोएम के बीच में देखने को मिलते हैं। Vascular bundle are readily arrange होते हैं, टू टू फोर जाइलम होते हैं, more than four condition polyarch condition होती है, स्मॉल एंड एब्सेंट होती है पिथ, और यहाँ पे पिथ आपको लार्ज देखने को मिलेगी। क्लियर? ये डाइकोट स्टेम रूट के दोनों के डिफरेंसेस हैं। डाइकोट स्टेम अगर आप अच्छे से देखें तो डाइकोट स्टेम ऐसा दिखता है जिसके अंदर एपिडर्मिस, कोलनकाइमेटस, हाइपोडर्मिस, फिर पैरेन्काइमा आपको कोर्टेक्स के अंदर देखने को मिलेगा। मिड के अंदर ये आपको एक एंडोडर्मिस यहाँ पे देखने को मिलती है। इस एंडोडर्मिस के अंदर डिपोजिशन होता है स्टार्च का। पेरिसाइकल चंद्राकार, पेरिसाइकल के अंदर स्क्लेरेन्काइमेटस सेल्स आपको देखने को मिलेगी। उसके जस्ट नीचे आपको फ्लोएम देखने को मिलता है। फ्लोएम और जाइलम एक ही एक्सिस पे है। जाइलम के अंदर एंडार्क कंडीशन होगी स्टेम में, तो प्रोटोजाइलम अंदर की तरफ, मेटाजाइलम बाहर की तरफ। ये बीच में कैम्बियम और कैम्बियम के ऊपर फ्लोएम एक ही एक्सिस पे होते हैं ये सारे। ठीक है, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
आपके डाइकोट स्टेम को लेकर के। ये डाइकोट स्टेम का डायग्राम आप अच्छे से समझ सकते हैं। पिथ इसकी मिड में देखने को मिल रही है, जाइलम फ्लोएम एक ही एक्सिस पे, मिड में आपको इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम देखने को मिल रही है। ये बाहर की तरफ एंडोडर्मिस, बीच बीच में यहाँ पे आपको ये पैरेन्काइमेटस सेल्स, कंजक्टिव टिश्यू, ये पेरिसाइकल आपको पैचेस के फॉर्म में ऐसा आपको देखने को मिल रहा है। दिख रहा है आपको, सेमी ल्यूनर पैचेस होते हैं। मोनोकोट स्टेम अगर देखें स्कैटर्ड फॉर्म के अंदर वेस्कुलर बंडल होंगे, मिड में बड़े होंगे, साइड में छोटे होंगे, एपिडर्मिस, उसके बाद में हाइपोडर्मिस, स्क्लेरेन्काइमेटस, फिर पूरा ग्राउंड टिश्यू है जिसमें स्कैटर्ड फॉर्म में वेस्कुलर बंडल आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है, मोनोकोट और डाइकोट स्टेम की अगर डिफरेंसेस को अच्छे से देखें तो सिंगल लेयर इसके अंदर एपिडर्मिस होती है, वहां पे भी single layer, collenchymatous, sclerenchymatous, hypodermis, cortex, parenchymatous, parenchymatous. ठीक है, यहाँ पर स्टार्च शीट प्रेजेंट होती है, rich in the starch grain, वहां पे स्टार्च एंडोडर्मिस एब्सेंट, ये pericycle absent, after that medullary rays इसमें एब्सेंट होती है। वेस्कुलर बंडल यहाँ पे कॉन्जॉइंट कोलेटरल ओपन टाइप होते हैं और पोलिया कंडीशन मिलती है यहाँ, सॉरी प्रोटोजाइलम अंदर एंडार्क कंडीशन मिलती है, प्रोटोजाइलम अंदर मेटाजाइलम बाहर। ये कॉन्जॉइंट क्लोज होते हैं vascular bundle, surrounded by sclerenchymatous bundle sheath. Bundle sheath इसके चारों तरफ आपको देखने को मिलेगी और ये वही है, ये वही है। अगर आप देखें मोनोकोट, मोनोकोट के अंदर बंडल शीथ आपको देखने को मिलता है और वो भी स्क्लेरेन्काइमेटस। इसका यहां पर मोनोकोट का ये भी स्क्लेरेन्काइमेटस होता है हाइपोडर्मिस, और बंडल शीथ जो कवर अप करती है इसके वेस्कुलर बंडल को, वो भी स्क्लेरेन्काइमेटस होता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अच्छे से देख लें। ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट, अब इसके बाद देखिए पिथ, पिथ इसके अंदर प्रेजेंट होती है, पैरेन्काइमेटस इसकी पिथ इसके अंदर क्या होती है, एब्सेंट होती है। Cambium, intravascular cambium already present होती है और बाद में inter intravascular cambium, sorry interfascicular cambium, interfascicular cambium बाद में अपीयर होती है सेकेंडरी ग्रोथ के टाइम में। यहाँ पे सेकेंडरी ग्रोथ टोटली एब्सेंट ही होती है। दोनों अगर आप देखें मोनोकोट की अगर बात की जाए तो इसमें स्कैटर्ड फॉर्म के अंदर वेस्कुलर बंडल देखने को मिलते हैं। ठीक है, सेकेंडरी ग्रोथ होती है, इसमें सेकेंडरी ग्रोथ एब्सेंट होती है। अगर लीफ की बात करें तो डाइकोट की जो लीफ होती है उसमें वेस्कुलर बंडल आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे पैरेन्काइमेटस सेल से ये पेरिफेरी से अटैच है, लोअर साइड में स्टोमेटा होते हैं और हो भी सकते हैं, अपर साइड में स्टोमेटा हो भी सकते हैं और नहीं भी, बट लोअर साइड के अंदर स्टोमेटा आपको देखने को मिलेंगे। मीजोफिल टिश्यू, पैलिसेड टिश्यू और स्पॉन्जी टिश्यू दोनों में डिफरेंशिएटेड रहते हैं। नीचे इनके स्टोमेटा के जस्ट ऊपर आपको एयर कैविटी आपको देखने को मिलेगी। बंडल शीथ होती है, उसके बंडल, ये जो बीच में एक वेन आ रही है उसमें आपको मिड में आपको क्या देखने को मिल रहा है, जाइलम, और पूरे के अंदर क्या मिलते हैं, फ्लोएम टिश्यू फैले हुए दिखते हैं। ये वेन का कट है, लीफ का एक कट जब आप लगाते हो लीफ के अंदर, ये लीफ है और लीफ के अंदर इस तरीके से साइड साइड की जो ये वेन्स निकल रही हैं, ये साइड की वेन्स, अगर इस वेन को यहां से कट करके देखोगे तो एक जो वेन आ रही है उस वेन के अंदर जाइलम एंड फ्लोएम ऐसा देखने को मिलता है। क्लियर।
नेक्स्ट सेम चीज अगर, अ, मोनोकोट के अंदर देखें तो मोनोकोट के अंदर ये आपको वेस्कुलर बंडल स्क्लेरेन्काइमेटस सेल से अपर और लोअर साइड से अटैच होता है, दोनों तरफ इक्वल टाइप के आपको स्टोमेटा देखने को मिलते हैं। ये इसकी एडेक्सियल सरफेस है, डी इसको उठा के इधर करोगे तो डी का ये कहाँ जाता है, ऊपर की तरफ, इस, इसका मतलब ये क्या है, ऊपर साइड के अंदर एडेक्सियल, और एबेक्सियल जो होता है इसको आप नीचे की तरफ लेके जाओगे ये कैसा हो जाएगा, नीचे की तरफ, इसको बोलते हैं एबेक्सियल। क्लियर? तो ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। मोनोकोट एंड डाइकोट, अ, लीफ के बारे में आपको डिफरेंस, अ, डिफरेंस, अ, डिफाइन कर रहा हूँ। मोनोकोट में अपर सरफेस पे, अ, more green and, uh, then lower surface, both, uh, surfaces are similar in, uh, similar, similarly green. Stomata lower side पे आपको ज़्यादा देखने को मिलते हैं, यहाँ पे इक्वल होते हैं दोनों तरफ। और, अ, इसमें किडनी शेप गार्ड सेल होती है, इसमें डंबल शेप गार्ड सेल होती है, इसमें बुलीफॉर्म सेल्स एब्सेंट होती है, इसमें बुलीफॉर्म सेल प्रेजेंट होती है। बुलीफॉर्म सेल्स एम्प्टी होती है, कलरलेस होती है। ऐसे जब, अ, फुल ऑफ टर्जिड होगी तो ये फैल जाएगी, बुलीफॉर्म सेल्स लीफ को फैला के रखती है, अदरवाइज उसको कर्ल करके रखती है ताकि ट्रांसपीरेशन कम हो। बुलीफॉर्म सेल्स इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। मेसोफिल सेल डिफरेंशिएटेड होती है, यहाँ पे डिफरेंशिएटेड नहीं होती है। वेनेशन रेटिकुलेट होता है, इसमें पैरेलल मिलता है, क्लोरोफिल प्रेजेंट है, यहाँ पर भी क्लोरोफिल आपको देखने को मिलता है। रूट स्टेम एंड लीफ के डिफरेंसेस हो गए। सेकेंडरी ग्रोथ आपके सिलेबस से हटा दिया गया है, बिल्कुल ही सेकेंडरी ग्रोथ आपके सिलेबस से हटा दिया गया है। इसके बाद चैप्टर के अंदर जो पॉइंट्स आपको दिए हैं वो आपके सिलेबस से हटा दिए गए हैं, ध्यान रख लेना, ठीक है। सेकेंडरी ग्रोथ के अंदर बस एक दो पॉइंट आपको डिफाइन कर देता हूं। जो वेस्कुलर बंडल के अंदर होती है वो इंट्रास्टिलिक, जो वेस्कुलर बंडल के बाहर होती है वो एक्स्ट्रास्टिलिक होती है। ये कोर कैम्बियम की वजह से होती है, जो अंदर होती है वो वेस्कुलर कैम्बियम की वजह से होती है, ठीक है। इंट्रास्टिलिक, अ, सेकेंडरी ग्रोथ और एक्स्ट्रास्टिलिक, वेस्कुलर बंडल, इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम और इंटरफेसिकुलर कैम्बियम। इंटरफेसिकुलर कैम्बियम बाद में बनता है, इंट्रा पहले से होता है। कोर कैम्बियम की वजह से एक्स्ट्रास्टिलर होती है, ठीक है। स्टील क्या होता है, पेरिसाइकल, वेस्कुलर बंडल और पिथ, ये तीनों मिलकर के स्टील की फॉर्मेशन करते हैं। स्टील आपकी एनसीईआरटी में रूट में मेंशन किया हुआ है, ध्यान रखना। अब आ जाओ इसके बाद सेकेंडरी ग्रोथ का सेकंड पॉइंट, जिसके अंदर, अ, पहले इंट्राफेसिकुलर देखने को मिलती, फिर इंटरफेसिकुलर बन गई तो पूरी वेस्कुलर कैम्बियम होगी, बाहर फ्लोएम बनेगा, अंदर जाइलम बनेगा, ऐसे करते करते अंदर खूब सारे जाइलम बन जाएंगे तो डेंस होना स्टार्ट हो जाएगा इसका जाइलम अंदर से। ये, ये वुड को रिप्रेजेंट करता है। जो डेंस होता है वो हार्टवुड होती है, कोई कंडक्शन नहीं करती, उसके जस्ट बाहर जो नया नया जाइलम बना है वो कंडक्शन करता है, उसको सैप वुड बोलते हैं। क्लियर। फ्लोएम बाहर की तरफ धक्का लगेगा तो स्प्लिट होकर के यहाँ पे बार की फॉर्मेशन होगी। क्या होगा देखें, साथ के साथ एट the same time आपको कोर कैम्बियम की फॉर्मेशन देखने को मिलती है। कोर कैम्बियम भी इसके अंदर लेयर्स को बनाना स्टार्ट कर देती है, पर मैं वेस्कुलर कैम्बियम के अंदर मिड में व्हाइट, बाहर फ्लोएम, अंदर पिंक से जाइलम आपको डिफाइन किया हुआ है जो अंदर की तरफ जा रहा है, ठीक है। अब कोर कैम्बियम की सेकेंडरी ग्रोथ देखेंगे तो कोर कैम्बियम जो इस लेयर बाहर की तरफ कोर्क बनाएंगी, अंदर की तरफ सेकेंडरी कॉर्टेक्स बनाएगी। कोर कैम्बियम को फैलोजन बोलते हैं, बाहर की तरफ कोर को फैलम और अंदर सेकेंडरी कॉर्टेक्स को फैलोडम बोलते हैं। तीनों को मिलाकर के पेरिडम बोला जाता है, ये लिखा हुआ।
Next primary growth, secondary growth, यहां से आपको क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। प्राइमरी के अंदर ये सारे आपको देखने को मिलेंगे। सेकेंडरी ग्रोथ के अंदर एपिडर्मिस, हाइपोडर्मिस, कोर्टेक्स, एंडोडर्मिस, ये बाहर की तरफ, वेस्कुलर कैम्बियम के बाहर सेकेंडरी फ्लोएम, अंदर की तरफ सेकेंडरी जाइलम, धीरे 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 ये बनता जाता है। सेकेंडरी ग्रोथ, अ, जो कॉन्टिन्यूशन के अंदर कोर कैम्बियम, कॉर्क और अंदर सेकेंडरी, ए, कॉर्टेक्स बनाएगा, इधर वेस्कुलर कैम्बियम से सेम चीज आपको वहां पे देखने को मिलती है, जो एक्स्ट्रास्टेलर और इंटरस्टेलर दोनों डिफाइन कर दी है। क्लियर? नेक्स्ट एंड फाइनली अब आपको रूट के अंदर सेकेंडरी ग्रोथ जो देखने को मिलता है उसमें पूरा रिंग पहले वेवी होता है, कंप्लीटली सेकेंडरी नेचर होती है। Last last paragraph first two lines NCERT की, उसके अंदर अब जो यहाँ पे पूरा रिंग एक कंटिन्यूशन के अंदर बन जाता है, वो रिंग बाहर की तरफ, अ, फ्लोएम और अंदर की तरफ जाइलम की फॉर्मेशन कर लेता है। डाइकोट रूट और जिम्नोस्पर्म में, मोनोकोट के अंदर ये आपको देखने को मिलती ही नहीं है। क्लियर? उसके अलावा अगर अपने बात करते हैं वुड की, तो वुड में आपके, आपके सिलेबस में हार्टवुड एंड सैपवुड है। हार्टवुड बिल्कुल अंदर होती है, सैपवुड जो बाहर की तरफ सेकेंडरी जाइलम है, ये पूरा बाहर की तरफ सैपवुड जो कंडक्शन शो करेगी, ये कंडक्शन शो नहीं करेगी, और इसमें टाइलोसिस का डिपोजिशन भी हो जाता है, ठीक है, टाइलोसिस जम जाते हैं और ये बाहर की तरफ रिलीज करती है resin, tannin, gums, oil and aromatic substances को रिलीज करती हैं। ये हार्टवुड एंड सॉफ्टवुड, अ, और on the basis of the, uh, parenchyma, ये दोनों आपको नहीं पढ़ने, ये पहले आपके सिलेबस में थे, अब आपके सिलेबस में नहीं है। टाइलोसिस क्या होता है? टाइलोसिस जो हार्टवुड के बीच बीच में इस तरीके से, अ, कंडक्शन को ब्लॉक कर देते हैं, ये टाइलोसिस आपको देखने को मिलते हैं, और ये सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स के डिपोजिशन आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। ये general anatomy of flowering plants आपको पूरा डिफाइन कर दिया है। एक डायग्राम आपको जरूर मैं, अ, इसके अंदर रिप्रेजेंट करूंगा जो आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए, जो बार्क को बताता है इसकी ना, बार्क को रिप्रेजेंट करता है ना। ये देखिए, ये बार्क को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये अगर आप देखें बाहर की तरफ ये लेंस से लेंटिसेल्स मिलते हैं, गैसेस एक्सचेंज और ट्रांसपिरेशन में हेल्प करते हैं। एपिडर्मिस ये कॉर्क कैम्बियम है, कॉर्क कैम्बियम के बाहर कॉर्क मिलेगा। ये कॉम-, ये सारी कॉम्प्लीमेंट्री सेल्स होती हैं, पैनकाइमेटस होती हैं। इसके अंदर यहाँ पे सेकेंडरी कॉर्टेक्स नीचे की तरफ देखने को मिलता है। क्लियर? तो ये था आपका चैप्टर नंबर सिक्स, जिसको आपने अच्छे से एनालाइज किया। वन बाय वन सारे पॉइंट्स मैं आपको डिफाइन कर चुका हूं इसके अंदर। बहुत स्पीड के अंदर आपको ये करवाया है। इसी तरीके से आपको चैप्टर नंबर सेवन अभी अपने कंप्लीट करेंगे जल्द ही। सेवन नंबर चैप्टर के अंदर दो पार्ट हैं, एक वो जो एनिमल टिश्यू वाला पार्ट है और एक दूसरा वो पार्ट जिसके अंदर अर्थवॉर्म, कॉकरोच एंड फ्रॉग अपने को अच्छे से देखना है। क्लियर? वन बाय वन मिलते हैं after four to five minutes. Last chapter one hour maximum अब रहने लगने वाला है आपका, जिसके अंदर सारे सेवन चैप्टर्स को इन डिटेल अच्छे से एक एक चीज आपको मैंने डिफाइन कर दी है। This is your chapter number six, anatomy in flowering plants. मिलते हैं आफ्टर फाइव मिनट्स।
So finally structural organisation in plants and animals का chapter number three, according to your NCERT chapter number seven structural organisation in animals, जिसमें फर्स्ट पार्ट आपका एनिमल टिश्यू और सेकंड पार्ट आपको अर्थवर्म, कॉकरोच एंड फ्रॉग दिए हुए हैं। ज़्यादा समय नहीं लगेगा इस चैप्टर के अंदर, बहुत ईजी चैप्टर है, सिंपल चैप्टर। और आपको बता देता हूँ, आपके जितने भी सेशंस आगे प्रोसीड होने वाले हैं उनमें सबसे बड़ा सेशन आज का ही था, जिसके अंदर मैक्सिमम चैप्टर्स थे अपने, और वन बाय वन ये सारे चैप्टर्स अपने प्रोसीड करेंगे। Structural organisation in animals, structural organisation in animals की अगर बात की जाए तो सबसे पहले आपको टिश्यूज दिए हुए हैं और एक इंपॉर्टेंट लाइन जो आपकी NCERT chapter number seven structural organisation in animals old NCERT के अकॉर्डिंग पेज नंबर हंड्रेड फर्स्ट पेज नीचे से थर्ड नंबर लाइन जहां पे आपको डिफाइन किया हुआ है, सॉरी जो आपका फर्स्ट पेज नीचे से थर्ड नंबर लाइन वही हंड्रेड नंबर पेज पे आपको डिफाइन किया हुआ है कि the shape of the cells vary according to their function. और ये लाइन सेम लाइन आपको एग्जैक्ट इसी बुक के अंदर पेज नंबर वन ट्वेंटी सेवन पे प्रोकैरियोटिक सेल के जस्ट प्रोकैरियोटिक सेल के जस्ट ऊपर आपको दी हुई है।
Cells, cell the unit of life के अंदर भी 127 नंबर पेज पे आपको आई थिंक लिखा हुआ मिल जाएगा 127। और स्ट्रक्चर ऑफ the या sorry shape of the cell varies according to their function. Most important line. आपको सर एक लाइन पे ही बोले जा रहे हो, उसके आगे तो आप कुछ बोल ही नहीं रहे हो। अरे भाई सुनिए आप, जो लाइन मैंने बोली है वो इतनी इंपॉर्टेंट है कि अगर आपकी स्क्वैमस शेप आपको देखने को मिलती है पूरी फिजियोलॉजी में, ह्यूमन फिजियोलॉजी में कहीं पर भी स्क्वैमस सेल आया डिफ्यूजन होगा, क्यूबॉइडल कॉलमनर आया, ये फिर से एक आर्थ्रोपोड आ गया, मस्का डोमेस्टिका, हाउस फ्लाई। अरे भाई पढ़ा दिया तुझे, 1.1 टेबल में पढ़ा था ना, ये आ रहा है बोल रहा है कि नहीं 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 मुझे पढ़ाओ, मैं इंपॉर्टेंट हूँ, इस साल आने वाला हूँ, चला गया। <laughs> सुनो <clears throat> ये फिर से, अरे भाई हो गया हो गया, जाओ जाओ जाओ। सुनो, सुनिए आप सभी, स्क्वैमस शेप है it means diffusion होगा, क्यूबॉइडल शेप है एंड कॉलमनर शेप है it means secretion and absorption आपको देखने को मिलेगा। सारे पॉइंट्स आपको अच्छे से समझ में आने चाहिए, जनरल पॉइंट्स है जो आपको समझाए हुए हैं इन सभी इस चैप्टर के अंदर, इस पे ध्यान नहीं देते हुए अपने अपना वर्क करते हैं। सुनिए आप, क्यूबॉइडल जहाँ पे होगा जहाँ पे स्पेस कम है और ट्यूबुलर आपको स्ट्रक्चर देखने को मिलती है, स्पेस अच्छा खासा है तो कॉलमनर हो जाएगा। पूरी इंटेस्टाइन में कॉलमनर एपिथेलिया होता है, उसके मॉडिफिकेशन हो जाते हैं, माइक्रोविलाई मिलते हैं, विलाई मिलते हैं, वो जनरल पॉइंट्स हैं। सेकंड पॉइंट अगर अपने बात करते हैं आपके क्यूबॉइडल सेल, तो क्यूबॉइडल सेल के अंदर भी सीलिएटेड क्यूबॉइडल हो सकता है, कॉलमनर में भी सीलिएटेड कंडीशन होती है जो फैलोपियन ट्यूब एंड ब्रोंकियोल्स के अंदर आपको देखने को मिलती है, आपकी ट्रैकियल जो ट्यूब होती है वहां पे आपको देखने को मिलती है। वहीं अगर मैं क्यूबॉइडल की बात करता हूं, क्यूबॉइडल के अंदर brush border condition, PCT, proximal convoluted tubule, NCERT के अंदर आपके दिया हुआ है, इलेवेंथ एनसीईआरटी चैप्टर नंबर 19 जो excreted product and their elimination है, उस चैप्टर के अंदर अगर आप जाएंगे और पेज नंबर 294 आप जाकर के अच्छे से देखेंगे तो 294 पे आपको मेंशन करके दिया हुआ है, नीचे से सेकंड पैराग्राफ पीसीटी की फर्स्ट लाइन के अंदर, they have the brush border ciliated cuboidal epithelia, जो ब्रश बॉर्डर सीलिएटेड होती है, सॉरी ब्रश बॉर्डर जो होगी उसमें आपको माइक्रोविलाई मिलेंगे और सीलिएटेड मिलेंगी कोलेक्टिंग डक्ट के अंदर। ब्रश बॉर्डर मतलब माइक्रोविलाई वाली, गड़बड़ मत करना, जल्दी से देख लें आप क्या आपने इसके अंदर पढ़ने वाले हैं। Chapter number 7 structural organisation in animals, इसके अंदर फर्स्ट क्या क्या टॉपिक अपने पढ़ेंगे। जो फर्स्ट पार्ट है उसमें आपको देखने को मिलेगा एनिमल टिश्यू में एपिथेलियल, Epithelial tissue, connective tissue, muscular tissue, neural tissue, organ and organ system. And most important question जो इसमें से एक बनता है, और दो तीन लाइनें इंपॉर्टेंट एनसीईआरटी की दी हुई है जो आपको मैं रिमार्क करवाऊंगा, जहां से एक स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चंस बनते हैं। एक वन एंड ओनली सिंगल इसके अंदर लिखा हुआ है हार्ट। आपका हार्ट एक ऐसा ऑर्गन है जिसके अंदर ये चारों टिश्यू मिलते हैं, एपिथेलियल भी मिलता है, कनेक्टिव भी मिलता है, मस्कुलर भी मिलता है और न्यूरल भी मिलता है। चारों के चारों टिश्यू वन एंड ओनली एक सिंगल। इधर देख लें बेटा, बातें नहीं करें आप, इररिलेवेंट टॉक आप बंद कर दें, सुनिए आप अच्छे से। क्या है हार्ट के अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट, आज तक नीट एग्जाम के अंदर यहां से क्वेश्चन नहीं आया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां से बनता है। नेक्स्ट, इसके बाद earthworm morphology and anatomy, cockroach morphology and anatomy, frog morphology and anatomy, दोनों ही आपको पढ़ना है। अर्थवॉर्म के अंदर भी जनरल इंफॉर्मेशन सिंगल स्लाइड के अंदर सारी आपको दे दी जाएगी, ज्यादा आपको तंग होने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट, मोनेरा प्रोटिस्टा यूनिसेलुलर होते हैं, फंजाई प्लांटी एनिमेलिया मल्टीसेलुलर होते हैं। इन्हीं के अंदर tissue and tissue system, tissue organ and organ system आपको देखने को मिलेगा। Unicellular and multicellular, unicellular single cell, जिनके अंदर सिंगल सेल में सारे फंक्शन होते हैं। मल्टीसेलुलर के अंदर आपको more than one cell similar kind of function करती हुई दिखाई देती है, जो टिश्यू की फॉर्मेशन करती है। और यही टिश्यू वर्ड उठाता हूं मैं तो आपको पोरीफेरा से लेकर के उसके बाद में tissue, tissue, organ, organ system till Chordata तक आपको देखने को मिलता है आफ्टर एसके हेलमिन्थीज। इधर देखिए आप, जो टिश्यूज बनते हैं उनमें एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म। एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मिड में क्या होगी, मीजोडर्म। अगर आप देखा देखें पूरा अच्छे से एनालाइज करें, ये पूरी स्क्वैमस एपिथेलियल टिश्यू देखने को मिलता है। पूरे कंप्लीट विसरल ऑर्गन्स जो होते हैं वो एंडोडर्म यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। यहाँ पर एंडोडर्म, एंडोडर्म मिड के अंदर मीजोडर्म और बाहर की तरफ आपको एक्टोडर्म देखने को मिलती है। ये सारे टिश्यूज का origin epithelial tissue, endoderm, ectoderm और मीजोडर्म तीनों से बनता है। और आपका जो एंडोथीलियल और मीजोथीलियल, ये सारे वर्ड आपके किसके रिगार्डिंग बात की जाती है। अगर सुनिए, अगर मैं बोलता हूं आपको कि एपिडर्मिस जो स्किन है वो किससे बनी होती है, एक्टोडर्म से बनती है, ठीक है। पर स्किन मीजोथीलियल से भी बनती है और एंडोथीलियल से भी बनती है। स्किन के अलावा आप कहोगे सर वो कौन सी एपिथेलियल टिश्यू आपको आपके विसल ऑर्गन के ऊपर भी देखने को मिलता है। मीजोडर्म से बनने वाला विसल ऑर्गन की कवरिंग मीजोथीलियल, आपकी एलिमेंट्री कैनाल के अंदर एंडोथीलियल, और सबसे बाहर स्किन पे क्या मिल जाएगी आपको, एपिथेलियल। तो एपिथेलियल जो टिश्यू होता है जिसमें एक्टो, एंडो और मीजो तीनों ही आपकी इंटरनल विसल ऑर्गन की लाइनिंग भी करती है और बाहर की स्किन एपिडर्मिस की लाइनिंग भी करती है। तो ध्यान रखना, जो आप एपिडर्मिस वर्ड बोलते हो ना, तो एपिडर्मिस तो तीनों से, एक्टो, आपकी एक्टोडर्म, मीजोथीलियल और एंडोथीलियल तीनों से बन सकती है। विसल ऑर्गन की एपिडर्मिस मतलब उसकी कवरिंग। क्लियर। नेक्स्ट।
अच्छे से देखें चैप्टर नंबर 16 एंड 17, पहले आपका डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन जो दिया होता है वो endodermal, 18 19 20 mesodermal, circulatory system, entire excretory system, entire locomotion and movement में स्केलेटन सिस्टम और आपका मस्कुलर सिस्टम। आपका चैप्टर नंबर 21 एक्टोडर्मल होता है और 22 के अंदर नंबर ऑफ ग्लैंड मिक्स है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम पूरा मेसोडर्मल डिराइव्ड होता है, मेसोडर्मल टिश्यू से बना होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चैप्टर का सीक्वेंस याद है तो आप इजीली याद कर सकते हो कौन सी स्ट्रक्चर कहां से बनती है। <clears throat> अब आ जाइए एनिमल टिश्यू की अगर बात की जाए तो एनिमल्स के अंदर जनरल पॉइंट्स आपको डिफाइन किए हुए हैं। <clears throat> ये फर्स्ट पेज पे the structure of the cells vary according to their function. Squamous है तो डिफ्यूजन, क्यूबॉइडल एंड कॉलमनर है तो एब्जॉर्प्शन और सिक्रीशन कंसर्निंग होगी। एपिथेलियल टिश्यू तीनों से बनते हैं, ecto endo and meso, neural ecto से बनता है, मस्कुलर मीजोडर्म से बनता है और कनेक्टिव टिश्यू भी मीजोडर्म से बनते हैं। ये जनरल पॉइंट डिफाइन किया हुआ है। आपके tube within tube body plan होता है, स्क्वैमस एपिथेलिया बाहर से लेकर के अंदर स्क्वैमस, फिर क्यूबॉइडल, फिर इंटेस्टाइन के अंदर कॉलमनर, फिर वापस क्यूबॉइडल, फिर स्क्वैमस एनस से और बाहर की तरफ स्किन में वापस स्क्वैमस केराटिनाइज हो जाता है, ठीक है। <clears throat> देखें आप, आपका केराटिनाइज स्क्वैमस स्ट्रेटिफाइड एपिथेलिया आपको देखने को मिलता है बाहर, एक्सटर्नल नोस्ट्रिल से अंदर की तरफ जाते हो नॉन केराटिनाइज होता है टिल ट्रैकिया, और उसके बाद आपको क्यूबॉइडल, क्यूबॉइडल से जाते जाते लास्ट के अंदर वापस कैसा मिल जाता है, स्क्वैमस। आपको मैंने बताया था कि जहां वाइड होगा वहां पे क्यूबॉइडल हो जाता है, वापस जाते हुए डिफ्यूजन कंसर्निंग वर्क करवाना है तो यहाँ पे आपको स्क्वैमस एपिथेलिया देखने को मिलेगा। याद करने का सबसे बेस्ट तरीका है, इससे बेस्ट तरीका नहीं है। पूरी ह्यूमन फिजियोलॉजी के टिश्यूज याद हो गए हैं आपको इसके साथ में। स्क्वैमस एपिथेलिया अंदर गए, स्क्वैमस एपिथेलिया फैला, क्यूबॉइडल, फिर कॉलमनर, फिर वापस क्यूबॉइडल, फिर स्क्वैमस और एनस, ठीक है। <clears throat> सेम कंडीशन अपने रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर जब अंदर की तरफ जाते हो, बाहर केराटिनाइज स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलिया से अंदर की तरफ गए, नॉन केराटिनाइज हुआ, बीच में क्यूबॉइडल सेल आएगा, कॉलमनर जो ब्रोंक्यूल्स के अंदर देखने को मिल, ब्रोंक्यूल्स के अंदर देखने को मिलती है। फिर <clears throat> आगे की तरफ आप जाते हो तो आपको यहाँ पे स्क्वैमस एपिथेलिया डिफ्यूजन कंसर्निंग देखने को मिलता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना। फिर इसके बाद नेक्स्ट अब आ जाइए एपिथेलियल टिश्यू। एपिथेलियल टिश्यू के अंदर एपी का मतलब होता है अपॉन, थीलियल का मतलब growth, growth on surface. It originates first embryonic stage के अंदर सबसे पहले ओरिजिन, ओरिजिन इसका होता है, एनसीईआरटी में मेंशन है। Originate from ectoderm, mesoderm and endoderm तीनों से बनता है। हाईली रीजनरेटिंग पावर होती है, फ्री सरफेस, बॉडी फ्लूइड और outside from the body environment आपको देखने को मिलता है। कवरिंग के ऊपर देखने को मिलता है, लाइनिंग के ऊपर देखने को मिलता है। विसल ऑर्गन की कवरिंग और इंटरनल विसल ऑर्गन की लाइनिंग के अंदर ही आपको देखने को मिलेगा। मैक्सिमम जंक्शंस इसी के अंदर देखने को मिलते हैं। ये सारे पॉइंट मैंने आपको बता दिए। फ्री सरफेसेस होती हैं, कवरिंग पे देखने को मिलेगा, लाइनिंग पे, इधर body fluid and the outside from the body environment आपको देखने को मिलता है। ये इसके अंदर कंपाउंड दो तरह के होते हैं, सिंपल एपिथेलिया और कंपाउंड एपिथेलिया। ये अपने इसको आगे डिफाइन करते हैं। On the base of structure squamous होता है, क्यूबोइडल होता है, कॉलमनर होता है। Squamous flat and irregular ends होते हैं, फंक्शन डिफ्यूजन है। बेसमेंट मेम्ब्रेन सभी में देखने को मिलेगी। Cube like structure, nucleus centre में प्रेजेंट होता है, function absorption secretion, function absorption secretion long and slender tall होती है, nucleus base of base of the cell आपको देखने को मिलेगा। क्लियर। इसके बाद आ जाइए नेक्स्ट, जो एक सिंगल सेल को यहाँ पे रिप्रेजेंट किया हुआ है, एक सिंगल सेल को यहाँ पे रिप्रेजेंट किया है, अच्छे से देखिए। ये सेल जो आपको पूरा देखने को मिल रहा है, इस सेल के ऊपर ऊपर साइड के अंदर जो एक्सटेंशन, सेल में माइक्रोविलाई हो सकता है, सेल में सीलिया हो सकता है, सेल में फ्लैजिला हो सकता है, जो सॉरी माइक्रोविलाई हो सकता है, स्टीरियोसीलिया हो सकता है और सीलिया आपको देखने को मिल सकता है। इंटरनल विसल ऑर्गन की बात कर रहा हूं, वहां पर क्यूबॉइडल सेल या फिर एपिथेलियल सेल की एक्सटेंशन। अगर माइक्रोविलाई है, कोलमनर के ऊपर माइक्रोविलाई, क्यूबॉइडल में माइक्रोविलाई, क्यूब कॉलमनर का माइक्रोविलाई इंटेस्टाइन और क्यूबॉइडल का microvilli PCT proximal convoluted tubule में मिलेगा। नॉन मोटाइल नॉन कॉन्ट्रैक्टाइल होते हैं, सरफेस एरिया इंक्रीज करते हैं एब्जॉर्प्शन और सिक्रेशन के लिए। पीसीटी और इंटेस्टाइन बेस्ट एग्जांपल है, दोनों अच्छे से याद रखना इसके। नेक्स्ट, इसके बाद में stereocilia, non motile condition, non contractile condition देखने को मिलती है। स्टीरियोसीलिया बेसल बॉडी में एब्सेंट होती है। Vas deferens, epididymis and epididymis और एपिडिडाइमिस के अंदर ये आपको देखने को मिलता है और इंटरनल ईयर के अंदर आपको देखने को मिलेगा। जो आपको सीलिया देखने को मिलता है, काइनोसीलिया मोटाइल होते हैं, कॉन्ट्रैक्टाइल होते हैं। Ciliated cuboidal epithelia collecting duct में, टर्मिनल ब्रोंकियोल्स में, कलेक्टिंग डक्ट में, columnar epithelia ciliated fallopian tube और ट्रैकिया और इनिशियल ब्रोंकियोल के अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बार बार ये पूछा जाता है। NCERT chapter number seven structural organisation animals के second number page, page number 101 के लास्ट में आपको नीचे तीन चार लाइनें दी हुई हैं, उनमें इस पूरे सिलिएटेड क्यूबॉइडल, कॉलमनर और ये आपको डिफाइन किया हुआ माइक्रोविलाई के बारे में। बेस्ट एग्जाम्पल है, सारी चीजें आपको अच्छे से बता दी है, एक एक पॉइंट अच्छे से याद होना चाहिए एनसीईआरटी का। नेक्स्ट, इसके बाद types of the epithelia on the simple हो सकता है, स्पेशलाइज हो सकते हैं, कंपाउंड। सिंपल और कंपाउंड एनसीईआरटी में डायरेक्ट मेंशन है। सिंपल में simple squamous, cuboidal and columnar, और कंपाउंड में स्ट्रेचेबल, नॉन स्ट्रेचेबल। इनके अंदर आपको सीधा एक याद रखना है, ये प्रोटेक्शन कंसर्निंग होते हैं, इनका डिफ्यूजन और अदर जो वर्क है उसका कंसर्निंग कोई वर्क नहीं होता है। मैक्सिमम ये प्रोटेक्शन में हेल्प करते हैं। इधर अगर अब बात की जाए तो स्पेशलाइज में न्यूरोसेंसरी एपिथेलिया देखने को मिलता है, पिगमेंटेड एपिथेलिया आई के अंदर, pseudo stratified columnar ciliated glandular epithelia आपके नेजल चैम्बर की लेयर पे और ग्लैंडुलर एपिथेलिया आपको देखने को मिलता है। स्पेशलाइज की कैटेगरी के अंदर आते हैं। अब आ जाइए simple squamous. According to NCERT simple squamous diffusion surface बनाता है, wall of alveoli, wall of the blood and lymph, podocyte cell, squamous epithelia जो आपको किडनी के अंदर देखने को मिलती है। एनसीईआरटी के अंदर excretory product and their elimination, chapter number आपका 19, excretory product and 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 their elimination, page number 293, page number 293 पे नीचे से दूसरी तीसरी लाइन के अंदर पोडोसाइट लिखा हुआ मिल जाएगा। नीट एग्जाम के अंदर इस पे ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है जो डिफ्यूजन कंसर्निंग सरफेस बनाती है।
लूप ऑफ हेनले, यहाँ पर भी स्क्वैमस एपिथेलिया होता है, इसी वजह से जो भी, अ, यहाँ पे चेंजेस होते हैं वो डिफ्यूजन की वजह से होते हैं, ये भी एनसीईआरटी के अंदर मेंशन है। Podocyte, loop of Henle, wall of blood and lymph vessels, wall of alveoli, ये दिख रहा है आपको podocyte squamous, loop of Henle, squamous epithelia, podocyte यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। लंग्स के अंदर एल्वियोलाई से जो एक्सचेंज होता है यहाँ पे भी स्क्वैमस एपिथेलिया होता है। इवन ब्लड की जो सबसे इंटरनल कैपिलरी होती है वहां पर भी स्क्वैमस एपिथेलिया आपको देखने को मिलेगा। क्लियर। नेक्स्ट, सिंपल क्यूबॉइडल की अगर बात की जाए तो सिंपल क्यूबॉइडल के अंदर simple cuboidal normal, brush border वाले और सीलिएटेड। ब्रश बॉर्डर का प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, सीलिएटेड का terminal bronchioles and collecting duct. इधर, इधर नॉर्मल के अंदर small duct of the small gland PC DCT में मिल जाएगा, और जर्मिनल एपिथेलिया जो ओवरी एंड टेस्टिस के अंदर स्पर्मेटोगोनिया और ऊगोनिया इनकी सेल्स, अ, निकलती हैं। टेस्टिस के अंदर सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर जर्मिनल एपिथेलिया में स्पर्मेटोगोनिया के साथ साथ स्पर्मेटोगोनिया के साथ साथ कुछ सेल बिहेव करती है एज एन न सेल सर्टोली सेल्स की तरह, ठीक है। उसके अलावा आ जाइए यहाँ पर कॉलमनर एपिथेलिया के अंदर नॉर्मल कंडीशन जो मिलती है ग्लैंड्स ऑफ जीआई ट्रैक्ट में मिल जाएगा आपको, माइक्रोविलाई मिल जाएंगे स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, सीलिया और काइनोसीलिया आपको मिल जाएंगे, ependymal cells of the brain ventricles में, pseudostratified columnar ciliated glandular epithelia trachea में, फैलोपियन ट्यूब में, वास डिफरेंस, एपिडिडाइमिस और इंटरनल ईयर के अंदर स्टीरियोसीलिया कंडीशन मिलेगी। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, स्टार लगा रहा हूं जो आपको याद रखना है, फैलोपियन ट्यूब आपको अच्छे से याद रखना है और आपका जो, अ, ब्रोंक, अ, फैलोपियन ट्यूब आपको अच्छे से याद रखना है, जो आपकी एनसीईआरटी ने डायरेक्टली आपको एग्जांपल दिया हुआ है सीलिएटेड कंडीशन के अंदर। क्लियर। नेक्स्ट, कंपाउंड एपिथेलिया में stretchable, non stretchable, stretchable transition epithelia सिर्फ यूरिनरी ब्लैडर में होता है, और नॉन स्ट्रेचेबल के अंदर stratified squamous, cuboidal and columnar, इन तीनों के अंदर आपको जो स्ट्रेटिफाइड वाले हैं जिनमें केराटिनाइज स्किन होती है, non keratinized buccal cavity pharynx और, अ, बकल कैविटी फेरिंग्स वाला रीजन देखने को मिलेगा। लार्ज डक्ट की जो ग्लैंड्स होती है salivary glands, but duct of the pancreatic, uh, gland के अंदर आपको, अ, ये देखने को मिलती है स्ट्रेटिफाइड क्यूबॉइडल, और स्ट्रेटिफाइड कॉलमनर जो होता है वो एपिग्लोटिस और कंजक्टिव टिश्यू में कनेक्टिव सॉरी कंजक्टिव टिश्यू के अंदर आई के अंदर जो प्रेजेंट होता है उसमें देखने को मिलता है। पढ़ना आपको इसमें से कौन सा है, केराटिनाइज स्किन वाला इंपॉर्टेंट है जो याद होना चाहिए पूरा, जो मैंने टिक कर दिया है, ठीक है। ये कंपाउंड एपिथेलिया प्रोडक्शन कंसर्निंग ज्यादा होता है। Special epithelia, special type of epithelia जो ग्लैंडुलर हो जाता है जिसमें क्यूबॉइडल कॉलमनर मॉडिफाइड होकर के सिक्रीशन कंसर्निंग हो जाती है। यूनिसेलुलर का example goblet cell and Paneth cell, goblet cell mucus secreting होती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट दिया हुआ है पेज नंबर 102 का फर्स्ट पैराग्राफ। मल्टीसेलुलर ग्लैंड जो होती है, multicellular gland, uh, salivary gland, pancreatic, liver, adrenal gland, thyroid, thymus etcetera, ये मल्टीसेलुलर ग्लैंड की कैटेगरी के अंदर आती हैं। आफ्टर that.
On the basis of nature of secretion, eccrine, merocrine, apocrine आपके सिलेबस में नहीं है। होलोक्राइन में पूरी ग्लैंड टूट जाती है, एपोक्राइन नेचर मेमोरी ग्लैंड के अंदर देखने को मिलती है, और एक्राइन में नेचर जो सेल बाहर की तरफ रिलीज करेगी वो regular salivary gland and liver के अंदर देखने को मिलेगा। अब आ जाओ जंक्शन, जिससे कुछ भी आ, आ जा नहीं सके उसको टाइट जंक्शन बोलते हैं। गैप जंक्शन के अंदर बटन लाइक स्ट्रक्चर होती है, यहाँ पे कनेक्शन प्रोटीन होती है जिससे एक कंटिन्यूशन के अंदर गैप बन जाता है जिसमें लार्ज मॉलिक्यूल आयंस इन सभी को लेकर के जाया जाया जा सकता है। एडहेरिंग जंक्शन दोनों सेल को एक साथ साथ रखता है जिसमें आपस में एक्सचेंज किया जा सके। एडहेरिंग जंक्शन आसंजी संधि को बोलते हैं। और जो गैप जंक्शन होता है, जो आपको गैप जंक्शन देखने को मिलता है, ये जो आपको देखने को मिल रहा है जो यहाँ पर पूरा प्रॉपर, और एक आपको मैंने यहाँ पे जो पहले से जिसके अंदर आमने सामने फिक्स होता है वो होते हैं डेस्मोसोम, पर जिसमें बटन फिक्स नहीं होते, गैप जंक्शन में प्रोटीन आमने सामने बाद में आती है और एक कॉन्टिन्यूशन के अंदर यहाँ पर फाइबर्स हो जाते हैं जो दोनों के अंदर फिक्स कर देते हैं इनको। भाई पहले तो ये दोनों प्रोटीन्स एक दूसरे के सामने सामने नहीं थी, फिर जैसे ही आमने सामने आई तो कॉन्टिन्यूशन के अंदर ट्यूब बन जाती है जिसको अपने गैप जंक्शन डिफाइन करते हैं। क्लियर। उसके अलावा अगर बात करें, ये डेस्मोसोम जो होते हैं ये प्रीवियसली फिक्स हैं, दोनों सामने फिक्स हैं, ठीक है। हेमीडेस्मोसोम सेल और एक्स्ट्रासेलुलर मैट्रिक्स के बीच में connection, desmosome cell to cell connection, permanent connection, और जो मूव करता है वो आपको यहाँ पे डेस्मोसोम देखने को मिलता है। क्लियर। और टाइट जंक्शन जो इन दोनों सेल के बीच में आपको देखने को मिलेगा। <clears throat> नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसके अलावा आ, सारे जनरल पॉइंट्स मैं आप लोगों से डिस्कस कर चुका हूं। अब बात करते हैं कनेक्टिव टिश्यू, सेल और एक्स्ट्रासेलुलर मैट्रिक्स के बिहाफ पे इसको डिफाइन किया जाता है। एक्स्ट्रासेलुलर मैट्रिक्स के अंदर आपको फाइबर्स मिलते हैं और ग्राउंड सब्सटेंसेस आपको देखने को मिलते हैं। Fibres and ground substances. Fibroblast cells की अगर बात की जाए, फाइब्रोब्लास्ट सेल्स है, मास्ट सेल है, मैक्रोफेज है, एडिपोज सेल्स है, प्लाज्मा सेल्स है, लिम्फोसाइट है, रेटिकुलर सेल्स है। इन सेल्स और सेल्स की एक्स्ट्रासेलुलर मैट्रिक्स जिसमें fibre and ground tissue, fibre के अंदर कोलेजन, इलास्टिन, रेटिकुलिन हो सकता है, ग्राउंड टिश्यू के अंदर glucosaminoglycans, glycoprotein, peptidoglycan, modified polysaccharide. Important है, एनसीईआरटी में डायरेक्टली लिखा हुआ है। NCERT chapter number seven page number one zero three की फर्स्ट थ्री फोर लाइन में लिखा हुआ मिल जाएगा। ये सारे ग्राउंड सब्सटेंस और इनमें ये फाइबर जो लॉन्ग एंड थिक आपको देखने को मिल रहे हैं, अनब्रांच है, कोलेजन है, जो फाइबर जिनमें थिन ब्रांचेस देखने को मिलती है इलास्टिन फाइबर, और इसी के अलावा रेटिकुलर जो येलोइश कलर के आपको फाइबर देखने को मिलते हैं वो इलास्टिन है, और रेटिकुलर फाइबर के अंदर ब्रांच और ज़्यादा हाईली आपको डेंस देखने को मिलती है रेटिकुलर में इन कंपैरेटिव टू इलास्टिन, ठीक है। ये एक सेल है, सेल की एक्स्ट्रासेलुलर मैट्रिक्स में इस तरीके से फाइबर आपको देखने को मिल रहे हैं, रफली आपको डिफाइन किया हुआ है, ठीक है। टाइप ऑफ कनेक्टिव टिश्यू तीन तरीके, प्रॉपर स्केलेटन और फ्लूइडिक। प्रॉपर कनेक्टिव टिश्यू के अंदर loose piece, proper connective tissue, dense, यहां से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। लूज में फाइबर कम, ग्राउंड सब्सटेंस ज्यादा, डेंस में फाइबर ज्यादा, ग्राउंड सब्सटेंस कम। तो इनकी मैट्रिक्स कैसी होती है, इनकम्पैरेटिवली सॉफ्ट होती है। हार्ड मैट्रिक्स होती है, फाइबर एंड ग्राउंड सब्सटेंस के साथ साथ मिनरल डिपोजिशन हो जाता है, बोन एंड कार्टिलेज, फ्लूइड के अंदर ब्लड एंड लिम्फ आता है जिसकी फाइबरलेस मैट्रिक्स आपको देखने को मिलती है। सेल के बाहर फाइबर्स नहीं होते।
अब इसमें फर्स्ट फर्स्ट जो अपने सेल्स जितनी भी पढ़ी है उन सेल्स के नाम बता रहा हूँ। फाइब्रोब्लास्ट सेल अनडिफरेंशिएटेड होती है, इरेगुलर होती है। फाइब्रोब्लास्ट सेल्स फाइबर सिक्रेट करती है, कोलेजन इलास्टिन रेटिकुलर कन्वर्ट हो सकती है ऑस्टियोब्लास्ट एंड कॉन्ड्रोब्लास्ट में। टिश्यू सेल मास्ट सेल होती है, टिश्यू के अंदर प्रेजेंट होती है, हिस्टामिन, सेरोटोनिन और हेपेरिन को रिलीज करती है। ये वैसोडाइलेटर होता है, सेरोटोनिन वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर होता है, हेपेरिन एंटीकोएगुलेंट है। Amoeboidal in shape, macrophage amoeboidal in shape, phagocytic action show करती है। मल्टी लोक्यूलर एडिपोसाइट जिनमें फैट स्टोरेज होता है, सिंगल के अंदर मोनोलोक्यूलर के अंदर बड़ा एक फैट ग्रेन्यूल्स आपको मिड में देखने को मिल रहा है। न्यूक्लियस जो होता है वो पेरीफ्री पे आ जाता है। Amoeboidal cell lymphocyte, T, T lymphocyte, B lymphocyte जो ह्यूमरल मीडिएटेड इम्यूनिटी को रेगुलेट करती है, T lymphocyte cell mediated immunity को रेगुलेट करती है। प्लाज्मा सेल एंटीबॉडी बनाती है और reticular cell phagocytic action show करती है। ये सारी सेल्स आपको बता दी है। अब आ जाओ प्रॉपर कनेक्टिव टिश्यू के अंदर। मोस्ट इंपॉर्टेंट, यहां से क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ये स्लाइड आप नोट कर लें, ढंग से देख लें इस स्लाइड को। यहां से 101% क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। लूज प्रॉपर कनेक्टिव टिश्यू, जो sheath loose proper connective tissue और dense proper connective tissue. Dense proper connective tissue के अंदर white fibrous dense proper connective tissue, yellow fibrous dense proper connective tissue, जिसमें येलो फाइबर ज्यादा, जिसमें व्हाइट फाइबर ज्यादा। व्हाइट फाइबर के अंदर शीथ बनाएगा या व्हाइट फाइबर के अंदर शीथ फॉर्मेशन करेगा कवरिंग, या white fibrous dense regular proper connective tissue. दो चीजें आपको देखने को मिलती है, एक जो कवरिंग बनाता है और दूसरा मतलब जो इरेगुलर कंडीशन आपको शो देखने को मिलती है, white fibrous irregular, white fibrous regular. Irregular के अंदर स्किन इसका एग्जांपल है और जो रेगुलर है उसके अंदर एग्जांपल है टेंडन। व्हाइट है, व्हाइट में क्या आता है टी, टी फॉर टेंडन। और डेंस की अगर बात करें, येलो की अगर बात करें, येलो में आता है L, L for ligament. Yellow के इरेगुलर में अगर, सॉरी, येलो के रेगुलर में आप जाओगे तो लिगामेंट, और व्हाइट के रेगुलर में आप जाओगे तो टेंडन। टेंडन बोन से मसल को अटैच करता है, बोन से बोन अटैच को अटैच करता है आपका लिगामेंट। अब इसके अंदर येलो के अंदर जो इरेगुलर पीसीटी ये आपके एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है, बट एनसीईआरटी के अंदर डायरेक्ट यहां ना देकर के इलास्टिन फाइबर ज्यादा कहां होते हैं, ट्यूनिका मीडिया जाकर के देखना, सर्कुलेटरी जो सर्कुलेशन जो है उस चैप्टर के अंदर ट्यूनिका इंटीमा, ट्यूनिका मीडिया और ट्यूनिका एक्सटर्ना है। ट्यूनिका एक्सटर्ना पे कोलेजनस टिश्यू की शीट, कोलेजन फाइबर, मिड के अंदर मीडिया में आपको इलास्टिक फाइबर लिखे हुए मिले हुए मिले मिलेंगे, मस्कुलर एंड इलास्टिक। वो इलास्टिक फाइबर यही है, yellow fibre dense irregular proper connective tissue, elastic fibre, yellow fibre, example wall of the blood lymph vessels. Important है, इनडायरेक्टली दिया हुआ है, डायरेक्टली आपको नहीं दिया हुआ। नेक्स्ट व्हाइट फाइबर्स के अंदर मैंने आपको बताया। अब कवरिंग कैसी कैसी हो सकती है, ग्लीसन्स कैप्सूल लीवर पे, रीनल कैप्सूल किडनी में दिया हुआ है, एपीमाइशियम फैशिया आपको दिया हुआ है आपके मसल्स पे, एपीओस्टियम बोन की चारों तरफ, पेरिकार्डियम हार्ट के चारों तरफ, ड्यूरामीटर ब्रेन के अपर साइड में, एपिकॉन्ड्रियम कार्टिलेज पे, कॉर्निया ऑफ आई, ये सारे एग्जांपल हैं। White fibrous dense irregular proper connective tissue. NCERT में स्किन मेंशन है। ये सारे आपको ह्यूमन फिजियोलॉजी के अंदर जगह जगह अलग अलग जगह दिए हुए हैं, जो एक साथ यहाँ पे आपको बता दिए, ठीक है।
ये तो था आपका डेंस प्रॉपर कनेक्टिव टिश्यू। इसी के अंदर अगर अपने बात करते हैं कनेक्टिव टिश्यू की, ये लाइंस मोस्ट वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड है और सबसे ज़्यादा आपको यही देखने को मिलता है जो लिंक एंड सपोर्ट करता है। लूज कनेक्टिव टिश्यू की अगर बात करें तो लूज कनेक्टिव टिश्यू में ग्राउंड टिश्यू, एरियोलर सेल्स होती हैं, एडिपोज सेल्स होती हैं। क्या क्या है लूज कनेक्टिव टिश्यू के अंदर? एरियोलर सेल्स हैं और म्यूकोसल एसोसिएटेड लिम्फोइड जो proper connective tissue, adipose tissue. Adipose tissue में व्हाइट फैट, ब्राउन फैट, ये इन डिटेल आपको नहीं पढ़ना है, सिर्फ इतना पढ़ना है। व्हाइट फैट एनर्जी कम होती है, ब्राउन फैट में एनर्जी ज़्यादा। Multi monolocular adipocyte, multilocular adipocyte. Reticular tissue जो माइल्ड 50% से ज़्यादा बनता है वो लूज कनेक्टिव टिश्यू में, जिसमें रेटिकुलर फैगोसाइटिक सेल्स आपको देखने को मिलेगी। Areolar tissue just beneath to the skin important है। फाइब्रोब्लास्ट, मास्ट सेल और मैक्रोफेजेस इसके अंदर देखने को मिलती है। कौन सी है सेल? ये तीनों डायग्राम देख लें अच्छे से। ये आपको फाइबर्स जिनमें fibroblast, collagen cells, collagen fibre इसमें देखने को मिलते हैं। ये मैक्रोफेजेस को रिप्रेजेंट करता है, ये मास्ट सेल को रिप्रेजेंट कर रहा है, बेसोफिल को रिप्रेजेंट कर रहा है। जो पिंक कलर से फाइबर देखने को मिलते हैं वो रेटिकुलर स्ट्रक्चर को डिफाइन करते हैं। नेक्स्ट, फ्लूइडिक कनेक्टिव टिश्यू के अंदर दो आते हैं आपका, एक ब्लड आता है और एक लिम्फ आता है। एनसीईआरटी ने तो बहुत ज्यादा लिख दिया है इस चैप्टर के अंदर, मतलब पढ़ना ही मुश्किल हो चुका है, तीन तीन लाइनों में एक्सप्लेन किया हुआ है। तो ब्लड को पूरा ब्लड मैं आपको यहीं करवा रहा हूं, सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर दोबारा रिपीट नहीं करूंगा। ब्लड प्लाज्मा 55%, फॉर्म एलिमेंट्स 45% होते हैं, 90 टू 92% वाटर, 6 टू 8% प्रोटीन्स होते हैं। इन डिटेल पढ़ेंगे। यहाँ पर फॉर्म्ड एलिमेंट में RBC, WBC, erythrocyte, leucocyte, thrombo thrombocyte. Erythrocyte 5 to 5.5 million, leucocyte 6000 to 8000 and thrombocyte 1.5 to 3.5 lakh आपको देखने को मिलती है। प्लाज्मा का कॉन्स्टिट्यूएंट वाटर एंड प्रोटीन्स है। प्रोटीन्स में albumin, fibrinogen, prothrombin and globulin, दोनों ब्लड क्लॉटिंग में, ये ऑस्मोरेगुलेशन में और लास्ट वन डिफेंस मैकेनिज्म में काम में आती है। प्लाज्मा के अंदर वाटर में क्या क्या मिलेगा? आयंस मिलेंगे सारे, सॉल्ट मिलेंगे, glucose, amino acid, fatty acid. सोचने का तरीका बताया था चैप्टर नंबर 16 से 22 तक सोचो। चैप्टर नंबर 16 में डाइजेशन के जितने भी प्रोडक्ट जो डाइजेस्ट हो रहे हैं वो सारे ब्लड में जाएंगे। 70 नंबर में कार्बन डाइऑक्साइड, ग्लूको एंड ऑक्सीजन आपको डिजोल्व फॉर्म में मिलेगा। 18 नंबर चैप्टर के अंदर वही उनका ट्रांसपोर्ट होता है। 19 नंबर चैप्टर के अंदर यूरिक एसिड, यूरिया, जितने भी सारे कंपोनेंट्स हैं वो सारे आपको कहाँ मिलेंगे? ब्लड में मिलेंगे। सोचने का तरीका बताया है, ध्यान रख लेना, ठीक है। इसमें amino acid, fatty acid, glycerol, carbon dioxide, oxygen, nitrogen, urea, uric acid, hormone, vitamin, antibodies, ये सारे आपको एक साथ देखने को मिलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, अब आ जाइए इसके बाद serum. Blood plasma without coagulating factor is known as serum. Coagulating factor में कैल्शियम, प्रोथ्रोम्बिन एंड फाइब्रिनोजन देखने को नहीं मिलता है। ग्लोबिन प्रोटीन एंड ग्लोबुलिन में डिफरेंस होना चाहिए। ग्लोबुलिन एंटीबॉडी होती है और ग्लोबिन हीमोग्लोबिन के अंदर मिलने वाला प्रोटीन है, ठीक है। हीमोग्लोबिन के अंदर H B A one, H B A two ये फॉर्म और H B F two alpha और टू गामा यूनिट होती है फीटल हीमोग्लोबिन के अंदर। और I G G, I G A, I G M, I G E, I G D ये globulin protein, globin and globulin difference होता है। ग्लोबुलिन जो होती है एंटीबॉडी, आईजीजी प्लासेंटा क्रॉस करती है, आईजीए मिल्क में मिलेगी, कोलेस्ट्रॉल में, आईजीएम फर्स्ट टाइम इन्फेक्शन पे एक्टिवेट होती है, एलर्जिक रिएक्शन में एक्टिवेट होती है आपकी आईजीई और आईजीबी सेल सरफेस मार्कर की तरह बिहेव करती है। आईजीएम पेंटामेरिक फॉर्म में होती है।
हीमोग्लोबिन, हीम और ग्लोबिन दो पार्ट होते हैं। ही ग्लोबिन प्रोटीन पार्ट अलग कर दो, हीम के अंदर आपको पोरफायरिन रिंग देखने को मिलती है। हीम प्रोस्थेटिक ग्रुप की तरह भी बिहेव करता है कैटालेज के अंदर, पेरोक्सीडेज में। बिलीरुबिन बिलीवर्डिन पोरफायरिन से टूट करके बनता है, येलो और ग्रीन होते हैं, दोनों मिलकर के बाइल जूस की फॉर्मेशन करते हैं और ये आगे जाकर के यूरोबिलिनोजन और स्टर्कोबिलिनोजन में कन्वर्ट हो जाते हैं। यूरोबिलिनोजन प्लाज्मा में मिलता है, स्टर्कोबिलिनोजन स्टूल के थ्रू बाहर की तरफ रिलीज आउट हो जाता है। आरबीसी इरिथ्रोसाइट बोलते हैं, इरिथ्रोपोइसिस थायराइड में होगा, एड्रिनल ग्लैंड के थ्रू, कॉर्टिसोल के थ्रू आपको देखने को मिलता है, थायराइड ग्लैंड थायरोक्सिन के थ्रू, किडनी के थ्रू आपको देखने को मिलेगा। एरिथ्रोपोइटिन जक्स्टाग्लोमेरुलर सेल्स इसके अंदर प्रेजेंट होती हैं और टेस्टिस, टेस्टिस भी हेल्प करता है आरबीसी फॉर्मेशन में। 22 नंबर चैप्टर की समरी में मेंशन किया हुआ है ये मैच्योर आरबीसी न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, फ्रॉग के आरबीसी में न्यूक्लिएटेड होती है और बाकी सभी सेल ऑर्गेनेल्स भी एब्सेंट होते हैं क्योंकि हीमोग्लोबिन फिल करना होता है। 100 एम एल 12 से 16 ग्राम हीमोग्लोबिन कंटेन करता है। ब्लड जो कलर होता है वो हीमोग्लोबिन की वजह से रेड होता है। योक सैक, लीवर, स्प्लीन और बोन मैरो ये सीक्वेंस रहता है, इसी सीक्वेंस के अंदर आरबीसी फॉर्मेशन होती है from birth to adult stage. RBC का कब्रिस्तान स्प्लीन को बोला जाता है। शेप बाइकॉनकेव है, डायमीटर 7 माइक्रोमीटर है, नंबर 5 टू 5.5 मिलियन और लाइफ स्पैन 120 डेज होता है। आरबीसी के सरफेस पे एंटीजन मिलते हैं ए, बी और आरएच फैक्टर आपको देखने को मिलेगा। 6 जीनोटाइप होते हैं, 4 फीनोटाइप आपको इसके देखने को मिलते हैं। कोडोमिनेंस का एग्जाम्पल और मल्टीपल एलील का ये एग्जाम्पल है। ल्यूकोसाइट, ल्यूकोसाइट के अंदर ग्रेनुलोसाइट और ए ग्रेनुलोसाइट दो आपको एक साथ देखने को मिलेगी। ग्रेनुलोसाइट और ए ग्रेनुलोसाइट, ल्यूकोसाइट की अगर मैं बात करता हूं, देखिए आप ग्रेनुलोसाइट के अंदर न्यूट्रोफिल है, बेसोफिल है, ईओसिनोफिल है। याद रखने का तरीका NLM, Newton law of motion, A B, neutrophil, leucocyte, lymphocyte, monocyte, acidophils and basophils, 60 to 65%, 20 to 25%, monocyte, monocyte आपको यहाँ पे देखने को मिलती है 6 टू 8%, एसिडोफिल्स आपको देखने को मिलती है 2 टू 3% और 0.5 टू 1% होती है basophils. NLM AB, neutrophil phagocytic action, basophil histamine, heparin और सेरोटोनिन को रिलीज करती है, इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन में एक्टिवेट होती है, इओसिनोफिल एलर्जिक रिएक्शन में एक्टिवेट होती है, also resist infection. Bilobe nucleus होता है, इसमें एस शेप होता है और इसमें मल्टीलोब कंडीशन देखने को मिलती है। ग्रेन्यूल ग्रेन्यूल्स होते हैं, ग्रेनुलोसाइट, एक ग्रेनुलोसाइट में lymphocyte, lymphocyte, T lymphocyte, B lymphocyte, plasma cell बनाती है, एंटीबॉडी बनाती है और T lymphocyte cell mediated immunity का पार्ट होती है। मोनोसाइट बीन शेप इसमें न्यूक्लियस मिलता है, फैगोसाइटिक एक्शन शो करती है। जनरल पॉइंट सारे स्पीड अप आपको एक्सप्लेन करती है। थ्रोम्बोसाइट, थ्रोम्बोसाइट की अच्छे से बात करें, प्लेटलेट थ्रोम्बोसाइट ट्रू सेल्स नहीं है, मेगाकैरियोसाइट्स के फ्रेगमेंट से ये बनती हैं, 1.5 टू 3.5 फ्लैक होती है। Platelet derive clotting factor, platelet derive growth growth factor जो इंजरी होने पर हीलिंग के अंदर हेल्प करता है। क्लियर, जनरल पॉइंट आपको बताया है। अब आ जाइए लिम्फ। लिम्फ की अगर बात करें, दूसरा fluidic connective tissue, blood plasma minus RBC and larger protein को हटा दो, लिम्फ बन जाएगा। कैल्शियम इसके अंदर इनकम्पैटिबली क्या होता है, फॉस्फोरस और कैल्शियम कम होता है, ग्लूकोज इसके अंदर ज्यादा होता है। टिश्यू से टिश्यू टिश्यू के अंदर अगर ये सेम प्रेजेंट हो तो उसको टिश्यू फ्लूइड या इंटरस्टिशियल फ्लूइड बोल देते हैं। न्यूट्रिएंट एक्सचेंज करता है, गैसेस एक्सचेंज में हेल्प करता है और फैट एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। जो यहाँ पर।
मिशेल बना है, मिशेल इस सेल के अंदर आकर के काइलोमाइक्रोन की फॉर्मेशन करता है जो लिपिड एंड प्रोटीन, और इस काइलोमाइक्रोन को एब्जॉर्ब करता है लैक्टियल डक्ट के अंदर, और ये लैक्टियल डक्ट वापस लार्जर वेन के अंदर जाकर के इसको छोड़ देता है। इम्यून रिस्पॉन्स को एक्टिवेट करता है, लैक्टियल डक्ट के अंदर एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है, फैट एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। लिम्फ जो होता है वो blood plasma without RBCs and larger protein आपको देखने को मिलेगा, और ये लिम्फ सब यहाँ पे टिश्यू के अंदर, टिश्यू के अंदर प्रेजेंट है तो टिश्यू फ्लूइड बोल दिया, ये सारे सब कुछ टिश्यू फ्लूइड को इकट्ठा कर करके लार्जर वेन के अंदर छोड़ देता है। ये जनरल पॉइंट आपको बताए हैं, ठीक है। ब्लड आपको पूरा यही बता दिया है मैंने, अच्छे से देख लेना। अब आ जाओ स्केलेटन कनेक्टिव टिश्यू, इसका फर्स्ट पार्ट कंप्लीट होने वाला है। स्केलेटन कनेक्टिव टिश्यू जिसके अंदर बोन, सेकंड आपको देखने को मिलता है cartilage. Bone and cartilage both are form the fibroblast cells, chondroblast, osteoblast, chondroclast, osteoclast, chondrocyte, osteocyte. Chondrocyte terminal और ऑस्टियोसाइट टर्मिनल। कॉन्ड्रोक्लास्ट जो बोन सेल को, को, को डिस्ट्रॉय करती है, ऑस्टियोक्लास्ट जो कार्टिलेज सेल को डिस्ट्रॉय करती है। ऑस्टियोक्लास्ट मतलब कॉन्ड्रियो जो आपकी साइट होती है इसकी मैट्रिक्स में chondrin protein, sulphate sulphated sulphated chondroitin, mucopolysaccharide, hyaluronic acid मिलता है। यहां पर आपको कैल्शियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम कार्बोनेट मिलता है विद ओसिन प्रोटीन, जिससे हार्ड मैट्रिक्स होती है उसकी मैट्रिक्स सॉफ्ट होती है। आपको ये सब कुछ क्यों बताया, ये इस वजह से बताया, चैप्टर नंबर ट्वेंटी के अंदर स्केलेटन सिस्टम का फर्स्ट पैराग्राफ आपका कंप्लीट हो गया है, जो पूरा आपको यहाँ पे दिया हुआ है। और एक बात बता दूं मैं आपको, बोन कार्टिलेज ये आपको एनसीईआरटी से भी पढ़ने हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखे हुए हैं इसके बारे में, एक एक लाइन लिखी हुई ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बोन और कार्टिलेज के अंदर ना, अगर आप ढंग से देखें, बोन इधर देखो, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूँ। Most of cartilage in vertebrate embryos are replaced by the bone in adults, ये लाइन डायरेक्ट पूछी जाती है। Next, cartilage is present in the tip of nose, outer ear joint, ये भी अपने पढ़ेंगे। दूसरा, इसके ऊपर देखें, cells of this tissue chondrocyte enclose a small cavity within the matrix secreted by the secreted by them. और बोन के बारे में क्या लिखा है, बोन के बारे में, बोन के बारे में नॉन प्लायबल और हार्ड मैट्रिक्स आपको देखने को मिलती है। आउटर ईयर में present between adjacent bone of the vertebral column, ये आपको कार्टिलेज देखने को मिलेगा जो इंटरवर्टेब्रल डिस्क बनाता है, limb and hands of the adult. General point आपको बताएं। अब आ जाओ इसके बाद स्केलेटन कनेक्टिव टिश्यू के अंदर बोन की स्ट्रक्चर आप अच्छे से देख लें। बोन की स्ट्रक्चर के अंदर ये आपको एपिफाइसिस, मेटाफाइसिस, ये आपको बीच में डायाफाइसिस देखने को मिलता है, फिर मेटाफाइसिस और एपिफाइसिस जो कॉर्नर होते हैं। यहाँ पे स्पॉन्जी बोन होती है, ये बीच के अंदर आपको हार्ड बोन, कॉम्पैक्ट बोन देखने को मिलती है। ध्यान रखना जो कॉम्पैक्ट बोन होती है इसको मैंने यहाँ पे दिखाया है, बीच बीच में आपको ये रिंग्स जो आपको देखने को मिल रहे हैं, इनके बीच में जो कैविटी होती है उन कैविटी को अपने बोलते हैं हैवर्सियन कैनाल, जो आपस में जुड़ी हुई होती है वॉकमैन कैनाल के थ्रू। ये पूरा बोन का स्ट्रक्चर आपकी एनसीईआरटी देती है। इसमें लैकुनी के अंदर ऑस्टियोसाइट आपको देखने को मिलती है, ऑस्टियोसाइट लैकुनी के अंदर आपको देखने को मिलेगा। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया।
गुड, अच्छे से देखें, समझें बेटा, पढ़ें आप। नेक्स्ट इसके बाद में बोन के टाइप आपको बताए हुए हैं कौन कौन से। कार्टिलेजिनस बोन जिसमें कार्टिलेज बोन में कन्वर्ट होता है, fore limb hind limb. Dermal bone scapula, clavicle, sternum, ribs जो सरफेस पे होती हैं, डर्मिस से बनती हैं। सिसामोइड बोन पटेला और कार्पल्स, और ossified bone os cordis and on os penis जो श्रू के अंदर या फिर डियर्स के अंदर आपको देखने को मिलता है, ठीक है। इसके बाद आ जाइए कार्टिलेजिनस। कार्टिलेज क्या होता है, जिसके अंदर चार type, hyaline cartilage, elastic cartilage, fibrous cartilage and calcified cartilage. Most important है hyaline cartilage, nasal septa, C shape cartilage ring your trachea. मत रो प्यारे, ज्यादा टाइम और नहीं तंग करूंगा तुझे, अब नहीं बोलेगा ये ना। सुनो, hyaline cartilage, nasal septa, C shape cartilage ring, larynx और ribs attach with the sternum. Ribs जब स्टर्नम से अटैच होती है तो हाइलिन कार्टिलेज होता है फ्लेक्सिबिलिटी के लिए ना। Elastic cartilage nose, ear pinna और एपिग्लोटिस, इलास्टिक कार्टिलेज, ठीक है। इधर फाइब्रस जो कार्टिलेज होता है प्यूबिक सिम्फाइसिस और इंटरवर्टिब्रल डिस्क के अंदर जो फाइबर्स मिलती हैं वो कार्टिलेजिनस फाइब्रस जॉइंट होते हैं। इधर कार्टिले फाइब्रस कार्टिलेज के जॉइंट होते हैं और calcified cartilage head of the femur and humerus के अंदर देखने को मिलता है। इसमें लेकोनी, बीच में कॉन्ड्रोसाइट होगा और पेरिकार्डियम आपको इसकी जो कवरिंग देखने को मिलती है इसको पेरिकॉन्ड्रियम बोलते हैं, जो आपको white irregular dense proper connective tissue की लेयर देखने को मिल रही थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो सारे पॉइंट्स आपको यहाँ पे डिफाइन किए हैं। अब सेकंड इसके अंदर आता है मस्कुलर टिश्यू। मस्कुलर टिश्यू की अगर बात की जाए तो मसल्स की अगर बात की जाए तो इनमें एक्साइटेबिलिटी होती है, एक्सटेंसिबिलिटी होती है, कॉन्ट्रैक्टेबिलिटी होती है और इलास्टिसिटी आपको देखने को मिलती है। Chemical sensing, mechanical, electrical, thermal, ये सारी सेंसिंग आपको इसके अंदर देखने को जनरल मिलती है। मसल्स की अगर बात की जाए तो मसल्स के अंदर एक मायोफाइब्रिल, मायोफाइब्रिल से मसल फाइबर की फॉर्मेशन होती है, मसल बंडल और फिर फर्दर फैशिया की फॉर्मेशन होती है। ये fascia AV node, SA node को रिप्रेजेंट करता है, करता है। इससे पहले muscle bundle, AV bundle, bundle of His, इससे पहले मसल फाइबर, पुरकिंजे फाइबर, इससे पहले मायोफाइब्रिल्स। ये एक सेल होता है जिसमें सार्कोलेमा लेयरिंग आपको देखने को मिलेगी, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम होगा, एंडोमाइशियम इसकी कवरिंग होगी, perimysium total number of fibre मिलकर के जो बंडल की कवरिंग होती है वो पेरीमाइशियम होती है, और एपीमाइशियम आपको पूरे कंप्लीट फैशिया की कवरिंग, नंबर ऑफ बंडल्स आपस में मिलकर के फैशिया की फॉर्मेशन करते हैं। याद रखने का तरीका इनकी कवरिंग को N peep, N peep, N peep, N endomysium, endomysium, perimysium और एपीमाइशियम, एंडोमाइशियम, पेरीमाइशियम और एपीमाइशियम। याद रखने का सबसे बेस्ट तरीका है क्योंकि हम इसकी कवरिंग के अंदर कंफ्यूज हो जाते हैं, एन पीप से इसको याद रख सकते हो, ध्यान रखना। नेक्स्ट नेक्स्ट इसके बाद में मस्कुलर टिश्यू के अंदर तीनों आपको पता होने चाहिए। स्केलेटन मसल्स क्या, muscles fibre, skeleton muscles, smooth muscles and cartilaginous, जो कार्टिलेज कार्डियक मसल्स होती हैं थर्ड नंबर। स्केलेटल मसल्स के अंदर लॉन्ग सिलेंड्रिकल अनब्रांच कंडीशन होती है, मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन है, वॉलेंट्री इन नेचर होती है, attach with the bone and central nerve, आपके डायरेक्टली सेंट्रल नर्वस सिस्टम से रेगुलेटेड होती है। दूसरा ये कि ये वॉलेंट्री इन नेचर है, स्ट्राइटेड है और वॉलेंट्री इन नेचर है। सेकंड नंबर नॉन स्ट्राइटेड होती है और इनवॉलेंट्री होती है। टेपरिंग एंड इसमें देखने को मिलेंगे, फ्यूजीफॉर्म कंडीशन होती है, कम्युनिकेशन में जंक्शंस होते हैं, wall of the blood vessels, internal visceral organ, ANS autonomic nervous system से रेगुलेट होती है, नॉन स्ट्राइटेड होती है, अनब्रांच होती है, गैप जंक्शन मिलते हैं, लॉन्ग एंड फ्यूजीफॉर्म कंडीशन देखने को मिलेगी। Third and last cardiac muscles के अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट इंटरकलेटेड डिस्क मिलती है। ये इंटरकलेटेड डिस्क नेक्स्ट के अंदर कम्युनिकेशन के अंदर इंपॉर्टेंट होती है और इंपल्स को एनहेंस करती है जो जनरेट हुआ है, तो इंपॉर्टेंट है इंटरकलेटेड डिस्क जो आवेग संचरण में काम में आती है। लॉन्ग होती है, सिलेंड्रिकल है, ब्रांच है, यूनिन्यूक्लिएटेड है, इनवॉलेंट्री कंडीशन आपको यूनिन्यूक्लिएटेड इनवॉलेंट्री कंडीशन मिलती है, स्ट्राइटेड है बट इनवॉलेंट्री है, स्ट्राइटेड है पर वॉलेंट्री है, स्ट्राइटेड है ही नहीं, इनवॉलेंट्री है। क्लियर? दो तीन point. Heart and beginning of the महाधमनी aorta पे ये आपको मिलेगी। अगर मैं बोल रहा हूँ कि all striated muscles, all striated muscles are voluntary in nature गलत है, all non striated muscles are involuntary in nature सही है, all non striated muscles are voluntary in nature गलत है, all striated muscles are involuntary in nature गलत है, तो all involuntary muscles are striated ये भी गलत है। तो आप देखें non striated muscles are involuntary in nature hundred percent सही है। ये जनरल कुछ स्टेटमेंट्स हैं, इनके अंदर कंफ्यूज मत होना। समझ में आ रही है बात? कुछ समझ में आया? Good. All non-striated muscles are involuntary in nature, but all involuntary muscles are non not non-striated. ध्यान रखना, all non-striated muscles are involuntary in nature, but all involuntary muscles are not non-striated in nature because of वो involuntary और striated condition show करती है। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट ये सारी टर्म लाइन जो है इन पे बेस्ड क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं। Last and final neural tissue जो इसके अंदर मिलता है, चौथा टिश्यू और न्यूरल टिश्यू। न्यूरल टिश्यू की अगर बात की जाए तो नर्व सेल पूरी आपको अच्छे से समझ में आनी चाहिए। दो पार्ट हैं इसके, एक है न्यूरॉन, दूसरा न्यूरोग्लिया। न्यूरोग्लिया के अंदर cells oligodendrocyte, Schwann cell, astrocyte, microglial cells, ependymal cells और सैटेलाइट सेल। ओलिगोडेंड्रोसाइट जो होती है वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अंदर माइलिन शीट फॉर्मेशन करता है। Schwann cell peripheral nervous system में माइलिन शीट की फॉर्मेशन करता है। इसके अंदर microglial cells phagocytic action show करती है, मैक्रोफेज ऑफ ब्रेन होती है, एस्ट्रोसाइट ब्लड ब्रेन बैरियर बनाती है, एपेंडाइमल सेल वेंट्रिकल्स के अंदर ब्रेन वेंट्रिकल्स में मिलती है, सैटेलाइट सेल लेटरल कंडक्शन को इनिबिट करती है। ठीक है, ये न्यूरोग्लियल सेल सपोर्टिंग सेल्स होती है, इंपॉर्टेंट सेल है जो न्यूरॉन को सपोर्ट करती है। न्यूरॉन के दो part, cyton and axon. Cyton जिसमें निसेल ग्रेन्यूल्स भी मिलेंगे और निसेल न्यूरोफाइब्रिल्स भी मिलेंगे। साइटोन सेल, सेल बॉडी या सोमा इसको बोलते हैं। जो प्रोसेसेस होती है दो होती है, डेंड्राइट और आपका एक्सोन। डेंड्राइट में न्यूरोफाइब्रिल्स निसाइल ग्रेन्यूल्स होते हैं, इसमें न्यूरोफाइब्रिल्स होते हैं, इसमें निसाइल ग्रेन्यूल्स नहीं होते। निसाइल्स ग्रेन्यूल्स है क्या? Endoplasmic reticulum, ribosome which is covered by endoplasmic reticulum, जो प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करते हैं। ठीक है, ये आपका बेस तैयार हो चुका है। सारे टिश्यू बताते बताते मैंने मस्कुलर का बेस बता दिया आपको, आपके स्केलेटन मसल्स का बेस बता दिया, आपकी मस्कल मसल्स का बेस बता दिया, न्यूरल का आपका बेस बता दिया है, जो सर्कुलेटरी सिस्टम है उसका बेस बता दिया। ह्यूमन फिजियोलॉजी के अंदर आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है इन सभी से। नेक्स्ट, नर्व की सेल स्ट्रक्चर देख लो आप, न्यूक्लियस है, सेंट्रियोल एब्सेंट होता है, डिवाइड नहीं होती, फाइबर है ना लंबा सारा, कैसे डिवाइड होगा? इधर ये इसकी श्वान सेल जो माइलिन शीट फॉर्मेशन कर सकती है, ये पूरा कटिंग करके आपको दिखाया हुआ है, मल्टी लेयर बीच में देखने को मिल रही है, मतलब रैपिंग की लेयर आपको देखने को मिल रही है, साइटोसोमा सेल बॉडी इसको बोलते हैं। ये फाइबर न्यूरोफाइब्रिल्स, यहाँ पे ग्रेन्यूल्स देखने को मिलते हैं, ये ग्रेन्यूल्स आगे पास ऑन नहीं होते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया, इसके एंड पे आपको माइटोकॉन्ड्रिया जो एसिटाइल कोएंजाइम देगा, एसिटाइल कोलिन यहाँ पे बनता है। ये सिनेप्टिक नोब आपको देखने को मिलते हैं जो फर्दर नेक्स्ट न्यूरॉन के अंदर नर्व कंडक्शन में हेल्प करेंगे। ठीक है, ये पूरा कंप्लीट आपको बता दिया। वो लिखा हुआ ribosome covered with the endoplasmic reticulum. ये था आपका न्यूरल टिश्यू जो एनसीईआरटी के अंदर मेंशन किया हुआ है। Last and final organ and organ system जो इसके फर्स्ट पार्ट के अंदर आपको देखना है। इसके अंदर एक छोटा सा पॉइंट मैं आपको एनालाइज करवा दूं, छोटा सा एक पॉइंट आपको एनालाइज करवा रहा हूं, देख लें। दो वर्ड मैं इसके अंदर रिमार्क कर रहा हूं और दोनों वर्ड आपको अच्छे से क्लियर कट पता होने चाहिए। इधर for example our heart consist of all the four type of tissue, epithelial, connective, muscular and neural. We also notice after some careful study that the complexity in organ and organ system display certain discernible trend. This discernible trend is called evolutionary trend. भाई अपने को तो पता था भाई यहाँ से ये बन गया, यहाँ से बन गया, जो भी चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं ऑर्गन और सिस्टम, ये इवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रख लेना। ये दोनों यहाँ से जो लाइंस मैंने यहाँ पे अंडरलाइन करवाई है, क्वेश्चन बनता है तो यहाँ से मेजर क्वेश्चन आपको इसी से देखने को मिलेगा। पढ़ना तो पूरा पैराग्राफ ही है, बहुत बढ़िया आपको अच्छे से चीजें समझ में आनी चाहिए। ठीक है, लास्ट एंड फाइनल जो आपको इसके अंदर पढ़ना है इस एनिमल टिश्यू के अंदर, आफ्टर वन मिनट ये आपका फर्स्ट पार्ट कंप्लीट होगा जिसमें अपनों ने epithelial tissue, connective tissue, muscular tissue and neural tissue पढ़ा। सेकंड पार्ट इस चैप्टर का जिसमें आपको अर्थवर्म, कॉकरोच एंड फ्रॉग पढ़ना है, ज्यादा समय नहीं लगेगा, लास्ट मैक्सिमम मैक्सिमम बोल रहा हूं थर्टी मिनट्स के अंदर अपने इसको कंप्लीट कर लेंगे। तीन आपको मेजर ऑर्गेनिज्म अच्छे से पढ़ने हैं, जिसमें एक इन्वर्टिब्रेट का एग्जाम्पल है आपका कॉकरोच, दूसरा इन्वर्टिब्रेट के अंदर वो एग्जाम्पल जो क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम वाला है अर्थवॉर्म, और थर्ड आपको पढ़ना है फ्रॉग। क्या तैयार हैं आप सभी? How is the जोश?
आफ्टर टू मिनट्स। तो ये था आपका Structural Organisation in Animals, एक छोटा सा एंड बहुत बढ़िया चैप्टर जो अच्छा खासा समझ में तो आता है पर समझ में नहीं आता। क्यों? क्योंकि इसके अंदर फिजियोलॉजी का बेसिस सारे दिए हुए हैं और सारे फिजियोलॉजी के बेसिस मैंने निकाल करके इस चैप्टर के अंदर आपके सामने रख दिए हैं ताकि आप कहीं पर भी परेशान नहीं हो। ह्यूमन फिजियोलॉजी अब आप लोगों की बहुत आसान हो गई है। सर्कुलेटरी सिस्टम आपका बेसिस आप पढ़ चुके हैं, ब्लड पूरा ही पढ़ चुके हैं भाई, मस्कुलर सिस्टम का बेस पढ़ चुके हैं, स्केलेटन सिस्टम का बेस पढ़ चुके हैं, आपका न्यूरल सिस्टम का बेस आप पढ़ चुके हैं, बेसिक्स आप पढ़ चुके हैं, breathing and exchange of gases के डिफ्यूजन वाले सारे बेसिस मैंने आपको यहाँ बता दिए हैं। गुड, तो नेक्स्ट फाइनली स्टार्ट करते हैं आफ्टर टू मिनट्स। जल्दी से आप अपने सिटी एंड स्टेट ड्रॉप कर दीजिए, कहाँ बैठे आप ये लेक्चर देख रहे हैं, सिटी एंड स्टेट जितने आपकी फाइल जो है वो इंपोर्ट हो रही है, क्विक।
ठीक है, तो अपने प्रोसीड करते हैं नेक्स्ट आपका फाइनल। ओके, पहले पूछते तो सर बोलती सर आपके सामने। हाँ ठीक है, अभी ऑफलाइन के अंदर due to safety purpose number of students को घर भेज दिया गया है, बाकी काफ़ी सारे महाशय अभी भी हैं। ठीक है, Structural Organisation in Plants and Animals की सेकंड यूनिट का ये third chapter Structural Organisation in Animals का सेकंड पार्ट अपने पढ़ रहे हैं, जिसमें अर्थवर्म, कॉकरोच एंड फ्रॉग आपकी एनसीईआरटी डिफाइन करती है। सिलेबस के अंदर इंसेक्ट लिखा हुआ आया था, फ्रॉग लिखा हुआ आया था। नंबर ऑफ स्टूडेंट बोलेंगे सर अर्थवर्म पढ़ना है नहीं पढ़ना है, मत पढ़ो, पिछले दो तीन सालों के पेपर उठा के देख लो, नहीं होते हुए भी सिलेबस में क्वेश्चन आता है। तो अल्टरनेटिव ईयर्स के अंदर क्वेश्चन आता है, आपको पढ़ना ही है, कोई if but नहीं है, पूछा जा सकता है कुछ भी। एक बात बताना मुझे, चलो ठीक है अर्थवर्म मत पढ़ो, ये बताओ close circulatory system is present in, option के अंदर चार ऑप्शन दे रहा हूं आपको, स्पाइडर, सेकंड नंबर, अ, Anopheles, third number earthworm and fourth number Ancylostoma. बोलो भाई आंसर। अरे नहीं, अर्थवॉर्म थोड़ी पढ़ना है आपको, तो बेवकूफ़ों, एनिलिडा के अंदर सारी चीज़ें पढ़ करके आ चुके हो, यहाँ पे थोड़ा बहुत आपको जनरल पॉइंट्स पढ़ने हैं। सुने क्या है, सबसे पहले अपने इसके अंदर प्रोसीड करेंगे कॉकरोच के साथ में। कॉकरोच की स्ट्रक्चर आप अच्छे से देखें, लग तो ये मक्खी रही है, है तो कॉकरोच, <laughs> ठीक है। नेक्स्ट, कॉकरोच के अंदर जनरल पॉइंट्स अगर आप देखें, पहले इसका थोड़ा बहुत आपको क्लासिफिकेशन बता दिया जाए ताकि आप अच्छे से प्रोसीड करें। कॉकरोच की अगर बात की जाए, क्लासिफिकेशन बता रहा हूं मैं, कॉकरोच किंगडम एनिमेलिया में आता है। फाइलम अगर आप देखें इसका आर्थ्रोपोडा है। फाइलम आर्थ्रोपोडा के अंदर जब अपने क्लास के अंदर प्रोसीड करते हैं, इंसेक्टा क्लास आपको देखने को मिलती है, उसके अंदर कॉकरोच आपका आता है। विंग्ड होते हैं ये, ये टेरिगोटा के अंदर आते हैं। इसके बाद इसका जीनस पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना जो आपके सिलेबस में है वो अपने पढ़ते हैं पेरीप्लेनेटा, और इसका जीनस के बाद में स्पीशीज है अमेरिकाना। जो कॉकरोच आपको देखने को मिलता है, ये डोर्सल साइड है, ये इसकी वेंट्रल साइड है। डोर्सल एंड वेंट्रल साइड के अंदर पूरी प्लेट्स आपको देखने को मिलती है। काइटिनियस प्लेट होती है जो एक्सोस्केलेटन होता है। डोर्सल साइड के अंदर होती है टर्जाइट, वेंट्रल साइड के अंदर होती है स्टर्नाइट, दोनों आपस में अटैच होते हैं आर्टिकुलर मेम्ब्रेन आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन के थ्रू। इसके आर्टिकुलर और आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन पे ऑलरेडी क्वेश्चन आ चुका है। हर एक प्लेट को स्क्लेराइट बोला जाता है। अपर साइड में टर्जाइट, लोअर साइड में स्टर्नाइट। हर एक प्लेट को स्क्लेराइट बोला जाता है, स्क्लेराइट वर्ड। डोटर वेस्टर्न से याद रख सकते हो, daughter western, daughter dorsal side में टर्जाइट, वेंट्रल साइड के अंदर स्टर्नाइट, ये मिलेंगे, ध्यान रख लेना। कार्टिलेजिनस जो सॉरी काइटिनियस जो इनके अंदर प्लेट्स मिलती हैं। काइटिन एन एसिटाइल ग्लूकोजामीन का होमोपॉलीमर होता है और इसके अंदर पूरे अगर देखी जाए तो बॉडी सेगमेंटेड होती है। Head, thorax and abdomen. Thorax के अंदर तीन part, T one, T two and T three, और एब्डोमन ए वन से लेकर के लास्ट टेन नंबर सेगमेंट तक इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे। जनरल पॉइंट है फर्स्ट। फिर उसके बाद आप लोगों से डिस्कस हुआ इसमें प्रोथोरेक्स, मीजोथोरेक्स, मेटाथोरेक्स, थोरेक्स के रीजन, इसमें तीनों के अंदर one pair of jointed appendage मिलते हैं। टोटल सिक्स लेग इसके अंदर मिलती है। एक्सेप्शनली स्कॉर्पियन एंड स्पाइडर के अंदर फोर पेयर ऑफ लेग आपको देखने को मिलती है। क्लियर? कुछ जो आपको स्कॉर्पियन एंड स्पाइडर। उसके अलावा अगर बात की जाए इसके अंदर दो विंग्स मिलते हैं, एक मीजोथोरेसिक, एक मेटाथोरेक्स। मीजोथोरेक्स जो होता है उसको टेगमिना बोलते हैं, ध्यान रखना। और इसके अंदर हेड पे कंपाउंड आई मिलता है जिसमें ओमिटीडियम, ओमिटीडिया, एंटीना जो सेंसरी स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलती है। हेड इसका प्रोगोनो हाइपोगोनेथस टाइप से होता है, टोटल 90 डिग्री पे ऐसे पूरी बॉडी से 90 डिग्री पे होता है। और ऐसे यहाँ पे biting and chewing type of mouth part इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। हेड कट जाने पर भी सात दिन तक आठ दिन तक ये जिंदा रहता है और भूख के मारे मरता है, क्योंकि हेड के अंदर कोई सिग्निफिकेंट इसके अंदर नर्वस सिस्टम होता नहीं है, बस एक नर्व रिंग यहाँ पे बनता हुआ दिखाई देता है जो इसके ब्रेन को रिप्रेजेंट करता है। क्लियर? नेक्स्ट, उसके बाद अगर बात करते हैं, यहाँ पर ऑलरेडी डिफाइन कर चुका हूँ विंग्स के बारे में, अपने ऑलरेडी बात कर चुके हैं। एक मीजोथोरेसिक होते हैं और एक मेटाथोरेसिक आपको देखने को मिलते हैं। इसकी जो सेकंड स्ट्रक्चर है, इस स्ट्रक्चर से आप अच्छे से समझ पाएंगे, जो इसको फोर विंग होता है, जिसको मीजोथोरेसिक विंग बोलते हैं, और सेकंड नंबर हाइंड विंग होता है वो ट्रांसपेरेंट होता है, जो उड़ने में हेल्प करता है। ये, ये हाइंड विंग को पूरे कवर अप कर लेते हैं। इसके अंदर एब्डोमिनल सेगमेंट आपको टेन देखने को मिल रहे हैं, नाइन नंबर सेगमेंट पे एक्सटेंशन एक देखने को मिलती है जिसको एनल स्टाइल बोलते हैं। एनल स्टाइल सिर्फ मेल में प्रेजेंट होता है, मेल स्टाइल मार के चलता है, उससे आप इसको याद रख सकते हैं। फीमेल में टोटली एब्सेंट होता है। कोडल स्टाइल, एनल स्टाइल इसी को बोलते हैं, ठीक है। और सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म देखने को मिलता है इसके अंदर, क्योंकि एनल स्टाइल से इजीली आप बता सकते हैं। Anal cerci is the sensory structure जो टेन नंबर सेगमेंट में देखने को मिलेगी और आपको टेन नंबर सेगमेंट में आपको देखने को मिलेगी, और हर एक मेल एंड फीमेल दोनों कॉकरोच में देखने को मिलती है। इसकी जो लेग होती है उस लेग के अंदर हिंदी मीडियम एनसीईआरटी के अंदर ये सारे इसके अपेंडेज जॉइंट दिए हुए हैं, कोक्सा, ट्रोकेंटर, फीमर, टीबिया और टार्सस। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हिंदी मीडियम एनसीईआरटी में दिए हुए हैं, इंग्लिश मीडियम एनसीईआरटी में नहीं दिए हुए, फिर से सुन लें, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हिंदी मीडियम एनसीईआरटी में मेंशन किए हुए हैं, कोक्सा, ट्रोकेंटर, फीमर, टीबिया और टार्सस जो इसके जॉइंटेड अपेंडेजेस होते हैं। अच्छा क्वेश्चन बनता है यहां से, ध्यान रखना। नेक्स्ट, इसके बाद इसका जो थोरेक्स का फर्स्ट फर्स्ट सेगमेंट होता है वो थोड़ा सा इलेबोरेटेड होता है, जिसको प्रोनोटम बोलते हैं। ऑलरेडी क्वेश्चन टैगमीना से आ चुका है तो प्रोनोटम पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके बाद नेक्स्ट अच्छे से एनालाइज करें इसकी जो नेक्स्ट स्ट्रक्चर जिसमें आपको पूरा कंप्लीट, इसमें सेवन नंबर जो सेगमेंट होता है वो बोट शेप हो जाता है। एट और नाइन नंबर के अंदर आपको एक ब्रूड पाउच लाइक स्ट्रक्चर जिसको जेनिटल पाउच बोलते हैं, इसके ऊपर स्पर्मेथिका एंड कोलेटल ग्लैंड दोनों आकर के इसमें ओपन होती हैं। स्पर्मेथिका इसके ऊपर बाइलोब्ड कंडीशन में देखने को मिलता है। क्लियर। हेड, थोरेक्स और एब्डोमन, एब्डोमन के अंदर आपको एट और नाइन नंबर सेगमेंट के अंदर ये जेनिटल पाउच देखने को मिलता है इन फीमेल। सर डाइजेस्टिव सिस्टम की अगर बात करें, foregut, midgut and hindgut. Foregut और हाइंडगट के अंदर क्यूटिकल लाइन होती है, मिडगट के अंदर क्यूटिकल देखने को नहीं मिलती। फोरगट मिडगट की अटैचमेंट पे सिक्स टू एट हेपेटिक सीकी मिलती है जो गैस्ट्रिक जूस बनाते हैं। मिडगट और हाइंडगट के अटैचमेंट पे सौ से डेढ़ सौ आपको मेलपीजियन ट्यूब्यूल्स देखने को मिलती हैं जो आसपास के सीलोम से मैटर को लेकर के अंदर की तरफ छोड़ देती है और फिर हाइंड गट के थ्रू इसको बाहर की तरफ रिलीज कर दिया जाता है। Colon and rectum hind gut के पार्ट है, मिड गट और जिसको मिजेंट्रॉन भी बोलते हैं, इसके अंदर गिजार्ड प्रेजेंट होता है जिसको प्रोवेंटिकुलस बोला जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है गिजार्ड, यहाँ भी है गिजार्ड, आपने बर्ड्स में भी पढ़ा था और गिजार्ड आप अभी अर्थवॉर्म में भी पढ़ने वाले हो। माउथ, बक्कल कैविटी, माउथ के बाद में बक्कल कैविटी, फेरिंग्स, ईसोफेगस और एक क्रॉप आपको देखने को मिलता है। सेलेवरी रिजर्वायर इनके अंदर प्रेजेंट होते हैं, सेलेवरी ग्लैंड प्रेजेंट होते हैं, सेलेवरी रिजर्वायर आपको देखने को मिलेंगे। क्लियर। नेक्स्ट।
रेस्पिरेटरी सिस्टम की अगर बात करें तो टेन पेयर्स इसमें स्पाइरिकल्स होते हैं, two pairs mesothorax and metathorax में वेंट्रोलेटरल साइड के अंदर, मतलब लेटरल साइड के अंदर देखने को मिलते हैं। बाकी सारे एब्डोमेन में एट आपको देखने को मिलेंगे। टोटल टेन पेयर्स स्पाइरिकल्स होते हैं जिनसे डायरेक्टली गैसेस आती हैं। गैसेस आने के बाद में ट्रैकियल ट्यूब्यूल, ट्यूब्यूल पूरे विसल ऑर्गन तक फैली होती है, जहां से डिफ्यूजन के थ्रू डायरेक्टली एक्सचेंज आपको देखने को मिलता है। क्लियर। फिर उसके बाद में नर्वस सिस्टम अगर देखें तो सिक्स गैंग्लियाज आपको इसके एब्डोमेन में और थ्री गैंग्लियाज दो आपको T one, T two and T three तीनों थोरेक्स रीजन में मिलते हैं। टी वन से ये पूरा कंप्लीट आगे की तरफ अपर साइड में डोर्सल साइड में एक रिंग की फॉर्मेशन कर लेता है जिसको नर्व रिंग बोला जाता है। सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लिया जो ब्रेन को रिप्रेजेंट करता है, गैंग्लिया में थ्री आपको मिलते हैं थोरेक्स रीजन में और सिक्स आपको मिलते हैं एब्डोमिनल रीजन के अंदर। नर्वस सिस्टम के अंदर ओमेटिडिया सेंसरी स्ट्रक्चर होती है जो यहाँ से नर्व इसके आईज की तरफ जाती हैं। ओमेटिडिया इसके अंदर हाईली मतलब इसके अंदर सेंसिटिविटी अच्छी खासी होती है बट रिजोल्यूशन अच्छा खासा नहीं होता है। मोज़ेक विजन इसके अंदर देखने को मिलता है। इसके अंदर अलग अलग एक ही ऑब्जेक्ट के अलग अलग जो पिक्चर बन करके कॉमन इकट्ठी की जाती हैं बैक साइड के अंदर ओमेटिडिया के थ्रू। ओमेटिडियम सिंगल यूनिट आपको देखने को मिलती है, ठीक है। नेक्स्ट मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर फोर टू सिक्स पे टेस्टिस मिलते हैं। ये फिर टेस्टिस फर्दर वास डिफरेंस के थ्रू जाते हैं और जाकर के सेमिनल वेसिकल के अंदर ओपन होते हैं। ये इजैकुलेटरी डक्ट आपको देखने को मिलती है। इसके बैक साइड के अंदर एक मशरूम ग्लैंड जिसमें long tubule and short tubule मिलती है और एक फैलिक ग्लैंड आपको देखने को मिलती है। क्लियर। ये नरिशमेंट में हेल्प करती है। और इसके अलावा लोअर साइड के अंदर लेफ्ट फैलोमियर, राइट फैलोमियर और वेंट्रल फैलोमियर आपको देखने को मिलते हैं। इस ये पूरे कंप्लीट गोनेपोफाइसिस जो इसका होता है उसको कवर अप कर करके रखते हैं। और स्पर्मेट स्पर्म से स्पर्म जो होते हैं वो स्पर्मेटोफोर्स के अंदर देखने को मिलते हैं और ये स्पर्मेटोफोर्स जो होते हैं ये स्पर्मेथिका के अंदर पोर कर दिए जाते हैं ड्यूरिंग कॉपुलेशन। ध्यान रखना एनसीईआरटी का डायग्राम अभी मैं रिप्रेजेंट करूंगा जिसमें तीन चार पॉइंट्स है जो इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट वन मतलब फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम टू टू सिक्स में ओवरी मिलती हैं। ये एट ओवेरियन ट्यूबुल से मिलकर के बनता है। डेवलपिंग ओवा होते हैं। कॉमन ओविडक्ट के थ्रू एजैकुलेटरी डक्ट में आता है, एजैकुलेटरी डक्ट के अंदर आता है जिसको अपने common oviduct vagina sorry common oviduct vagina के थ्रू रिप्रेजेंट होता है। वहां से आकर के ये ब्रूड पाउच के अंदर आता है जिसके अंदर कोलेट्रल ग्लैंड और स्पर्मेथिका की ओपनिंग आपको देखने को मिलती है। ये जेनिटल ओपनिंग होती है। क्लियर। निम्फियल स्टेज इनके अंदर देखने को मिलती है जिसको पैरामेटाबोलस टाइप ऑफ डेवलपमेंट होता है। सोलह, चौदह से सोलह बार इसके अंदर, सॉरी जो ऊथिकी यहाँ से बनते हैं उसके अंदर नौ से दस ऊथिकी के अंदर फोर्टीन टू सिक्सटीन आपको फर्टिलाइज एग देखने को मिलते हैं। पैरामेटाबोलस टाइप इसके अंदर डेवलपमेंट देखने को मिलता है और इसकी बैक टू मतलब जो निम्फियल स्टेज होती है बैक टू एडल्ट स्टेज इनके अंदर विंग पैड देखने को मिलते हैं। बाद में तो विंग्स होंगे ही।
अब इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है इसके अंदर, सबसे पहला पॉइंट ये टैगमीना पे क्वेश्चन आपके नीट एग्जाम के अंदर पूछा हुआ है, पहला पॉइंट, ठीक है। दूसरा, माउथ पार्ट आपको अच्छे से याद होने चाहिए सारे। अपर साइड के अंदर लेब्रम, लोअर साइड के अंदर लेबियम, हाइपोफेरिंक्स टंग को रिप्रेजेंट करता है, मैंडिबल्स जो ग्राइंडिंग एंड इंसीजिंग इनके अंदर आपको स्ट्रक्चर्स देखने को मिलती है, मैक्सिलरी पेल्प जो सेंसरी स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगी। माउथ पार्ट्स के नाम सारे याद होने चाहिए, labrum, labium, mandibles, maxillae, hypopharynx और सारे के सारे। उसके अलावा अच्छे से देखें जो आपको इनके स्ट्रक्चर के अंदर एनालाइज करना है, अभी तक जहां से नीट एग्जाम के अंदर क्वेश्चन नहीं आया है, एलरी मसल्स इसके सारे जो चैम्बर्स होते हैं, इन चैम्बर्स को जो एंटीरियर साइड के अंदर ब्लड को पंप करते हैं, ये ओस्टियम आपको, ओस्टियम आपको देखने को मिलता है, ओस्टिया से ब्लड एंट्री लेता है, आगे की तरफ जाता है। तो ये आपकी एनसीईआरटी ने डायरेक्टली ऐसे इस तरीके के चैम्बर आपको मिलते हैं ना, समझ में आ रही है बात। यहाँ से एंट्री होती है ब्लड की और फिर फ्रंट में आकर के वापस एंटीरियर साइड के अंदर पूरे सिलोम के अंदर आ जाता है। क्लियर? थर्टीन होते हैं टोटल। ये एलरी मसल से याद रखना है आपको। इस स्ट्रक्चर के अंदर जो आपको याद रखना है इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रख लें, ध्यान रख लें, जेनाइटल पाउच किससे मिलकर के बना होता है, जेनाइटल चैम्बर और वेस्टिबुलम, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहां से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लेगा, which one of the following forms the genital pouch in the female cockroach, genital chamber and vestibulum, फिर से बोल रहा हूं, रिमार्क किया है मैंने, और स्यूडोपेनिस, ये स्ट्रक्चर्स आपको रिमार्केशन, टाइटिलर लेफ्ट फेलोमियर, राइट फेलोमियर और वेंट्रल फेलोमियर, एनल सरसाई और एनल कोडल स्टाइल दोनों आपको अच्छे से पता होने चाहिए। लॉन्ग ट्यूब्यूल्स क्या है, स्मॉल ट्यूब्यूल्स क्या है, जो इसकी थ्योरी में नहीं लिख करके आपको मशरूम ग्लैंड यहाँ पे दी हुई है जो मेल के अंदर प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट, फाइनली इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंट क्या, many species of cockroach are wild and are no economical importance yet, a few species thrive and around the human habitat and are uh, pest because of the spoiled uh, food and contaminated and their smelly excreta. They can transmit a variety of bacterial disease uh, or disease by the contaminated food material. Finally, earthworm, earthworm kingdom Animalia, uh, phylum Annelida, class Oligochaeta, genus Pheretima, uh, species Posthuma. Posthuma and uh, lubricus आपको पढ़ना है। इसके अंदर फाइलम ये ऑलरेडी बता चुका हूँ, ये सारे जनरल पॉइंट्स अपने uh, पढ़ चुके हैं, चैप्टर नंबर फोर के अंदर कवर अप कर चुके हैं। अब आ जाओ इधर, फर्स्ट सेगमेंट जो होता है इसको पेरिस्टोमियम बोलते हैं, उस पर एक्सटेंशन जो होती है प्रोस्टोमियम, जिसपे ऑलरेडी क्वेश्चन आ चुका है, सेंसरी स्ट्रक्चर है, peristomium, prostomium. Number of segment देखने को मिलते हैं फाइव सिक्स सेवन एट, इन दोनों के इंटरसेगमेंटल सेप्टा पे six five five to six, six to seven, seven to eight, eight to nine पे आपको बाइलोड वेंट्रोलेटरल साइड के अंदर स्पर्मेथिका देखने को मिलते हैं। फोर्टीन नंबर सेगमेंट के अंदर वेंट्रल साइड में जो पोर होता है फीमेल गोनोपोर, और एटीन के अंदर वेंट्रोलेटरल साइड के अंदर मेल गोनोपोर वेंट्रल साइड में देखने को मिलते हैं। फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन के अंदर परियानिका क्लाइटेलर रीजन होती है, इसकी फ्रंट के अंदर ऊपर की तरफ आपको मिलेगा प्री क्लाइटेलर रीजन और बाद में मिलेगा पोस्ट क्लाइटेलर रीजन आपको देखने को मिलता है।
सुने आप, इसके अंदर क्लाइटेलर रीजन 14, 15, 16 क्लाइटेलर रीजन, इससे पहले प्री क्लाइटेलर और इसके बाद में पोस्ट क्लाइटेलर रीजन आपको देखने को मिलता है। इंटरसेगमेंटल जो बीच में लाइन होती है इसको इंटरसेगमेंटल सेप्टा बोलते हैं। सेगमेंट के अंदर जो इंटरसेगमेंटल है वहां पे आपको सीटी निकले हुए दिखाई देते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अच्छे से देख लें। फर्स्ट सेगमेंट, लास्ट सेगमेंट और क्लाइटेलर रीजन के अंदर सीटी एब्सेंट होते हैं। और ये लाइन आपकी एनसीईआरटी आपके नीट एग्जाम में अंदर आई थी, dorsal side is remark by the mid dorsal line और blood vessel, thin fine blood vessel से इसको रिमार्क कर सकते हो। क्या क्या सेगमेंट है, क्या क्या जनरल पॉइंट आपको देखने को मिलते हैं, ये ऑलरेडी मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। ये सारे पॉइंट्स इसमें इंपॉर्टेंट और क्या ऐड किया है, सिंगल गोनोपोर होता है इसके जस्ट अपर साइड के अंदर 10 और 11 में वन पेयर ऑफ टेस्टिस, 12 और 13 के जॉइंट पे वन पेयर ऑफ ओवरी आपको देखने को मिलेगी। क्लियर। अब आ जाओ सेगमेंट बाय सेगमेंट बात कर लेते हैं। एक वन टू थ्री नंबर सेगमेंट की अगर बात करें, फर्स्ट सेगमेंट पेरिस्टोमियम होता है, covers with prostomium. Second and three, second and three segment के अंदर बक्कल कैविटी, 4 में फेरिंग्स, 5 6 7 8 के अंदर ईसोफेगस, 8 9 के अंदर गिजर्ड, आपको अटैचमेंट पे गिजर्ड देखने को मिलता है। आ गया गिजर्ड। ब्लड ग्लैंड 4 5 6 के अंदर ब्लड ग्लैंड भी प्रेजेंट होती है, फेरेंजियल नेफ्रीडिया भी इसी सेगमेंट के अंदर देखने को मिलते हैं। Pairs of the spermatheca at the ventrolateral uh, side in the uh, at the intersegmental septa 6 से 7, 7 से 8, 8 से 9, 9 के अंदर आपको देखने को मिलते हैं। 5 to 6, 6 to 7, 7 to 8, 8 to 9, 6 to 9 पहले लिखा हुआ है, 5 to 9, 5 to 9 पहले लिखा हुआ है, 6 टू 9 बाद में लिखा हुआ है, तो आप 5 टू 9 प्रोसीड कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। नेक्स्ट, इसके बाद आ जाइए इंटरसेगमेंटल सेप्टा पे आपको मैंने फिर से बताया सीटी प्रेजेंट होते हैं, ये मैंने आपको स्पर्मेथिका बताया, वेंट्रोलेटरल साइड के अंदर देखने को मिलते हैं। फिर नेक्स्ट अगर सेगमेंट की बात की जाए, 9 नंबर सेगमेंट से लेकर के 14 नंबर सेगमेंट तक स्टमक होगा, 14 15 16 में क्लाइटेलम होगा, 15 से लेकर के लास्ट तक आपको इंटेस्टाइन देखने को मिलती है। और इसके अंदर वेंट्रोलेटरल साइड में 18 नंबर में मेल गोनोपोर होगा, 14 नंबर में फीमेल गोनोपोर होगा, और 12 और 13 के अटैचमेंट पे आपको ओवरीज, ये ओविडक्ट मिलकर के कॉमन ओपनिंग वेंट्रल साइड में देखने को मिलती है। 10 और 11 में टेस्टिस है, 12 13 में ओवरी आपको देखने को मिलेगी। बिल्कुल सॉर्टेड मटेरियल है ये पूरा। और pre on the basis of 14 से लेकर के 26 तक प्री टिफ्लोसोलर, 26 से 35 एक्स्ट्रा फोल्ड मिलते हैं एब्जॉर्प्शन के लिए, जिसको टिफ्लोसोल बोलते हैं। 35 से लास्ट में पोस्ट टिफ्लोसोलर रीजन इसको बोला जाता है। इसकी इंटेस्टाइन के बिहाफ, इंटेस्टाइन में आपको ये सारी चीजें देखने को मिलेगी। एनसीईआरटी के अंदर अर्थवॉर्म के सारे पॉइंट्स मैंने आपको डिफाइन कर दिए हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट अर्थवॉर्म के अंदर जो हार्ट आपको देखने को मिलता है, हार्ट आपको देखने को मिलता है, ये स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगी। इसमें 4 हार्ट जो 7 नंबर, 9 नंबर, 12 नंबर और 13 नंबर के अंदर देखने को मिलेंगे। इसको लिटरल इसोफेजियल हार्ट बोलते हैं और इसको लिटरल हार्ट बोलते हैं। डायरेक्ट डायरेक्टली आपको याद होने चाहिए, ठीक है।
नेक्स्ट, अब आ जाइए रिप्रोडक्शन की अगर बात करें तो रिप्रोडक्शन अर्थवॉर्म के अंदर ये जनरल पॉइंट आपको समझ में आ जाना चाहिए जो बताया हुआ है कि 14, 15, 16 नंबर सेगमेंट पे क्लाइटेलियल रीजन जो होता है वो एक जेल लाइक सब्सटेंस को रिलीज करता है। वो जेल लाइक सब्सटेंस में 14 नंबर पोर से, अ, अ, ओवम रिलीज कर दिए जाते हैं। जब ये जेल लाइक सब्सटेंस, ये जेल लाइक सब्सटेंस जिसको कोकून अपने बोलते हैं, यहाँ से ऊपर की तरफ मूव करता है तो स्पर्मेथिका, स्पर्मेथिका से स्पर्मेटोफोर्स इसके अंदर छोड़ दिए जाते हैं और ये बाहर की तरफ आकर के ये कोकून इसके अंदर आपको फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है। फिर इसके अंदर आपको फर्टिलाइजेशन इस कोकून के अंदर देखने को, फिर आपको फर्टिलाइजेशन इस कोकून के अंदर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, फर्टिलाइजेशन बाहर होता है, विद इन बॉडी नहीं होता है। इसके अंदर ये जेल लाइक सब्सटेंस के अंदर देखने को मिलता है। इसके अंदर यहाँ की लेयर ग्लैंडुलर हो जाती है और सिक्रेटरी नेचर की हो जाती है। एक छोटा सा पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट अच्छे से देखें क्या है कि इन the जक्स्टापोजिंग क्रॉस फर्टिलाइजेशन होता है। अ, इसका जो स्पर्मेथिका होते हैं वो इसके वेंट्रोलेटरल साइड के अंदर, ताकि स्पर्मेटिका के अंदर मेल गैमेट छोड़ दिए जाएं, और इसके जो स्पर्मेथिकल, अ, थिका होते हैं उसमें इस, अ, अर्थवॉर्म के वेंट्रोलेटरल साइड के ओपनिंग जो, अ, मेल गोनोपोर है वहां से यहाँ पे मेल गैमेट्स को पोर कर दिया जाता है स्पर्मेटोफोर्स को। तो जक्स्टापोजिंग कंडीशन होती है, क्रॉस फर्टिलाइजेशन होता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आप अच्छे से देख लें। Next and last and final आपका आता है फ्रॉग, और फ्रॉग के अंदर तीन चीजें मैं आपको बताऊंगा मोस्ट इंपॉर्टेंट, फिर इनके सीधे, अ, रिप्रोडक्टिव सिस्टम पे अपने चलेंगे। फ्रॉग की हर एक पॉइंट, फ्रॉग जो है जनरल पॉइंट्स तो आपने एम्फीबियन के वहां पढ़े ही हैं। फ्रॉग कॉर्डेटा के अंदर आता है, kingdom Animalia, class Amphibia, order इसका एन्यूरा है, फैमिली रेनिडी है, जीनस राना और species tigrina. Indian bull, bull frog अपने, अ, पढ़ते हैं, Rana tigrina, it is the most common species in India. Poikilotherm cold blooded होता है, कैमोफ्लेज इसके अंदर देखने को मिलता है, मिमिक्री करता है। ये क्या है, समर स्लीप और विंटर स्लीप दोनों ही इसके अंदर देखने को मिलती हैं, हाइबरनेशन और एस्टिवेशन। ये जनरल पॉइंट, अ, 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 आपको फ्रॉग के बारे में पता होने चाहिए। डोर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड होता है, एक्सटर्नल पिन्ना एब्सेंट है, टिम्पेनम होता है, निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन होती है जो कवर करके रखती है। हेड और ट्रंक दो ही पार्ट होते हैं। कोलोइका के अंदर तीनों ओपनिंग, एलिमेंट्री कैनाल, यूरेटर और जेनिटल डक्ट की ओपनिंग होती है। फ्रंट में 4 डिजिट, बैक में 5 डिजिट, जिसमें वेब पैड मिलता है जो तैरने में हेल्प करते हैं। फ्रंट के फर्स्ट में नेपचुअल पैड प्रेजेंट होता है, कॉपुलेटरी पैड जो सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म को भी डिफाइन करता है और at the time of copulation female को होल्ड करने में भी हेल्प करता है। वोकल सैक प्रेजेंट होते हैं जो टर्टर की आवाज निकलती है वो मेल फ्रॉग में ही निकलती है, ये भी सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म का पार्ट है। एक्सटर्नल नोस्ट्रिल मिलते हैं, माउथ आपको देखने को मिलेगा। कलर की अगर बात करें olive green, different different colours आपको इसकी कवरिंग के अंदर देखने को मिल सकते हैं। ये जो पार्ट है इसका डोर्सल पार्ट है, वो पार्ट इसका वेंट्रल पार्ट को डिफाइन करता है। नेक और टेल, टेल टोटली क्या होती हैं, एब्सेंट होती हैं। कुछ एम्फीबियन हैं जिनमें टेल होती है, सैलामेंड्रा, कुछ होते, होते हैं जिनके अंदर, अ, पैर नहीं होते हैं, लिम्ब लेंथ जैसे इक्थियोफिस, वो आपको अच्छे से आगे पढ़ने, अ, आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। फ्रॉग के बारे में जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स की अगर बात की जाए Copulatory pad first digit of forelimb poikilotherm है, कोल्ड ब्लडेड होते हैं, टिम्पेनम है, कैमोफ्लेज एक्टिंग करता है, मिमिक्री, क्रिप्टिक कलरेशन और मिमिक्री एक्टिंग करना, मिमिक्री का मतलब एक्टिंग करना, कैमोफ्लेज अपने ऐसे जो बैक है उसके जैसा खुद का कलर कर लेना, camouflage. Hibernation, winter sleep, aestivation, summer sleep, skin से रेस्पिरेशन होता है। होमोडोंट, एक्रोडोंट, पॉलीफायोडोंट आपको कंडीशन देखने को इसके अंदर आ, मिलती है। होमोडोंट, एक्रोडोंट एंड पॉलीफायोडोंट इसके dentition. Genital tract, digestive tract और यूरिनरी ब्लैडर एक में ओपन होते हैं, cloaca. Vocal sac, web pad आपको देखने को मिलता है हाइंड लिम्ब में। Pulmonary respiration, skin, lungs and buccopharyngeal cavities होता है। आरबीसी इसकी ओवल शेप न्यूक्लिएटेड होती है, क्यूटेनियस रेस्पिरेशन होता है, सेलिवरी ग्लैंड टोटली एब्सेंट है। साइनस वेनोसस डोर्सल साइड में मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, स्टार लगा रहा हूं इसको जो याद होने चाहिए। साइनस वेनोसस, यहां से ये क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर आता है राइट एट्रियम में। कोनस आर्टेरियोसस ऑक्सीजनेटेड ब्लड पूरी बॉडी में, मिक्स ब्लड पूरी बॉडी में लेकर जाता है वेंट्रल साइड से, वेंट्रल साइड ऑफ हार्ट में प्रेजेंट होता है। ऑक्सीजनेटेड ब्लड मिक्स्ड होता है, हार्ट से बॉडी पार्ट्स में लेके जाता है। ये दोनों पॉइंट अच्छे से समझ में आने चाहिए। हंड्रेड वन परसेंट आपको आपके नीट एग्जाम के अंदर देखने को मिलेंगे। फ्रॉग अगर आता है तो सबसे पहली प्रायोरिटी इसी की होगी इस बार के लिए। नेक्स्ट, और बाकी इसमें तो हर साल पूछे जाते हैं, renal portal system and hepatic portal system दोनों इसमें प्रेजेंट होते हैं। इसकी आरबीसी न्यूक्लिएटेड है, ओवल शेप्ड है, सारी जनरल पॉइंट्स आपको बता दिए हैं, ठीक है। नेक्स्ट, इसके अलावा और कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो फ्रॉग के आपको अच्छे से समझ में आने चाहिए, जो साइनस वेनोसस और डक्टस आर्टेरियोसस या कोनस आर्टेरियोसस बताते हैं। साइनस वेनोसस राइट एट्रिया में आने से पहले एक पूरा चैम्बर बनता है जिसको डोर्सल साइनस वेनोसस, वेंट्रिकल से निकलने के बाद में एक चैम्बर लाइक स्ट्रक्चर जिसमें वेंट्रल साइड में कोनस आर्टेरियोसस या डक्टस आर्टेरियोसस इसको बोलते हैं, जो पूरे बॉडी पार्ट्स में ब्लड ले जाता है। बॉडी पार्ट से जब वापस इधर आता है तो आपको साइनस वेनोसस के थ्रू एंट्री मिलती है राइट एट्रियम में। हेपेटिक, ये हेपेटिक पोर्टल सिस्टम है, किडनी से रीनल पोर्टल सिस्टम के थ्रू भी ब्लड कहाँ जाता है, साइनस वेनोसस के थ्रू। पहले लोअर लिम्स से किडनी की तरफ जाना रीनल पोर्टल सिस्टम, इंटेस्टाइन से लीवर की तरफ जाना हेपेटिक पोर्टल सिस्टम, यहाँ दोनों से ब्लड जाता है राइट एट्रिया के अंदर वाया साइनस वेनोसस। चीजें समझ में आई होगी आप सभी को। सर इस चैप्टर में फ्रॉग में single circulation, incomplete double circulation होता है बेटा, इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन अपने बोलते हैं इसके अंदर। सिंगल सर्किट सिंगल सर्कुलेशन जैसा नहीं है, इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन, ठीक है। थोड़ा सा और अच्छे से इलेबोरेट करके कंप्लीट किया गया। मेल फ्रॉग के अंदर बात की जाए तो क्रेनियल नर्व टेन पेयर होती है। Male and female frog, female male के अंदर यूरिनोजेनाइटल डक्ट होती है, फीमेल के अंदर यूरिनोजेनाइटल डक्ट होती नहीं है, मतलब कॉमन नहीं होती है। पच्चीस सौ से तीन हज़ार ओवा बनते हैं, टेन टू ट्वेल्व वासा इफ्रेंशिया आपको देखने को मिलती है। टेस्टिस जो होते हैं वो टेस्टिस से vasa efferentia, male gamete vasa efferentia, वहां से बीडर्स कैनाल, बीडर्स कैनाल से फिर यूरिनोजेनिटल डक्ट और कोलोएका के थ्रू बाहर की तरफ पानी में रिलीज कर दिए जाते हैं, जो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन के लिए बाहर की तरफ छोड़ दिए जाते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये सारे पॉइंट्स मैं आप लोगों से डिस्कस कर चुका हूं वन बाय वन, जो फ्रॉक के बारे में मुझे आपसे डिस्कस करने थे। इससे बाहर आपका फ्रॉक का क्वेश्चन जाने वाला नहीं है, एक सिंगल स्लाइड के अंदर पूरा फ्रॉक आपके सामने है, ठीक है। नेक्स्ट, बिल्कुल सॉर्टेड आपको मटेरियल दिया गया है। अब आ जाइए इसके नर्वस सिस्टम और कुछ इसके, इसके रिप्रोडक्टिव सिस्टम पे बात कर लेते हैं भाई, ठीक है। पांच मिनट का काम है। नर्वस सिस्टम, सीएनएस और पीएनएस, ठीक है। Nervous system, central nervous system जो ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड से रिप्रेजेंट होता है, पीएनएस जो होता है जिसके अंदर आपको सोमैटिक नर्वस सिस्टम और ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम देखने को मिलता है, जिसमें स्केलेटन और विसल वाला आ जाएगा। विसल के अंदर मोटर जो होती है उसमें सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक रहेगा, और एसएनएस के अंदर आपकी मोटर एंड सेंसरी दोनों आपको देखने को मिलती है। इसमें भी मोटर एंड सेंसरी दोनों होती है, पर इसकी मोटर के अंदर सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक होता है। Brain and spinal cord, brain की अगर बात करें, फोर, फोर ब्रेन के अंदर ऑल्फैक्टरी लोब होती है, मिड ब्रेन के अंदर optic lobe, olfactory lobe and cerebral hemisphere मिलेंगे, हाइंड, हाइंड ब्रेन के अंदर सेरिबेलम एंड मेडुला ऑब्लांगेटा आपको देखने को मिलता है। Ten pairs of cranial nerves होती हैं, ये वो है जिसको बहुत जल्दी के अंदर लास्ट में बताया गया था। किडनी के साथ में फंक्शनल एंड स्ट्रक्चरल अटैचमेंट होती है वाया मीजोर्कियम टिश्यू आपके टेस्टिस की किडनी के साथ में, ठीक है। स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल अटैचमेंट आपको देखने को मिलती है। उसके बाद अगर अपने बात करते हैं इधर, ये डायग्राम अच्छे से देख लें, kidney structurally and functionally attachment होती है बीजोर्कियम टिश्यू के थ्रू। यहाँ से, यहाँ से मेल गैमेट्स बनते हैं, स्पर्म वासा एफरेंशिया के थ्रू, किडनी के थ्रू होते होते बीडर्स कैनाल के थ्रू होते होते कॉमन यूरिनोजेनिटल डक्ट के थ्रू कोलाइका में आकर के ओपन होते हैं। इसमें यूरिनरी ब्लैडर भी ओपन होता है, इसमें किडनी से आने वाली यूरिनोजेनिटल डक्ट भी आकर के ओपन होती है और यूरिनरी ब्लैडर के अंदर यूरिन को फिक्स करती है, वहां से कोलाइका के अंदर जाता है। पर यूरिनोजेनिटल डक्ट कॉमन है टेस्टिस से आने वाले मटेरियल के लिए। फैट बॉडी जिसके ऊपर प्रेजेंट होती है जो एक्सक्रीशन में हेल्प करती है। बीडर्स कैनाल आपको बीच में देखने को मिल रही होगी, कोलोइका एंड कोलोइकल अपर्चर आपको देखने को मिल रहा है। जबकि बात करते हैं अगर फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट की, तो ओवरीज स्ट्रक्चरली अटैच होती है, फंक्शनली अटैच नहीं होती है। ये सिलोम के अंदर ओवा को छोड़ देती है, जहां से ओस्टियम के थ्रू आता है और इस ओविडक्ट के थ्रू यहां पर जाकर के कोलोइका के अंदर ओपन होता है। It means यहाँ पर यूरिरेटर होता है, यूरिनोजेनिटल डक्ट नहीं होता। मेल के अंदर प्रेजेंट होता है, फीमेल में एब्सेंट होता है। कोलोइका के थ्रू ये बाहर की तरफ मेल गैमेट को रिलीज कर देते हैं। अच्छे से समझ में आ गया होगा। कोलोइकल अपर्चर के थ्रू ये, ये तो ओवा को रिलीज करते हैं और उधर कोलोइका के थ्रू मेल गैमेट्स को बाहर की तरफ रिलीज कर दिया जाता है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में। इसी वजह से इनके अंदर फर्टिलाइजेशन जो होता है वो एक्सटर्नल होता है। इसके अंदर two five zero zero to three thousand ova एक सिंगल टाइम के अंदर रिलीज होते हैं। ये आपका वही है जो I R V होता है।
इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। ध्यान रख लेना। डेटाज अगर आपको याद करना हो तो कैसे याद कर सकते हैं वो मैंने आपको बता दिया है। जनरल पॉइंट आपको फ्रॉग के रिगार्डिंग सारे मैंने एक्सप्लेन कर दी हैं वन बाय वन, जो इंपॉर्टेंट है और सिंगल स्लाइड के अंदर सारी चीज़ें आपको बताने की कोशिश की हैं। सारी हर एक पॉइंट इससे आपके क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे फ्रॉग के रिगार्डिंग। तो ये था आपका first unit biology gun shot का फर्स्ट यूनिट और सेकंड यूनिट जिसमें सारी चीज़ें आपने कवर अप की है बिल्कुल स्क्रैच से। ऐसा कोई पॉइंट नहीं है जिसको अपनों ने टच नहीं किया, ऐसा कोई एनसीईआरटी की लाइन नहीं है जो अपनों ने नहीं समझी हो। तो नेक्स्ट जितने भी सेशन होंगे आपको पता है इनसे कम ही चैप्टर हैं, कहीं कहीं नेक्स्ट टू यूनिट्स के अंदर सिक्स चैप्टर आपके सेल यूनिट के अंदर और आपकी प्लांट फिजियोलॉजी के अंदर। ये जो अपनों ने पढ़ा ये आपकी सेकंड यूनिट थी structural organisation in plants and animals जो आपका कंप्लीट हुआ है। इसमें लास्ट चैप्टर था आपका structural organisation in animals. Last chapter आपको देखने को मिला Structural Organisation in Animals का सेकंड पार्ट अपनों ने किया जिसमें अर्थवर्म, कॉकरोच एंड फ्रॉग अपनों ने पढ़ा। अब फाइनली आप लोगों के कमेंट्स, मुझे अभी जितने स्टूडेंट्स ऑनलाइन देखने को मिल रहे हैं इन सभी स्टूडेंट्स के कमेंट्स, आप लोगों के रिव्यूज़, कैसा रहा आज का सेशन, क्या सब कुछ रिवाइज हुआ। अगर आप लोग चाहते हैं नेक्स्ट सेशंस हों और इस तरीके से आपको रिवाइज करवाया जाए तो आप अपने जो भी आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है वो भी मैं आपसे सजेशंस मांगूंगा और जो आप लोगों को रिक्वायर्ड है वो मैं आपको देने की कोशिश करूंगा। 360 आउट ऑफ 360 मैं आपको लिख करके दे सकता हूं अगर आपने पूरे ढंग से हर एक पॉइंट जो मैंने बताया ढंग से सुना है। इन सेवन चैप्टर्स का सिंगल क्वेश्चन आपका गलत होने वाला नहीं है आपके नीट एग्जाम के अंदर। बाकी चैप्टर्स जितने भी होंगे उन सभी में ड्यूरेशन इनसे कम ही रहने वाली है क्योंकि आपको पता है कि बाकी के चैप्टर इनसे ईजी है। ये बेस चैप्टर थे जो स्टार्टिंग से लेकर के अभी तक आप लोगों को बताए। पूरा कंप्लीट करेंगे, डिपेंड्स अपॉन यू। और एक क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं, जो क्वेश्चन आपको ढूंढना है और बताना है मुझे कि एनसीईआरटी में कहाँ मेंशन है, कहाँ वो वर्ड आपको एनसीईआरटी के अंदर दिया हुआ है, उसका चैप्टर नंबर, उसका टॉपिक और उसका पेज नंबर आप मुझे डिफाइन करना कि कहाँ ये मेंशन किया हुआ है एनसीईआरटी के अंदर, जिससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। दो वर्ड बता रहा हूँ, दोनों वर्ड के आंसर आप मुझे देंगे। एक है, फर्स्ट है आपका, फर्स्ट आपका एयर ब्लैडर एंड सेकंड है।
एलरी मसल्स, ये दोनों कहाँ लिखे हुए हैं, एयर ब्लैडर कहाँ कहाँ लिखा हुआ है, ये सारे आपको मुझे बताने हैं with page number, with topic, कहाँ मेंशन है, एज इट इज़ एनसीईआरटी की लाइन आप ड्रॉप करेंगे इसी सेशन के अंदर, क्योंकि ये दोनों इतने इंपॉर्टेंट है कि इस साल आपसे पूछे जा सकते हैं। तो ये था आपका फर्स्ट एंड सेकंड यूनिट का पूरा कंप्लीट रिवीजन। इसी तरीके से स्क्रैच से अपने चलते रहेंगे नेक्स्ट यूनिट्स के अंदर। इंतज़ार रहेगा आप सभी के रिव्यूज़ का, आप सभी के कमेंट्स का। All the best to all of you, love you all, thank you. एक चीज़ आपको बता देता हूँ, ध्यान रखना कि ये लास्ट की जो आपकी मेहनत है ना, जो आप जाग जाग के कर रहे हैं, यही आपको एक्चुअल लीड दिलवाएगी उन स्टूडेंट्स से जो स्टूडेंट्स पूरे साल पढ़ते हैं और लास्ट में जाकर के सोते हैं, लास्ट में जाकर के सोते हैं। सच में ऐसा ही है। आपके अपने रिलेटिव्स देख लो, वो बोलते हैं ये तो नहीं कर पाएगा, लास्ट में आकर के यही होता है। या तो खुद आप भूल जाते हैं अपना एम, या फिर आपके रिलेटिव्स, आपके भाई बंधु ये चीज़ ज़रूर बोलते हैं कि अब तो क्या होगा, अब तो लास्ट का टाइम आ गया है। तो जो डटा रहा ना मैदान में और जो ढंग से लड़ा, हंड्रेड वन परसेंट सेलेक्ट होगा ही होगा। तो ध्यान रखना, आप लोगों को पढ़ना है, बस बैठ करके अपनी एनसीईआरटी अपने सामने रखनी है और सारी चीज़ें आपको रिवाइज़ करनी है। वही पॉइंट जो मैं पहले भी ये बोल चुका हूँ कि हासिल हासिल कर मंजिल, आपको इतिहास बनाना है। जिस जिसको शक है ना आपकी काबिलियत पे, उसी को करके दिखाना है, उसी को करके दिखाना है। ये ध्यान रखना, ये लाइन आप हमेशा याद रखना, जो लास्ट टाइम के अंदर आपको तंग करते होंगे आपके रिलेटिव्स, आपके भाई बंधु, आपके कलीग्स, आपके फ्रेंड्स, तो जिस जिसको शक है ना उनको करके दिखाना है आपको कि हाँ हम कर सकते हैं। 360 आउट ऑफ 360 इन बायोलॉजी एंड 101% एक अच्छी रैंक से selection. All the best to all, thank you.